Hi everyone, welcome to this crash course, जहाँ पे हम सीखेंगे JavaScript की हेल्प से आप कैसे फुल स्टैक डेवलपमेंट कर सकते हो। तो आइए समझते हैं कि आ, यहाँ पे हम क्या क्या चीज़ें हैं जो कि आगे देखने वाले हैं। तो जो प्री रिक्विजिट है इसका, प्री रिक्विजिट है जो इसका, वो कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा हाई लेवल का नहीं है। बहुत बेसिक मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप थोड़ा बहुत JavaScript जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं तो भी कोई बात नहीं, बस थोड़ी सी मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ रेफरेंस वीडियोज़ दे रहा हूँ, जिनको आप पहले देख लें तो ज़्यादा अच्छा होगा, नहीं देखेंगे तो भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट हाँ अगर कर सकते हैं, आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर देखें। तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे बिल्कुल बेसिक से, जहाँ पे मैं पहले आपको बताऊँगा कि JavaScript का जो कोड है वो आप कहाँ पे लिख के रन कर सकते हो। देन उसके बाद हम जाएंगे Node.js के पास कि Node.js की हेल्प से आप कैसे JavaScript को रन कर सकते हो। फिर उसके बाद हम बेसिक्स को समझेंगे कि JavaScript में आप कैसे फंक्शंस क्रिएट करते हो, कैसे वेरिएबल्स क्रिएट कर सकते हो, कौन-कौन से बहुत बेसिक से लेकिन बहुत मेन फीचर्स हैं जिनको हम जानेंगे, जो हमें बहुत आगे हेल्प करेंगे एक एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए। उसके बाद हम समझेंगे कि एपीआई क्या होता है, server side rendering, client side rendering क्या होता है, एंड then हम क्रिएट करना सीखेंगे एपीआई। तो एपीआई क्या होता है वो समझेंगे, देन एपीआई क्रिएट करना सीखेंगे, एंड देन हम जाएंगे सर्वर साइड रेंडरिंग की साइड कि आप कैसे एचटीएमएल पेज को अपने एप्लीकेशन से सर्व कर सकते हो। और एपीआई में हम बनाएंगे एक छोटा सा प्रोजेक्ट जिसको हम कहते हैं मीटअप एप्लीकेशन। तो एक मीटअप एप्लीकेशन के लिए हम एपीआई क्रिएट करेंगे, एंड देन हम सीखेंगे कि कैसे आप सर्वर में पेज एचटीएमएल पेज को जनरेट करके एक एचटीएमएल पेज क्लाइंट को दे सकते हो, एक एचटीएमएल पेज कैसे सर्व किया जा सकता है। एंड देन कुछ डायनेमिक कंटेंट जनरेट करना हम सीखेंगे कि एचटीएमएल पेज में कैसे जनरेट किया जाता है। उसके बाद हम उसकी प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ पे एक और मीटअप एप्लीकेशन जिसका हमने एपीआई बनाया है उसी को हम फुल स्टैक में कन्वर्ट करके एक मीटअप एप्लीकेशन बनाएंगे जहाँ पे हम एचटीएमएल पेजेस सर्व करेंगे। फॉर्म सबमिशन सीखेंगे, फॉर्म कैसे क्रिएट करना है, मोंगोडीबी के साथ कैसे काम करना है, ये सारी चीज़ें सीख के हम एक फुल स्टैक वेब एप्लीकेशन बनाएंगे, मीटअप एप्लीकेशन, जो कि आप अभी देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे। तो ये जो जर्नी है इसमें बहुत सारी बेसिक बेसिक चीज़ें भी मैं कंप्लीट करूँगा। जो एप्लीकेशन है एट द एंड जो आपको मिलने वाला है वो बहुत छोटा सा एप्लीकेशन है, इसमें मैंने एक फॉर्म क्रिएट किया है। फॉर्म को आप सबमिट करोगे, डेटा सेव हो जाएगा, डेटा आपको टेबल में दिखेगा, बस इतना ही। लेकिन ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा है, इसमें बहुत सारी बेसिक चीज़ें हैं, तो अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट किया तो आप एक बहुत बड़े एप्लीकेशन पे भी काम कर सकते हो। और मल्टीपल प्रोजेक्ट में अगर आपको काम करना है, देखना है फुल वर्किंग एपीआई प्रोजेक्ट कैसे काम करता है या फिर फुल स्टैक एप्लीकेशन कैसे काम करता है, तो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दिया गया है feel free To code dot com, वहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, जहाँ पे मैं सिर्फ प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन पे फोकस करता हूँ। तो ये जो वीडियो है वो बेसिक्स है, बट उस बेसिक का यूज़ करके मैंने छोटा सा डेमो दिया है आपको मीटअप एप्लीकेशन में कि आप उसको कैसे यूज़ करके वर्किंग वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये crash course JavaScript full stack का।
Now start करेंगे इंस्टॉलेशन से। तो और उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि JavaScript को रन करने के बहुत बेसिक तरीके क्या हैं, आ, वो कौन सा प्लेस है जहाँ पे आप JavaScript का सबसे स्टार्टिंग कोड है जो कि बहुत आसानी से आप लिख सकते हो। तो अगर आप JavaScript के बारे में पहले से बहुत कुछ जानते हो तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टाम्प मिल जाएंगे, वीडियो के टाइम स्टाम्प्स, आप उस पर क्लिक करके आप अपने स्पेसिफिक जो भी चैप्टर आप देखना चाहते हो आप उस पर जंप कर सकते हो। सारे चैप्टर जो है इंडिपेंडेंट रहेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेट्स से आपको पता है इंस्टॉलेशन कैसे करना है, स्किप कर दीजिए, टाइम स्टाम्प पे जाइए, सेकंड चैप्टर पे आप क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको बताऊंगा इंस्टॉलेशन बाद में करेंगे node js का। Node js क्या होता है अगर आप जानते हैं ठीक है, नहीं जानते हैं कोई बात नहीं, बट मैं कहूँगा आपको थोड़ा सा JavaScript आना चाहिए। बेसिक JavaScript कैसे वेरिएबल्स क्रिएट करते हैं, कैसे फंक्शंस क्रिएट करते हैं, कैसे फंक्शंस को कॉल किया जाता है, कौन-कौन से अलग-अलग तरीके हैं JavaScript में वेरिएबल्स को क्रिएट करने के। तो I hope ये आप जानते होंगे। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ बहुत ही अच्छे JavaScript के बिगनर्स के लिए जो वीडियोस हैं उसके लिंक दे रहा हूँ। वो इंग्लिश में हैं लेकिन वो मेरे हिसाब से वो बेस्ट वीडियोस हैं, आप एक बार उनको फॉलो कर लीजिए। उन वीडियोस को एक बार कंप्लीट कर लीजिए तो आप JavaScript का बेसिक्स बहुत ज़्यादा जानने लगेंगे और फिर हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपना एक फुल स्टैक एप्लीकेशन। सो आप उन वीडियोस को कंप्लीट कर लीजिए। I hope वो वीडियोस आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो चलते हैं, पहले देखते हैं कि JavaScript को आप कैसे रन कर सकते हो, क्या तरीके हैं JavaScript को रन करने के। तो सबसे जो आसान तरीका है, जो बेसिक है, वो है आपका ब्राउज़र का कंसोल। तो JavaScript जो है वो स्टार्टिंग में रन होता था आपके ब्राउज़र में। आपको अब ये सर्च करना है कि कब होता था, कब बाद में ये वो कौन सा ईयर था जब हम JavaScript को ब्राउज़र के बाहर रन करने लगे और कैसे, और कौन था वो बंदा जिसने इसको पॉसिबल किया। ये आपका काम है, कमेंट करके मुझे भी बताइए। तो JavaScript का जो बेसिक कोड है वो हम लिख सकते हैं अपने ब्राउज़र कंसोल में। इसको मैं कैसे ओपन कर सकता हूँ? कोई भी टैब आप ओपन कीजिए, राइट क्लिक कीजिए, इंस्पेक्ट पे क्लिक कीजिए, आप आएंगे यहाँ पे इस एलिमेंट्स में, यहाँ पे कुछ टैब्स मिलेंगे, नेटवर्क सोर्स कंसोल, इसको हम कहते हैं क्रोम का डेवलपर टूल, डेव टूल। तो हम जाएंगे कंसोल पे, ये रहा कंसोल, यहाँ पे हम JavaScript का कोई भी कोड लिख सकते हैं। तो JavaScript में वेरिएबल्स करके क्रिएट करते हैं वेर कॉन्स लेट की हेल्प से। तो लेट्स क्रिएट अ वेरिएबल, मैंने यहाँ पे लिखा variable number is equals to ninety, ये आ गया। मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूँ, मैं लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग और मैंने इसको प्रिंट किया तो ये नाइन्टी यहाँ पे प्रिंट हो गया। लेट्स क्रिएट एन ऑब्जेक्ट, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ यार स्टूडेंट इज इक्वल्स टू एक वेरिएबल क्रिएट किया और मैं इस वेरिएबल में देना चाहता हूँ नेम, ये मैंने एक JavaScript ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, कॉमा एज ट्वेंटी थ्री, एंटर। तो एक स्टूडेंट ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट कर दिया, ये देख सकते हो student object. Let's create an array, मैंने यहाँ पे लिखा var numbers is equals to एक मैंने एरे क्रिएट किया ये एंटर किया, एक एरे हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया। ओके, तो ये एक बेसिक तरीका है जिसकी हेल्प से मैं JavaScript को रन कर सकता हूँ अपने ब्राउज़र कंसोल में। बट ऐसे हम कोड नहीं लिखते हैं हमेशा, तो हम एक दूसरा तरीका यूज़ करेंगे जिसको हम कहेंगे फाइल। फाइल में अपना कोड लिखेंगे और उस फाइल में कोड लिखने के बाद उस फाइल को हम रन करेंगे। तो ये होता है दूसरा तरीका। आइए समझते हैं ये तरीका कैसे यहाँ पे काम करता है, कैसे हम अपने JavaScript को HTML file के साथ लिंक कर सकते हैं, क्योंकि HTML file ही है जो ब्राउज़र पे रन होता है। जो ब्राउज़र पे HTML file run होगा उसके साथ हम JavaScript को लिंक करेंगे और वो JavaScript फिर रन होगा ब्राउज़र पे। तो आइए समझते हैं कैसे JavaScript file को HTML में लिंक करके रन किया जा सकता है। तो क्योंकि अब हमको JavaScript कोड है और HTML मार्कअप है वो हमको लिखना है एक फ़ाइल में। तो फाइल को एडिट करने के लिए हमको चाहिए एक कोड एडिटर जहाँ पे अपना कोड लिखेंगे। आप नोटपैड में भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन नोटपैड में आपको सजेशंस नहीं मिलते हैं, आपको प्रॉपर उसमें सजेशंस और अगर कोई एरर आती है तो वो आपको पता नहीं चलेगा, सब कुछ आपको टाइप करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे Vscode का। तो डाउनलोड करेंगे Vscode, आपको सिंपली गूगल में जाना और यहाँ पे आपको लिखना है Vscode। फर्स्ट ही लिंक आपको मिलेगा, यहाँ से आपको डाउनलोड करना है Vscode। Windows use कर रहे हैं तो विंडोज़ के लिए, लाइनक्स पे हैं तो लाइनक्स के लिए, मैक पे हैं तो मैक्स मैक के लिए। नाउ मैं विंडोज़ के लिए डाउनलोड करूँगा। डाउनलोड करने के बाद आपको मिलेगा एक E X C, E X पे आप डबल क्लिक करेंगे, ओके ओके नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप Vscode को Install कर लेंगे। Vscode को Install करने के बाद आपको मिल जाएगा Vscode आपके सिस्टम पे, ये रहा। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, क्लिक करेंगे इस आइकन पे, सो Vscode यहाँ पे ओपन हो जाएगा। क्योंकि मेरे पास पहले से Install था तो बहुत सारी मैंने कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे की हुई है। सो, यहाँ पे हम करेंगे JavaScript के लिए अपने Vscode को रेडी। कुछ एक्सटेंशंस जिनको मैं Install करूँगा, एक्सटेंशंस बेसिकली एक यूटिलिटी है आपके लिए जिससे आपको जो कोड है वो लिखना आपको आसान हो जाता है। कुछ फॉर्मेटर्स Install करेंगे और एक अच्छा सा थीम Install करेंगे। आपके में तो होगा नहीं अगर आपने नया नया Install किया है तो, मेरे में सारा सेटअप है। तो आइए सेटअप करते हैं Vscode का। नाउ काम करने के लिए एक अच्छा सा थीम Install कर लेते हैं। तो क्या है, थोड़ा अच्छा दिखता है Vscode तो यार मज़ा आता है कोड करने में, ठीक है। तो आपको जाना है इस एक्सटेंशंस आइकन पे और यहाँ पे आपको लिखना है अपने थीम का नाम। कोई भी थीम आप सर्च कर सकते हो। जो थीम मैं यूज़ कर रहा हूँ वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं जो थीम यूज़ कर रहा हूँ वो ए वाई यू, आप यहाँ पे टाइप करोगे आई यू, इस पर आप आओगे, यहाँ से आपको Install कर लेना है। लेट से मैं इसको अनइंस्टॉल कर लेता हूँ और अब मैं फिर से Install करूँगा तो आपको भी इसको इस तरह से दिख रहा होगा अभी। तो मैं इसको Install करूँगा इस थीम को, तो यहाँ पे आए इंस्टॉलिंग, ये Install हो जाएगा और आपको कुछ इस तरह से आइकन मिलेंगे। अगर ये आपका जो सर्च बार वो चला जाता है, लेट से ये चला गया यहाँ से, ठीक है। मैंने अभी जो डिफ़ॉल्ट डार्क थीम है वो Install है ये। अब ये तो Install हो गया, तो आप अपनी थीम को ऐसे चेंज करोगे तो आप कंट्रोल पी प्रेस करोगे तो ये आपको सर्च बार यहाँ ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप एंगुलर ब्रैकेट ओपन करोगे इस तरह से, ये एंगुलर ब्रैकेट क्लोजिंग वाला, और फिर यहाँ पे आप लिखोगे थीम, तो यहाँ पे आएगा प्रेफरेंसेस कलर थीम। इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको थीम्स का ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो I U dark, I U Mirage, अलग अलग हैं। तो मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो आई यू मिराज बॉर्डर्ड।
इस पर मैं क्लिक करूँगा, जो थीम है वो अप्लाई हो जाएगा। तो ये तो हो गया थीम का काम। नाउ फिर से आपको जाना एक्सटेंशंस में, यहाँ पे आपको जावा स्क्रिप्ट से रिलेटेड कुछ एक्सटेंशन Install करने हैं जिससे आपका कोड करना आसान हो जाता है। तो यहाँ पे देखो बहुत सारे एक्सटेंशंस मिल जाएंगे जावा स्क्रिप्ट के। तो यहाँ पे JavaScript E S six code snippets है, आप चाहते तो Install कर सकते हैं, नहीं चाहना नहीं चाहते तो कोई बात नहीं, क्योंकि Vscode में पहले से ही जावा स्क्रिप्ट के कुछ बहुत सारे फीचर्स आपको अवेलेबल मिलेंगे, कुछ Install करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो ये एक खासियत है Vscode की। तो ये हो गया। Now next है यहाँ पे प्रिटियर। प्रिटियर आप Install कर लीजिए। ये क्या करता है, आपके कोड को फॉर्मेट करता है। अगर आपने कुछ आड़ा तिरछा कोड लिखा है, ऊपर नीचे लाइनें कर दी हैं, तो उसको प्रिटियर क्या करेगा, प्रॉपर वे में उसको जमा देगा, फॉर्मेट कर देगा बेसिकली आपकी फाइल को। तो आपको यहाँ पे लिखना है प्रिटियर। ये रहा प्रिटियर आ चुका है, ये प्रिटियर है, यहाँ पे आपको इसको Install कर लेना है। Install करेंगे प्रिटियर कोड फॉर्मेटर। तो ये मैंने इसको Install कर लिया है और ये अपना आप काम करेगा। तो अगर आप कोई भी फाइल क्रिएट करते हो, लेट्स से मैंने एक यहाँ पे फाइल क्रिएट किया index dot J S file, और मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, फंक्शन मैंने इसको कहा से हेलो, और से हेलो के बाद मैंने यहाँ पे इतनी सारी लाइन ब्रेक दे दिया और मैंने यहाँ पे लिख दिया console dot console dot log hello world, ठीक है। अब देखो कंसोल के बाजू में एक टैब नहीं है, तो आपका जो कोड फॉर्मेटर है वो ये कहता है कि आप जो फंक्शन क्रिएट करो, जो भी कोड लिखोगे टैब का स्पेस दे के आपको लिखना है, ठीक है। जब मैं इसको सेव करता हूँ फाइल को तो ये फॉर्मेट नहीं हो रहा है, आप इसके कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो। जैसे आप सेव करो फॉर्मेट हो जाए कोड, नहीं होता है राइट क्लिक करोगे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो फॉर्मेट हो जाएगा। यहाँ पे देखो कॉन्फ़िगर का ऑप्शन आया, मेरे पास मल्टीपल फॉर्मेटर्स हैं, तो ये कह रहा है कौन सा वाला फॉर्मेटर आपको यूज़ करना है। मैं कॉन्फ़िगर में जाऊँगा, मैं सेलेक्ट करूँगा प्रिटियर। तो जैसे मैंने प्रिटियर सेलेक्ट किया, देखो कोड यहाँ पे फॉर्मेट हो चुका है। तो इस तरह से मैं कोड को फॉर्मेट करता हूँ। यहाँ पे एक शिफ्ट अल्ट एफ है जिससे आप डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट कर सकते हो, तो मैं प्रेस करूँगा शिफ्ट अल्ट एंड एफ, तो इससे जो मेरा कोड है वो फॉर्मेट हो जाएगा। तो उसको थोड़ा सा बिगाड़ देते हैं, कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस किया, फॉर्मेट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको कोड को फॉर्मेट कर सकते हो। बस इतना ही कुछ यूटिलिटी है, ज़्यादा कुछ Install नहीं करना है। नाउ अब हम देखेंगे, आगे बढ़ते हैं अपने आ, इस कोर्स में, और अब हम देखेंगे कि अपनी JavaScript कोड को आप एक फ़ाइल में कैसे रन कर सकते हो। तो मैंने इंडेक्स डॉट जे एस यहाँ पे क्रिएट किया था, मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है। नाउ मैं Vscode को क्लोज़ कर देता हूँ, ठीक है। या फिर मैं एक नया विंडो ओपन करता हूँ पहले, और फिर मैं पहले वाले विंडो को क्लोज़ करूँगा। ऐसा मैंने क्यों किया, ताकि मैं आपको बता पाऊँ किसी फोल्डर को Vscode में कैसे ओपन करना है। Now Vscode को भी मैंने यहाँ पे क्लोज़ कर दिया। नाउ मैं फिर से Vscode को ओपन करूँगा, सर्च किया मैंने यहाँ पे Vscode, ओपन किया हमने यहाँ पे Vscode. Now यहाँ पे मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है डेस्कटॉप पे कोर्सेज के अंदर, यूट्यूब फोल्डर के अंदर JavaScript full stack crash course. इस फोल्डर पे मैं सारा कोड लिखने वाला हूँ। ये आपको मिल जाएगा गिटहब पे। ये कुछ गिट की कॉन्फ़िगरेशन है जिस पे मैं बात नहीं कर रहा हूँ, उसको आप इग्नोर कीजिए। इस फोल्डर में मैं सारे एग्जाम्पल्स को क्रिएट करूँगा। तो ये वाला जो फोल्डर है मुझे Vscode में ओपन करना है। तो कैसे करूँगा मैं? Vscode पहले आप ओपन करेंगे और फिर यहाँ पे फाइल है, फाइल में जाएंगे, यहाँ पे आप करेंगे ओपन फोल्डर। ओपन फोल्डर में क्लिक करने के बाद आप इस फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे और ओपन करेंगे तो वो फोल्डर यहाँ ओपन हो जाएगा। दूसरा शॉर्ट तरीका क्या है, इस फोल्डर को आप पकड़िए और इसको ड्रॉ ड्रैग कीजिए और ड्रॉप कर दीजिए अपने Vscode में। तो इस तरह से जो Vscode है इसमें आपका वो पर्टिकुलर फोल्डर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो ये है साइड में फाइल स्ट्रक्चर, यहाँ पे आपको फोल्डर का नाम आ गया, इसके अंदर दो फाइल्स हैं वो मुझे शो हो रही हैं, उसको आप इग्नोर कीजिए। यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे अपने सारे एग्जाम्पल्स। तो पहला एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पे हम देखेंगे कि अपने HTML file के साथ JavaScript कोड को कैसे रन किया जाता है। तो मैं यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ। फोल्डर का नाम मैंने यहाँ पे दिया zero one underscore J S underscore with J S with H T M L. ये मैंने अपने फाइल का नाम, आ, फोल्डर का नाम दिया ताकि आ, बाद में क्या होगा, एग्जांपल्स अगर अलग-अलग रहेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। बाद में अगर आप कोड को रिवीजन करते हैं तो आपको समझने में आसानी होगी कैसे हमने एक के बाद एक एग्जांपल्स क्रिएट किए थे, स्टेप बाय स्टेप हमने चीज़ों को, अपनी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो हम बढ़ाएंगे बाद में। तो फोल्डर्स वाइज, फाइल्स के नेम वाइज आपकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है कोड की वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है जिसमें हम HTML के साथ JavaScript लिखेंगे। इस फोल्डर के अंदर मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ index dot H T M L, index dot H T M L. Now इसमें हम basic H T M L five add कर देते हैं। हमने लिखा H T M L, V S code आपको सजेशन देता है, सेलेक्ट करेंगे H T M L five, enter. So ये आ गया H T M L five. Document का कुछ टाइटल होता है, दे देते हैं डॉक्यूमेंट का टाइटल। हमने लिखा first JavaScript code, save किया। Now body के अंदर कुछ कुछ लिख देते हैं। हमने कहा एच वन, मैंने यहाँ पे लिखा JavaScript full stack full stack course, save किया। इस फाइल को रन कैसे करते हैं, तो सिंपली फोल्डर पे जाएंगे आप और इस HTML file पे डबल क्लिक करके आप इसको रन कर सकते हैं। बहुत सिंपल है। Index dot H T M L पे डबल क्लिक किया, फाइल यहाँ पे रन हो गया। नाउ इस फाइल में मैं जो भी JavaScript लिखूंगा वो यहाँ पे रन हो जाएगा। JavaScript लिखना कहाँ है लेकिन, तो आपको JavaScript लिखना है इस फाइल के अंदर, स्क्रिप्ट टैग के अंदर। तो हेड टैग के अंदर हम एक स्क्रिप्ट टैग ऐड करेंगे, ये बन गया स्क्रिप्ट टैग, इसके अंदर हम लिखेंगे JavaScript। एक वेरिएबल क्रिएट किया मैंने, user name is equals to, मैंने एक यूजर नेम वीरेंद्र क्रिएट किया। एक और वेरिएबल क्रिएट करते हैं स्टूडेंट नाम का, जिसको हम एक ऑब्जेक्ट देंगे। ऑब्जेक्ट में हमने एक यूज़र नेम नाम का प्रॉपर्टी ऐड किया जिसका वैल्यू है यूज़र नेम, इसका एज है 23। सेव किया, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। Let's console, let's log it on the console. So console dot log log करेंगे, पहले हमने कहा यूज़र नेम को लॉग करना है, देन हमने कहा कंसोल डॉट लॉग और स्टूडेंट ऑब्जेक्ट को भी प्रिंट करना है। तो हमने बेसिक JavaScript लिख दिया, स्क्रिप्ट के अंदर सेव किया, ये रन होगा फाइल और ये JavaScript का जो जो भी हमने लिखा वो JavaScript वो एग्जीक्यूट होगा और ये कंसोल में प्रिंट हो जाएगा। वापस जाएंगे फाइल में, फाइल में हमने चेंजेस किए हैं इसलिए हम इसको रीलोड करेंगे। फाइल को हमने किया रीलोड, कंसोल पे आएंगे, यहाँ पे प्रिंट हो गया वीरेंद्र और यूज़र नेम और एज। ओके, सो ये एक दूसरा तरीका है HTML file में हम JavaScript को लिंक करते हैं या फिर JavaScript डायरेक्टली स्क्रिप्ट टैग में लिखते हैं और वो यहाँ पे रन होता है। नेक्स्ट स्टेप है हमारा जो कोड है वो हम स्क्रिप्ट टैग में ना लिखें, हम ये जो JavaScript कोड है अलग से एक JavaScript फाइल में लिखें और HTML में सिर्फ HTML लिखें, तो ऐसा कर सकते हैं। क्या करेंगे इसके लिए, सिंपल है, हम यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट करेंगे। फाइल का नाम मैंने दिया index dot J S, JavaScript file का नाम है, कुछ भी हो सकता है बट एक्सटेंशन उसका डॉट जे एस होना चाहिए। तो जे एस वगैरह अब हम ये जो कोड है इसको हम यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं। तो एक काम करते हैं, इसको हम लिख देते हैं ऐप डॉट जे एस कर देते हैं इसको, और एक और फाइल क्रिएट करते हैं app dot H T M L, ताकि वो इंडेक्स वाला एग्जाम्पल आपका सेपरेट रहे और ये वाला एग्जाम्पल अलग। नाउ क्या करेंगे, app dot H T M L में एक एच टी एम एल लिखेंगे थोड़ा सा, ये रखा हमने लिखा app, app dot H T M L, इसके अंदर कुछ एच टी एम एल लिख देते हैं। हमने कहा H one app dot H T M L, यहाँ पे एक और एच टू ऐड कर देते हैं। हमने लिखा स्क्रिप्ट इन सेपरेट फाइल, ठीक है, ये आ गया। नाउ हमारे पास ऐप डॉट जे एस है जो JavaScript कोड है, हम ऐप डॉट जे एस में लिखेंगे तो index dot H T M L से ये जो कोड है मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और ऐप डॉट जे एस में पेस्ट कर देते हैं। तो ये जो कोड था वो हमने लिख दिया JavaScript फाइल में अलग से, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ file is equals to app dot J S, एक और फाइल कुछ एक मैंने प्रॉपर्टी ऐड कर दी ताकि समझ में आए कि हाँ ये दूसरा वाला ऑब्जेक्ट है। नाउ इस ऐप डॉट जे एस को हमें लिंक करना पड़ेगा app dot H T M L के साथ, तब तो एच टी एम एल को पता चलेगा कि हाँ कुछ JavaScript कोड भी है। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे स्क्रिप्ट टैग का अगेन, लेकिन इस बार हम यूज़ करेंगे स्क्रिप्ट के अंदर S R C. S R C में आप देंगे पाथ उस फाइल का, फाइल रखा हुआ है ऐप डॉट जे एस नाम से, हमने लिख दिया ऐप डॉट जे एस। तो अब क्या होगा, एच टी एम एल जब पार्स होगा ब्राउज़र पे तो उसको मिलेगा एक ऐप डॉट जे एस, फिर वो ऐप डॉट जे एस भी यहाँ पे रन हो जाएगा। नाउ रन करेंगे इस फाइल को, फाइल स्ट्रक फाइल डायरेक्टरी में जाएंगे अपने और यहाँ पे app dot H T M L पे डबल क्लिक करेंगे, ये आ गया फाइल। यहाँ पे हम जाएंगे इंस्पेक्ट पे जाएंगे और जो भी कंसोल पे हमने प्रिंट किया है वो देखेंगे। तो यहाँ पे देखोगे वीरेंद्र, और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ, ऑब्जेक्ट के अंदर है age, file name app dot J S and यहाँ पे आया है वीरेंद्र। ठीक है, तो इस तरह से मैंने क्या किया, अलग से JavaScript फाइल क्रिएट किया और उस JavaScript फाइल को एच टी एम एल में लिंक करके यहाँ पे रन किया। तो ये एक तरीका है JavaScript को रन करने का। नाउ नेक्स्ट देखेंगे हम यहाँ पे node js की हेल्प से। क्या है node js, आइए समझते हैं। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, चलते हैं node js की वेबसाइट पे, सर्च करेंगे गूगल में node js।
ये आ गया node J S dot O R G. यहाँ पे आएंगे, डाउनलोड फॉर विंडोज़ का ऑप्शन आया है, यहाँ पे कुछ कुछ लिखा हुआ है। Node J S is a JavaScript run time build on Chrome's V eight engine. ये क्या है? V eight JavaScript engine. Control press करके मैं इस पर क्लिक करूँगा ताकि ये न्यू टैब पे ओपन हो जाए। ये आ गया है यहाँ पे वी एट के बारे में क्या है V eight. V eight is an Google's open source high performance JavaScript web assembly engine written in C plus plus. तो कुछ नहीं है, आसान शब्दों में अगर हम कहें तो JavaScript को रन करने के लिए एक इंजन की ज़रूरत पड़ती है। तो एक गूगल का open source high performance JavaScript web assembly engine है जो कि सी प्लस प्लस में लिखा गया है और ये क्रोम में यूज़ होता है। क्रोम मतलब आपका क्रोम ब्राउज़र, क्रोम ब्राउज़र उसको यूज़ करता है JavaScript को रन करने के लिए। अब एक बंदा आया, वो कौन है आप उसको सर्च करो गूगल पे, उसने क्या किया, इस क्रोम ब्राउज़र का जो नो, आ, जो वी एट इंजन है इसको उठा लिया, ओके, और उससे उसको उठा के उसकी हेल्प से क्या किया, node js बना दिया। node js क्या है, कुछ नहीं, एक ई एक्स ई फाइल है। उस ई एक्स ई फाइल की हेल्प से आप JavaScript को रन कर सकते हो, जिसको हम कह रहे हैं node. ठीक है, node एक प्रोग्राम है, वी एट इंजन को उठा के सी प्लस प्लस में लिखा हुआ है, जिसकी हेल्प से आप JavaScript को ब्राउज़र के बाहर रन कर सकते हो। I hope समझ में आ गया होगा। नाउ क्या करना है, कुछ नहीं, node js है, node, इसको आपको Install कर लेना है अपने सिस्टम में और आप ब्राउज़र के बाहर अपनी JavaScript फाइल को रन करने लगोगे, सिंपल। तो चलिए देखते हैं क्या है। तो उसको डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है L T S 14.17.6 recommended for most users. अभी ये है 14.17.6। जब आप वीडियो देख रहे हैं तब कुछ और हो सकता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिए जो भी लेटेस्ट वाला है। अब मेरे में कौन सा वाला इंस्टॉल्ड है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे टाइप करूँगा सी एम डी और जस्ट जूम इट, यहाँ पे मैं लिखूँगा node हाइफन हाइफन वर्जन और यहाँ पे मुझे पता चल जाएगा कौन सा मेरे में इंस्टॉल्ड है। तो मेरे में जो अभी इंस्टॉल्ड है वो ten point two point two, four point one. तो ये node का वर्जन है जो कि काफ़ी पुराना वर्जन है, क्योंकि अभी मैंने आपको दिखाया कि अभी लेटेस्ट में क्या आया हुआ है 14.17.6। तो चलिए मैं इसको ही डाउनलोड कर लेता हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। तो लेटेस्ट वाला कैसे डाउनलोड करके इसको Install करना है वो भी आप यहाँ पे देख लोगे। तो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है E X E file M S I, जो कि इंस्टॉलर है विंडोज़ का। आप जो भी सिस्टम यूज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सजेशन मिल जाएंगे। मेरे में विंडोज़ है इसलिए इसने मेरे को सजेशन दिया है कि आप विंडोज़ के लिए डाउनलोड करो। तो ये डाउनलोड हो चुका है। सो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। मैं इस पर क्लिक करूँगा और इसे Install करूँगा। तो जो पहले से जो इंस्टॉल्ड है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ओवरराइड हो जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं ओवरराइड करना तो आप डाउनलोड करके उसको Install कर सकते हैं। Welcome to the Node J S setup wizard. तो चलिए इसको Install करते हैं। Now click करेंगे नेक्स्ट पे, एक्सेप्ट करेंगे एग्रीमेंट, क्लिक करेंगे नेक्स्ट, then next. यहाँ पे बता रहा है कहाँ पे Install हो रहा है, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, node js के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट करेंगे, अगेन अगेन नेक्स्ट। यहाँ पे बता रहा है क्या क्या चीज़ें Install होने वाली है। N P M package manager install होने वाला है। Automatically install the necessary tools, click कर देंगे, देन क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे, देन क्लिक करेंगे Install पे। तो इस तरह से जो node js है वो आपके सिस्टम में Install हो जाएगा।
Now node J S successfully installed, finish पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक कमांड लाइन ओपन हो चुका है जहाँ पे कुछ टूल्स हैं वो कि Install होंगे। क्लिक आप press any key to continue, press कर देते हैं, ये Install हो जाएगा। उसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक और टूल हुआ था Install एन पी एम, क्या है बाद में हम देखेंगे, बट अभी एक बार चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे जो हमने Install किया है उसका वर्जन कौन सा है, अपडेट हुआ है या फिर नहीं, क्योंकि मेरे पास पहले से तो जो था वो पुराना वाला था। तो एक बार मैं इसको कंफर्म कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे लिखूँगा node हाइफन हाइफन वर्जन, तो यहाँ पे मुझे वर्जन पता चलेगा कौन सा मैंने Install किया हुआ है। तो अपडेट हो गया जो कि fourteen point one six point one seven point six. जब node Install किया तो एक और हमारे पास टूल आया है जिसको मैं कहता हूँ N P M. N P M आगे हम यूज़ करेंगे, क्यों यूज़ करते हैं देखेंगे, बट अभी आप देखो एन पी एम का वर्जन कौन सा है। तो एन पी एम का जो वर्जन है वो six point one four point one five है। एक और टूल है एन पी एक्स, उसको भी देख लेते हैं, N P X hyphen hyphen version. हाँ, तीनों चीज़ें क्या है हम आगे देखेंगे। एन पी एक्स का भी सेम वर्जन है six point one four point one five. तो ठीक है, अभी इसकी हमको इतनी ज़रूरत है, ज़्यादा डीप पे नहीं जाते हैं, इसको बंद करेंगे, इसको मिनिमाइज़ करेंगे। एंड then अब हम क्या करना है, अब हम यूज़ करेंगे node जे एस का JavaScript कोड को रन करने के लिए। नाउ स्टार्ट करेंगे node जे एस के साथ JavaScript को रन करना। तो कैसे रन किया जाता है आइए देखते हैं एग्जाम्पल। uh, तो उसके लिए मैं यहाँ पे करूँगा रूट फोल्डर में, मैंने यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक किया इस फोल्डर के अंदर, ओके। देन यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, इसको मैं नाम दे देता हूँ zero two underscore J S underscore basics, J S underscore basics, J S J S underscore basics. तो ये दूसरा फोल्डर है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक फ़ाइल क्रिएट करूँगा, आ, एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं वेरिएबल डॉट जे एस नाम से। तो एक और मैं एक और फाइल बना लेता हूँ zero one underscore zero one underscore या फिर डैश, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट स्पेस यूज़ ना करें। मैं कहूँगा जब भी कोई JavaScript फाइल बनाए स्पेस यूज़ ना करें। अगर आप हाइफन से उसको सेपरेट कर सकते हैं या फिर अंडरस्कोर से या फिर कैपिटल केस से आप उसको सेपरेट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने J S with H T M L में किया हुआ है। तो वैसे मैं यहाँ पे जीरो वन अंडर डैश करके यूज़ कर रहा हूँ, तो zero one dash variable dot J S, okay, या फिर मैं इसको कह देता हूँ zero one dash first example dot J S, first example dot J S, इसको हम node जे एस से रन करेंगे। तो फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने बनाया जिसमें मैं खाली फाइल रख रहा हूँ, कुछ भी मैं इसमें नहीं लिख रहा हूँ ना, उस फाइल को मैं रन करूँगा। अगर आप किसी भी JavaScript फाइल में बिल्कुल भी कोड नहीं लिखते हैं तो वो भी एक वैलिड कोड होता है। तो वैलिड कोड तो नहीं कहूँगा मैं, ये कहूँगा वैलिड सोर्स फाइल होता है, क्योंकि कोड तो उसमें है ही नहीं। तो एक वैलिड JavaScript सोर्स फाइल है अगर आप simply JavaScript dot J S से फाइल को सेव करते हो। मैं इसको भी रन कर सकता हूँ।
ओके, तो इसको रन कैसे करेंगे? आप इस फोल्डर पे क्लिक कीजिए, राइट क्लिक करके आप इस पर क्लिक कीजिए ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल। तो Vscode में एक टर्मिनल होता है, command prompt, command line, terminal आप जो भी बोलते हो। तो यहाँ पे ये ओपन हो गया। मैं यहाँ पे कमांड रन कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिखूंगा node zero one, tab press करूँगा तो इस फोल्डर में जो भी जीरो वन से स्टार्टेड फाइल होगी वो आ जाएगी टैब प्रेस करने से। तो यहाँ पे आया dot slash zero one dash first example dot J S, enter press किया तो यहाँ पे वो फाइल रन हो गया, पर इसमें कुछ आउटपुट नहीं था, कुछ भी हमने प्रिंट नहीं किया, कुछ भी वेरिएबल क्रिएट नहीं किया, तो कुछ भी नहीं आया, बट फाइल रन हो गया, कोई एरर नहीं आई हुई है। ठीक है, तो ये काम मैं कमांड प्रॉम्प्ट से भी कर सकता हूँ। तो इसको मैं कमांड प्रॉम्प्ट में कैसे ओपन करूँगा, तो पहले तो हम कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे। ये आ गया कमांड प्रॉम्प्ट। नाउ हम उस फोल्डर में जाएंगे जहाँ पे हमारी फाइल रखा हुआ है। फाइल हमारा कहाँ पे रखा हुआ है, डेस्कटॉप पे। तो मैं जाऊँगा सी डी डेस्कटॉप पे, ये आ गया मैं डेस्कटॉप पे। एल एस अगर मैं लिखता हूँ तो लिस्ट ऑफ फाइल्स, तो सारी फाइल यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगी। सॉरी लिस्ट नहीं, डायरेक्टरी, ये लिनक्स के लिए है और मैक के लिए है। एल एस हम यहाँ पे यूज़ करेंगे डी I R Windows पे। तो यहाँ पे इसमें कौन कौन से फोल्डर्स उसकी लिस्ट आ गई। तो यहाँ पे देखो गिटहब कोर्सेज, ये फोल्डर्स हैं, ये कोर्सेज डायरेक्टरी, मुझे इसके अंदर जाना तो C D for change directory, और मैं जाना चाहता हूँ कोर्सेज के अंदर, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा सी डी कोर्सेज और टैब प्रेस करूँगा कोर्सेज। इसके अंदर मैं लिखता हूँ डी I R, तो देखो इसके अंदर कितने सारे फोल्डर हैं वो मुझे पता चल गए। यहाँ पे मुझे यूट्यूब के अंदर जाना है, तो मैं लिखूंगा सी डी वाई प्रेस करके टैब प्रेस करूँगा तो यूट्यूब ही आ गया, ये आ गया। Now again हमने कहा आ, एक बार देख लेते हैं इसके अंदर कौन कौन सी डायरेक्टरीज हैं। तो इसके अंदर है एक JavaScript full stack crash course, ये मुझे चाहिए। तो मैं लिखूंगा सी डी जे प्रेस करके टैब प्रेस करूँगा तो आया जावास्क्रिप्ट। एक और बार टैब प्रेस करेंगे दूसरा फोल्डर इसके अंदर आ गया मैं। यहाँ पे मैंने एक और फोल्डर बनाया है जीरो टू बेसिक्स करके, तो इस पे अंदर जाऊँगा, मैंने कहा C D zero two, tab press किया तो जे एस बेसिक्स इस फोल्डर के अंदर आ गए। यहाँ पे आप देखेंगे डायरेक्टरी में क्या क्या है, तो इस डायरेक्टरी में है करंट डायरेक्टरी डॉट डॉट, मतलब कि बैक जा सकते हैं डायरेक्टरी में। इसके बाद एक फाइल है जिसका नाम है zero one example dot J S, इसे मुझे रन करना है। मैं यहाँ पे लिखूंगा node zero one, tab press किया तो यहाँ पे आया फाइल का नाम, एंटर प्रेस किया। node के बाद आप जावास्क्रिप्ट फाइल का नाम लिखोगे तो वो जावास्क्रिप्ट फाइल यहाँ पे रन हो जाएगी। एंटर किया तो क्या हुआ, फाइल रन हो गया। अगर कोई एरर होता तो एरर यहाँ पे आता। तो लेट्स क्रिएट एन एरर, तो मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर देता हूँ जो कि इनवैलिड कोड है, तो यहाँ पे मुझे एक एरर आएगी। रन करेंगे node, तो यहाँ देखोगे एक एरर आया हुआ है, नॉट डिफाइंड एरर आया। मतलब मैं ये बताना चाहता हूँ कि node जब मैंने रन किया तो कुछ कुछ हुआ बैकग्राउंड में, ठीक है। तो अगर मैंने कुछ भी सब कुछ मैंने रिमूव कर दिया तो एक वैलिड जावास्क्रिप्ट सोर्स फाइल है जो कि सक्सेसफुल यहाँ पे रन हुआ। तो इसका वन प्रॉम्प्ट का मैं यूज़ नहीं करूँगा, मैं Vscode में इंटीग्रेटेड है उसका यूज़ करूँगा। आपने देखा कितना सारा मुझे काम करना पड़ा सी डी सी डी करके, तो वो सब मुझे यहाँ नहीं करना पड़ता। मैं डायरेक्टली इस फोल्डर पर राइट क्लिक करके ओपन इंटीग्रेटेड टर्मिनल करूँगा तो ये फोल्डर ओपन टर्मिनल पे ओपन हो जाएगा। देखो मैं कहाँ पे हूँ, टू जे एस बेसिक्स में हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा node zero one, tab press करूँगा, एंटर प्रेस करूँगा तो ये फाइल यहाँ पे रन हो गया। ओके, तो ये था हमारा बेसिक एग्जाम्पल जहाँ पे हमने कुछ भी कोड नहीं लिखा, सिर्फ हमने जावास्क्रिप्ट फाइल बनाया, node js की हेल्प से रन किया। नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट सेक्शन में देखेंगे जावास्क्रिप्ट कुछ कुछ कोड लिखेंगे और फिर हम उसको node js से रन करेंगे।
ना कुछ JavaScript का जो बेसिक्स है वो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। बहुत डिटेल में नहीं बताऊंगा, बहुत ब्रीफ में मैं आपको एक ओवरव्यू यहाँ पे दूंगा कि कैसे वेरिएबल्स क्रिएट करना है, कैसे फंक्शंस क्रिएट करना है, लूप, if else, ये सारी चीज़ें। ओके, आ, लेकिन साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप उन लिंक्स पे क्लिक कीजिए और जाके देखिए, थोड़ा सा डिटेल में आप उसको पढ़िए। कुछ डॉक्यूमेंटेशंस के लिंक हैं, कुछ यूट्यूब के कुछ दूसरे वीडियोस के लिंक हैं, आप एक बार अगर उनको देखेंगे तो आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। लेकिन मैं आपको एक ओवरव्यू यहाँ पे दे रहा हूँ उनके लिए जो बिल्कुल नहीं जानते हैं, और थोड़ा अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर आप क्लिक करके उसको देख सकते हैं। और जो जानता है इन चीज़ों को वो इस वीडियोज़ को यहाँ पे स्किप कर सकता है, एंड टाइम स्टाम्प की हेल्प से आप जंप कर सकते हैं दूसरे सेक्शंस में। इसलिए स्टार्ट करते हैं वेरिएबल से, जो कि एक फंडामेंटल टॉपिक है हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। JavaScript में हम कैसे वेरिएबल्स क्रिएट करते हैं ये समझते हैं। जे एस बेसिक्स के अंदर मैं यहाँ पे एक नया नया फाइल यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, zero two dash variables dot J S. ना यहाँ पे हमें वेरिएबल क्रिएट करना है, तो वेरिएबल क्रिएट कैसे करते हैं, यूजिंग वेर कीवर्ड। हमारे पास तीन यहाँ पे तरीके हैं एक वेरिएबल क्रिएट करने के। तो मैं कमेंट ऐड कर रहा हूँ। पहला तरीका है हमारे पास यूजिंग वेयर, दूसरा है हमारे पास यूजिंग लेट, तीसरा है हमारे पास यूजिंग कॉन्स्ट। तो एक करके देखते हैं। पहले वेयर से एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं। वेयर से एक वेरिएबल क्रिएट करने के लिए हम लिखते हैं पहले वेयर, देन आपके वेरिएबल का नाम। तो वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, जैसे कि मैंने कहा यूज़र नेम। वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल एक तरह से कंटेनर होता है जिसमें हम अपना डेटा स्टोर करते हैं, और डेटा जिस कंटेनर में हमने स्टोर किया उसका कुछ नाम तो होना चाहिए ताकि हम उसको दोबारा एक्सेस कर सकें। तो उस कंटेनर का मैंने नाम दे दिया यूज़र नेम। उस यूज़र नेम के अंदर मुझे कुछ वैल्यूज़ को इंसर्ट करना है, तो मैंने सिंगल कोट या डबल कोट में मैंने इसके अंदर वीरेंद्र इंसर्ट कर दिया। Now let's print it on the console. तो कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैं यूज़र नेम को प्रिंट करूँगा। ओके, नाउ उसको रन करने के लिए मैं यहाँ पे कंट्रोल बैक टिक प्रेस कर सकता हूँ, तो इससे टर्मिनल ओपन हो जाएगा। लेकिन अभी टर्मिनल देखो कौन से फोल्डर पे ओपन हुआ है, JavaScript full stack crash course में। बट मुझे इसमें नहीं जाना है, मुझे जाना है इस फाइल को रन करना है मुझे। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं इस पर राइट क्लिक करके ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल यहाँ पे करूँगा। लेकिन यहाँ पे देखो पावर सेल ओपन हुआ है, अगर आपके में होता है ठीक है, नहीं है तो कमांड प्रॉम्प्ट होगा। अगर आप इसको सी एम डी में चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सी एम डी टाइप करके एंटर करोगे तो यहाँ पे ये कमांड प्रॉम्प्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, नाउ यहाँ पे मैं क्या करूँगा, C L S screen clear हुआ। नाउ इस फाइल को मुझे रन करना, तो मैं लिखूँगा node, node हमारे फाइल का नाम है जीरो टू, टैब प्रेस करेंगे और रन किया तो यहाँ पे वीरेंद्र आया। तो हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया और उसको यहाँ पे प्रिंट कर दिया। Let's create something else. So मैंने यहाँ पे लिखा var age is equals to twenty three and let's print this age. So यहाँ पे मैंने एज को प्रिंट किया। अब अलग अलग टाइप के हमारे पास वैल्यूज़ होती हैं, जैसे कि जो वीरेंद्र है वो एक स्ट्रिंग है जिसमें हम कैरेक्टर का एक सीक्वेंस रख रहे हैं स्ट्रिंग।
आ, ये एक नंबर है, ठीक है। वैसे ही हम और भी चीज़ें यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। Let's create a boolean variable. तो मैंने कहा इज़ एडमिन, क्या वो एडमिन है, हाँ या ना में इसका आंसर होगा। तो हम हाँ या ना के लिए बूलियन वैल्यू यूज़ करते हैं, ट्रू और फॉल्स। सो मैंने इस पर कहा ट्रू, हमने कहा वेयर इज़ एटीन, इज़ एटीन क्या वो अठारह साल का है, यस। तो मैंने कहा फॉल्स, मैंने कहा नहीं, तो मैंने कहा फॉल्स। ना इसको हम प्रिंट कर सकते हैं। सो यहाँ पे हमने लिखा इज़ एडमिन एंड देन यहाँ पे हम लिखेंगे is eighteen, is eighteen. Save किया, इसको हमें रन करना है। वापस आएंगे कमांड प्रॉम्प्ट में, आ, यहाँ पे हम लिखेंगे node ज़ीरो टू, इस फाइल को रन करना है। ये हमारा फाइल यहाँ पे रन हो गया, परफेक्ट। ना इस फाइल को रन करने के लिए हम एक एक्सटेंशन का भी यूज़ कर सकते हैं। एक्सटेंशन Install करने के लिए हम जाएंगे एक्सटेंशन में और हम यहाँ पे टाइप करेंगे रन। ओके, सो यहाँ पे आएगा कोड रनर, ये रहा कोड रनर, इसको आप Install कर सकते हो। तो जब हम इसको Install कर लेंगे तो हम डायरेक्टली अपने कोड को रन कर सकते हैं एक बटन क्लिक करके। तो आपको टर्मिनल वगैरह ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये अलग अलग टूल्स हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सो वेरिएबल डॉट जे एस में आएंगे, अब इसको हमें रन करना है। तो इस कोड को अगर मुझे रन करना है तो सिंपली मैं यहाँ पे मेरे पास एक रन बटन आ चुका है रन कोड का, इस पर मैं क्लिक करूँगा और ये जो कोड है यहाँ पे रन हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे क्या आंसर आ रहा है, Virendra twenty three, true and false. ना यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं हमने स्टोर की हैं, जैसे मैंने बताया ये बूलियन वैल्यू है, ये नंबर है, ये स्ट्रिंग है। तो हम इसको देख सकते हैं कि ये वाकई में नंबर, तो हम इसको प्रिंट कर सकते हैं। हम किसी भी वेरिएबल का टाइप प्रिंट कर सकते हैं JavaScript में यूजिंग टाइप ऑफ। तो टाइप ऑफ टाइप कैसे पता करते हैं, तो इसके लिए मैं एक नया एग्जाम्पल क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पे हमने लिखा zero three zero three hyphen types dot J S. Okay, तो यहाँ पे मैं बताऊँगा अलग अलग टाइप्स की जो वैल्यूज़ होती हैं वो कैसे हैं। तो यहाँ पे मैंने आ, ओके, तो हमने वेरिएबल के बारे में देखा, लेकिन मैंने लेट और कॉन्स्ट के बारे में बात नहीं किया। तो चलते हैं एक बार again variables dot J S में लेट एंड कॉन्स्ट के बारे में बात करते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पे क्या किया है, वेर से क्रिएट किया। नाउ लेट से क्रिएट करते हैं तो सेम हमने लेट से भी क्रिएट कर सकते हैं। Let student is equals to student is equals to मैंने अगेन लिख दिया वीरेंद्र, और यहाँ पे मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैंने लिखा स्टूडेंट। सेव किया, रन करेंगे कोड को तो सिंपली फोल्डर पे राइट क्लिक करके मैं कहूँगा ओपन इन टर्मिनल। मैं टर्मिनल पे आ चुका हूँ और मैं यहाँ पे लिखूँगा node ज़ीरो टू और इसको मैंने रन कर किया तो यहाँ पे वीरेंद्र आ गया। तो इस तरह से मैं लेट की हेल्प से भी क्रिएट कर सकता हूँ। नाउ लेट से आप जब कोई वेरिएबल क्रिएट करते हो, वेयर से आप उसका वैल्यू चेंज भी कर सकते हो। तो यहाँ पे जब मैंने स्टूडेंट का वैल्यू प्रिंट किया तो क्या आएगा, इसका वैल्यू है वीरेंद्र, ठीक है। नाउ मैं इसका कॉपी क्रिएट करता हूँ, अगेन मैंने इसको प्रिंट किया, बट उससे पहले मैं स्टूडेंट का वैल्यू चेंज करना चाहता हूँ। मैंने कहा स्टूडेंट इज इक्वल्स टू, हमने यहाँ पे लिख दिया संदीप, तो मैंने स्टूडेंट वेरिएबल का वैल्यू चेंज कर दिया। नाउ रन करते हैं इस कोड को अगेन, तो यहाँ पे देखोगे पहले वीरेंद्र प्रिंट हुआ फिर संदीप, वैल्यू मैंने चेंज कर दिया। Now create a variable using const.
तो एक वेरिएबल मैंने क्रिएट किया कॉन्स्ट से, जिसमें मैं ऐड करूँगा आधार नंबर। तो एक मैंने आधार नंबर ऐड किया यहाँ पे, ये आ गया हमारा आधार नंबर। ना उसको अगर मैं प्रिंट करूँगा, मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैंने लिखा आधार नंबर, तो इसको हम सिंपली प्रिंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। यहाँ पे क्या होगा, हमने लिखा node ज़ीरो टू और फाइल को रन किया तो आधार नंबर प्रिंट हो गया। नाउ मुझे क्या करना है, इस आधार नंबर का वैल्यू चेंज करना है। So Aadhaar number is equals to, again हमने कोई नया वैल्यू असाइन किया, लेकिन इस बार अगर मैं कोड रन करता हूँ तो यहाँ पे एक एरर आया हुआ assignment to a constant variable. तो इसका मतलब ये है कि जब आप कॉन्स्ट की हेल्प से कोई वेरिएबल क्रिएट करते हो तो उसको आप वैल्यू दे देते हो, फिर उसके बाद दूसरी बार आप उसका वैल्यू चेंज नहीं कर सकते। मतलब आप कॉन्स्ट में जो वेरिएबल है उसको रीअसाइन नहीं कर सकते, लेकिन लेट और वेयर में आप कर सकते हो। लेट वेयर एंड कॉन्स्ट में और भी डिफरेंस है, जिसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उसको फॉलो करके इसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगर नहीं देखते हैं उस वीडियो को या फिर डॉक्यूमेंटेशन को फॉलो नहीं करते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब हम आगे यूज़ करेंगे तो मैं आपको उसका यूज़ भी बताते जाऊँगा कि इसमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। लेकिन अगर आप वीडियो या फिर डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करते हैं थोड़ा और डिटेल में आप चीज़ों को समझ पाएंगे। तो टर्मिनल को क्लोज करते हैं। ये तो था लेट एंड कॉन्स्ट के बारे में, बात करेंगे अब टाइप्स के बारे में। नाउ बात करते हैं टाइप्स की कि कौन कौन से यहाँ पे टाइप्स हैं, मल्टीपल टाइप्स की वैल्यूज़ होती हैं JavaScript में। कभी कोई डेटा है जिसको हम हैंडल कर रहे हैं उसका एक टाइप होता है, जैसे string, boolean, number, object, array, तो ये सारी चीज़ें देखते हैं। सो, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग, मैंने यहाँ पे एक नया फाइल क्रिएट किया है टाइप्स डॉट जे एस, इसमें एक लिंक भी दिया है जिसको आप देख सकते हैं, डिटेल में पढ़ सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन से। हाँ, इस कंसोल डॉट लॉग में मैं प्रिंट कर रहा हूँ टाइप ऑफ, ठीक है, टाइप ऑफ है। इस टाइप ऑफ की हेल्प से आप प्रिंट कर सकते हो किसी भी वैल्यू का टाइप। जैसे मैंने लिखा टाइप ऑफ वीरेंद्र, मतलब कि एक डबल कोट या सिंगल कोट में एक वैल्यू, ये कौन से टाइप का है इससे मुझे पता चल जाएगा। तो अगर मुझे इसे रन करना है तो क्या करेंगे, फाइल में क्लिक करेंगे, integrated in open terminal, open in integrated terminal, और मैं यहाँ पे लिखूंगा node ज़ीरो थ्री और यहाँ पे आया स्ट्रिंग, ठीक है। ना इसका एक कॉपी क्रिएट करते हैं और इस स्ट्रिंग को कन्वर्ट करते हैं सिंगल कोट में, और सिंगल कोट में मैं इस बार नेम लिख रहा हूँ। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी आया हुआ है स्ट्रिंग एंड स्ट्रिंग, मतलब कि सिंगल कोट से भी हम स्ट्रिंग क्रिएट करते हैं, डबल कोट से, बट सिंगल कोट को चेंज कर दिया। डबल कोट में किसने, प्रिटियर ने, कोड फॉर्मेटर ने इसको चेंज कर दिया, कोई बात नहीं। तो हम यहाँ लिखेंगे अगेन कंसोल डॉट लॉग और मैंने यहाँ पे लिखा टाइप ऑफ, टाइप ऑफ ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व कौन से टाइप का वैल्यू है वो मुझे पता चल जाएगा। देखते हैं ट्वेल्व कौन से टाइप का वैल्यू है। सो ट्वेल्व है यहाँ पे एक नंबर टाइप का, यहाँ पे प्रिंट हुआ है नंबर। अब और भी टाइप के वैल्यूज़ हैं, इसको मैं कॉपी करता हूँ, मैंने लिखा टाइप ऑफ और यहाँ पे मैं स्क्वायर ब्रैकेट क्रिएट करता हूँ। तो इस स्क्वायर ब्रैकेट से हम क्रिएट करते हैं एरे। तो ये क्या है देखते हैं क्या है ये, प्रिंट करके देखते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा Open in integrated terminal and then लिखा node ज़ीरो थ्री और रन किया। तो यहाँ पे आया type of number. Okay, file को मैंने सेव नहीं किया, फाइल को सेव करेंगे, अगेन रन करेंगे तो यहाँ पे टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट। तो बेसिकली ये एक एरे है बट ये इंटरनली एक ऑब्जेक्ट है, तो एरे भी एक ऑब्जेक्ट ही होता है। तो अगर हम उसके टाइप की बात करता हूँ तो ये टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट है। ना ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, अगर करली ब्रैकेट ओपन क्लोज करता हूँ तो इस तरह से भी मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। नाउ चेक करते हैं इस करली ब्रैकेट का टाइप क्या है, तो ये भी आया हुआ है यहाँ पे ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो इस तरह के मल्टीपल वैल्यूज़ हैं इस कोड में जो मैंने ये लिंक अटैच किया हुआ है, इस लिंक में आप जाके देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे टाइप के वैल्यूज़ हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे ये रहा description, undefined, null, boolean, number, big int, इसके बारे में आप पढ़ सकते हो। यहाँ पे अलग अलग टाइप की वैल्यूज़ हैं। स्ट्रिंग कैसे क्रिएट करते हैं, तो ये रहा एक स्ट्रिंग टाइप, ये रहा सिंगल कोट में स्ट्रिंग, टेम्पलेट लिटरल में बैकटिक का यूज़ किया गया है। एक नंबर को अगर हमने सिंगल कोट में रैप किया तो वो भी एक स्ट्रिंग है। Type of one is equal to equal to string, no, तो type of always returns a string, तो यहाँ पे type of one is equal to equal to string, तो जो टाइप ऑफ जो हमको रिटर्न करता है वो एक स्ट्रिंग है बेसिकली, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू होगा। टाइप ऑफ स्ट्रिंग ऑफ वन, अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं, थोड़े से कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल्स हैं, आप इसको भी यहाँ पे देख सकते हो। बूलियन के लिए type of true is boolean, type of false is equal to boolean. Boolean create करने के मल्टीपल ऑप्शंस हैं, ऐसी एक सिंबल है, वैसी अनडिफाइन है। ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, यहाँ पे एक एरे क्रिएट किया बट जो कि एक ऑब्जेक्ट है। एक न्यू डेट क्रिएट किया, डेट ऑब्जेक्ट जो कि अगेन एन ऑब्जेक्ट टाइप का है। तो इस तरह से यहाँ पे आप उसको और डिटेल में देख सकते हो और कौन कौन से यहाँ पे टाइप्स होते हैं JavaScript में। सो आइए समझते हैं फंक्शंस क्या होते हैं, फंक्शंस कैसे क्रिएट करते हैं JavaScript में। सो यहाँ पे मैं एक और फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, zero four function, functions dot J S, functions dot J S, okay, zero four functions dot J S. ना उसको हमें रन करना है, तो क्या करेंगे, फंक्शन क्यों क्रिएट करते हैं बेसिकली। लेट्स से मुझे, मुझे यहाँ पे दो नंबर का सम निकालना है, तो मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट किया कॉन्स्ट से, मैंने const a is equals to, मैंने यहाँ पे लिखा टेन, मैंने लिखा ट्वेल्व, और मैंने लिखा const b is equals to, const b is equals to thirteen. Now मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट जो सी है या फिर जो आंसर है, मैंने कहा answer is equals to A plus B, और फिर मुझे इसे प्रिंट करना है, तो मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और इसमें मैंने आंसर को प्रिंट कर दिया। तो इससे मैंने क्या किया, दो नंबर का सम निकाल लिया। अब मुझे यहाँ पे करना दो नंबर का और निकालना है, तो मैंने एक और बनाया एक्स और यहाँ पे मैंने कहा वाई, और इसमें आंसर मैंने कहा answer two is equals to हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वाई, और उस आंसर टू को हमने यहाँ पे प्रिंट किया। नाउ uh, इसको रन करते हैं। सो इंटीग्रेटेड टर्मिनल में ओपन करेंगे इसको एंड then यहाँ पे हम लिखेंगे node zero four functions dot J S. So यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव आंसर आया। नंबर चेंज कर देते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा एक नंबर ये है, दूसरा नंबर ये रहा। नाउ अगेन रन किया हमने, यहाँ पर आंसर आया twenty five and twenty seven. अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो कोड है मैं रिपीट कर रहा हूँ, कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ बार बार, तो आ, सिंपली कोड को कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ मैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, जो कोड मुझे बार बार यूज़ करना है मैं उसको एक फंक्शन में रैप कर सकता हूँ। एक बंडल बना सकते हैं हम कुछ लाइंस ऑफ कोड का, और उसको मैं कहूँगा फंक्शन। फिर उस फंक्शन को हम कॉल करेंगे, कॉल करना मतलब उस फंक्शन को यूज़ करना। तो लेट्स से एक मैंने फंक्शन यहाँ पे क्रिएट किया। फंक्शन क्रिएट करने के लिए मैं लिखता हूँ फंक्शन, फिर फंक्शन का नाम। तो फंक्शन का नाम मान लीजिए मैंने कहा से हेलो, ठीक है, मैंने एक फंक्शन का नाम दिया से हेलो। तो इसका काम क्या है, हेलो बोलना। तो इसके अंदर मैं लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हेलो वर्ल्ड। सेव किया। मुझे एक और लाइन प्रिंट करना है, हेलो हेलो समथिंग। मैंने दो लाइन प्रिंट की। तो अगर मुझे दो लाइन बार बार प्रिंट करनी होती तो मैं क्या करता, इस दो लाइन को ऐसे करके कॉपी करता और पेस्ट करता, अगेन पेस्ट करता, अगेन पेस्ट करता। इस तरह से क्या होंगी, तीन बार प्रिंट हो जाएंगी। लेकिन मैं बार बार कॉपी क्यों कर रहा हूँ, तो मैंने क्या किया, इसको एक फंक्शन में रैप किया, मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया, मैंने दो लाइन का एक बंडल बना दिया और इस इस कोड ब्लॉक को मैंने नाम दे दिया से हेलो। फंक्शन बनाने का तरीका है फंक्शन, फंक्शन का नाम, parenthesis open close, curly bracket open close, और फिर करली ब्रैकेट के अंदर आप लिखते हो अपने कोड। ना उस फंक्शन को यूज़ करना है तो सिंपली कॉल करेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे से हेलो ओपन क्लोज पैरेंथेसिस, ये फंक्शन कॉल होगा, फंक्शन के अंदर की दो लाइन एग्जीक्यूट हो जाएंगी। यहाँ मैंने रन किया, hello something hello world print हुआ। मुझे अगर इस दो लाइन को फिर से एग्जीक्यूट करना है तो मैं इस फंक्शन को फिर से कॉल करूँगा। तो मैंने इस तरह से चार बार फंक्शन कॉल किया और चार बार कॉल करने से चार बार ये दो दो लाइनें चलेंगी और ये प्रिंट हो जाएगा कंसोल पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, सेव करेंगे पहले फाइल को एंड then run करेंगे। तो यहाँ पे दो लाइन चार बार प्रिंट हुई। अगर यही काम मुझे करना होता बिना फंक्शन के तो मैं इन दो दो लाइन को बार बार कॉपी करता, इस तरह से आठ लाइन हो जाती। लेकिन यहाँ पे सिर्फ मैंने चार बार लिख के इन दो लाइनों को एग्जीक्यूट किया। तो ये एक तरह से फंक्शन है। फंक्शन एक टास्क है जिसके अंदर हमने लिख दिया कि उस टास्क के अंदर हमको क्या करना है, क्या क्या स्टेप्स हैं उसको कंप्लीट करने के लिए। This is called function. तो कुछ फंक्शंस क्रिएट करते हैं यहाँ पे, तो उसको मैं रिमूव कर देता हूँ और इसको एक बार कॉल करते हैं। ना आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमने कहा एक फंक्शन क्रिएट करते हैं सम कैलकुलेट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करूँगा। फंक्शन का नाम मैंने दे दिया सम, क्योंकि उसे इसके अंदर मुझे दो नंबर का सम कैलकुलेट करना है। ये मैंने फंक्शन क्रिएट किया। इसके अंदर हम एक वेरिएबल बनाएंगे। मैंने कहा वेरिएबल या फिर एक वेरिएबल कॉन्स्ट क्रिएट कर लेते हैं। मैंने कहा const x is equals to ninety, const y is equals to y is equals to twenty, const answer is equals to x plus y, and then उसको मुझे प्रिंट करना है। तो मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और इस आंसर को हमने यहाँ पे प्रिंट कर दिया। अब इसको मुझे एग्जीक्यूट करना है, तो ये हमने फंक्शन क्रिएट किया, सिर्फ डिफाइन किया है। इसको एग्जीक्यूट करने के लिए इस फंक्शन को हम कॉल करेंगे। तो आगे गए, हमने इस फंक्शन को कॉल किया, तो इस तरह से क्या होगा, ये जो दो नंबर्स हैं इनके सम हमको यहाँ पे मिल जाएंगे।
Now run किया तो यहाँ पे क्या आया वन वन ज़ीरो जो कि आंसर है। नाउ मुझे फिर से सम कैलकुलेट करना है, इस फंक्शन को मैं फिर से कॉल करूँगा और यहाँ पे दो बार आंसर आ गया। लेकिन इस बार देखोगे सेम नंबर का हमने सम निकाला तो फिर क्या मतलब फंक्शन लिखने का। तो मुझे क्या करना है, इस फंक्शन में जो कुछ है इनपुट दे सकता हूँ मैं, ठीक है। इस फंक्शन में इनपुट दे सकते हैं, मतलब कि जो नंबर है हम रन टाइम में चेंज कर सकते हैं। तो मैं इस फंक्शन में इनपुट ऐड करूँगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एक्स कॉमा वाई। अब मुझे एक्स वाई यहाँ पे डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं ये एक्स वाई जब मैं फंक्शन कॉल करूँगा तब पास करूँगा। तो लेट से मुझे दो नंबर का सम निकालना है जिसका twenty and thirty forty save किया। अगेन इसके हम नंबर चेंज कर देते हैं, तो इस बार आप देखोगे आंसर डिफरेंट आया। तो इस बार मैंने क्या कि फंक्शन को इनपुट पास कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से मैं फंक्शन को पैरामीटराइज्ड फंक्शन कहते हूँ मैं इसको। इसमें मैं फंक्शन को कॉल करते टाइम बाहर से इनपुट दे सकता हूँ और इस फंक्शन को कॉल कर सकता हूँ। जैसे हमने कंसोल डॉट लॉग किया तो लॉग एक फंक्शन है जिसको मैंने कॉल किया है, इसका ना काम है लॉग का प्रिंट करना कुछ भी कंसोल पे, ठीक है। तो ये एक फंक्शन का एग्जाम्पल है। अभी हमने अपने खुद के फंक्शंस क्रिएट किए। इस तरह से आपको और भी फंक्शंस क्रिएट करने हैं अपने एंड पे। जैसे मैंने किया मल्टीप्लाई सम के लिए, वैसे आप मल्टीप्लाई डिवाइड के लिए अपने एंड पे कर सकते हो। ओके, तो ये था, हमने इनपुट दिया। नाउ एक फंक्शन है कुछ आउटपुट भी दे सकता है, तो ज़रूरी नहीं ये जो सम है हमको इसको प्रिंट करना था, इस आंसर को हमें रिटर्न करना है, मतलब कि ये आंसर इस फंक्शन का आउटपुट हो सकता है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हमको इसे प्रिंट नहीं करना, हम इस आंसर को एज अ आउटपुट देना चाहते हैं फंक्शन में। तो हमने यहाँ पे लिख दिया रिटर्न आंसर। तो अब क्या होगा, जब हम सम करेंगे तो ये कुछ प्रिंट नहीं करेगा। ये देखो कुछ उसने प्रिंट नहीं किया आंसर, बट ये फंक्शन कॉल हुआ। तो हमें ये जो आंसर ये हमको रिटर्न में मिलने वाला है, इस फंक्शन से रिटर्न में हमको मिलेगा। तो हम यहाँ पे इसको होल्ड कर लेंगे। मैंने कहा आंसर इज इक्वल्स टू, ये आ गया हमारा आंसर वन, और फिर से हमने यहाँ पे लिखा आंसर कॉन्स्ट आंसर टू। तो इस तरह से दो आंसर मेरे पास आ गए, मैं बाद में इनको कहीं भी यूज़ कर सकता हूँ। तो मैंने लिखा console dot log answer one and answer two, ये हो गया, दोनों नंबर यहाँ पे प्रिंट हो गए। तो यहाँ पे मैंने देखा कि फंक्शन हम बिना इनपुट के क्रिएट कर सकते हैं, बिना आउटपुट के, और दूसरा हमने देखा हम इसको इनपुट दे सकते हैं, तीसरा हमने देखा हम इसमें से आउटपुट भी दे सकते हैं। तो ये हमने क्रिएट किए इस तरह से फंक्शंस। कुछ लिंक्स हैं जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, फंक्शंस को डिटेल में पढ़ने के लिए आप उसको फॉलो कर सकते हैं। सो, अभी हमने क्या देखा, फंक्शंस को कैसे क्रिएट किया जाता है ना। फंक्शंस के साथ थोड़ा सा और डिटेल में बात करेंगे, फंक्शंस के साथ हम और क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट कर रहा हूँ। मैंने इस फाइल पे क्लिक किया या फिर मैं इस फोल्डर पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मुझे एक नया फाइल ऐड करना है जिस फाइल का नाम है zero five hyphen, hyphen, function hyphen assignment.
Function assignment dot J S. Assignment का मतलब है वो होमवर्क वाला असाइनमेंट नहीं, असाइनमेंट मतलब किसी भी वेरिएबल में एक दूसरी वैल्यूज़ को हम असाइन करते हैं, वो वाला असाइनमेंट। तो यहाँ पे मैं क्या दिखाना चाहता हूँ कि हम फंक्शन को किसी वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं JavaScript में। तो जैसे कि मैंने अभी एक फंक्शन बनाया से हेलो, तो फिर से क्रिएट करते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा से हेलो, एक फंक्शन क्रिएट किया, इसको मैं पास करूँगा एक नेम जिसको वो हेलो बोलेगा, और यहाँ पे मैं कहूँगा console dot log, console dot log, और मैं यहाँ पे कहूँगा हेलो एंड then plus करके मैं एक नेम यहाँ पे ऐड करूँगा। हेलो के बाद एक स्पेस ऐड करेंगे और वो जो नेम है, जो भी नेम मैं इसको इनपुट में पास करूँगा उस नेम को ये हेलो कहेगा। देन मैं थोड़ा सा और लॉजिक इसमें ऐड कर लेता हूँ ताकि एक लाइन का कोड ना हो, कुछ मल्टीपल हो। यहाँ पे मैं यहाँ पे एक कंडीशन लगाऊंगा इफ़ नेम, अगर नेम है तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग नेम को प्रिंट करना है, नेम के साथ हेलो बोलना है। अगर नेम नहीं है तो उस केस में मुझे क्या करना है, मैंने कहा एल्स, एल्स मुझे यहाँ पे क्या करना है, मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे लिखूँगा हेलो गेस्ट, हेलो गेस्ट। मतलब अगर आपने यूज़र नेम पास नहीं किया नेम तो हम कहेंगे हेलो यू गेस्ट, अगर आपने नेम पास किया है इस फंक्शन को तो हम कहेंगे हेलो प्लस नेम। ओके, तो मैं इसको रैप कर देता हूँ करली ब्रैकेट में इस तरह से, एंड एल्स को भी, ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। यह गया इफ़ एंड एल्स। इस फंक्शन को मैं कॉल करूँगा, मैंने यहाँ पे लिखा से हेलो, इसको मैं नेम पास करूँगा, लेट से मैंने कहा वीरेंद्र। एक बार फिर से कॉल करते हैं से हेलो को, इस बार मैं नेम पास नहीं कर रहा हूँ, तो इस बार मैंने नेम पास नहीं किया, इसका मतलब नेम नहीं है, नेम नहीं है तो हेलो गेस्ट आएगा। एंड देन फिर से कॉल करते हैं यहाँ पे से हेलो और यहाँ पे मैं नेम दे देता हूँ इस बार संदीप। परफेक्ट। नाउ इस फाइल को हमें रन करना है, ओपन करेंगे इसको टर्मिनल में। सो यहाँ पे मैंने कहा ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल, ये आ गया। ओके, तो परफेक्ट। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, रन करना है इसको। मैं यहाँ पे लिखूंगा node और इस फाइल का नाम जो कि zero five hyphen functions function assignment. Run किया तो यहाँ पे क्या है, hello Virendra, hello guest, hello Sandeep, as expected output. अब हम क्या कर सकते हैं, इस फंक्शन को एक वेरिएबल को भी असाइन कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, एक वेरिएबल पहले क्रिएट करूँगा यहाँ पे। अभी मैंने डायरेक्ट फंक्शन बनाया, लेकिन अब मैं कुछ अलग करूँगा। मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बनाऊँगा, मैंने कहा वेर, वेर एक फंक्शन, मैंने कहा say hello is equals to. Now मैं यहाँ पे सेम फंक्शन फिर से क्रिएट करूँगा, लेकिन इस बार इस फंक्शन को कोई नाम नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। नाउ ये जो भी कोड था मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे हमने पेस्ट किया ये। तो इस बार मैंने क्या किया, फंक्शन बनाया लेकिन फंक्शन को कोई नाम नहीं दिया, डायरेक्टली पैरेंथेसिस ओपन क्लोज किया और फिर यहाँ पे कुछ इस तरह से। ना इस फंक्शन को हमें नेम भी पास करना है, तो यहाँ पे हमने कहा नेम, ये आ गया। तो इस बार मैंने क्या किया, फंक्शन क्रिएट किया, लेकिन इस फंक्शन को मैंने एक वेरिएबल को असाइन कर दिया और उस वेरिएबल को मैं एज अ फंक्शन कॉल यहाँ पे कर सकता हूँ। नाउ रन करते हैं इस फाइल को।
यहाँ पे क्या है, hello guest, hello guest, hello Sandeep, ठीक है। नाउ एक बार फिर से उसको कॉल करते हैं, मैंने लिखा से हेलो एंड then यहाँ पे कोई नाम, मैंने यहाँ पे लिखा हर्ष, सेव किया, अगेन रन करेंगे, रन किया, यहाँ पे आया hello Virendra, hello guest, hello Sandeep, hello Harsh. तो यहाँ पे आपको ये याद रखना कि हम किसी फंक्शन को एक वेरिएबल में भी असाइन कर सकते हैं, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, एक और एग्जांपल क्रिएट करते हैं सेम। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, मैंने उसको कहा डू सम, ठीक है। ये फंक्शन मैंने नॉर्मली क्रिएट किया, इसका काम है सम करना, या फिर मैं कहता हूँ डबल इट। डबल इट एक फंक्शन क्रिएट किया, इसको एक नंबर मिलेगा, ये एक नंबर को डबल करके रिटर्न करेगा। सो मैंने यहाँ पे लिखा रिटर्न नंबर मल्टीप्लाइड बाय टू, तो ये कर रहा है इस नंबर में डबल करके उसको रिटर्न कर रहा है। ना यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग, इस डबल एट को कॉल करेंगे, मैंने यहाँ पे लिखा डबल एट और इसको मैं पास कर देता हूँ फाइव, तो जो भी आंसर है वो क्या प्रिंट होगा यहाँ पे टेन, सही है। ना यहाँ पे रन करते हैं तो यहाँ पे आया टेन। अब मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन को एक वेरिएबल में असाइन कर सकता हूँ। ना आगे चलते हैं, मैंने कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट किया, मैं इसको कह देता हूँ मल्टीप्लाई बाय टू, एक वेरिएबल क्रिएट किया मल्टीप्लाई बाय टू और इसको मैं ये डबल एट फंक्शन असाइन कर रहा हूँ। जस्ट मैंने एक, मैं इस फंक्शन का नाम तो चेंज कर नहीं सकता बनने के बाद, तो मैं कर रहा हूँ एक वेरिएबल बना रहा हूँ मल्टीप्लाई बाय टू और उसमें मैं डबल एट को असाइन कर रहा हूँ। तो जो मैं डबल एट को कॉल कर रहा था, मैं मल्टीप्लाई बाय टू को कॉल करूँगा तो भी मेरा आंसर सेम आएगा। ट्राई करते हैं इसको। यहाँ पे हम कहेंगे मल्टीप्लाई बाय टू और इसको मैं पास करूँगा कोई भी एक नंबर जो कि कुछ रिटर्न करेगा, तो मैं उसको प्रिंट करूँगा। मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और ये, तो इस बार मैं सिक्स को मल्टीप्लाई बाय टू कर रहा हूँ जिसका आंसर आएगा ट्वेल्व। बट आपको यहाँ पे ये देखना है कि सिंपली आंसर सेम आ रहा है, लेकिन मैंने इस बार क्या किया, फंक्शन बनाया, उसको नाम देके बाद में मैं उस फंक्शन को किसी वेरिएबल को असाइन कर रहा हूँ और बाद में मैं उस वेरिएबल को एज अ फंक्शन यहाँ पे कॉल कर सकता हूँ। बस यही है इस सेक्शन का सारांश कि हम किसी फंक्शन को किसी वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट फंक्शन पे ही और बात करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन की कॉल बैक फंक्शन क्या होता है वो समझते हैं, ठीक है। तो यहीं पे मैं बेसिक्स के अंदर एक और नया फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, zero six hyphen call back, call back dot J S, ठीक है। तो कॉल बैक फंक्शन कुछ नहीं है, एक फंक्शन बनाएंगे, उस फंक्शन को दूसरा फंक्शन पास करेंगे और फिर उसको उस फंक्शन के अंदर से कॉल करेंगे, उसको हम कहेंगे कॉल बैक फंक्शन। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बिल्कुल नहीं, आइए देखते हैं। तो एक फंक्शन मैं क्रिएट कर रहा हूँ, एक फंक्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट किया, मैंने इसको कहा आ, प्लेस ऑर्डर, प्लेस ऑर्डर मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया, इसका काम है ऑर्डर प्लेस करना। आप इसको एक प्रोडक्ट पास करोगे, इस प्रोडक्ट के लिए ऑर्डर प्लेस करेगा। नाउ मैंने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग और आपने यहाँ पे लिखा कि order is placing for product, कौन सा प्रोडक्ट है, मैंने कॉमा करके उस प्रोडक्ट को यहाँ पे प्रिंट कर दिया, ठीक है। नाउ मैं यहाँ पर इस फंक्शन को कॉल करूँगा, मैंने कहा प्लेस ऑर्डर, प्रोडक्ट का नाम दे दीजिए आप, मैंने कहा लैपटॉप, और इस प्लेस ऑर्डर फंक्शन को मैंने कॉल किया, उसको एक प्रोडक्ट पास कर दिया। रन करेंगे इस कोड को, क्या होगा, प्रिंट हो जाएगा order is placing for the product laptop.
ठीक है, अब यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि कोई कोड है जो कि प्लेस ऑर्डर प्लेस होने के बाद चले। ठीक है, तो मैंने कहा ऑर्डर प्लेस होने के बाद एक कोड चलना चाहिए, फंक्शन, एक और फंक्शन है, दूसरा फंक्शन। मैंने एक और फंक्शन क्रिएट कर लिया। मैंने इस फंक्शन को कहा सेंड ईमेल। ऑर्डर जब प्लेस होता है तो हम एक ईमेल सेंड करते हैं। नाउ किसको ये ईमेल सेंड करना है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि जो ईमेल सेंड करना है ये करना है, अभी कुछ किसी को नहीं, सिंपल रखते हैं इसको। जो ईमेल सेंड होगा इसमें मैं लिख देता हूँ console dot log, console dot log मैंने यहाँ पे लिखा ईमेल सेंडिंग। तो मैंने ये कहा आपसे कि प्लेस हो जाए जैसी ऑर्डर, उसके बाद आपको ईमेल सेंड करना। तो ठीक है, मैंने कहा प्लेस ऑर्डर फंक्शन कॉल किया, इसके जस्ट बाद मैं यहाँ पे सेंड ईमेल फंक्शन कॉल कर दूंगा। ठीक है, तो अब रन करते हैं इस कोड को, क्या होगा, तो इसमें क्या होगा, पहले ऑर्डर प्लेस होगा देन ईमेल इज सेंडिंग. ठीक है, अब ऐसा हो सकता है कि ऑर्डर को प्लेस होने में दो तीन मिनट का टाइम लग रहा है या फिर कुछ प्रोसेसिंग चलती है जिसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसमें, इस केस में क्या होगा, फंक्शन में अगर कुछ टाइम लगता है तो ये जो सेंड ईमेल है ये रुकेगा नहीं, जैसे ही प्लेस ऑर्डर फंक्शन कॉल होगा उसको दो तीन मिनट का टाइम लग रहा है, लगने दो, सेंड ईमेल पहले हो जाएगा। तो हम क्या चाहते हैं, जैसे ये जब काम पूरा कंप्लीट हो जाए उसके बाद हमको ये रन करना है। ठीक है, या फिर मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ। मैंने एक और फंक्शन यहाँ पे क्रिएट किया, मैंने कहा फंक्शन सेंड ईमेल की जगह मुझे ऑर्डर प्लेस होने के बाद मुझे कुछ और करना है। मुझे ये करना है कि मैंने इसको लिख दिया यहाँ पे सेंड, मैंने यहाँ पे लिखा आ, जैसे ही प्लेस हो गया ऑर्डर, इसके बाद मैं यहाँ पे कहूँगा सेंड, या फिर मैं इसको कह देता हूँ डू समथिंग एल्स। ओके, कोई भी काम है मुझे यहाँ पे करना है, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे मैंने लिखा डूइंग समथिंग। तो अब मुझे ये वाला फंक्शन रन करना है इस बार प्लेस ऑर्डर होने के बाद, तो इस बार मैं डू समथिंग को कॉल कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे ये करना चाहता हूँ कि प्लेस ऑर्डर जैसे ही हो उसके बाद जब ये कोड चल जाए उसके बाद मुझे कुछ रन करना है, लेकिन मैं उसको फंक्शन कॉलिंग के टाइम पे नहीं, क्योंकि जब आप प्लेस ऑर्डर करते हो उसके बाद आपको ये लाइन कॉल करनी पड़ेगी। तो मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ कि ये जो फंक्शन है मैं इस प्लेस ऑर्डर को पास कर दूँ और प्लेस ऑर्डर में जो फंक्शन है ये करने का काम, जो भी सेंड करना है ईमेल या फिर कुछ भी करना है, वो प्लेस ऑर्डर खुद करे इंटरनली। वो हम कर सकते हैं कैसे, मुझे यहाँ पे कौन सा फंक्शन इसके बाद कॉल करना है वो मैं यहाँ पे बता सकता हूँ। मैं यहाँ पे एक पैरामीटर और ऐड करूँगा जिसको मैं कहूँगा कॉल बैक। तो बेसिकली हम एक फंक्शन इस प्लेस ऑर्डर को पास करेंगे और ये जो कॉल बैक है हम इसको यहाँ से कॉल कर सकते हैं। मैं कहा कॉल बैक को कॉल कर दिया। जब मैं प्लेस करूँगा ऑर्डर तो यहाँ पे कॉमा करके इसको एक फंक्शन भी पास करूँगा। मैंने कहा डू समथिंग फंक्शन कॉल करना है, डू समथिंग फंक्शन कॉल करना है जिसका मैंने रेफरेंस पास कर दिया। तो ये वही बात हो गई कि मैंने एक फंक्शन एक वेरिएबल को असाइन किया है। सेम चीज़ मैंने यहाँ पे किया, एक डू समथिंग फंक्शन था जिसको मैंने इस कॉल बैक को असाइन कर दिया और ये कॉल बैक बाद में यहाँ पे आके कॉल हो जाएगा।
सेम चीज़ अगेन करते हैं, हमने कहा प्लेस ऑर्डर, इस बार मुझे अगेन प्लेस करना है ऑर्डर, बट इस बार जो है ये फ़ोन के लिए है, लेकिन इस बार मैं डू समथिंग नहीं करना चाहता, मैं इस बार सेंड ईमेल करना चाहता हूँ। तो मैंने सेंड ईमेल को इस बार सेंड कर दिया यहाँ पे। तो अब क्या होगा, प्लेस ऑर्डर कॉल होगा, ये लाइन रन होगी, कॉल बैक कॉल होगा, कॉल बैक मतलब डू समथिंग, इसको मैंने कॉल कर दिया। नेक्स्ट टाइम सेंड ईमेल इस कॉल बैक में जाएगा, इस बार कॉल बैक कॉल होगा, लेकिन इस बार सेंड ईमेल कॉल होगा। तो बेसिकली हमने एक फंक्शन को दूसरा फंक्शन पास किया, वो फंक्शन बाद में यहाँ पे कॉल हो रहा है, जिसको मैं कहता हूँ कॉल बैक, मतलब कि कॉल आफ्टर या बाद में कॉल करना, इसको मैं कहता हूँ कॉल बैक फंक्शन। तो इस केस में हमारे कॉल बैक फंक्शन कौन कौन से, do something and send email, ये हमारे कॉल बैक फंक्शंस हैं जो कि प्लेस ऑर्डर के बाद यहाँ पे कॉल हो रहे हैं। रन करते हैं इस कोड को, क्या होता है। सो, पहले वाले जो ऑर्डर के लिए प्लेसिंग ऑर्डर फॉर लैपटॉप, बट इस बार do something, and order is placing for product phone, but इस बार ईमेल सेंडिंग। ओके, तो मैंने क्या किया, एक फंक्शन को दूसरा फंक्शन पास किया जो कि बाद में कॉल हो रहा है, इसको मैं कहता हूँ कॉल बैक। ओके, यहाँ पे मैं लिंक दे रहा हूँ और डिटेल में पढ़ने के लिए आप उसको फॉलो कर सकते हैं। नाउ बात करते हैं हायर ऑर्डर फंक्शन की। हायर ऑर्डर फंक्शन क्या होता है, थोड़ा सा एडवांस हो सकते हैं ये सारे टॉपिक्स, बट आपको अभी समझना है कि हाँ हम ये सारी चीज़ें कर सकते हैं JavaScript में। क्या यूज़ है वो मैं आपको आगे बताऊंगा जब हम इसको इंप्लीमेंट करेंगे, जब अपना कोड करेंगे express js पे, तो सारी चीज़ें और अच्छे से क्लियर होंगी, ठीक है। लेकिन अभी आप इस चीज़ को फील शायद ना कर पाएँ कि क्या यूज़ है इन चीज़ों का, लेकिन बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, अच्छे अच्छे फीचर्स हैं ये JavaScript के, जो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। नाउ यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक फ़ाइल यहाँ पे क्रिएट करूँगा। इस फाइल का नाम दे देता हूँ मैं ज़ीरो सेवन और इसको मैं कह देता हूँ हायर ऑर्डर फंक्शन या फिर first class function, higher order function dot higher order function dot J S. Higher order function क्या होता है वो देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बनाया, इस फंक्शन को मैं कह देता हूँ से हेलो, ओके। और नाउ इसके अंदर मैं एक और फंक्शन बनाऊंगा, इसके अंदर मैंने एक और फंक्शन बनाया, मैंने इसको कह दिया हेलो, ये बना दिया, ठीक है। तो से हेलो एक फंक्शन है और इसके अंदर मैंने एक और फंक्शन बना दिया, और इसके अंदर जो मैंने फंक्शन बनाया है इसके अंदर हम कुछ कुछ कोड लिख देते हैं। मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग, मैंने कहा हेलो फ्रॉम इनर फंक्शन, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन को यहाँ से रिटर्न कर दूंगा। तो मैंने इस हेलो को रिटर्न कर दिया। तो ये क्या है, एक फंक्शन है, उस फंक्शन को मैंने इस फंक्शन के अंदर से रिटर्न कर दिया। अब मैं इसको कॉल कैसे करूँगा, तो पहले मैं लिखूंगा से हेलो। तो जब मैंने से हेलो को कॉल किया तो ये कोड एग्जीक्यूट होगा। ये कोड क्या करता है, एक फंक्शन क्रिएट करके एक फंक्शन को रिटर्न करता है। तो जब ये फंक्शन कुछ रिटर्न करेगा तो मुझे इसमें कुछ मिलने वाला है, तो मैं उसको कहूँगा कॉन्स्ट हेलो में मैंने उसको असाइन कर दिया। तो ये जो फंक्शन यहाँ से मैंने रिटर्न किया है वो मैंने इस कांस्टेंट हेलो में असाइन कर दिया। नाउ अब मैं इस हेलो को यहाँ पे कॉल कर सकता हूँ। ये मैंने इसको कॉल कर दिया। रन करेंगे इस कोड को तो क्या आएगा, Hello from inner function यहाँ पे प्रिंट हुआ। ओके, तो बेसिकली एक फंक्शन के अंदर से मैंने एक फंक्शन को रिटर्न किया है और इस फंक्शन को मैंने यहाँ पे होल्ड किया एक वेरिएबल में, क्योंकि इस फंक्शन ने रिटर्न किया है एक नया फंक्शन और इस हेलो के अंदर अब एक फंक्शन है। अब मैं इस हेलो फंक्शन को यहाँ पे कॉल कर पा रहा हूँ तो आया हेलो फ्रॉम इनर फंक्शन। तो फंक्शन के अंदर से मैं एक फंक्शन को रिटर्न भी कर सकता हूँ, जैसे हम एक फंक्शन को एज अ इनपुट में एक फंक्शन पास कर सकते हैं, वैसे ही हम फंक्शन के अंदर से एक फंक्शन को रिटर्न भी कर सकते हैं। तो इस केस में यहाँ पे जो से हेलो फंक्शन है ये एक हायर ऑर्डर फंक्शन है, या फिर मैं इसको कहता हूँ फर्स्ट क्लास फंक्शन। तो कोई भी फंक्शन जो इनपुट में फंक्शन लेता है और या फिर फंक्शन को रिटर्न करता है उसको मैं कहता हूँ हायर ऑर्डर फंक्शन। तो इस केस में ये से हेलो है ये एक हायर ऑर्डर फंक्शन है, ठीक है। तो फंक्शन के अंदर से मैंने फंक्शन को रिटर्न कर दिया। एक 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 एग्जाम्पल देखते हैं यार, लाइफ मतलब एक समझ में आए थोड़ा सा कि हाँ क्या यूज़ हो सकता है इसका। तो लेट से मैंने एक फंक्शन यहाँ पे क्रिएट किया, मैंने कहा मल्टीप्लाई, मैंने इसमें लिखा multiply multiply by two, multiply by two मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया और इसके अंदर से मैं रिटर्न करूँगा एक और फंक्शन और इस फंक्शन को मैं पास करूँगा नंबर एक, ठीक है। इस फंक्शन को मैं पास करूँगा एक आ, दूसरा नंबर, नहीं इसको मैं कहता हूँ मल्टीप्लाई बाय, जस्ट मैं एक फंक्शन क्रिएट किया मल्टीप्लाई बाय और इसको मैं पास करूँगा एक नंबर यहाँ पे। तो कौन से नंबर से मुझे मल्टीप्लाई करना है वो बता दिया मैंने। इसके अंदर मैं एक और फंक्शन बनाऊंगा जो कि अगेन एक और नंबर यहाँ पे लेगा नंबर टू, और इसके अंदर से मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा number multiplied by number two, और लास्ट में मैं यहाँ पे क्या करूँगा रिटर्न, रिटर्न मल्टीप्लाई बाय और सॉरी मल्टीप्लाई बाय नहीं, ये जो फंक्शन मैंने एक्स्ट्रा क्रिएट किया ये वाला मैं इसको रिटर्न करूँगा। तो मैंने इसको कहा सम फंक्शन कोई भी, तो मैंने इसको लिख दिया मल्टीप्लाई, ठीक है। इसको मैंने दिया मल्टीप्लाई, बाहर वाले का नाम मल्टीप्लाई बाय, और जो अंदर वाला फंक्शन है मैंने इसको यहाँ से रिटर्न भी कर दिया, तो मुझे इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर इसको लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मैंने इसको रिटर्न ही किया डायरेक्टली, ठीक है। तो मैंने फंक्शन के अंदर से मैंने एक और फंक्शन रिटर्न कर दिया। अब इसका फ़ायदा क्या हो सकता है वो देखते हैं। तो एक कांस्टेंट वेरिएबल मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, मैं इसको लिख देता हूँ multiply by two is equals to, और मैं इस मल्टीप्लाई बाय टू को मल्टीप्लाई बाय को कॉल करूँगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि जब मैंने मल्टीप्लाई बाय टू को कॉल किया तो मल्टीप्लाई बाय ये कॉल हुआ, इसको मैंने नंबर को पास कर दिया टू। तो अभी जो फंक्शन है इसको मैंने टू पास किया और अब यहाँ से मुझे एक फंक्शन रिटर्न हुआ है, जो फंक्शन मुझे रिटर्न हुआ है यह है मल्टीप्लाई बाय टू। तो अब इस मल्टीप्लाई बाय टू को मैं जब भी कॉल करूँगा ये उस दूसरे नंबर को टू से मल्टीप्लाई करेगा। तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैं इस मल्टीप्लाई बाय टू को कॉल करूँगा और उसको मैंने पास कर दिया थ्री, तो इस केस में क्या होगा, ये कोई भी नंबर, ये जो फंक्शन मैंने अब नया फंक्शन बना दिया है, ये नंबर, ये फंक्शन हमेशा थ्री को, कोई भी नंबर जो मैं पास करता हूँ उसको हमेशा टू से मल्टीप्लाई करने वाला है, ठीक है। तो इसको मैं कहता हूँ पार्शियल इंप्लीमेंटेशन मैंने कर दिया। तो मल्टीप्लाई टू था, ये तो फंक्शन मैंने बनाया नहीं कोई टू से मल्टीप्लाई करने के लिए, मैंने सिर्फ एक फंक्शन बनाया था मल्टीप्लाई बाय, लेकिन मल्टीप्लाई बाय की हेल्प से मैंने एक नया फंक्शन जनरेट कर दिया जो सिर्फ टू से मल्टीप्लाई कर सकता है, ठीक है। इसको रन करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे एक एरर आया हुआ है, multiply by two is not defined, multiply, okay, multiply by two.
मल्टीप्लाई बाय टू, सेव किया, रन किया, तो यहाँ पे क्या आया, अगेन एरर आया हुआ है, multiply by two is not defined, multiply का स्पेलिंग गलत है, ये हो गया। नाउ रन किया अगेन और यहाँ पे क्या आया, फाइव सिक्स एंड एट आया। तो आई थिंक रिजल्ट गलत क्यों आ रहा है, यहाँ मैंने प्लस कर दिया, एक्चुअली मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन लगाना है। रन किया तो यहाँ पे क्या आया, सिक्स एट एंड ट्वेल्व। तो अभी आप देख पा रहे हो मैंने एक फंक्शन यहाँ पे नया जनरेट कर दिया, इसको मैं पार्शियल फंक्शन कह सकता हूँ, मैं इसको कहता हूँ पार्शियल फंक्शन। तो ये फंक्शन क्या करेगा, सिर्फ जब भी मैं इस फंक्शन को कोई नंबर पास करूँगा वो हमेशा टू से मल्टीप्लाई करेगा। एक और पार्शियल फंक्शन क्रिएट करते हैं, आगे चलते हैं। यहाँ पे मैंने पार्शियल फंक्शन एक और क्रिएट करना है, मैंने कहा कॉन्स्ट, एक और पार्शियल फंक्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट किया, मैंने कहा मल्टीप्लाई बाय फाइव। तो मैं एक ऐसा फंक्शन बनाना चाहता हूँ जिस फंक्शन को मैं कॉल करूँ तो हमेशा वो फाइव से मल्टीप्लाई करे। तो ये मैंने बना दिया एक पार्शियल फंक्शन। तो अभी जो मल्टीप्लाई बाय फाइव एक पार्शियल इंप्लीमेंटेशन हो गया मेरे पास, जो हमेशा एक नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई करेगा। नाउ रन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टीन, ट्वेंटी एंड थर्टीन। तो ये एक फंक्शन मैंने बनाया कॉन्स्ट मल्टीप्लाई फाइव, जो कि हमेशा एक नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई करेगा, क्योंकि मैंने एक बार इस फंक्शन को फाइव के साथ कॉल किया है। तो ये एक फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है कि आप एक बार फंक्शन बनाओ, उसको पार्शियली एक बार इंप्लीमेंट करके उसको बार बार अलग अलग वैल्यूज़ के साथ कॉल करोगे, तो एक जो स्टार्टिंग में जो आप चाहते थे कि हाँ वो फंक्शन हमेशा टू से मल्टीप्लाई करे, तो वो आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो। शायद ही कुछ समझ में आया हो, शायद कुछ समझ में ना आया हो, कोई बात नहीं, हम आगे जब express js पे जाएंगे तो ऐसी चीज़ें बार बार यूज़ करेंगे और जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी अच्छी चीज़ों को समझ पाएंगे। आई होप थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। नाउ समझते हैं ऑब्जेक्ट्स हम यहाँ पे कैसे क्रिएट करते हैं। पहले तो मैं आपको बता चुका हूँ वेरिएबल में, लेकिन अभी थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे ऑब्जेक्ट्स एंड एरेज के बारे में। तो एक नया फाइल यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ मैं जे एस बेसिक्स के अंदर zero eight zero eight hyphen arrays, arrays dot J S. तो अभी हम यहाँ पे बात करेंगे एरे के बारे में, इसके बाद हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट के बारे में। एरे क्या होता है, तो एरे एक समझ लीजिए आप लिस्ट होता है, सिंपली लिस्ट है जिसमें आप मल्टीपल वैल्यूज़ को स्टोर कर सकते हैं। तो जैसे लिस्ट में होता है पहले नंबर पे एक आइटम, दूसरा आइटम, फिर तीसरा आइटम। इंडेक्सिंग होती है एरे में जीरो वन टू थ्री। देखते हैं कैसे एक एरे क्रिएट किया था। तो अगर मुझे एक स्टूडेंट का नाम स्टोर करना तो मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूंगा स्टूडेंट इज इक्वल्स टू, और इसमें मैंने स्टोर कर दिया वीरेंद्र। तो ये तो एक ही स्टूडेंट है, लेकिन मुझे मल्टीपल स्टूडेंट क्रिएट करने तो मैं क्या करूँगा, एक और स्टूडेंट वेरिएबल बनाऊंगा। मैंने कहा where student one is equals to, हमने स्टोर कर दिया संदीप। वैसे एक और मुझे वेरिएबल बनाना पड़ेगा, मैंने कहा student three, three is equals to something, कोई भी एक स्टूडेंट। तो मैंने तीन वेरिएबल बनाए, लेकिन मुझे यहाँ पे मल्टीपल स्टूडेंट्स को स्टोर करना है तो मैं यहाँ पे एरे का यूज़ कर सकता हूँ। तो एरे में आप एक ही वेरिएबल बनाओगे, लेकिन वो वेरिएबल एक एरे टाइप का होगा। तो एरे में आप मल्टीपल वैल्यूज़ को एक साथ स्टोर कर सकते हो। तो एक वेरिएबल बनाएंगे, हमने इसको कहा स्टूडेंट्स, क्योंकि मल्टीपल स्टूडेंट है तो मैं इसको प्लूरल में यूज़ कर रहा हूँ स्टूडेंट्स।
एक एरे बनाने के लिए आप स्क्वायर ब्रैकेट ओपन क्लोज करते हो तो इस तरह से आपका एक एरे बन जाता है। इस एरे में आप इंसर्ट करते हो डेटा कैसे करना है तो आप यहीं पे कर सकते हो डायरेक्टली। तो पहला नाम है वीरेंद्र, नेक्स्ट देन अगेन एक और नाम इंसर्ट कर सकते हैं कॉमा करके। ये मैंने तीन नाम यहाँ पे इंसर्ट कर दिए। ना उसको प्रिंट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और इस स्टूडेंट्स की जो लिस्ट है उसको मैंने यहाँ पे प्रिंट किया। ना रन करेंगे इसको, सो सिंपली रन बटन पे क्लिक करके भी मैं इसको रन कर सकता हूँ। मेरे पास जो एक्सटेंशन है वो काम आएगा। तो यहाँ पे आया वीरेंद्र, संदीप और हर्ष। अब मुझे अगर इसमें से जो पहला वाला नाम है वो चाहिए तो इसमें इंडेक्सिंग होती है। तो फर्स्ट वाला जो एलिमेंट है वो जीरोथ इंडेक्स पे है। तो जब मैं इसकी इंडेक्सिंग करता हूँ तो कुछ इस तरह से होता है। तो जो वीरेंद्र होगा वो होगा जीरो इंडेक्स पे, संदीप होगा वन इंडेक्स पे और हर्ष होगा यहाँ पे टू इंडेक्स पे। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, अगर मुझे एक्सेस करना है स्टूडेंट्स में से फर्स्ट वाला, मतलब कि जीरोथ इंडेक्स पे, तो मैं स्क्वायर ब्रैकेट जीरो यूज़ करूँगा। वैसे स्क्वायर ब्रैकेट वन यूज़ करेंगे and then square bracket two use करेंगे। तो इस तरह से मैंने पहला नाम एक्सेस किया, दूसरा और फिर तीसरा। सेव किया, रन करते हैं इसको। तो यहाँ पे देखोगे वीरेंद्र प्रिंट हुआ, देन संदीप, फिर यहाँ पे हर्ष। तो इस तरह से मैं किसी एरे के एलिमेंट को एक्सेस करता हूँ। अब ये तो था मैंने स्टैटिक डेटा यहाँ से डायरेक्टली इंसर्ट कर दिया टाइप करके, लेकिन मुझे बाद में मैंने एक एरे यहाँ पे क्रिएट कर लिया, लेकिन मुझे बाद में इंसर्ट करना है एक और नाम, तो मैं कैसे करूँगा? तो सिंपली मेरे पास जो स्टूडेंट्स वेरिएबल है इस पर मैं डॉट पुश कॉल करूँगा। पुश एक एलिमेंट को इंसर्ट कर देगा। तो यहाँ पे एक नया नाम ऐड कर देते हैं, एक नया नाम ऐड हमने यहाँ पे किया और यहाँ पे मैं कहूँगा कंसोल डॉट लॉग। यहाँ पे हम स्टूडेंट को प्रिंट करेंगे। सो आप देखोगे कि लास्ट में आपके पास एक और नाम यहाँ पे इंसर्ट हो गया होगा। तो यहाँ पे पहले तीन नाम थे जो कि मैंने टाइप करके डायरेक्टली इंसर्ट किए, देन मैंने इन तीनों को प्रिंट किया और फिर लास्ट में मैंने यहाँ पे कहा स्टूडेंट डॉट पुश, एक और नाम मैंने इंसर्ट किया और फिर यहाँ पे जब मैंने लिस्ट को प्रिंट किया तो यहाँ पर एक और नाम इंसर्ट हो गया। तो इस तरह से मैं किसी एरे में वैल्यूज़ को इंसर्ट करता हूँ। नाउ मैं इसमें से एक वैल्यू को रिमूव भी कर सकता हूँ। तो मेरे पास स्टूडेंट्स ऑब्जेक्ट पे एक मेथड है पॉप। पॉप क्या करेगा, आपका जो लास्ट वाला जो भी एलिमेंट है इस लिस्ट में, इस एरे में जो लास्ट एलिमेंट है उसको जो है यहाँ से रिमूव कर देगा। तो मैंने एक बार पॉप कॉल किया तो जो लास्ट एलिमेंट है वो रिमूव हो गया होगा। नाउ फिर से इसको प्रिंट करते हैं तो आप देखोगे कि एक बार प्रिंट हुआ होगा, लास्ट एलिमेंट रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर एलिमेंट्स थे, लास्ट में यहाँ पे थ्री बचे, जिसमें से लास्ट एलिमेंट रिमूव हो गया यूजिंग स्टूडेंट डॉट पॉप। इस तरह से और भी मेथड्स हैं जिस पे आप काम कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं जब स्टूडेंट्स लिखता हूँ, मैंने कहा डॉट, तो यहाँ पे आप देखोगे ये जो पर्पल कलर से दिख रहे हैं ये मेथड्स हैं और जो ब्लू कलर के हैं वो प्रॉपर्टीज़ हैं। तो लेंथ, तो मैं डायरेक्टली लेंथ को एक्सेस करके यहाँ पे पता कर सकता हूँ कि हमारे एरे का साइज़ क्या है, एरे में कितने एलिमेंट्स हैं। तो अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ स्टूडेंट्स डॉट लेंथ, तो मुझे यहाँ पे पता चलेगा कि स्टूडेंट का साइज़ कितना है। तो यहाँ पे आप देखोगे लास्ट में जी टी एच को लेके प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, एक बार फिर से रन करते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या आया थ्री, क्योंकि जो लास्ट में जो मेरा एरे है उसका साइज़ कितना है थ्री। तो ये कुछ बेसिक मेथड्स थी, pull, push and pop and student में डेटा इंसर्ट करना और उसको रीड करना, ये हमने यहाँ पे देखा। ओके, तो यहाँ पे एक और होता है, एक और बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला जो कि फॉर ईच। फॉर ईच में क्या आप लूपिंग करते हो, तो फॉर ईच एक फंक्शन है, एक मेथड, इसको मैंने कॉल किया। अब ये फंक्शन क्या करता है, इसको एक चाहिए एक और फंक्शन, दूसरा फंक्शन। तो मैं इसको पास करता हूँ एक और फंक्शन, जिस फंक्शन में ये जो एरे है फॉर ईच मेथड क्या करेगा, एक एक एलिमेंट आपको इस फंक्शन के पैरामीटर में देगा। तो अगर मुझे यहाँ पे डेटा मिलेगा तो मैंने इसको कहा आइटम, और एक और फंक्शन है जो कि रन टाइम पे कॉल होने वाला है। सो अगर मैं इस पर कहता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैंने इस आइटम को प्रिंट किया, तो हम देख पाएंगे कि हम इस फॉर ईच मेथड से इटरेट कर सकते हैं किसी भी एरे में। रन किया तो यहाँ पे देखो लास्ट में तीन एलिमेंट जो है प्रिंट हुए। ओके, मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, मैं इस फंक्शन को एरो फंक्शन में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, जो कि हम पहले भी शायद नहीं देखा है हमने। Call back function assignment, okay हमने एरो फंक्शंस के बारे में नहीं देखा, तो नेक्स्ट जो चैप्टर है उसमें मैं एरो फंक्शन के बारे में बताऊंगा, एरो फंक्शन क्या होता है। तो इसको मैं अभी छोड़ता हूँ, एरो फंक्शंस को मैं रिप्लेस नहीं कर रहा हूँ अभी, आगे देखेंगे एरो फंक्शंस। तो यहाँ पे मैंने एरो फंक्शंस के बारे में नहीं बताया, ठीक है। आ, ओके, एक भी एग्जांपल नहीं है एरो फंक्शन पे। ओके, तो एरो फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इस एरे के बाद आपको बताऊंगा ऑब्जेक्ट क्या होता है, देन ऑब्जेक्ट के बाद मैं आपको बताऊंगा कि एरो फंक्शंस हम यहाँ पे कैसे क्रिएट करते हैं। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। फॉर ईच में हम यहाँ पे एक फंक्शन पास कर रहे हैं, इस फंक्शन को एक एक आइटम मिलने वाला है और उस आइटम को मैंने यहाँ पे प्रिंट किया। तो ये कुछ बेसिक मेथड्स हैं जो कि आप एरे पे आ, कुछ एक्शंस हैं जो आप यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं, और एरे की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जैसे कि लेंथ, उसको आप एक्सेस करके पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका लिंक दे देता हूँ आपको arrays M D N official documentation का, जहाँ से आप देख सकते हो सारी मेथड्स एरे पे क्या क्या आप उस एरे पे कर सकते हो। तो यहाँ पे find, every, include, for each सारी मेथड्स हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार आप डॉक्यूमेंटेशन को ज़रूर से फॉलो करें। तो ये आ गया है एरे, एरे पे हमने एलिमेंट क्रिएट किए, एक एलिमेंट को एक्सेस किया, लास्ट एलिमेंट को एक्सेस किया, फॉर ईच का यूज़ किया, पुश किया एक एलिमेंट, फिर पॉप किया, फिर शिफ्ट किया। शिफ्ट में क्या होता है, remove an remove an element from the front, remove an element from the front. अगर आपको बैक से करना है तो आप पॉप का यूज़ करते हो। वैसे ही अनशिफ्ट, अनशिफ्ट में आप ऐड करते हो स्टार्टिंग में एक एलिमेंट, यूजिंग पुश आप लास्ट में एक ऐड करते हो, इंडेक्स ऑफ से पता करते हो कि ये जो एलिमेंट है वो कौन से इंडेक्स पे है, स्प्लाइस से आप रिमूव करते हो। ये सारी चीज़ें हैं जो कि आप यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन को देख देख के यहाँ पे पढ़ सकते हैं। सो आइए समझते हैं एरो फंक्शंस क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एक नया एग्जाम्पल क्रिएट कर रहा हूँ मैं जे एस बेसिक्स के अंदर मैंने एक नया फाइल ऐड किया, जीरो नाइन एरो फंक्शन।
dot J S. तो यहाँ पे बेसिकली मुझे एक फंक्शन क्रिएट करना है। एक फंक्शन मैं क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने इसको कहा से हेलो, से हेलो एंड ये हमने यहाँ पे फंक्शन क्रिएट किया। इसका काम क्या है, ये कंसोल डॉट लॉग कुछ लॉग करता है जिसमें मैंने लिखा हेलो। ओके, now से हेलो को हम कॉल कर सकते हैं। मैंने लिखा यहाँ पे से हेलो, रन करेंगे तो आउटपुट में आया हेलो। और इस फंक्शन को मैंने आपको बताया कि हम इस वेरिएबल को भी असाइन कर सकते हैं। ओके, तो एक और फंक्शन यहाँ पे क्रिएट करते हैं जिसमें मैं एक कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने कहा से हेलो, से हेलो टू is equals to एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। अब एक फंक्शन जिसमें कोई नाम नहीं होगा इस तरह से। तो ये फंक्शन मैंने क्रिएट किया जिसको मैंने एक वेरिएबल को असाइन कर दिया से हेलो वेरिएबल को। ओके, और इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर मैं अपना कोड लिख सकता हूँ। सो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log hello from variable, ठीक है। ना यहाँ पे हम से हेलो टू को कॉल करेंगे, से हेलो टू इसको हमने कॉल किया और रन करेंगे तो हमको सेम आउटपुट मिलेगा, हेलो फ्रॉम वेरिएबल, ये मुझे यहाँ पे मिलेगा। तो से hello two is not define, से हेलो यहाँ पे तो है, ओके स्पेलिंग मिस्टेक है, सेव किया, रन किया तो आया हेलो फ्रॉम वेरिएबल। ओके, तो अब यहाँ पे हम देखेंगे एरो फंक्शन क्या होता है। तो एरो फंक्शन में हम बिना इस फंक्शन कीवर्ड की हेल्प से हम एक फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो क्रिएट करते हैं एक एरो फंक्शन। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा, मैंने यहाँ लिखा const arrow function. Arrow function ये क्या है, सिर्फ एक वेरिएबल का नाम है, कुछ भी हो सकता है ये, मगर एरो फंक्शन। अब मुझे यहाँ पे अगर एक फंक्शन क्रिएट करना हो तो मैं क्या करता हूँ, फंक्शन, और इस तरह से मैं एक फंक्शन क्रिएट कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log arrow function. तो अब मैं अगर इसको एरो फंक्शन में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो फंक्शन कीवर्ड यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा और यहाँ पे सिर्फ रहेगा पैरेंथेसिस ओपन क्लोज और यहाँ पे रहेगा एक एरो। यहाँ पे हम एक एरो बना रहे हैं इसलिए हम इसको एरो फंक्शन कह रहे हैं। सिंपल है, बस इतना ही है, कुछ नहीं है। फंक्शन को रिमूव करना है जो पैरेंथेसिस है, उसके बाद आपको एक एरो बनाना है और उसके बाद बॉडी। ये बन गया हमारा एरो फंक्शन। हम इस एरो फंक्शन को कॉल करेंगे। सो हमने कहा एरो फंक्शन को हमने यहाँ पे कॉल किया, एरो फंक्शन यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। सो यहाँ पे हमारा आउटपुट आया एरो फंक्शन। तो इस तरह से मैं एक एरो फंक्शन क्रिएट करता हूँ। तो चलिए मल्टीपल और फंक्शन क्रिएट करते हैं। एरो फंक्शन से इसमें पैरामीटर होगा। तो एक एरो फंक्शन जिसमें हम कैलकुलेट करेंगे सम। तो लेट से मैंने एक वेरिएबल लेट बनाया, मैंने उसको कहा सम इज इक्वल्स टू एक एरो फंक्शन क्रिएट किया। ये है बेसिक एरो फंक्शन का सिंटेक्स। तो ये बन गया एक एरो फंक्शन। अब एरो फंक्शन के अंदर मुझे कुछ कोड लिखना तो मैं इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिखूंगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग सम। एक वेरिएबल एक्स क्रिएट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा const x is equals to कोई value, y is equals to कोई दूसरा वैल्यू। देन यहाँ पे हमने कहा const z is equals to x plus y, और फिर हम इस जेड को प्रिंट करेंगे। सो मैंने यहाँ पे लिखा सम इज Z. Okay, now sum को कॉल कर सकते हैं। ये हमने सम को कॉल किया, क्या आया आउटपुट, सम इज़ 179। तो ये एक एरो फंक्शन है जिसमें कोई भी इनपुट नहीं है, कोई भी पैरामीटर नहीं है और ये कुछ रिटर्न भी नहीं करता है। नाउ एक और एग्जांपल क्रिएट करते हैं, सेम सम जो वेरिएबल है उसको असाइन करेंगे एक और एरो फंक्शन, ये असाइन किया। नाउ इस एरो फंक्शन को मैं पैरामीटर्स पास कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कहा एक्स और वाई, इसको दो पैरामीटर मुझे देने हैं और यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक वेरिएबल कॉन्स्ट जेड में क्रिएट करूँगा जिसमें मैंने कहा एक्स प्लस वाई और सिंपली मैं इसको लॉग करूँगा। सो मैंने कहा console dot log sum is comma, यहाँ पे हमने पास किया जेड। इस सम को हम कॉल करेंगे बट इस बार हम इस सम को पैरामीटर्स पास करेंगे। लेट से मैंने पास किया टेन एंड ट्वेंटी, तो इस बार सेम रिजल्ट हमको मिलेगा, टेन एंड ट्वेंटी थर्टी मिलेगा। Console dot log G is not defined, okay sum is thirty, सही है। तो इस बार मैंने एक एरो फंक्शन बनाया, लेकिन इस बार मैंने इसको दो पैरामीटर्स पास किए। एक और एग्जांपल देखते हैं, सम को हम अगेन एक और फंक्शन असाइन करते हैं जिसमें हम कुछ रिटर्न करेंगे। ओके, तो यहाँ पे अगेन मैं देना चाहता हूँ एक्स और वाई, लेकिन इस बार मैं जो कांस्टेंट जेड है इसमें मैं आंसर स्टोर करूँगा एक्स प्लस वाई, लेकिन इस बार मैं जेड को रिटर्न करना चाहता हूँ, तो मैंने लिखा रिटर्न जेड। तो इस बार मैंने इसके अंदर कुछ प्रिंट नहीं किया, ये जो फंक्शन है ये कुछ रिटर्न करेगा जो कि है जेड। ना इसको कॉल करेंगे तो मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और इस सम को मैं कॉल करूँगा टेन कॉमा ट्वेंटी। तो क्योंकि मैंने यहाँ पे सम को कंसोल डॉट लॉग के अंदर क्यों पास किया, क्योंकि सम फंक्शन कुछ वैल्यू रिटर्न करता है, तो जो वैल्यू रिटर्न करेगा उसको मैंने प्रिंट किया। नंबर चेंज कर देते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट रिजल्ट आएगा। सेव किया, रन करेंगे और यहाँ पे आया आउटपुट सिक्सटी जो कि यहाँ से आया। तो इस बार एरो फंक्शन ने कुछ रिटर्न किया। नाउ अगर आपके एरो फंक्शन में बिल्कुल कोड नहीं है, कुछ ज़्यादा सिर्फ सिंगल लाइन का कोड और सिंगल लाइन का कोड है कुछ जो कि रिटर्न करता है, तो इसके लिए एक और सिंटेक्स है हमारे पास, जिसको मैं कहूँगा सम इज इक्वल्स टू कुछ इस तरह से। तो आपको करली ब्रैकेट ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आप लिखोगे एक्स कॉमा वाई, आपको यहाँ से एक्स प्लस वाई का जो सम है वो रिटर्न करना, तो आप सिंपली लिख सकते हो एक्स प्लस वाई। तो इस एरो फंक्शन का मतलब क्या है कि आपने जो इनपुट पास की है, मैंने उस इनपुट को प्लस करके यहाँ से रिटर्न कर दिया। तो आप एरो फंक्शन के बाद बिना करली ब्रैकेट जो भी लिखते हो उसका मतलब है आप उसको रिटर्न कर रहे हो, ठीक है। तो ये सबसे छोटा सिंटेक्स है एरो फंक्शन का। नाउ इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग सम को कॉल करेंगे एंड then thirty and twenty और क्रिएट करते हैं कुछ और फंक्शन। मैंने कहा कॉन्स्ट, मैंने इसमें लिखा से हेलो, से हेलो, से हेलो अगेन मैंने लिखा, और यहाँ पे मैं एक एरो फंक्शन पास करूँगा जिसको मैंने पास किया एक नेम। ये से हेलो क्या करेगा, जो भी नेम है उससे एक स्ट्रिंग क्रिएट करेगा जिसमें कहेगा हेलो और हेलो के बाद इसका नेम। तो ये टेम्पलेट स्ट्रिंग है जहाँ पे मैं बैकटिक का यूज़ करता हूँ और डॉलर साइन यूज़ करके परसेंटेज करली ब्रैकेट, और यहाँ पे मैं जो वेरिएबल नेम पास करता हूँ वो रिप्लेस हो जाएगा। या फिर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, कन्फ्यूज़न हो रही हो तो यहाँ पे मैं लिखूँगा हेलो स्पेस प्लस करके नेम। तो इस एरो फंक्शन मैंने क्या किया, नेम पास किया और यहाँ से मैंने एरो दे के बिना करली ब्रैकेट के अगर मैंने स्ट्रिंग लिखा, इसका मतलब ये है कि इस एरो फंक्शन के अंदर से मैं इस स्ट्रिंग को रिटर्न कर रहा हूँ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपने एक फंक्शन क्रिएट किया है जिसमें आपने पास किया है नेम और इस नेम का एक बॉडी है, इस बॉडी में से आपने रिटर्न किया है हेलो नेम। ये इसका मतलब ये कुछ इस तरह से होने वाला है। तो सिंपल है, नेम यहाँ पे मैंने डायरेक्टली स्ट्रिंग पास किया, मतलब कि मैं उस स्ट्रिंग को रिटर्न कर रहा हूँ। तो अब मैं लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग, फंक्शन को कॉल करेंगे से हेलो अगेन, और इसमें मैं एक नेम पास करूँगा, मैंने लिखा वीरेंद्र। अगेन एक नेम पास करेंगे, मैंने लिखा संदीप, एंड then run करेंगे। सो यहाँ पे क्या आया, हेलो वीरेंद्र, हेलो संदीप। तो जो भी स्ट्रिंग था वो कॉन्कैट हो गया, यहाँ से रिटर्न हो गया। तो सिंपली ये एक फंक्शन है। ओके, तो एरो फंक्शंस को मैं अब डायरेक्टली किसी भी पैरामीटर, किसी भी फंक्शन की पैरामीटर बॉडी में भी पास कर सकता हूँ, क्योंकि अब ये एक एरो फंक्शन है। ठीक है, तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, लेट से मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया, मैंने कहा डू समथिंग, डू समथिंग, या फिर मैंने कहा एक मेरे पास फंक्शन है जो कि डेटा लेके आता है डेटाबेस से, सो मैंने उसको कहा फैच डेटा। तो ये करेगा डेटा लेके आएगा, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ, फंक्शन पास करना चाहता हूँ कि जब डेटा आ जाए तब क्या करना है। तो जब डेटा आ जाए तो एक कॉल बैक है जिसको आपको कॉल करना है। ठीक है, तो डेटा आ जाएगा यहाँ पे, मैंने कहा console dot log fetching data, और इसके बाद मैं कॉल बैक को कॉल करना चाहता हूँ। सो मैंने यहाँ पे लिखा कॉल बैक, ये मैंने यहाँ पे कॉल बैक को कॉल कर दिया। तो जैसे ही मेरे पास डेटा आ जाएगा उसके बाद मैंने कॉल बैक को कॉल किया। तो अब मैं यहाँ पे जब फैच डेटा को कॉल करूँगा तो इसे मुझे एक फंक्शन पास करना है। लास्ट टाइम हम क्या कर रहे थे, मैंने यहाँ पे कॉन्स्ट कॉल बैक क्रिएट किया और इस कॉल बैक को मैं एक फंक्शन पास कर रहा था, जो कि मैं फंक्शन इस तरह से डायरेक्टली बना सकता हूँ अब, क्योंकि मैं एरो फंक्शन जानता हूँ। तो मैंने एक एरो फंक्शन बनाया, मैंने यहाँ पे दिया कि console dot log call after, call after data fetch, और ये जो कॉल बैक है मैं इस फैच डेटा को पास कर दूंगा कॉल बैक। तो अब क्या होगा, जब फैच डेटा कॉल होगा तो फैचिंग डेटा प्रिंट होगा, देन जो कॉल बैक मैंने उसको पास किया है ये फंक्शन मैंने यहाँ से कॉल कर दिया, तो ये फंक्शन जब कॉल हो जाए तो कॉल आफ्टर फैच डेटा ये प्रिंट होगा। नाउ रन करते हैं, तो यहाँ पे क्या आया, fetching data call after data fetch. तो अब मैं अलग से ये फंक्शन क्रिएट ना करके इस डायरेक्टली यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर सकता हूँ पैरामीटर बॉडी में कुछ इस तरह से। तो ये मैंने एक यहाँ पे कॉल बैक पास कर दिया डायरेक्टली, और इसके अंदर मैं जो भी कोड है वो लिखना चाहता हूँ। मैंने लिखा console dot log from Arrow function call back. Now run करते हैं इसको। सो यहाँ पे क्या आया, fetching data from arrow function call back. तो यूजिंग एरो फंक्शन में डायरेक्टली एक फंक्शन क्रिएट कर सकता हूँ पैरामीटर बॉडी के अंदर ही। तो फंक्शन क्रिएट हुआ, उसका रेफरेंस इस फैच डेटा को पास हो गया और फिर ये फैच डेटा कॉल हुआ जिसको कॉल बैक मिला है, जिसमें ये एरो फंक्शन है। उसके बाद आया फैचिंग डेटा और ये कॉल बैक कॉल हुआ जो कि था एक एरो फंक्शन। ओके, तो ये यहाँ पे यूज़ है एरो फंक्शन का। अभी जस्ट आप याद रखिए कि एरो फंक्शन कैसे क्रिएट करते हैं, बाद में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है जब हम express js पे काम करेंगे। नाउ देखेंगे ऑब्जेक्ट्स कैसे क्रिएट किया जाता है। ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं आइए समझते हैं। पहले तो एक नया फाइल क्रिएट कर लेते हैं। टेंथ फाइल है ये हमारा, जिसको मैं कहूँगा objects dot J S, objects dot J S. तो यहाँ पे जब हम कोई भी डेटा स्टोर करते हैं अपने मेमोरी में, हम कोई भी जब कोई भी एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं, वेब एप्लीकेशन है, कोई भी सॉफ्टवेयर की बात करें, तो हम हमको यहाँ पे जो मेन है वो हमारा डेटा है, डेटा के साथ खेलना होता है। जैसे कि Vscode है तो Vscode भी एक तरह का एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे जब मैं कुछ टाइप करता हूँ तो वो एक डेटा है, तो ये डेटा कहीं ना कहीं स्टोर होता होगा। अगर मैं क्रोम पे आता हूँ, क्रोम पे जाने के बाद अगर मैं feel free to code dot com पे जाता हूँ, तो यहाँ पे अगर आपको जो भी चीज़ें दिख रही हैं वो कहीं कोई कहीं तो स्टोर हैं, तो ये एक तरह का डेटा है हमारे पास, ठीक है। जैसे कि एक कोर्स है, तो किसी कोर्स पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो कोर्स के पास बहुत सारा डेटा है। जैसे कि इस कोर्स का नाम क्या है, इस कोर्स में कितने बंदे इनरोल्ड हैं, इस कोर्स का रेटिंग क्या है, कितने लोगों ने कितनी कितनी रेटिंग की है, इस कोर्स का लैंग्वेज क्या है, इस कोर्स का इंस्ट्रक्टर कौन है, इस कोर्स में कितने परसेंट इसका ऑफ है, तो उसका एमआरपी कितना था, तो कैलकुलेट होने के बाद कितना प्राइस बचा। ना अगर मैं इस कोर्स में इनरोल हूँ तो मुझे प्रीव्यू बटन दिख रहा है, अगर नहीं हूँ तो यहाँ पे मुझे इनरोल नाउ का बटन दिखेगा, ठीक है। इसमें कितना, क्या उसका डिस्क्रिप्शन है, इसका ड्यूरेशन कितना है, इसका प्री रिक्विजिट क्या है, तो ये सारा जो डेटा है वो कहीं ना कहीं स्टोर्ड है। तो एक डेटा है जो कॉम्प्लेक्स डेटा है, बहुत सारा डेटा है। तो हम अगर मान लीजिए मैं एक कोर्स का इन्फॉर्मेशन को स्टोर कर रहा हूँ तो मैं कैसे करूँगा, कोर्स का एक नेम होगा, तो मैंने कहा कॉन्स्ट कोर्स का नेम है, तो कोर्स का नाम मैंने स्टोर कर दिया, ठीक है। अब कोर्स का प्राइस है, कोर्स का मैंने प्राइस यहाँ पे स्टोर कर दिया। इसके बाद कुछ और है, मैंने कहा आ, कोर्स का जो टाइमिंग है वो कितना है, या फिर मैं उसको कह सकता हूँ ड्यूरेशन। सो मैंने कहा ड्यूरेशन इसका जो भी है, मैंने कहा ट्वेंटी थ्री। तो इस तरह से मैंने इसको स्टोर कर दिया। ये तो एक कोर्स का हो गया। अब दूसरे कोर्स का मुझे फिर से क्रिएट करना है तो मैं क्या करूँगा, कॉन्स्ट नेम टू या फिर नेम, क्योंकि सेम नेम से वेरिएबल बना नहीं सकता, तो नेम टू मैंने क्रिएट किया। तो इस तरह से मल्टीपल वेरिएबल्स क्रिएट करूँगा, ठीक है। कैसा होगा अगर मैं इस मल्टीपल वेरिएबल्स को एक यूनिट में बाइंड कर दूँ, ओके। इसका मतलब है कि मैं एक ही वेरिएबल बनाऊं, एक ही ऑब्जेक्ट बनाऊं, एक तरह से मैं एक एंटिटी बनाऊंगा जिसके अंदर पूरा डेटा जाएगा, तो वो मैं कर सकता हूँ यूजिंग ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट क्या है बेसिकली, एक बार सर्च करते हैं गूगल में और देखते हैं कि गूगल की डेफिनेशन क्या है JavaScript में। सो मैं यहाँ पे देखता हूँ एम डी एम लिखता हूँ, एम डी एन, जो कि JavaScript का डॉक्यूमेंटेशन है, developer dot Mozilla dot org और की जो वेबसाइट है वहाँ पे। इसमें मैं देखना चाहता हूँ ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो ऑब्जेक्ट JavaScript.
ठीक है, तो फर्स्ट ही लिंक मुझे मिला ऑब्जेक्ट JavaScript. नाउ देखते हैं क्या है। An object class represents, an object class represent one of the JavaScript data type. एक तरह का डेटा टाइप है जो कि कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप है, सिंपल सा नहीं कि हमने एक ही वैल्यू स्टोर कर दी। तो ये एक डेटा टाइप है। कौन सा डेटा टाइप है इस पर आप क्लिक करके देख सकते हो डेटा टाइप क्या होता है, जो कि हम पहले भी देख सकते हैं। जैसे कि लेट फू, इसमें मैंने एक नंबर स्टोर किया, फिर मैंने एक स्ट्रिंग स्टोर किया। तो इसमें अलग अलग टाइप है इसका, जैसे स्ट्रिंग, बूलियन, नंबर, वैसे एक टाइप है ऑब्जेक्ट। ना ऑब्जेक्ट में क्या खास है वो देखते हैं। It is use to store various keyed collection and more complex entities. Complex entities, single value नहीं, complex entities. Object can be created using object constructor to the constructor और ऑब्जेक्ट इनिशियलाइजर लिटरल सिंटेक्स। कौन सा सिंटेक्स है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो की वैल्यू पेयर एक शब्द आया था यहाँ पे, क्या है, स्टोर्ड वेरियस की कलेक्शन, ठीक है। तो की और वैल्यू के फॉर्म में डेटा को हम स्टोर करेंगे। तो चलते हैं सीधे प्रैक्टिकल में, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। मैंने एक ऑब्जेक्ट कॉन्स्ट, मैंने कहा कोर्स का डेटा रखना आपको, ठीक है। तो हमने कहा कोर्स नाम का एक हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया एक वेरिएबल। इस कोर्स के अंदर मुझे की वैल्यू स्टोर करना है, इसलिए मैं curly bracket open close open करूँगा। तो इस तरह से मैंने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ कर्ली ब्रैकेट ओपन क्लोज, तो ये मैंने बना दिया एक ऑब्जेक्ट। इस ऑब्जेक्ट के अंदर की और वैल्यू मैं स्टोर कर सकता हूँ। तो अगर मैं इसमें प्रिंट करता हूँ, मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और मैं इसका टाइप चेक करूँ, मैंने कहा टाइप ऑफ कोर्स, कोर्स का टाइप क्या है। मैंने बताया कि मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया है और ये ऑब्जेक्ट टाइप का है, तो कोर्स का जो टाइप है वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट। रन किया तो यहाँ पे क्या आया, ऑब्जेक्ट। तो कोर्स एक ऑब्जेक्ट टाइप का वेरिएबल है, तो मैंने एक ऑब्जेक्ट बना दिया। इस ऑब्जेक्ट के अंदर मैं की वैल्यू स्टोर कर सकता हूँ। उससे पहले हम यहाँ पे प्रिंट करेंगे कंसोल डॉट लॉग, इस कोर्स ऑब्जेक्ट को प्रिंट करते हैं ना। इस कोर्स के अंदर मुझे की और वैल्यू देना है, तो की और वैल्यू। तो मान लीजिए कोर्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, कोर्स के अंदर ड्यूरेशन है, कोर्स का टाइटल है, कोर्स का डिस्क्रिप्शन है। तो लेट्स से कोर्स का टाइटल है, की कोलन करके मैं उसका वैल्यू देता हूँ। मान लीजिए इसका टाइटल है एंगुलर जेएस कोर्स, तो इसके अंदर मैंने कोर्स के अंदर मैंने एक प्रॉपर्टी ऐड कर दिया है जिसका की है टाइटल, उसका वैल्यू है एंगुलर जेएस कोर्स। कुछ फील आ रहा होगा आपको। मैंने जब इसको सेव किया तो यहाँ पे कंसोल पे क्या प्रिंट हुआ, एक ऑब्जेक्ट, इसके अंदर टाइटल स्टोर किया मैंने और उसका वैल्यू। इस तरह से एक वैल्यू इसके अंदर मल्टीपल वैल्यूज स्टोर कर सकता हूँ। लेट से मैंने इसमें लिखा description, this is the description of the course. Course का प्राइस, कोर्स का प्राइस है कोलन करके, हमेशा कोलन यूज़ करना, की कोलन वैल्यू। प्राइस क्या है इसका, मैंने कहा 199 या फिर मैंने कहा nine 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 nine, and then इसका डिस्काउंट कितना है तो मैंने कहा 199। इसका इंस्ट्रक्टर कौन है, सो मैंने यहाँ पे लिखा वीरेंद्र पटेल, ठीक है। तो इस तरह से मैंने एक कॉम्प्लेक्स कोर्स ऑब्जेक्ट बनाया है जिसके अंदर मैंने ये सारी वैल्यूज़ को स्टोर किया है। Let's print it on the console. तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ है, इसके अंदर टाइटल, डिस्क्रिप्शन, ये सारी वैल्यूज जो है स्टोर हो गई हैं। तो इस तरह से मैं एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। परफेक्ट है। नाउ अगर मुझे इस कोर्स का टाइटल एक्सेस करना है तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ course object dot course variable dot, यहाँ पे आपको सजेशन मिल रहा है, मुझे इसका टाइटल चाहिए, मैं कहूँगा कोर्स डॉट टाइटल। अब आपको इसका डिस्क्रिप्शन चाहिए तो मैं कहूँगा कोर्स डॉट डिस्क्रिप्शन। रन करते हैं तो आप देखोगे अलग अलग मैंने प्रिंट किया, कोर्स का टाइटल प्रिंट हो गया, कोर्स का डिस्क्रिप्शन आ गया। तो इस तरह से मैं इसका टाइटल और डिस्क्रिप्शन भी एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से मैं बनाता हूँ एक ऑब्जेक्ट। तो अभी हमने डॉक्यूमेंटेशन में देखा था कि हम ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर को भी कॉल कर सकते हैं। तो एक तो ये तरीका है ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का, दूसरा तरीका क्या है वो देखते हैं। एक दूसरा ऑब्जेक्ट बनाते हैं, मैंने कहा कॉन्स्ट स्टूडेंट। एक दूसरा तरीका है आप ऑब्जेक्ट का कंस्ट्रक्टर कॉल कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। कंस्ट्रक्टर कॉल करना है एक न्यू के साथ, न्यू ऑब्जेक्ट एक क्लास है, उसका हमने कंस्ट्रक्टर कॉल किया। इस तरह से मैं एक नया ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। तो अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ, मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और मैंने इसको लिखा type of, type of student, type of student क्या है वो देख लेते हैं। एंड then इसके बाद हम इस स्टूडेंट को भी प्रिंट करके देख लेते हैं कि इसमें क्या है। Now run किया तो यहाँ पे क्या आया, ऑब्जेक्ट आया और करली ब्रैकेट सेम, मतलब कि मैंने एक खाली ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। लेकिन अब मैं इस ऑब्जेक्ट के अंदर वैल्यूज़ कैसे स्टोर करूँगा, ये सिंटेक्स यहाँ पे काम नहीं करेगा। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर मैंने कहा स्टूडेंट डॉट करके मैं कोई भी वैल्यू इंसर्ट कर सकता हूँ। मान लीजिए स्टूडेंट का नाम, तो उनका student dot name is equals to Virendra, और वैल्यू इंसर्ट करना है, मैंने कहा student dot age is equals to twenty three. Now student का एड्रेस है, तो मैंने कहा student dot address is equals to Jabalpur M P, क्योंकि ये एक स्ट्रिंग है तो मैं इसको सिंगल कोट या डबल कोट में रैप करूँगा। तो इस तरह से मैंने स्टूडेंट के अंदर कुछ वैल्यूज़ को इंसर्ट कर दिया। ये एक दूसरा तरीका है किसी ऑब्जेक्ट के अंदर वैल्यूज़ को इंसर्ट करने का। तो अभी आप देखोगे एक ऑब्जेक्ट था जिसके अंदर नेम, एज और एड्रेस आ चुका है। तो इस तरह से मैं क्रिएट करता हूँ ऑब्जेक्ट्स। ओके, सो इस सेक्शन को बहुत ध्यान से देखना है। इसमें हम बात करेंगे मॉड्यूल्स के बारे में, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं, सारा कोड एक ही फाइल में लिख रहे हैं, यहीं पे फंक्शन बनाया, यहीं पे कॉल कर दिया, यहीं पे वेरिएबल बनाया और यहीं इसी फाइल में प्रिंट कर दिया। तो ये तो सिंगल फाइल का था, लेकिन जब हम प्रोजेक्ट पे काम करेंगे तो ऐसा नहीं होता है, एक ही फाइल में तो पूरा प्रोजेक्ट नहीं बनने वाला है। तो बहुत सारी फाइल्स होंगी जिसमें हम कोड लिखेंगे, और ज़रूरी नहीं कि हम अगर फंक्शन एक फाइल में बनाते हैं तो उसको उसी फाइल में कॉल करें, हम उसको दूसरी फाइल में कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको कैसे मेंटेन करना है, इसको कैसे हैंडल करना है, वो हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे जो जे एस बेसिक्स है, बेसिक्स है यहाँ पे इसको ख़त्म करते हैं, क्योंकि ये जो पार्ट है नेक्स्ट वाला ये node js से रिलेटेड है। तो JavaScript Basics मतलब ये ब्राउज़र पे नहीं चलेगा जो अब मैं आपको बताने वाला हूँ, ये आपको यहीं पे चलाना पड़ेगा node js में, ठीक है। सो इसके लिए मैं अब एक नया फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ, zero three underscore modules.
मॉड्यूल्स। ओके, यहाँ पे थोड़ा हम एडवांस देखने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखना ये वाले चैप्टर्स। इस फोल्डर के अंदर मैं एक और फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने इसको नाम दिया zero one zero one, just folder का नाम ही मैंने दिया ज़ीरो वन। इसके अंदर मैं एक और फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ ज़ीरो टू। इस तरह से मैं एग्जाम्पल्स क्रिएट करूँगा। तो ज़ीरो वन के अंदर चलते हैं, एक बेसिक एग्जाम्पल क्रिएट करते हैं। एक फ़ाइल क्रिएट करता हूँ मैं, इसका नाम मैंने रखा ऐप डॉट जे एस। एक और फाइल मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा इंडेक्स डॉट जे एस, और ऐप डॉट जे एस को मैं रीनेम कर देता हूँ, मैं इसको कह देता हूँ लिब डॉट जे एस। लिब मतलब लाइब्रेरी। तो मैं कुछ ऐसे फंक्शंस क्रिएट करूँगा लिब डॉट जे एस में जो कॉमन फंक्शन होंगे, और फिर हम उनको इंडेक्स डॉट जे एस में यूज़ करेंगे। आ, जैसे कि लिब डॉट जे एस है, अभी इंडेक्स डॉट जे एस में चलते हैं, इस फाइल को हम रन करने वाले हैं। तो इंडेक्स डॉट जे एस में मैं एक लॉग स्टेटमेंट लगाता हूँ, मैंने कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे मैं लिख दिया index dot J S, index dot J S. ना इस फाइल को मुझे रन करना है, तो सिंपली मैं इस फोल्डर पर राइट क्लिक करूँगा, ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल। मैं सी एम डी यूज़ करना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा सी एम डी, तो ये सी एम डी में कमांड प्रॉम्प्ट में कन्वर्ट हो गया। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मैं लिखूँगा यहाँ पे node index dot J S, तो इंडेक्स डॉट जे एस यहाँ पे प्रिंट हो गया। ठीक है, अब मैं लिब डॉट जे एस में जाऊँगा। लिब डॉट जे एस में मैं कुछ और कोड लिखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया। इस फंक्शन का नाम मैंने रखा से हेलो, से हेलो। अब इस से हेलो में मैं लिखना चाहता हूँ console dot log, console dot log and यहाँ पे मैं लिखा हेलो, और कॉमा करके मैं नेम पास करना चाहता हूँ जिसको आप हेलो बोलना चाहते हो। तो ये मैंने एक फंक्शन डिफाइन कर दिया लिब डॉट जे एस में जिसका काम है हेलो बोलना। इसको हम पास करेंगे एक नेम, लेकिन इस फंक्शन को मैं यहाँ पे कॉल नहीं करना चाहता, मैं इसको कॉल करना चाहता हूँ इंडेक्स डॉट जे एस से। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ वो हम देखेंगे। तो जब आप इंडेक्स डॉट जे एस में आते हो और आपको कुछ यूज़ करना है दूसरी फाइल से, तो आपको यहाँ पे बताना पड़ता है कि मैं इस फाइल से ये वाला जो फंक्शन है या ये वाली जो प्रॉपर्टी है वो यूज़ करना चाहता हूँ। तो वो आप कैसे बताते हो, यूजिंग रिक्वायर फंक्शन। तो यहाँ पे आप लिखते हो, आप एक वेरिएबल क्रिएट करते हो पहले कॉन्स्ट, और इस वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है। तो मान लीजिए मैंने अभी इसको अंडरस्कोर बोल दिया और इक्वल। नाउ यहाँ पे मैं कॉल यूज़ करता हूँ रिक्वायर फंक्शन का, रिक्वायर, और यहाँ पे सिंगल कोट में या डबल कोट में मैं उस फाइल का पाथ देता हूँ कि कहाँ पे है ये फाइल जहाँ से आप उस फंक्शन या फिर उस लाइब्रेरी को यूज़ करना चाहते हो। तो वो है लिब डॉट जे एस, और जो कि करंट फोल्डर में ही रखी, जहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस है वहीं पे है। मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकता हूँ लिब डॉट जे एस। तो यहाँ पे आपको सजेशन भी मिल-, मिलेंगे, लिब डॉट जे एस नहीं मिलते हैं कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे आ गया, डॉट स्लैश करेंगे क्योंकि करंट फोल्डर में है, तो क्योंकि सेम फोल्डर में इसलिए डॉट स्लैश, तो यहाँ पे आया लिब, ये आ गया लिब। तो इस लिब से मुझे क्या चाहिए वो मैं यहाँ पे बताऊंगा। तो लेट से मुझे यहाँ पे जो लिब से एक फंक्शन मिलने वाला है, मैंने उसको कह दिया से हेलो, ठीक है, से हेलो फंक्शन मिलने वाला है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग देखते हैं उस से हेलो में क्या है। तो से हेलो को मैंने जस्ट अभी प्रिंट किया हुआ है और देखते हैं इसमें क्या आता है। तो यहाँ पे क्या आया, एक ऑब्जेक्ट आया हुआ है, ठीक है। तो जो मेरा जो फंक्शन है वो नहीं आया। तो हर एक जो मॉड्यूल होता है, हर एक फाइल होता है, अगर आप करते हो रिक्वायर डॉट समथिंग तो वहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट मिलता है। तो ये मिल गया आपको एक ऑब्जेक्ट, ठीक है। लेकिन मुझे से हेलो फंक्शन चाहिए था, वो तो नहीं मिला। तो जैसे आप बताते हो इंडेक्स डॉट जे एस में कि मुझे वो फंक्शन यूज़ करना है, वैसे ही आप लिब डॉट जे एस में बताओगे कि ये जो फंक्शन है इसको बाहर से कोई भी यूज़ कर सकता है। तो अभी ये इस फाइल के लिए प्राइवेट है, इसको कोई यूज़ नहीं कर सकता। तो अगर मुझे इसे पब्लिक करना है तो मैं यहाँ पे बताता हूँ कैसे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ module, module, module dot and then यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट, और इसको मैं पास करूँगा से हेलो। तो अभी जो मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट था उसमें था एम्प्टी ऑब्जेक्ट, लेकिन अब मैंने एम्प्टी ऑब्जेक्ट को रिप्लेस करके इसमें से, से हेलो पास कर दिया है। तो अगर अब मैं रिक्वायर करता हूँ तो मुझे मैंने जो मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट में जो से हेलो असाइन किया था वो से हेलो मुझे यहाँ पे मिलेगा, और ये जो से हेलो है एक फंक्शन होगा। तो अगर अगेन मैं करता हूँ node index dot J S तो मुझे यहाँ पे मिलना चाहिए, सॉरी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गलती की है, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स होता है यहाँ पे, एक्सपोर्ट्स, ठीक है, टाइपो मिस्टेक था ये। नाउ यहाँ पे मैं अगेन उसको रन करता हूँ तो यहाँ पे क्या आया, एक फंक्शन मुझे मिला हुआ है, परफेक्ट। तो अब मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन को कॉल कर सकता हूँ। तो सिंपली हम यहाँ पे लिखेंगे इससे हेलो, इसको मैंने कॉल किया एंड then यहाँ पे मैंने रन किया तो क्या आया, हेलो। अनडिफाइन आया क्योंकि मैंने से हेलो को नाम पास नहीं किया है, तो मैं इसको नाम पास कर सकता हूँ। ये मैंने इसको नाम पास किया, अगेन मैं रन करूँगा तो आया हेलो वीरेंद्र। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, एक दूसरा फोल्डर, एक फाइल था, जिस फाइल के अंदर मैंने से हेलो फंक्शन बनाया था, उस फंक्शन को मैं किसी दूसरी फाइल में यूज़ कर पा रहा हूँ। क्या चीज़ें आपको याद रखना है, दो चीज़ें। पहला, जिस फाइल में आपने फंक्शन बनाया अगर आप उसको बाहर से यूज़ करना चाहते हो इस फंक्शन को या फिर उस कोई भी प्रॉपर्टी को, तो आपको बताना है मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में आपको एक वो असाइन करना है। तो इससे क्या होगा, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स मतलब आप क्या क्या चीज़ें बाहर दिखाना चाहते हो वो आपने यहाँ पे बता दिया। अब इसको यूज़ करना है तो आप उस फंक्शन में जाओगे, इस, उस फाइल में जाओगे जहाँ यूज़ करना वहाँ पे आप लिखोगे रिक्वायर, और रिक्वायर के बाद आप बताओगे वो फाइल, और उसके बाद ये कुछ रिटर्न करने वाला है तो वो क्या रिटर्न करेगा, जो भी हमने एक्सपोर्ट किया है। तो मैंने वहाँ से एक्सपोर्ट किया है से हेलो फंक्शन, तो मैंने उसको से हेलो फंक्शन यहाँ मिल गया। इस फंक्शन को मैंने कॉल कर दिया क्योंकि एक फंक्शन है, फंक्शन को मैंने कॉल किया, नाम पास किया, वो कॉल हो गया। ओके, तो ये है एक बेसिक तरीका कि हम कैसे एक मॉड्यूल को यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो चेंज होती हैं, जैसे कि आपके पास मल्टीपल फोल्डर, मल्टीपल फंक्शंस हैं यहाँ पे, तो मल्टीपल फंक्शंस को एक साथ कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हो वो हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में।
ना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करते हैं मॉड्यूल्स को, कॉम्प्लेक्स नहीं, बेसिकली ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये आपको सीखना। यहाँ पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है लोगों को, ठीक है, कि कभी-कभी हम directly module dot export exports में डायरेक्ट एक फंक्शन असाइन कर दिया, कभी-कभी हम मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में डॉट करके असाइन करते हैं। तो देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। तो जो हमारे पास जीरो टू एग्जाम्पल है, इसमें हम क्रिएट करते हैं। तो अगेन मैं यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर रहा हूँ index dot J S, and then यहीं पे एक और फाइल मैंने क्रिएट किया लिब डॉट जे एस, या फिर मैं इसको इस बार नाम चेंज करके कह देता हूँ मैथ डॉट जे एस, ठीक है। इसमें मैथमेटिक्स रिलेटेड फंक्शन बनाएंगे। तो चलिए कुछ फंक्शंस क्रिएट कर लेते हैं मैथ डॉट जे एस में। तो एक मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, आ, इस बार हम एरो फंक्शन क्रिएट करते हैं, हमारी प्रैक्टिस भी होगी। तो मैंने एक कॉन्स्ट सम क्रिएट किया, इसको मैं एक एरो फंक्शन पास कर रहा हूँ जिसमें नंबर वन होगा and then number one and यहाँ पे हो जाएगा एक नंबर टू। इसमें मैं रिटर्न करना चाहता हूँ, क्या रिटर्न करना है मुझे, दोनों नंबर का सम। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकता हूँ क्या, नंबर वन प्लस नंबर टू। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो आप एरो फंक्शन वाला चैप्टर देखिए। ये मैंने एक एरो फंक्शन क्रिएट किया है जिसको मैं दो नंबर पास करने वाला हूँ और सिंपली मैं उन नंबर का सम यहाँ से रिटर्न करने वाला हूँ। तो ये शॉर्ट फॉर्म है, रिटर्न ना लिख के हम डायरेक्टली एरो फंक्शन में इस तरह से उसको रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने एक सम फंक्शन क्रिएट किया। ऐसे ही मैं और भी फंक्शंस क्रिएट करूँगा। मैंने इसको लिख दिया मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई एक मैंने यहाँ पे फंक्शन क्रिएट किया। एक और फंक्शन क्रिएट करते हैं, सब्सट्रैक्ट, सब्सट्रैक्ट एक और फंक्शन क्रिएट किया। इसमें मैं सिर्फ ये जो ऑपरेटर्स हैं उसको चेंज करूंगा। एक बार मैंने मल्टीप्लाई किया, एक बार मुझे माइनस करना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे तीन फंक्शंस क्रिएट किए। अब इन तीनों फंक्शंस को मुझे किसी और फाइल में यूज़ करना है तो मुझे इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो अभी हम क्या लिखते हैं, मैंने लिखा मॉड्यूल। तो अगर मैं कुछ भी एक्सपोर्ट नहीं करता हूँ उस केस में क्या होता है वो देखते हैं। तो वापस चलते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में और इस इंडेक्स डॉट जे एस में उस फाइल से जो हमने एक्सपोर्ट किया है देखते हैं वो क्या है। तो मैंने लिखा कॉन्स्ट, मैंने जो भी एक्सपोर्ट किया है मैं इसको लिख देता हूँ अभी रिजल्ट इज इक्वल्स टू, और हम यूज़ करते हैं रिक्वायर फंक्शन का। सो मैंने यहाँ पे लिखा रिक्वायर एंड then इस रिक्वायर में हमें पास, पास करना है उस फाइल का पाथ। तो क्योंकि वो करंट फोल्डर में ही है, जहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस है वहीं पे है, तो मैंने कहा डॉट स्लैश, तो यहाँ पे आया मैथ, यूज़ किया हमने इसको। अब देखते हैं इस रिजल्ट में क्या आया हुआ है। सो अगर मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और देखते हैं कि इस रिजल्ट में हमने क्या एक्सपोर्ट किया था, क्या मुझे मिलने वाला है इस मॉड्यूल से। सो इस मॉड्यूल से मुझे क्या मिला, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट नहीं मिला। रन करते हैं आगे, तो ये मिला। यहाँ पे मुझे क्या मिला, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट। तो अगर मैंने मैथ डॉट जे एस से कुछ भी नहीं एक्सपोर्ट किया तो मुझे एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट मिलता है। तो इसका मतलब ये है कि मैं ये कह सकता हूँ कि जो मॉड्यूल है मेरे पास, module dot export, module dot export में एक ऑब्जेक्ट है इस तरह से। अगर मैं ऐसा लिख दूं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि सेम है मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट में एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट था जो कि बाय डिफॉल्ट पहले से है, ठीक है, तो कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। अगेन मैं अगर रन करता हूँ तो मुझे सेम रिजल्ट मिलेगा, ये मिला एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट। तो अब मुझे क्या करना है, इन मल्टीपल वैल्यूज़ को इस एम्प्टी ऑब्जेक्ट में एक्सपोर्ट करना है।
तो क्या कर सकते हैं, आपको पता है कि इस एक्सपोर्ट में एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट ही तो है पहले से, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट एक ऑब्जेक्ट है, उसके अंदर मैंने कहा डॉट, उसके अंदर एक प्रॉपर्टी ऐड करना है सम नाम की, तो मैंने सम नाम का एक प्रॉपर्टी ऐड कर दिया, उसमें मैंने फंक्शन असाइन कर दिया ये सम फंक्शन। सेम तरीके से मुझे यहाँ पे करना है मल्टीप्लाई के लिए, और सेम तरीके से मुझे यहाँ पे करना है सब्सट्रैक्ट के लिए, ठीक है, मल्टीप्लाई एंड then subtract. तो इस केस में मैंने क्या किया, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट कमेंट में ऐड कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा जो मॉड्यूल था मेरे पास, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स क्या था, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट था। मैंने क्या किया, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में पहले क्या था, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में एक ऑब्जेक्ट था, मैंने क्या किया, इस ऑब्जेक्ट के अंदर सम नाम का प्रॉपर्टी ऐड कर दिया। तो इस केस में जो मॉड्यूल डॉट ऑब्जेक्ट है वो क्या हो गया, अब इस केस में जो वैल्यू है सम इज इक्वल्स टू एक फंक्शन सम नाम का यहाँ पे आ गया, ठीक है, एक फंक्शन आ चुका है। इसके बाद क्या होगा, जब मैंने फिर से कहा इस ऑब्जेक्ट के अंदर मल्टीप्लाई नाम का प्रॉपर्टी ऐड करो, तो यहाँ पे क्या ऐड हो जाएगा, सम तो पहले से था, लेकिन इस बार एक और फंक्शन ऐड हो गया जिसका नाम है मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई उसका की मैंने रखा हुआ है, उसका वैल्यू क्या है, एक फंक्शन, जो कि अगेन एक फंक्शन है, तो यहाँ पे मैंने कर दिया ये फंक्शन। अब तीसरी लाइन में क्या होगा, जब आपने अगेन कहा इसमें सब्सट्रैक्ट नाम का प्रॉपर्टी फिर से ऐड करना है, तो फिर क्या होगा, यहाँ पे सम पहले से था, मल्टीप्लाई पहले से था, अब एक और फंक्शन ऐड कर दिया मैंने मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में, जो कि है सब्सट्रैक्ट, और जो कि अगेन एक फंक्शन है। तो कुछ इस तरह से मुझे जो रिजल्ट यहाँ पे एक्सपोर्ट मैंने किया है लास्ट में। तो अगर अब मैं इंडेक्स डॉट जे एस में जाता हूँ यहाँ पर रिजल्ट चेक करता हूँ, तो मुझे एक ऑब्जेक्ट के अंदर तीन वैल्यूज़ मिलने वाली हैं। रन करते हैं इसको, तो यहाँ पे आपने क्या देखा, सम एक फंक्शन मिला, मल्टीप्लाई एक फंक्शन मिला, सब्सट्रैक्ट एक फंक्शन मिला। तो अब मुझे इनमें से तीन फंक्शन है, मुझे कोई एक यूज़ करना तो मैं कैसे करूँगा, मुझे यहाँ पे रिजल्ट मिला है, इस रिजल्ट से मैं एक फंक्शन को एक्सेस कर सकता हूँ। मैंने कहा const sum is equals to result dot sum, वैसे ही हम यहाँ पे करेंगे result dot multiply, result dot subtract. तो इस तरह से मैंने यहाँ पे तीनों फंक्शन को एक एक वेरिएबल में स्टोर कर लिया, सब्सट्रैक्ट। तो ये तीन फंक्शन मेरे पास आ चुके हैं, अब मैं इन तीनों फंक्शन को यूज़ कर सकता हूँ। तो चलिए सम को कॉल करते हैं और सम हमको कुछ रिटर्न करने वाला है, तो मैं इसको लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग में, एंड then सम कुछ रिटर्न करेगा। मैंने कहा टेन एंड ये कर दिया, ठीक है, टेन ट्वेल्व। इसके बाद मल्टीप्लाई को कॉल करेंगे, ये आ गया मल्टीप्लाई, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सब्सट्रैक्ट। बहुत छोटी सी चीज़ थी, ये ऑब्जेक्ट से रिलेटेड है, ठीक है। हमने जो ऑब्जेक्ट पढ़ा था, हमने की वैल्यू इंसर्ट किया, वही कॉन्सेप्ट है, बस थोड़ा सा कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैंने थोड़ा सा डिटेल बताया। तो अब मैंने तीनों फंक्शंस को यूज़ किया है, तो क्या होगा रिजल्ट एज एक्सपेक्टेड जो भी है, तो यहाँ पे 22, 120 एंड 2। तो ये कुछ इस तरह से मैं यूज़ करता हूँ। अब इसको मुझे यूज़ करने का एक दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि मैंने आपको ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग के बारे में नहीं बताया, तो वो एक बार हम बात कर लेते हैं।
क्या होता है ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग? मेरे पास अगर एक ऑब्जेक्ट है, मैंने कहा कॉन्स्ट मेरे पास एक स्टूडेंट ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर नेम है, नेम का वैल्यू वीरेंद्र, और एज है, एज का वैल्यू है ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो अगर मेरे पास स्टूडेंट है तो अगर मुझे इसमें से नेम और एज रीड करना है तो मैं क्या करूँगा, मैंने कहा const name is equals to name is equals to student dot name, सही है, ऐसे ही करूँगा मैं। फिर मैंने कहा const age is equals to student dot age. तो मैं इस तरह से नेम और एज रीड करूंगा, लेकिन इसका एक शॉर्ट हैंड है जिसको मैं कहता हूँ ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग। उसमें क्या होता है कि अगर आपके ऑब्जेक्ट के अंदर जो की है वो आपके इस वेरिएबल के बिल्कुल दोनों सेम है, मतलब यहाँ पे भी नेम और यहाँ पे भी नेम है, यहाँ पे भी एज है और यहाँ पे भी एज है, दोनों सेम है, तो मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग यूज़ कर सकता हूँ। कैसे? मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा कांस्टेंट, यहाँ पे मैं करली ब्रैकेट का यूज़ करूँगा। फिर आपको वो प्रॉपर्टीज़ के नेम बताने हैं, कीज़ के नेम बताने हैं जिनको आप इसमें से रीड करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे रीड करना चाहता हूँ नेम और एज, और यहाँ पे मैं इक्वल में असाइनमेंट में दूंगा स्टूडेंट। तो इसका मतलब भी सेम है जो मैंने इन दो लाइनों में किया। तो इसका मतलब क्या है, मैं स्टूडेंट के अंदर से नेम और एज को निकालना चाहता हूँ, तो वो जो नेम और एज है वो इन दोनों वेरिएबल में आ जाएगी। एंड then मैं यहाँ पे कर सकता हूँ console dot log name comma age, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, स्टूडेंट का नेम और एज यहाँ पे रीड कर लिया और वो नेम और एज यहाँ पे आ गया जिसको मैंने प्रिंट किया है। और आप यहाँ पे वैल्यू देख सकते हो क्या होगा, वीरेंद्र और ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो ये मैंने आपको क्यों बताया वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, मैंने ये आपको क्यों बताया। तो मैं इसको यहाँ पे ऐड कर देता हूँ और इसको मैं कमेंट ऐड कर देता हूँ। इसका क्या यूज़ हो सकता है वो देखते हैं। तो मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ। मैंने रिक्वायर में क्या किया है, रिक्वायर में मुझे मिल रहा है एक ऑब्जेक्ट कुछ स्टूडेंट की तरह है जिसमें नेम और एज है, लेकिन उसमें क्या है, तीन फंक्शन है, सम, मल्टीप्लाई और सब्सट्रैक्ट। तो क्योंकि मुझे उसे एक वेरिएबल में स्टोर करना है तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली करली ब्रैकेट ओपन क्लोज करके यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ सम, मल्टीप्लाई एंड सब्सट्रैक्ट। तो ये मेरा यहाँ पे एक शॉर्ट हैंड हो गया इस वैल्यूज़ को तीनों को रीड करने का। तो आ गया यहाँ पे सम मल्टीप्लाई, सारा चीज़ें सेम रहेंगी, बस यहाँ पे मैंने एक सिंटेक्स को चेंज कर दिया। तो ये सब्सट्रैक्ट मुझे इसको करना पड़ेगा क्योंकि ये जो की है ये सेम एज इसके जैसा होना चाहिए जो आपने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं अब इसको रन करता हूँ तो मुझे मिलेगा यहाँ पे सेम रिजल्ट 22, 120 एंड 2। तो ये हो गया यहाँ पे कैसे हमने ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग का यूज़ किया मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट से ऑब्जेक्ट को रीड करने के लिए, की वैल्यू पेयर को रीड करने के लिए। तो इस तरह से मैं यूज़ करता हूँ एक लिब, एक फंक्शन, एक फाइल है जिसके अंदर मैं मल्टीपल फंक्शन क्रिएट किए, उन मल्टीपल फंक्शंस को मैं इस तरह से यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ किसी दूसरी फाइल में।
ना यहाँ पे मैं थोड़ा सा सिंटेक्स को चेंज कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ, लास्ट में आपको यहाँ पे क्या मिला, ऑब्जेक्ट मिला एक, ठीक है। तो अल्टीमेटली मैं एक ऑब्जेक्ट को यहाँ से एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे कुछ ऐसा लिख सकता हूँ क्या कि मैंने एक जो मुझे एक्सपोर्ट करना है वो मैं बना लूँ पहले। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया const exports is equals to, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है। इस ऑब्जेक्ट के अंदर मुझे की वैल्यू इंसर्ट करना है, तो ये जो की वैल्यूज़ है वो मैं इंसर्ट कर सकता हूँ। मैंने कहा सम की जो वैल्यू है वो होगा एक सम फंक्शन, और जो मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई उसका वैल्यू है अगेन मल्टीप्लाई फंक्शन। एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ मैं सिंपली, जैसे हमने लास्ट वीडियो में सीखा हुआ था। अब मैं यहाँ पे सब्सट्रैक्ट एक और की है जिसका वैल्यू है सब्सट्रैक्ट, तो ये क्या है, इसके की है और ये उसकी वैल्यूज़ हैं। तो ये मैंने एक्सपोर्ट का एक ऑब्जेक्ट जो है क्रिएट कर लिया। और फाइनली मैं यहाँ से क्या करूँगा, जो मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स है इसमें ये जो एक्सपोर्ट्स ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया ये मैंने इसको असाइन कर दिया। तो ये भी मैं कर सकता हूँ, सेम वही तरीका है, ठीक है। दोनों का जो मतलब है वो एक ही होने वाला है। तो मैं इसको यहाँ से कट करके लास्ट में ऐड कर देता हूँ। ये मैंने इसको लास्ट में ऐड कर दिया। और ये एक तरीका हो सकता है, तो मैं इसको यहाँ पे मल्टी लाइन कमेंट ऐड कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ पे मल्टी लाइन कमेंट ऐड कर दिया, ठीक है। आप ऐसा करो या फिर आप ऐसे करो, दोनों में बात एक ही है, ठीक है। जस्ट सिंटेक्स यहाँ पे चेंज हो रहा है। Now run करके देखते हैं इंडेक्स डॉट जे एस क्या आता है रिजल्ट। पहले तो सबको मैं क्लोज कर देता हूँ, close all, index dot J S में आएंगे, रन करेंगे। सो यहाँ पे एरर आया हुआ है, क्या एरर है? Exports, const exports has already has been declared, already has been declared. अच्छा, ओके ओके ओके। एक्चुअली में क्या होता है, आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा है कि एक वेरिएबल है एक्सपोर्ट्स नाम का, लेकिन वो है, ठीक है। इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ने के लिए मैं आपको एक लिंक दे देता हूँ जिसमें आप जाके देख सकते हो। मैं इसको कहता हूँ node J S wrapper function, node J S wrapper function. How to change module node J S wrapper function, common J S modules, okay, understanding the node J S wrapper function. कोई भी एक लिंक आप उठा लो, उसमें से आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि रैपर फंक्शन क्या है, ठीक है। तो ये आ गया रैपर फंक्शन यहाँ पे, फाइल डॉट जे एस, नहीं नहीं ये नहीं, एक मिनट, रैपर फंक्शन एक्सपोर्ट्स, ये रहा, ये रहा एक रैपर फंक्शन। इस फंक्शन में देखोगे आप एक वेरिएबल एक्सपोर्ट्स है, है एक वेरिएबल एक्सपोर्ट्स। इसी एक्सपोर्ट्स फंक्शन के, इस एक्सपोर्ट्स के बारे में जो node js हमको एरर दे रहा है कि एक्सपोर्ट्स पहले से डिक्लेयर्ड है। तो हमारे पास एक इंटरनली एक फंक्शन पहले से बना बनाया होता है जो हमको दिख नहीं रहा है बट वो है। तो ये उसमें एक्सपोर्ट्स नाम का एक, आ, यहाँ पे वेरिएबल होता है जिसकी वजह से हमको एरर आ रही है। तो इसको आप देख सकते हो, ठीक है। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो क्या करेंगे हम इसको सिंपली नाम चेंज कर देते हैं। तो मैं कर देता हूँ एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट्स डेटा, और यहाँ पे मैं कह देता हूँ इसको एक्सपोर्ट्स डेटा, ठीक है। अब ये कोई प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे नहीं देगा। चलते हैं, रन करते हैं इंडेक्स डॉट जे एस, तो यहाँ पे सेम रिजल्ट मुझे मिल गया, ठीक है। जस्ट मैंने यहाँ पे सिंटेक्स को चेंज किया। अब मैं इसको थोड़ा और चेंज कर सकता हूँ। मैं मैंने इसको कमेंट किया, मैं क्या कर सकता हूँ, module, module dot exports, exports is equals to ये। तो मैं डायरेक्टली इसको एक ऑब्जेक्ट दे रहा हूँ, लेकिन इसके अंदर मैं डायरेक्टली जो की वैल्यू पेयर है ये ही पास कर सकता हूँ, ठीक है। डायरेक्टली मतलब कहने का मतलब वही है। तो लेकिन यहाँ मैं थोड़ा सा और चेंजेस करूँगा मैं, जब आपका की और वैल्यू दोनों सेम होते हैं, की और वैल्यू जो कि दोनों सेम है, सम और सम, लेकिन इस केस में सम एक की है और दूसरा सम एक वेरिएबल का वैल्यू है, लेकिन दोनों में अगर दोनों सेम है, आप सेम जो वेरिएबल नेम है उसी नेम से आप की क्रिएट करना चाहते हो, तो आपको दो बार सम कोलन सम लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आप सिंपली एक बार सम लिख सकते हो, उसका मतलब यही होता है सम कोलन सम। सेम चीज़ आप मल्टीप्लाई के लिए कर लोगे और sum comma multiply comma subtract, तो इसका मतलब भी यही होगा, क्योंकि आपका जो वेरिएबल नेम है आप उसी से की भी क्रिएट करना चाहते हो, तो आप सिंपली इसको एक बार पास करो। इसका मतलब ये है कि इंटरनली क्या होने वाला है, आपका सम नाम से की क्रिएट होगा और उसका वैल्यू ये सम वेरिएबल होगा। तो ये एक और शॉर्ट फॉर्म है जिसको आप यूज़ कर सकते हो। नाउ टेस्ट करते हैं इसको। मैंने कहा index dot J S run किया तो यहाँ पे सेम रिजल्ट मुझे फिर से मिला। तो अभी हम समझते हैं यहाँ पे आसिंक्रोनस JavaScript के साथ कैसे काम करना है। आसिंक्रोनस JavaScript का मतलब क्या है पहले तो वो समझते हैं। तो देखो नया यहाँ पे फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं ज़ीरो फोर। वैसे तो ये JavaScript Basics के अंदर ही जाना चाहिए, बट ठीक है मैं इसको थोड़ा अलग से क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो इस पर थोड़ा सा अलग से ध्यान देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ असिंक JavaScript, असिंक बस लिखा हुआ मैंने, असिंक अंडरस्कोर जे एस, एक नया फोल्डर मैंने क्रिएट किया। उसके अंदर मैं एक नया फाइल क्रिएट करूँगा, इसको मैं नाम दे देता हूँ इंडेक्स डॉट जे एस, या फिर जस्ट कह देते हैं हम इसको call back dot J S. Okay, इसको मैं नाम दे देता हूँ zero one call back dot J S, क्योंकि हमने कॉल बैक पहले भी पढ़ा हुआ है, लेकिन उसका क्या यूज़ यहाँ पे हो सकता है वो हम देखने वाले हैं। तो ये, मान के चलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कंसोल डॉट लॉग और मैंने यहाँ पे लिखा लाइन नंबर वन। इस तरह से मैंने इसको मल्टीपल लाइन्स यहाँ पे कॉपी किए, line number two, line number two, line number three, line number four. Line number two के बाद मैं यहाँ पे एक लूप लगा देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा फॉर, एक फॉर लूप का मैंने यहाँ पे यूज़ किया जिसमें मैंने एक वेरिएबल बनाया int index is equals to, sorry let index is equals to zero.
Index is less than five, तो पाँच बार ये लूप चलेगा। एंड then मैंने यहाँ पे लिखा आई प्लस प्लस, और इसके बाद मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर मैं प्रिंट करूँगा इन लूप। ना इस फाइल को मैंने सेव किया, ना इस फाइल को मैं रन करूँगा तो असिंक जे एस में क्लिक करके इसको इंटीग्रेटेड टर्मिनल में ओपन करेंगे। एंड then हम यहाँ पे लिखेंगे node ज़ीरो वन, जो भी फाइल का नाम है dot J S, and then उसको मैंने रन किया तो यहाँ पे एक, एक प्रॉब्लम आया हुआ है। नाउ एरर क्या है एक बार देख लेते हैं कि रेफरेंस एरर आई, आई को लेके एक एरर जहाँ मैंने आई प्लस प्लस लिखा है, इसकी जगह पे मुझे लिखना चाहिए index plus plus. Now again run करेंगे सेम फाइल, तो यहाँ पे क्या आया कि जो रिजल्ट है line number one, line number two, line number two फिर से प्रिंट हुआ, क्योंकि मैंने तीन लाइन लगातार प्रिंट की हुई है। इसके बाद हमारा लूप था तो लूप चल गया, और इसके बाद फिर से मैंने यहाँ पे लिखा था line number three, line number four. तो यहाँ पे मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ कि जब मैं कोई भी कोड लिखता हूँ JavaScript का तो वो लाइन बाय लाइन यहाँ पे एग्जीक्यूट होता है। जो पहले नंबर पे है वो पहले एग्जीक्यूट होगा, जो दूसरे नंबर पे है वो दूसरी बार एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। लेकिन अब मुझे यहाँ पे क्या करना है कि मुझे यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करना है। लेट्स से मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया आ, जो डेटा लेके आता है किसी भी डेटाबेस से। तो मैंने यहाँ पे लिखा फैच डेटा। अब ये क्या करेगा, डेटा लेके आएगा। तो मान लीजिए इसको डेटा फैच करने में लगता है दो सेकंड का टाइम, तो वो दो सेकंड का टाइम मैं यहाँ पे कैसे लगा सकता हूँ, मेरे पास एक फंक्शन होता है सेट टाइम आउट। इस सेट टाइम आउट को मैं पास करता हूँ एक फंक्शन, एक एरो फंक्शन, मतलब कि आपको क्या करना है आप वो बताओ दो सेकंड बाद, और हम यहाँ पे देते हैं उसका टाइम कि मुझे ये फंक्शन दो सेकंड बाद रन करना है जो मैंने यहाँ पे पास किया है। तो जस्ट एक डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए मैंने इसको इम्प्लीमेंट किया है कि आप ये मान के चलिए सेट टाइम आउट नहीं है यहाँ पे, कुछ ऐसा कोड है जिसको दो सेकंड का टाइम लगता है डेटा को लेके आने में। तो अब यहाँ पे पहले मैं लिख देता हूँ कि कंसोल डॉट लॉग, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फैचिंग डेटा। यहाँ पे डेटा फैच हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे डेटा फैच होगा और दो सेकंड बाद मुझे डेटा मिलेगा, तो दो सेकंड बाद ये फंक्शन रन होगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ console dot log data fetched, तो डेटा जो है वो आ चुका है मेरे पास, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कहा डेटा आ रहा है and then set time out के मतलब दो सेकंड बाद ये रन होगा, तो दो सेकंड बाद क्या है डेटा आ गया। लेकिन अब मैं एक्चुअली मैं चाहता क्या हूँ यहाँ पे, मैं ये चाहता हूँ कि जब मैंने लाइन नंबर वन को प्रिंट किया, अभी मैं इनको निकाल रिमूव कर देता हूँ लाइन नंबर थ्री, तो लाइन नंबर वन के साथ मुझे डेटा के बाद मुझे डेटा फैच करना है। तो मैंने कहा फैच डेटा, अब मैंने डेटा फैच कर दिया, तो मैंने कहा डेटा फैच करो, फिर जैसे ही डेटा फैच हो जाए, जैसे ही डेटा फैच हो जाए उसके बाद लाइन नंबर फोर को रन करना है, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड मेरा आउटपुट क्या होना चाहिए, पहले ये आना चाहिए कि console dot log line number one print हो जाएगा। देन मैंने फैच डेटा को कॉल किया और फैच डेटा के अंदर है फैचिंग डेटा, तो लाइन नंबर वन के बाद आएगा फैचिंग डेटा, उसके बाद आना चाहिए कि डेटा आ गया और उसके बाद आना चाहिए लाइन नंबर फोर, ठीक है।
नाउ रन करते हैं इसको और देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे आया फैचिंग डेटा और लाइन नंबर फोर आ गया और फिर उसके बाद आया लाइन नंबर जो भी है। तो आउटपुट हमारा क्या आया हुआ कि लाइन नंबर वन पहले प्रिंट हुआ, उसके बाद मैंने फैच डेटा को कॉल किया। तो फैच डेटा को मैंने पहले कॉल किया, लेकिन फैच डेटा जब कॉल हुआ तो फैचिंग डेटा आया, लेकिन फैचिंग डेटा के बाद डेटा फैच हो जाना चाहिए, फिर लाइन नंबर फोर आना चाहिए क्योंकि इसके अंदर ये फंक्शन लिखा हुआ है, बट ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ, लाइन नंबर वन आया, फिर फैच डेटा जब कॉल हुआ तो ये वाला लाइन आया, उसके बाद लाइन नंबर फोर आया और बाद में आया फैचिंग डेटा, क्योंकि इसके बाद वाला जो कोड है वो लाइन से चलता जा रहा है। ये जो ये जो कोड है ये दो सेकंड बाद चलेगा क्योंकि डेटा को फैच होने में दो समय का दो सेकंड का टाइम लग रहा है। तो जो दो सेकंड का टाइम लग रहा है तब तक ये JavaScript कोड रोकेगा नहीं, वो इसको लो दो सेकंड तक लोड होने देगा और उसके बाद लाइन नंबर फोर को पहले ही रन कर देगा, और जब दो सेकंड बाद जब डेटा आएगा तब ये इसको रन करेगा। ठीक है, तो ये थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड आउटपुट है। मैं तो ये चाहता था कि जब डेटा फैच हो जाए उसके बाद मुझे यहाँ पे लाइन नंबर फोर को रन करना है। तो ये काम मैं कैसे कर सकता हूँ यूजिंग कॉल बैक। तो एक काम करेंगे कि जो भी कोड मुझे डेटा फैच करने के बाद रन करना है वो कोड मैं इस फैच डेटा को कॉल बैक में पास करूँगा। तो मैं इसको पास करूँगा एक कॉल बैक और मैं कहूँगा फैच डेटा से कि जैसे ही डेटा आ जाए, जैसे ही डेटा आ जाए तो इस कॉल बैक को कॉल कर दो। तो डेटा फैच जैसे ही हो जाएगा इसके बाद मैं इस कॉल बैक को कॉल कर दूंगा, कुछ इस तरह से। तो अब मुझे एक्सपेक्टेड आउटपुट मिलेगा कि जैसे ही डेटा मेरे पास आ गया दो सेकंड बाद, उसके बाद यहाँ पर मुझे जो भी कोड रन करना है कॉल बैक वो यहाँ पे रन हो जाएगा। तो फिर उसके बाद रन होगा लाइन नंबर फोर, अगर मैं इसको इस तरह से लिखता हूँ तो रन करते हैं इसको, देखते हैं क्या आया। Line number one fetching data, then आया डेटा फैच एंड then आया लाइन नंबर फोर। तो ये यहाँ पे एक यूज़ है कॉल बैक फंक्शंस का कि हम असिंक्रोनस जो काम है वो हम कर सकते हैं यूजिंग कॉल बैक, जो कि आगे बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। एक एग्जाम्पल क्रिएट करते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं इसको कि कैसे ये रियल में काम कर सकता है। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ यार कि फैच, मैंने यहाँ पे लिखा गेट ऑल, गेट ऑल, मैंने यहाँ पे लिखा गेट ऑल स्टूडेंट्स, ओके, मैंने यहाँ पे लिखा गेट ऑल स्टूडेंट्स। मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पे एक सेट टाइम आउट लगा दूँ, मतलब कि सारे स्टूडेंट को आने में कुछ टाइम लगता है, तो मैंने कहा सेट टाइम आउट, और जैसे ही डेटा आ जाता है तो फिर मैं यहाँ पे कौन सा फंक्शन रन करूँगा, तो मैं कह देता हूँ कि मुझे फंक्शन, बेसिकली मुझे फंक्शन यहाँ पे रन करना होता है दो सेकंड बाद। तो मान लो यहाँ पे मैंने कहा दो सेकंड का टाइम लग रहा, तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे कॉल बैक पास करूँगा कि जैसे ही स्टूडेंट आ जाए मेरे पास, एक काम करते हैं पहले इस फंक्शन को कॉल करते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा set sorry get get all student. तो मैं ये चाहता हूँ जैसे ही स्टूडेंट आ जाए मुझे कौन सा फंक्शन रन करना है, तो मुझे यहाँ पे रन करना है एक एनोनमस फंक्शन, मैंने ये क्रिएट कर दिया। तो इस फंक्शन में मुझे, मैं चाहता हूँ कि जो भी इस फंक्शन को कॉल करेगा, इस कॉल बैक को, वो स्टूडेंट यहाँ पे पास करेगा एक फंक्शन को। तो मुझे मिलेंगे यहाँ पे सारे स्टूडेंट्स एंड then यहाँ पे मैं लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग, स्टूडेंट सारे यहाँ पे मैं प्रिंट करना चाहता हूँ। उस गेट ऑल स्टूडेंट को यहाँ पे मैंने पास किया कॉल बैक, तो इस कॉल बैक को हम यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे। एंड then मैं चाहता हूँ कि दो सेकेंड बाद ये कॉल बैक रन हो, तो मैंने यहाँ पे पास कर दिया ये कॉल बैक। तो सिंपली मैंने गेट ऑल फंक्शन को कॉल किया, इसको मैंने पास किया कॉल बैक। ये कॉल बैक रन होगा दो सेकंड बाद जब यहाँ पे डेटा आ जाएगा। बट इस डेटा को चाहिए डेटा, तो सिंपली इसको मैं रिमूव करके एक दूसरा कॉल बैक पास कर रहा हूँ। तो दो सेकंड बाद मुझे कोई डेटा मिलने वाला है, तो मैं लिख देता हूँ students is equals to one comma two comma three, ये कोई स्टूडेंट्स है। एंड then ये स्टूडेंट मैं पास करूँगा कॉल बैक में, तो कॉल बैक को पास करेंगे ये सारे स्टूडेंट्स जो कि हमको डेटा हमको मिला हुआ है दो सेकंड बाद डेटाबेस से। ओके, तो अब क्या होगा, जब भी मैं get all function get student call करूंगा, इसको पास करूंगा एक कॉल बैक फंक्शन, उस कॉल बैक को मिलने वाला है एक स्टूडेंट का लिस्ट जो कि हमने यहाँ से पास किया, वो स्टूडेंट यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं कहता हूँ कंसोल डॉट लॉग मैसेज दे देते हैं। यहाँ पे हमने यहाँ पे लिखा फैचिंग डेटा, दो सेकेंड बाद जैसे ही डेटा आएगा मेरे पास, तो यहाँ पे लिख देता हूँ एक और console dot log getting data and now उसको रन करते हैं। यहाँ पे मैंने रन किया, fetching data, get data, getting data, दो सेकंड का समय लगा और यहाँ पे आया एक एरर। एरर क्या है, एरर आया हुआ है स्टूडेंट्स को लेके, तो उसको एक बार और कर देते हैं, वेरिएबल का प्रॉब्लम था। Fetching data, getting data and दो सेकंड बाद यहाँ पे प्रिंट हुआ वन टू थ्री, तो दो सेकंड का टाइम लगा, उसके बाद मुझे फंक्शन में रन करना, तो मैंने कर दिया। ठीक है, तो ये इस कुछ इस तरह से यहाँ पे काम करता है कॉल बैक फंक्शन। अब ये जो काम है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, तो उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं प्रॉमिस से। ठीक है, अब देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में कि प्रॉमिस क्या होता है, कैसे मैं इस कॉल बैक को रिमूव करके यहाँ पे प्रोमिसेस का यूज़ करके इस सिंटैक्स को थोड़ा और आसान बना सकता हूँ, और वो कितना कंफर्टेबल है यूज़ करने में प्रोमिसेस, वो हम देखेंगे। नाउ देखेंगे कि प्रॉमिस क्या होता है। प्रॉमिस कुछ नहीं, सिंपल सा एक ऑब्जेक्ट है। तो चलते हैं एक बार उसको डॉक्यूमेंटेशन में पढ़ते हैं ये प्रॉमिस क्या है। तो एक बार चलते हैं यहाँ पे सर्च करते हैं जावा स्क्रिप्ट प्रॉमिस। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट ही लिंक मुझे मिलेगा developer dot Mozilla dot org M D N. तो यहाँ पे ज़्यादा है प्रॉमिस क्या है। तो promise an object represent the eventual completion और फेल्यूर। ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, कंप्लीशन और फेल्यूर ऑफ आसिंक्रोनस ऑपरेशन। तो एक आसिंक्रोनस काम है जो आप कर रहे हो, उसमें एक एरर होगा या फिर उसमें रिजल्ट होगा, वो सक्सेस होगा या फिर फेल होगा। तो प्रॉमिस ऑब्जेक्ट आपको वो दोनों में से कोई एक चीज़ रिटर्न करता है। कैसे करता है आगे चलते हैं देखते हैं। तो यहाँ पे एक नया फाइल ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा simply zero two dot zero two underscore promise dot J S. Okay, now यहाँ पे क्रिएट करते हैं एग्जाम्पल। यहाँ पे मैं लिखूंगा, मैंने कहा कॉन्स्ट, मुझे एक नया प्रॉमिस क्रिएट करना है, तो मैंने लिखा const promise is equals to promise is equals to new promise.
न्यू प्रॉमिस मैंने यहाँ पे क्रिएट किया और ये जो न्यू प्रॉमिस है, अगर मुझे जब भी प्रॉमिस मैं क्रिएट करता हूँ तो मैं इसको एक कॉल बैक पास करता हूँ। तो ये इसको मैंने अगेन यहाँ पे एक कॉल बैक दे दिया। अभी जो कॉल बैक है इसको मिलते हैं यहाँ पे दो पैरामीटर्स। पहला होता है यहाँ पे रिजॉल्व, रिजॉल्व और दूसरा होगा यहाँ पे रिजेक्ट। ठीक है, तो अगर आपको प्रॉमिस के अंदर आप जो भी काम कर रहे हो उसमें से आपको अगर कुछ आ, जो सक्सेस रिजल्ट देना तो आप इस रिजॉल्व फंक्शन को कॉल करते हो। Now again यहाँ पे जो कॉल बैक फंक्शन है इसमें जो दो पैरामीटर्स हैं ये भी खुद एक फंक्शन है। तो मैं जब रिजॉल्व को कॉल करता हूँ तो मतलब कि सक्सेस रिजल्ट है और रिजेक्ट को कॉल करता हूँ मतलब कि एरर है। तो ट्राई करते हैं रिजॉल्व के साथ पहले। तो मैंने रिजॉल्व को कॉल किया, इसको मैं पास करूँगा कुछ डेटा। तो मान लीजिए मैंने इसको पास कर दिया one two and comma three, तो ये मैंने इसको रिजॉल्व कर दिया। तो प्रॉमिस यहाँ पे रिजॉल्व होगा। ये प्रॉमिस रिजॉल्व होने का मतलब ये प्रॉमिस से हमको कुछ डेटा मिलेगा ना। उस प्रॉमिस से डेटा कैसे मिलेगा? तो मान लीजिए मैंने कहा प्रॉमिस डॉट, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा देन का, प्रॉमिस डॉट देन, और देन में मुझे मिलेगा वो रिजल्ट जो प्रॉमिस रिजॉल्व कर रहा है। तो मुझे यहाँ पे मिल गया रिजल्ट। ये भी एक कॉल बैक फंक्शन होगा, इस फंक्शन में हमको ये रिजल्ट मिलेगा कुछ इस तरह से। ओके, नाउ यहाँ पे मुझे वो मिल जाएगा रिजल्ट। तो मैंने कहा console dot log result. Now simply इसको रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है इसका रिजल्ट। तो यहाँ पे मैंने लिखा node zero two promise dot J S, मुझे रिजल्ट मिल गया क्योंकि ये तुरंत मिल गया, कुछ टाइम नहीं लगा इस असिंक्रोनस काम को होने में। तो मान लीजिए इस प्रॉमिस को रिजॉल्व होने में लगता है तीन सेकेंड का टाइम। अब मैं यहाँ पे सेट करूँगा सेट टाइम आउट और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ एक कॉल बैक टाइम आउट को, जो कि चलेगा तीन सेकेंड बाद। और इस तीन सेकेंड बाद यहाँ पे प्रॉमिस होता है रिजॉल्व। इसका मतलब ये है कि जो आपका रिजल्ट है वो तीन सेकेंड बाद आया डेटाबेस से और उसके बाद तीन सेकेंड बाद मैंने उसको रिजॉल्व किया। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ console dot log fetching data और नाउ अब इसको रन करते हैं और देखते हैं क्या होता है रिजल्ट। रन किया, क्या है फैचिंग डेटा, एंड then तीन सेकेंड बाद आएगा यहाँ पे मेरा रिजल्ट। सही है, तो तीन सेकेंड बाद मेरा रिजल्ट आया जिसको मैंने देन करके यहाँ पे सब्सक्राइब किया और जैसे ही मैं कहता हूँ प्रॉमिस डॉट देन तो फिर यहाँ पे ये काम होता है शुरू। और देन कहने के बाद जैसे तीन सेकंड बाद रिजल्ट आता है तो मेरे पास जब भी मैं रिजॉल्व कॉल करता हूँ तो मेरे पास आता है रिजल्ट। तो इसका हम कैसे यूज़ करेंगे आगे देखते हैं, लेकिन एक यहाँ पे एरर जनरेट करके देखते हैं। तो अगर तीन सेकंड बाद यहाँ पे रिजॉल्व नहीं होता, मान लीजिए कुछ एरर आ गई और एरर आने के बाद मुझे यहाँ पे करना है एरर जनरेट, तो मैं करूँगा रिजेक्ट और इसको पास करूँगा एक न्यू एरर। ठीक है, मैंने कहा न्यू एरर और मैं कह देता हूँ तीन सेकंड लगे और तीन सेकंड बाद हो गया कनेक्शन एरर। ठीक है, तो ये हो जाएगा रिजेक्ट। तो यहाँ पे आया फैचिंग डेटा, तीन सेकंड बाद एक एरर आ गया जो कि अनहैंडल्ड था। तो ये जो एरर स्टैक आया है मैंने उसको हैंडल नहीं किया। तो एरर हैंडल करने के लिए आपको उसको ट्राई कैच में लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप यूज़ करोगे कैच का, कैच एक फंक्शन है, कॉल किया एंड देन इस कैच को हम पास करेंगे एक और एरो फंक्शन। इस एरो फंक्शन को मिलेगा वो एरर ऑब्जेक्ट एंड देन यहाँ पे हम प्रिंट कर देंगे console dot log एरर। ओके, तो अब देखते हैं क्या होता है। फैचिंग डेटा, तीन सेकंड बाद आया कनेक्शन एरर, तो वो एरर यहाँ पे प्रिंट हुआ, यहाँ पे मैंने लिख दिया एरर। तो इस तरह से मैं प्रॉमिस पे एरर भी हैंडल करता हूँ। तो प्रॉमिस एक ऑब्जेक्ट है जो कि इवेंचुअली हमको या तो रिजल्ट देगा या फिर एक एरर अपना ये काम करने के बाद। तो ये तो था बेसिक प्रॉमिस हम कैसे क्रिएट करते हैं। नाउ मैं इसको यहाँ पे कमेंट कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि जो हमने कॉल बैक की हेल्प से गेट स्टूडेंट वाला किया हुआ था, इसको मैं कैसे इंप्लीमेंट कर सकता हूँ यहाँ पे, राइट। नाउ यहाँ पे मैं एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, मैंने कहा गेट ऑल स्टूडेंट, ये मुझे सारे स्टूडेंट रिटर्न करेगा, लेकिन इस स्टूडेंट को आने में लगता है दो सेकंड का टाइम। दो सेकंड बाद मैं इस, इसको रन करना चाहता हूँ, तो मैंने कहा दो सेकंड बाद मुझे सारे स्टूडेंट मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा एक प्रॉमिस, ठीक है। तो जो सेट टाइम आउट है ये सब काम होने में लगता है दो सेकंड, तो मैं एक प्रॉमिस रिटर्न करूँगा। यहाँ से मैं स्टूडेंट का लिस्ट रिटर्न नहीं करूँगा, मैं प्रॉमिस रिटर्न करूँगा। तो मैंने यहाँ से रिटर्न किया, मैंने कहा रिटर्न न्यू प्रॉमिस। जब भी आप डेटाबेस में काम करोगे तो आपको प्रॉमिस बनाना नहीं पड़ेगा, प्रॉमिस बना बनाया हमको जो डेटाबेस की जो लाइब्रेरीज होंगी वो हमको प्रॉमिस देंगी और हमको सिर्फ डेटा पे काम करना है, ठीक है। तो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ प्रॉमिस क्रिएट कैसे करते हैं, हमको बनाने की ज़रूरत वैसे नहीं पड़ती है कभी भी। तो मैंने कहा न्यू प्रॉमिस क्रिएट करना है, इसको मिलेगा यहाँ पे एक रिजॉल्व, इसको मिलेगा एक रिजेक्ट। तो अगर आपके पास डेटा आ गया तो आप रिजॉल्व करोगे, एरर है तो रिजेक्ट। लेकिन मैंने यहाँ पे लिखा कि भाई टाइम आउट है, सेट टाइम आउट, इसको लगता है दो सेकंड का समय, और उसके बाद मुझे यहाँ पे करना है रिजॉल्व। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया रिजॉल्व, और रिजॉल्व करना है मुझे एक स्टूडेंट का लिस्ट। तो यहाँ पे मैं लिख दिया स्टूडेंट वीरेंद्र संदीप। तो इस तरह से दो सेकंड लगेंगे और सारे स्टूडेंट मुझे मिल जाएंगे। ना इस फंक्शन को जब मैं कॉल करूँगा तो कैसे इसका यूज़ करूँगा, मैंने लिखा गेट ऑल स्टूडेंट। अभी स्टूडेंट रिटर्न करता है एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे आप देखोगे प्रॉमिस मुझे मिलता है इस पर। मैंने कहा डॉट देन, तो जैसे ही गेट स्टूडेंट ऑल आया, मैंने कहा जैसे ही मुझे सारे स्टूडेंट मिले देन फंक्शन कॉल होगा, उसके अंदर मुझे मिलेगी स्टूडेंट की लिस्ट। तो यहाँ पे मुझे मिल जाएंगे सारे स्टूडेंट्स। एक एरो फंक्शन पास किया, एंड देन मुझे क्या करना है, मुझे सिंपली से कंसोल पे लॉग करना है। तो मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग, सारे स्टूडेंट को प्रिंट कर दो। अगर कोई एरर आती है आती है तो मैंने कहा कैच, तो जो भी एरर आएगी वो मुझे यहाँ पे मिलेगा। और देन मैंने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग एरर, ठीक है। नाउ रन करते हैं इसको अगेन, तो यहाँ पे दो सेकंड का टाइम लगा एंड मेरे पास सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो आ चुके हैं। परफेक्ट। तो इस तरह से मैं इसका यूज़ करता हूँ। नाउ कई बार ये देन एंड कैच थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है, कुछ लोगों को ये पसंद नहीं है। तो यहाँ पे एक दूसरा सिंटेक्स है, वो सिंटेक्स कौन सा है वो देख लेते हैं। तो अगर यहाँ पे मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया हुआ है, मैंने यहाँ पे लिखा फंक्शन, आ, आ, मैंने यहाँ पे लिखा डू समथिंग एंड देन ये मैंने एक फंक्शन क्रिएट किया। तो मैं जब इस फंक्शन के अंदर अगर गेट स्टूडेंट को कॉल करता हूँ, get all student, get all student, तो अगर आप देन और कैच का यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे असिंक और अवेट का यूज़ करते हैं। तो आप पहले तो बताएंगे कि ये फंक्शन जिसके अंदर आपने लिखा है ये एक फंक्शन असिंक काम करने वाला है। तो मैं यहाँ पे बताऊंगा कि ये असिंक है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा असिंक फंक्शन क्रिएट करना है तो फंक्शन के पहले मैं लिखता हूँ असिंक। तो यहाँ पे मैं बताऊँगा कि ये एक असिंक फंक्शन है। एंड then मुझे जब भी मैं गेट ऑल स्टूडेंट कॉल करूँगा और देन और कैच यूज़ नहीं करना चाहता तो मैं यहाँ पे अवेट का यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं इसके आगे लिखूँगा अवेट। इसका मतलब है कि वेट करो जब तक पूरा स्टूडेंट ऑब्जेक्ट मुझे मिल नहीं जाता। दो सेकंड तक ये वेट करेगा और उसके बाद मुझे जो भी रिजल्ट मिलेगा मैं उसे एक वेरिएबल में स्टोर कर लूँगा। तो ये देन और कैच से थोड़ा और अच्छा लगता है कुछ लोगों को, कुछ लोगों को नहीं लगता, तो अपनी अपनी प्रेफरेंस है, दोनों का मतलब एक ही है, बस सिंटेक्स चेंज है। तो आप अगर देन और ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन लगता है तो आप ये कर सकते हो, गेट ऑल स्टूडेंट अवेट कराओ रिजल्ट को, रिजल्ट को बोला वेट करो जब तक सारे स्टूडेंट नहीं आ जाते, दो सेकंड तक वेट करेंगे और फिर स्टूडेंट मिल जाएगा मुझे। और जो भी स्टूडेंट मिले मैंने यहाँ पे लिख दिया कंसोल डॉट लॉग और फिर मैंने यहाँ पे इस स्टूडेंट को प्रिंट कर दिया। Same work now do do something को कॉल करेंगे, ये मैंने कर दिया डू समथिंग को कॉल, डू समथिंग कॉल हुआ, गेट ऑल स्टूडेंट कॉल होगा, वेट होगा रिजल्ट के लिए दो सेकंड तक, स्टूडेंट मिलेंगे, सारे स्टूडेंट प्रिंट हो जाएंगे। नाउ रन किया, एक दो, रिजल्ट ये आ गया, सेम रिजल्ट। अब मैंने इसको फंक्शन में क्यों रैप किया, क्योंकि यहाँ पे एक रूल है कि आप जब भी कोई फंक्शन कॉल करते हो जो कि असिंक्रोनस फंक्शन है, जो प्रॉमिस रिटर्न करता है, और आप उसे अवेट करना चाहते हो तो आप उसको एक फंक्शन में रैप करते हो। उस फंक्शन को हम करते हैं असिंक मार्क, किसी असिंक फंक्शन के अंदर ही हम अवेट का यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों कॉम्बिनेशन में चलते हैं। तो ये था यहाँ पे प्रॉमिस बेसिक कि हम कैसे प्रॉमिस को देन की यूज़ से रिजल्ट निकालते हैं उसका, या फिर अवेट की हेल्प से भी उसका रिजल्ट हम यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। ये था बेसिक, हम इसको यूज़ करेंगे जब हम मोंगो डीबी के साथ यहाँ पे काम करेंगे आने वाले सेक्शन में। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में जहाँ पे हम देखेंगे express js की हेल्प से आप कैसे एक फुल स्टैक एप्लीकेशन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। उससे पहले हम देखेंगे थर्ड पार्टी मॉड्यूल्स आप कैसे यूज़ कर सकते हो अपने वेबसाइट में। ओके, अपने किसी प्रोजेक्ट में, मतलब कि एक ऐसी लाइब्रेरी जो हमने नहीं बनाई, किसी और की बनाई हुई है, उसको हम डाउनलोड करके यूज़ कैसे कर सकते हैं, वो हम यहाँ पे देखेंगे। ना थर्ड पार्टी मॉड्यूल्स कैसे यूज़ करना है वो हम देखेंगे। तो जैसे हमने बनाया मॉड्यूल, यहाँ पे मॉड्यूल बनाना हमने सीखा, तो हमने क्या किया था कि math dot J S module बनाया था। तो यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ था कि कुछ फंक्शंस हैं जो कि मैंने क्रिएट किए हैं और इन फंक्शंस को एक फाइल में मैंने रैप कर दिया और फिर उनको यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया, तो उनको मैं यूज़ कर पा रहा हूँ, राइट। तो वैसे ही मैं यहाँ पे कुछ मॉड्यूल्स हैं जो कि थर्ड पार्टी का मतलब किसी और ने वो मॉड्यूल बनाए हुए हैं मेरे लिए, और मेरे लिए नहीं बनाए, मतलब वो सबके लिए बनाए हैं, तो मैं उनको डाउनलोड करके यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आपको लिंक लिस्ट यूज़ करना, तो आप अपना लिंक लिस्ट क्यों बनाओगे, आप डाउनलोड कर लो जो किसी और ने बनाया हुआ है और आप उसका यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आपको किसी टेक्स्ट को किसी और चेंज करना किसी और फॉर्मेट में, तो उसके लिए हमारे पास लाइब्रेरीज़ हैं, उनका आप यूज़ कर सकते हो। तो वही अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं कैसे आप यूज़ करोगे। तो चलते हैं, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे एक नया फोल्डर ऐड कर लेते हैं। बाहर यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करेंगे और एक नया फोल्डर ऐड करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे एक जीरो फाइव लिखूंगा, मैंने लिखा अंडरस्कोर थर्ड पार्टी लिख देते हैं यहाँ पे, थर्ड पार्टी मॉड्यूल्स।
मॉड्यूल्स। ना उसके अंदर मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ एक file index dot J S, जिसके अंदर हम यूज़ करेंगे कोई मॉड्यूल। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास एक, एक वेरिएबल है जिसमें मैं एक पैराग्राफ लिखना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा हाई I am Virendra, ठीक है। तो अगर मुझे इसे टाइटल केस में कन्वर्ट करना है, टाइटल केस का मतलब ये कि हर एक लेटर का जो फर्स्ट कैरेक्टर है, हर एक वर्ड का जो फर्स्ट कैरेक्टर है वो कैपिटल केस होना चाहिए। तो इसके लिए मेरे पास कोई लाइब्रेरी, कोई फंक्शन नहीं है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैरा डॉट, मैंने यहाँ पे लिखा टू लोअर केस, तो इससे सारा कुछ लोअर केस में आ जाएगा। और मैं अगर लिखता हूँ यहाँ पे टू अपर केस, तो इससे सारा कुछ अपर केस में आ जाएगा। ना इसको अगर मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आया hi I am Virendra lower case, hi I am Virendra upper case. लेकिन मेरे पास यहाँ पे कोई फंक्शन नहीं है जिसको टाइटल केस में कन्वर्ट कर सके। तो हम देखेंगे कोई थर्ड पार्टी फंक्शन है क्या, किसी ने लाइब्रेरी बनाई है क्या जो हम यूज़ कर सकते हैं, वो अब हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था हमारे पास एन पी एम Install हुआ था, एन पी एम। तो इस एन पी एम की हेल्प से हम third party library, third party packages को डाउनलोड करते हैं। तो करना कहाँ से डाउनलोड, कैसे करना है, मुझे पता कैसे चलेगा कि कौन सी यूज़ करना है मुझे। तो यहाँ पे N P M J S करके एक वेबसाइट है, N P M J S dot com, इस पर आपको जाना है। और वो जो एन पी एम Install किया है उससे हम जो भी Install करते हैं, जो भी लाइब्रेरी डाउनलोड करते हैं, वो आपको यहाँ पे मिलेगी। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है। अगर मुझे यूज़ करना है टाइटल केस में कुछ चीज़ों को कन्वर्ट करना है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टाइटल केस, जो भी लाइब्रेरी होगी वो मुझे मिल जाएगी। मैं इसको यूज़ करना चाहता हूँ, मैं लिखा टाइटल केस, और फिर इसको यूज़ कैसे करना है, इसको हमें पहले डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ एन पी एम Install, इसका हम यूज़ करके इसको Install कर सकते हैं। नाउ चलते हैं Vscode में, टर्मिनल में जाएंगे, अपने कमांड प्रॉम्प्ट में यहाँ पे हम लिखेंगे N P M I for install, या फिर आप लिख सकते हो डायरेक्टली Install, और then फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा अपने पैकेज का नाम। मेरे पैकेज का नाम है टाइटल डैश केस। तो ये मैंने कहाँ से देखा, ये मैंने देखा अपने इस वेबसाइट से, इसका नाम है टाइटल केस। तो इससे क्या होगा, ये जो टाइटल केस के जो भी कोड है, जो भी कोड बेस, जो पैकेज है, वो पूरा डाउनलोड हो गया हमारे, हमारे फोल्डर में, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे आप ये डाउनलोड हो चुका है, इसमें लिखा टी एस लिब और यहाँ पे लिखा टाइटल केस, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक पैकेज डॉट जेसन फाइल बना हुआ है, package dot lock dot JSON, जिसमें इन्फॉर्मेशन है कि मैंने कौन सी डिपेंडेंसी डाउनलोड की हुई है, Install की हुई है, ठीक है। इससे कोई मतलब नहीं, आप इसको छोड़ सकते हो ना। उसको यूज़ कैसे करना, तो जैसे कोई मॉड्यूल हमने ऐड किया था अपने फाइल में रिक्वायर की हेल्प से, वैसे ही इस थर्ड पार्टी मॉड्यूल को भी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा कॉन्स्ट, और कॉन्स्ट के बाद उसका जो भी वेरिएबल जो भी आप स्टोर करना चाहते हो जिसमें उसको, तो मैंने यहाँ पे लिखा title case is equals to, आप रिक्वायर का यूज़ करते हो किसी मॉड्यूल को यूज़ करने के लिए, एंड then यहाँ पे आप देते हो पाथ। तो अब यहाँ पे जब भी आप इस तरह से लिखोगे और आपके इस फोल्डर में कहीं पे भी node मॉड्यूल्स नाम का फोल्डर है, जब भी मैं कुछ Install करता हूँ एन पी एम Install करके, वो node मॉड्यूल्स के अंदर चला जाता है। ये देख सकते हो टाइटल केस के अंदर कुछ कुछ आया हुआ है जिसमें कोड लिखा हुआ है टाइटल केस में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। तो उसका कोड, उससे हमें कोई मतलब नहीं उसके अंदर क्या कोड है, हमें बस फंक्शंस को यूज़ करना है। तो यहाँ से मैंने लिखा मुझे यूज़ करना है टाइटल केस ये आ गया। इस टाइटल केस से हमको कुछ मिलने वाला है जो कि टाइटल केस। ना उसको मैं एक बार आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ इसके अंदर क्या है। तो मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और इस टाइटल केस को प्रिंट करते हैं कि ये क्या है। एंड then file को रन किया तो यहाँ पे इस फाइल को अगेन रन करेंगे। तो यहाँ पे क्या आया, इसमें एक ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट के अंदर है एक टाइटल केस नाम का फंक्शन। ओके, तो ये रिक्वायर मुझे क्या रिटर्न कर रहा है यहाँ पे, एक फंक्शन। उस फंक्शन के अंदर टाइटल केस नाम का एक फंक्शन। तो मैं इस फंक्शन से कॉल कर सकता हूँ टाइटल केस फंक्शन को, title case dot title case, और फिर यहाँ पे हम दे सकते हैं अपना ये पैराग्राफ। एंड then इसको रन करेंगे तो आप यहाँ पे पाएंगे कि hi I am Virendra title case में कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरह से मैंने थर्ड पार्टी पैकेज डाउनलोड किया। मैं यहाँ पे टाइटल को इस डॉट टाइटल केस ना लिख के मैं इसको करली ब्रैकेट में रैप करके यहाँ पे लिख सकता हूँ टाइटल केस डायरेक्टली। मैंने यहाँ पे इसको डिस्ट्रक्ट कर लिया ऑब्जेक्ट को, मैंने आपको ये भी बताया था। तो अब मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिखूंगा टाइटल केस और पैराग्राफ कन्वर्ट हो जाएगा अब टाइटल केस में। तो ये था एक पैकेज। तो आइए एक दूसरा पैकेज यहाँ पे यूज़ करते हैं। लेट से मुझे कुछ यूनिक आईडीज़ जनरेट करनी है, तो मेरे पास एक पैकेज है यू यू आई डी जनरेट करने का। मैंने यहाँ पे लिखा यू यू आई डी और यहाँ पे एक पैकेज आ गया है यू यू आई डी। ये क्या करता है कि यूनिक आईडीज़ यहाँ पे जनरेट करता है। ओके, तो इसको Install कैसे करेंगे, हमने कहा N P M install U U I D. Terminal open करेंगे और हम यहाँ पे लिखेंगे N P M install U U I D. तो N P M install U I D करने से जो node मॉड्यूल है उसके अंदर आपका जो यू यू आई डी की जो भी कोड है बेस है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा एंड then उसको हम यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। ठीक है, तो ओके, आ, ये Install हो चुका है। यहाँ पे फोल्डर नहीं आया हुआ है तो वो ग्लोबली Install हो गया होगा। तो यहाँ पे यू यू आई डी है, ठीक है। तो मॉड्यूल्स के अंदर टाइटल केस एक बार मैं रिफ़्रेश करूँ क्या, ओके रिफ़्रेश करने से ये आ चुका है यू यू आई डी। ठीक है, तो यू यू आई डी मैंने यहाँ पे Install कर लिया। इसको यूज़ कैसे करेंगे, सेम तरीका है। तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स, मुझे नहीं पता इसमें से मुझे क्या मिलने वाला है, तो मैंने कहा करली ब्रैकेट छोड़ देते हैं उसको। एंड then मैंने कहा यहाँ पे रिक्वायर फंक्शन का यूज़ करेंगे, और क्योंकि मुझे जो पैकेज यूज़ करना वहाँ पे मुझे सजेशन आ गया यू यू आई डी। अब ये यू यू आई डी में कुछ मिलेगा मुझे, कुछ रिटर्न होगा, तो क्या है यहाँ पे हम देख लेते हैं V one V two V four अलग अलग वर्जन्स हैं। तो मुझे वी फोर यूज़ करना है, एज करके मैं उसका नाम चेंज कर सकता हूँ, तो मैंने उसको कह दिया यू यू आई डी। नाउ मैं U U I D as U U I D, क्या सिंटेक्स है इसका, यहाँ पे मिल जाएगा डॉक्यूमेंटेशन में V one four from U U I D. Okay, जब आप रिक्वायर का यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप कोलन पास करते हो इस तरह से। तो इसका मतलब ये कि जो मैंने वी फोर यहाँ से इंपोर्ट किया है उस वी फोर को मैं as a U U I D नाम से यूज़ करूँगा। तो इस, ये फंक्शन करता क्या है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग, मैं इस U U I D function को कॉल करूँगा तो ये मुझे एक U U I D generate करके देगा, जो कि एक यूनिक I D होता है। तो आप यहाँ पे देखोगे एक U U I D generate हो चुका है। इस तरह से आप मल्टीपल जनरेट कर सकते हो। कॉपी किया मैंने इसको, अंदर रन करूँगा तो यहाँ पे मल्टीपल U I D generate हो गई। तो क्या आप ये खुद कर सकते थे? हम कर सकते थे, लेकिन हमें बहुत सारा कोड लिखना पड़ता। तो मैंने इससे अच्छा क्या किया, किसी और ने मेरे लिए कोड लिख दिया है तो मैं उसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकता हूँ। तो ये यहाँ पे फ़ायदा है थर्ड पार्टी पैकेजेस को यूज़ करने का। तो हम जब सर्वर क्रिएट करेंगे तो हम एक third party package express J S का यूज़ करेंगे, तो ये आपको वहाँ काम आएगा। Let's do some more things, let's download some another package called, बहुत सारे पैकेजेस हैं यार यहाँ पे, आप जो मन करे आप वो लिख दो। यहाँ पे मुझे एक लिंक लिस्ट क्रिएट करनी थी, मैंने बताया था, तो मैंने कहा लिंक लिस्ट सर्च करते हैं यार, कौन लिंक लिस्ट बनाए JavaScript में, इतना सारा कोड लिखना पड़ेगा, तो इससे अच्छा बनी बनाई लिंक लिस्ट डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये रहा एक लिंक लिस्ट नाम का पैकेज, इसको हम यूज़ करना चाहते हैं। हमने कहा N P M install link list, तो Install करते हैं लिंक लिस्ट और देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। मैंने लिखा है यहाँ पे N P M install linked list, इसके लिए नेट कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है, ये डाउनलोड होता है इंटरनेट से। ये हो गया। रिफ्रेश करते हैं तो node मॉड्यूल में एक और आ गया लिंक्ड लिस्ट। अब इस लिंक्ड लिस्ट को कैसे यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ अगेन, मैंने कहा linked dash list dot J S, तो इसके अंदर मैं लिंक्ड लिस्ट क्रिएट करूँगा। सो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट और एक फंक्शन क्रिएट करेंगे, सॉरी फंक्शन कॉल करेंगे रिक्वायर। रिक्वायर के हेल्प से मुझे यूज़ करना है लिंक्ड लिस्ट को। ये मैंने लिंक्ड लिस्ट को यूज़ किया, ये मुझे क्या रिटर्न करता है, लिस्ट और आइटम, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे मुझे डायरेक्ट मिलेगा एक लिंक्ड लिस्ट, लिंक्ड लिस्ट, और प्रिंट करते हैं इस लिंक लिस्ट में कि मुझे क्या मिला। तो console dot log and then print करते हैं इस लिंक लिस्ट को, सेव किया एंड रन किया। यहाँ पे मुझे मिला, एरर आ रहा है, क्या बात है, import to load E S module. अच्छा, ये रिक्वायर के साथ आई थिंक ये काम नहीं करेगा क्या? ओके, ई एस सिक्स मुझे यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। लेट्स ट्राई लिस्ट है यहाँ पे, मैं इसको यूज़ करूँ इस तरह से। मैं मैंने यहाँ पे लिखा लिस्ट, सेव करते हैं इसको, लिस्ट एंड then run किया। node की हेल्प से करते हैं इसको डायरेक्ट। मैंने कहा node लिंक्ड लिस्ट, अपने फोल्डर में जाऊँगा मैं ज़ीरो फाइव के अंदर, ज़ीरो फाइव एंड then यहाँ पे है node लिंक्ड लिस्ट। तो ये प्रॉब्लम दे रहा है क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली मैं मस्ट इंपोर्ट, यहाँ पे इसकी कुछ फंक्शनलिटी ये है कि जो पैकेज है ये सिर्फ काम करेगा import to load E S module. तो जब आप ई एस मॉड्यूल्स का यूज़ करोगे, ये कुछ जो इंपोर्ट स्टेटमेंट होते हैं अलग अलग होते हैं, तो अभी उस पर नहीं जाता हूँ मैं, ठीक है। तो सिंपली एक काम करते हैं, चलो इसके साथ प्रॉब्लम है तो कोई दूसरा लिंक लिस्ट यूज़ करते हैं। लिंक लिस्ट JavaScript के साथ सिंपली यूज़ करना है मुझे। तो यहाँ पे है J S data structure J S, एक ये भी है मेरे पास, इसमें सारा डेटा स्ट्रक्चर हो सकता है। तो देखते हैं क्या है।
क्लिक करेंगे इस पर एंड then यहाँ पे इन्होंने भी यूज़ किया रिक्वायर का, जो कि सही है, हमारा जो यूज़ कर रहा है उसमें रिक्वायर की ज़रूरत पड़ेगी हमको। तो चलो इसको यूज़ करके देखते हैं। कॉपी किया मैंने इसको यहाँ से, तो ये हमारे पास एक्चुअली ऑप्शन है, बहुत सारे ऑप्शन। ज़रूरी नहीं कि एक ही मॉड्यूल है किसी एक काम को करने का, बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं, आपको जो यूज़ करना है वो यूज़ कर सकते हो। जैसे ये काम नहीं कर रहा, ठीक है, हम डेटा स्ट्रक्चर जे एस कुछ और है उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अब रिक्वायर में यूज़ करूँगा data structure dot J S, जो कि अभी Install हो रहा है। ये आ गया। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, तो मल्टीपल चीज़ें हैं, आपको क्या यूज़ करना है, A V L tree, data structure, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं यूज़ करना चाहता हूँ लिंक्ड लिस्ट का। देन यहाँ पे जस्ट प्रिंट करते हैं लिंक्ड लिस्ट, देखते हैं इसमें क्या है, एंड रन किया। यहाँ पे क्लास है लिंक लिस्ट, चलो इसका एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा const list is equals to new linked list, एक ऑब्जेक्ट बन गया। नाउ इस लिस्ट पे मुझे ऐड करना है list dot add head push, देखते हैं कौन सा मेथड लिस्ट में ऐड करने के लिए। फाइंड हेड इंसर्ट एट का ऑप्शन है, clear count find remove, remove first to array, insert first, ये रहा इंसर्ट फर्स्ट। तो इंसर्ट करते हैं एक एलिमेंट, तो मैंने यहाँ पे लिखा Virendra, and then insert first फिर से कहूँगा मैं, तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया संदीप। और क्योंकि जो लिंक लिस्ट है अगर मैं उसमें फर्स्ट में इंसर्ट करता हूँ तो जो हमारा हेड होगा वो कौन सा होगा, फर्स्ट एलिमेंट। तो यहाँ पे प्रिंट करके देखते हैं लिस्ट का जो हेड है वो क्या है। ये मैंने लिस्ट का हेड प्रिंट किया तो आएगा संदीप, क्योंकि वो फर्स्ट में ऐड किया गया है। तो हेड एक फंक्शन है, कॉल करेंगे इस फंक्शन को, रन किया तो यहाँ पे क्या आया, लिंक लिस्ट का node आया जिसका वैल्यू है संदीप, और उसका जो नेक्स्ट node है वो है वीरेंद्र। तो लिंक लिस्ट में क्या होता है, लिंकिंग होती है। अब मैं डेटा स्ट्रक्चर में नहीं जाऊँगा, मुझे जस्ट यूज़ करना था कि मैं कैसे थर्ड पार्टी पैकेज यूज़ कर सकता हूँ। तो ये एक तरीका है, ऐसे बहुत सारे पैकेजेस हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हो। आने वाले लेक्चर्स में हम देखेंगे जब हम कोई सर्वर क्रिएट करना तो हम एक express js पैकेज का यूज़ करने वाले हैं। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में और देखते हैं कैसे यहाँ पे हम सर्वर को क्रिएट करते हैं। सो अब हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे एक फुल स्टैक एप्लीकेशन कैसे क्रिएट किया जाता है वो हम यहाँ पे अब सीखना स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे express js का। अभी हमने सीखा कि हम कैसे थर्ड पार्टी पैकेजेस का यूज़ करते हैं, तो वैसे ही एक express js एक थर्ड पार्टी मॉड्यूल है जिसका यूज़ करके हम यहाँ पे एक वेब एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली express js आखिर है क्या, उसको समझने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, गूगल पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं सर्च करूँगा express js, और उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके हम इसको पढ़ेंगे कि यार ये express js आखिर है क्या। तो फर्स्ट यहाँ पे आपको डेफिनेशन मिल जाएगा कि express js क्या है। तो यहाँ पे आप लिखा हुआ है कि web application and express J S is a minimal and flexible Node J S web application framework that provide robust set of features in web and mobile application. तो बेसिकली अगर आपको कोई वेबसाइट क्रिएट करनी है तो आपको कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे उसके कंपोनेंट्स होते हैं एक वेबसाइट बनाने के लिए। ओके, जैसे कि मिडलवेयर, ऑथेंटिकेशन, ऑथराइजेशन, रिक्वेस्ट को हैंडल करना, गेट रिक्वेस्ट हैंडल करना, पोस्ट पुट रिक्वेस्ट हैंडल करना। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं और बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि हमको यहाँ पे ये देता ही express J S. A P Is, आप इसमें ए पी आईज़ कैसे क्रिएट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। A P I is quick and easy, creating a robust A P I.
Performance, Express J S provides a thin layer fundamental web application feature without obscuring Node J S features that you know and love. तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम आगे देखेंगे, और भी बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं जिसको आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप इस पर क्लिक करते हो पॉपुलर फ्रेमवर्क्स पे, तो ऐसे बहुत सारे फ्रेमवर्क्स की लिस्ट है, जरूरी नहीं कि यही बस है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ फ्रेमवर्क्स बिल्ड ऑन express, मतलब express js की हेल्प से ही ये बाकी के फ्रेमवर्क्स बनाए गए हैं। तो इस तरह से बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं। तो देखेंगे क्या क्या टूल्स हैं जो express दे देता है हमको। यहाँ पे आप एपीआई में जा सकते हो, गेटिंग स्टार्टेड गाइड में, routing, writing middleware, using middlewares, overriding express, ये सारी चीज़ एडवांस टॉपिक में है, template engine, process manager, security, privacy, security, performance, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो एक एक करके हम चीज़ों को समझेंगे, बट अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलते हैं गेटिंग स्टार्टेड में, इंस्टॉलेशन कैसे इंस्टॉल करना है, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं जो कि मैं आपको अब बताने वाला हूँ। तो इसको छोड़ते हैं, चलते हैं Vscode में। सो स्टार्ट करना है express js के साथ। तो पहले तो हमें express js install करना पड़ेगा, और उससे पहले हमें यहाँ पे एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना पड़ता है जब भी हम express js के साथ काम करते हैं। तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करने का मतलब क्या है वो हम देखेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे मैं एक पहले फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं नाम दे देता हूँ जीरो सिक्स अंडर स्कोर express. इसमें हम छोटे छोटे एग्जाम्पल्स यहाँ पे क्रिएट करके चीज़ों को समझेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जीरो सिक्स express js, और इस express js फोल्डर के अंदर मैं सारे फोल्डर्स यहाँ पे क्रिएट करूँगा। तो एक काम करता हूँ, मैं इस Vscode को यहाँ से बंद कर देता हूँ, क्रिएट क्लोज कर देता हूँ, एंड then इसको फोल्डर में जाके ओपन करूँगा, और सिर्फ मैं उस फोल्डर को ही ओपन करूँगा Vscode में जो हमने सिक्स express js की जो फोल्डर है यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। तो सिंपली ये रहा मेरा फोल्डर जहाँ पे मेरे सारे फाइल्स रखे हुए हैं, जो कि है सो इन एक्सप्लोरर में जाएंगे तो ये जो पर्टिकुलर फोल्डर है वो यहाँ पर ओपन हो गया है। सिक्स express js पे मुझे काम करना है, तो ये आ गया वो फोल्डर जो कि अभी एम्प्टी है। ना उस इस फोल्डर को मैं Vscode में ओपन करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ ओपन विथ कोड, या फिर आप Vscode open करके ओपन फोल्डर करके इस फोल्डर को सेलेक्ट कर सकते हो। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, सिर्फ वही फोल्डर यहाँ पे सेलेक्ट किया तो उसके उसकी उसके अंदर की जो फाइल्स हैं वो मुझे यहाँ पे दिखेंगी, बाकी की अननेसेसरी फाइल्स मुझे नहीं दिखेंगी। ओके, तो अब मैं आ चुका हूँ zero six underscore express J S folder के अंदर। यहाँ पे मैं कोई भी फाइल क्रिएट कर सकता हूँ। तो एक बेसिक एग्जाम्पल क्रिएट करते हैं। तो एक काम करते हैं, एक प्रोजेक्ट यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हमको स्टार्ट करना है, कैसे स्टार्ट करेंगे, तो पहला काम है हमारा एक प्रोजेक्ट, एक फोल्डर क्रिएट करते हैं जिसके अंदर हम लिख देते हैं zero one underscore quick quick start. Okay, zero one underscore quick start, इस फोल्डर के अंदर हम करेंगे क्विक स्टार्ट। ना इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे अपने टर्मिनल में, तो इंटीग्रेटेड टर्मिनल कोई भी आप यूज़ कर सकते हो, मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है ये। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पे लिखूंगा N P M init and enter press करूँगा। सो इससे क्या होगा, उस पर्टिकुलर फोल्डर में एक पैकेज डॉट जेसन नाम की फाइल क्रिएट होगी। तो यहाँ पे पूछा गया है पैकेज का नाम क्या है आपका, मतलब आप अपने प्रोजेक्ट का नाम क्या रखना चाहते हो। तो मैंने कुछ नहीं, जो लिखा हुआ है जीरो वन क्विक स्टार्ट यही रखना है, तो एंटर प्रेस करेंगे। वर्जन क्या है आपके प्रोजेक्ट का, zero one point zero point zero. Description क्या है, तो डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूँ यहाँ पे मेरा ये क्विक स्टार्ट प्रोजेक्ट एंटर किया, आपका एंट्री पॉइंट क्या है, तो मैंने लिखा इंडेक्स डॉट जे एस है मेरा एंट्री पॉइंट, ओके। एंटर किया, टेस्ट कमांड कुछ भी नहीं, गिट रिपोजिटरी नहीं है कुछ भी, कीवर्ड्स कुछ नहीं है, एंटर प्रेस करेंगे। ऑथर कौन है लिख देते हैं यहाँ पे Virendra, and then enter licence I S C by default. Is this okay? Yes, enter press करेंगे। तो यहाँ पे पैकेज डॉट जेसन क्रिएट हो चुका है। इस पैकेज डॉट जेसन के अंदर होती है आपके प्रोजेक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन, आपके प्रोजेक्ट का नाम क्या है, आपका प्रोजेक्ट कौन कौन सी एक्सटर्नल लाइब्रेरीज को, मॉड्यूल्स को, पैकेजेस को यूज़ करता है, उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे होती है। तो अभी जो हमारा पैकेज है ये क्या यूज़ करने वाला है, तो उसको अभी छोड़ते हैं, एक क्रिएट करते हैं इस प्रोजेक्ट के इस अंदर इंडेक्स डॉट जे एस। और इस इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर है ये मेरा क्विक जो स्टार्टिंग पॉइंट होगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है मेन इंडेक्स डॉट जे एस। तो अब मैं इसको रन कैसे करूँगा, तो अपने कमांड प्रॉम्प्ट में आएंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे एन पी एम स्टार्ट और एंटर प्रेस करेंगे। तो एन पी एम स्टार्ट क्या करेगा, आपका जो मेन में जो लिखा हुआ है इंडेक्स डॉट जे एस इसको ये रन करेगा। जैसे मैंने इसको रन किया तो यहाँ पे ये क्या आया, कुछ भी नहीं आया। तो यहाँ पे एक एरर आया हुआ है missing N P M start. Okay okay, तो बेसिकली यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि एन पी एम स्टार्ट जब आप बोलते हो तो एन पी एम क्या करता है, ये आपके स्क्रिप्ट्स के अंदर ये सर्च करता है कोई स्टार्ट नाम की स्क्रिप्ट है क्या। तो स्टार्ट नाम की कोई भी स्क्रिप्ट यहाँ पे नहीं है, तो मुझे यहाँ पे स्क्रिप्ट ऐड करना है, तो मैं एक स्क्रिप्ट ऐड करूँगा इसके अंदर। मैंने लिखा स्टार्ट और then क्योंकि जेसन है तो मैं लास्ट में कॉमा ऐड करूँगा। यहाँ पे मुझे बताना है कि आप अपने फाइल को रन कर, जब आप एन पी एम स्टार्ट लिखोगे तो उस टाइम पे आपको क्या करना है। तो मुझे फाइल रन करनी कौन सी, इंडेक्स डॉट जे एस। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ node, डबल कोट में node index dot J S. तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कमांड प्रॉम्प्ट पे लिखोगे node index dot J S, ठीक है, यहाँ मैं लिखा node index dot J S, तो ये किसको रन कर रहा है, आपके फाइल को। मैं अभी हूँ क्विक स्टार्ट में, मुझे रन करना है इंडेक्स डॉट जे एस, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा node index dot J S. Okay, मैंने गलती की हुई, इंडेक्स डॉट जे एस को मैंने नहीं बनाया हुआ है क्विक स्टार्ट के अंदर, तो मैं इसको मूव करूँगा क्विक स्टार्ट के अंदर। ये मैंने इसको मूव कर दिया एंड then यहाँ पे मैं लिखूँगा node index dot J S और रन किया तो इंडेक्स डॉट जे एस रन हो गया। इसकी जगह मैं लिखता हूँ एन पी एम स्टार्ट और एंटर किया तो भी सेम काम होगा। एन पी एम स्टार्ट क्या करेगा, मिसिंग स्क्रिप्ट स्टार्ट। ओके, तो यहाँ पे मैं जब लिखता हूँ एन पी एम स्टार्ट तो क्या होता है, इस पैकेज डॉट जेसन में लिखा हुआ है स्टार्ट स्क्रिप्ट, इसको मैं मुझे क्या करना है, node index dot J S run करना है, तो node index dot J S यहाँ रन हुआ और इस तरह से मेरा जो फाइल इंडेक्स डॉट जे एस है वो रन हो गया, इसके अंदर कुछ भी नहीं था। तो ऐड करते हैं कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर हम लिखते हैं कि इंडेक्स डॉट जे एस। नाउ मैं इस फाइल को अगेन रन करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, अपने प्रोजेक्ट को रन करना, मुझे पर्टिकुलर फाइल को रन नहीं करना। प्रोजेक्ट मतलब जैसे ही मैं एक स्क्रिप्ट दूंगा तो सारी जो फाइल्स है वो रन होंगी। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा node index dot J S या फिर एन पी एम स्टार्ट।
N P M start internally क्या कर रहा है, node index dot J S को ही रन कर रहा है। तो यहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस जो कि प्रिंट हो गया। तो ये था बेसिक बेसिक तरीका कि हम कैसे यहाँ पे एक, एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं, पैकेज डॉट जेसन क्रिएट करते हैं ना। उस पैकेज डॉट जेसन का करना क्या है, express js कैसे आएगा हमारे पास, देखेंगे आगे वाले आने वाले सेक्शन में। Now install करेंगे express js, तो कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे, आ, यहाँ पे हम लिखेंगे एन पी एम Install. जैसे हमने लास्ट टाइम मॉड्यूल Install किया था, linked module, linked list module install किया था। इसके बाद हमने कैपिटल केस करने के लिए टाइटल केस मॉड्यूल Install किया। वैसे हमको express js यहाँ पे Install करना है। तो मुझे पता कैसे चलेगा कि एन पी एम Install फिर मॉड्यूल का नाम क्या है, तो मुझे भी याद नहीं है। तो यहाँ पे आप इंस्टॉलेशन में आओगे express जैसे डॉक्यूमेंटेशन में, तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा क्या लिखना है, N P M install express. तो इस मॉड्यूल का नाम है express, तो मैं इसको लिखूंगा यहाँ पे, मैंने लिखा एन पी एम Install, या फिर शॉर्ट में आप आई लिख सकते हो, तो N P M install express. लेकिन आपको ये ध्यान रखना, मैं अभी कहाँ हूँ, zero one underscore quick start folder के अंदर हूँ। यहाँ पे आके मैं लिख रहा हूँ, इसका मतलब है मैं जीरो अंडर क्विक स्टार्ट के अंदर जो पैकेज डॉट जेसन है यहीं पे मैं इसको Install करना चाहता हूँ। तो इससे होगा क्या, जब मैं कहूँगा N P M install express, तो express जो है जे एस जो है वो हमारे सिस्टम में आके Install हो जाएगा और यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा node मॉड्यूल्स का, जिसके अंदर होगा express js का सारा कोड जिसको हम यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे एक चेंजेस होंगे, चेंजेस ये होंगे कि जो आपका express js जब Install हो जाएगा तो आपका जो पैकेज डॉट जेसन है ये अपडेट हो जाएगा। इसमें क्या अपडेट होंगे आइए समझते हैं और उसका क्या मतलब है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिपेंडेंसीज नाम का एक फील्ड ऐड हो गया है, इसके अंदर आ गया है express. इसका मतलब ये है कि जो मेरा प्रोजेक्ट है, मेरे उस प्रोजेक्ट का नाम है underscore quick start zero one underscore quick start. ये जो प्रोजेक्ट है मेरा, इस प्रोजेक्ट की कुछ डिपेंडेंसी है जो कि express का वर्जन 4.17.1। अब इसका क्या मतलब है, पैकेज डॉट जेसन का क्या मतलब है, क्यों यहाँ पे ये डिपेंडेंसी ऐड हुई। देखिए मैंने आज बनाया है express js पे प्रोजेक्ट। हो सकता है कि एक साल बाद आपको यही प्रोजेक्ट फिर से रन करना है, तो आपको कौन से पैकेज, कौन सा express js Install करना है कैसे पता चलेगा। तो आप अगर लेटेस्ट वाला Install कर लोगे तो हो सकता है कि जो 4.7 में जो मुझे चाहिए था वो लेटेस्ट वाले वर्जन में ना हो, तो हमारा एप्लीकेशन ब्रेक हो सकता है। तो मुझे एग्जैक्टली यही 4.17.1 का वर्जन चाहिए, कैसे पता चलेगा इस क्विक स्टार्ट प्रोजेक्ट को। तो पैकेज डॉट जेसन के अंदर मैंने एक एंट्री कर दी कि भाई जब भी आप रन करो express js का यही वर्जन Install करना है। तो ये यहाँ पे यूज़ है पैकेज डॉट जेसन का कि जो भी पैकेजेस हम Install करेंगे वो पैकेज डॉट जेसन उसकी एक एंट्री क्रिएट होती जाएगी, ताकि फ्यूचर में आपको पता हो कि आपको जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा express वर्जन यहाँ पे यूज़ करता है, राइट। तो अब यहाँ पे Install हो गया express js, अब हम इसको यूज़ करने के लिए तैयार हैं। तो आगे बढ़ने से पहले एक यूटिलिटी, एक मॉड्यूल है, आ, उसका हम यूज़ करेंगे। तो वो टूल कौन सा है उसके बारे में बताता हूँ। उसको मैं कहता हूँ node मॉन, ठीक है। node मॉन क्या करता है तो वो दिखा देते हैं हम।
सो नोडमॉन बेसिकली जैसे कि मैं कोई फाइल सेव करता हूँ, मुझे फिर से रन करने के लिए node index dot J S लिखना पड़ता है। फिर से मैंने फाइल में कुछ चेंजेस किए तो फिर से मुझे node index dot J S लिख के रन करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे जो नोडमॉन है ये क्या करेगा, नोडमॉन JavaScript में ही लिखा गया एक कोड ही है, बट ये क्या करता है, नोडमॉन एक टूल है जो हेल्प करता है हमें एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली यहाँ पर रीस्टार्ट कर देता है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे चेंजेस करते हो तब। तो उसको यूज़ कैसे करना है, तो आपको पहले इसको Install करना है, nodemon install hyphen G nodemon, इस तरह से। हाइफन जी का मतलब है ग्लोबली, ये हमारे पैकेज हमारे प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं है, ये ग्लोबली Install होगा, हम अपने सिस्टम में कहीं भी इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपली लिखूंगा nodemon N P M install hyphen G nodemon. तो इस तरह से जो नोडमॉन है वो आपके सिस्टम में Install हो जाएगा। अब इसका यूज़ कैसे करना है, तो सिंपली आप लोगों को नोडमॉन अपने फाइल का नाम, तो इस तरह से जो फाइल है उसको नोडमॉन देखता रहेगा, जैसे ही आप उस फाइल को चेंज करोगे तो वो ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो जाएगा। ट्राई करते हैं इसको। मैं भी इस फोल्डर में हूँ, zero six express J S folder में हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा नोडमॉन और इसके बाद मैंने लिखा index dot J S, index dot J S enter किया। सो यहाँ पे क्या हुआ, ओके मैं अभी हूँ zero six express J S के अंदर, मतलब कि मुझे जाना है अभी क्विक स्टार्ट फोल्डर के अंदर। तो मैं जाऊँगा C D zero quick start के अंदर मैं आ चुका हूँ। नाउ यहाँ पे मुझे रन करना है यूजिंग नोडमॉन रन करेंगे, तो मैंने लिखा nodemon index dot J S run किया, तो यहाँ पे देखो कि क्या आया, वॉचिंग वॉचिंग एस्ट्रेस, मतलब कोई भी फाइल्स जो है यहाँ पे वो चेक कर रहा है। जैसे ही मैं कुछ फाइल चेंज करूँगा ऑटोमेटिक यहाँ पे ये रीस्टार्ट हो जाएगा। तो इससे मेरा यहाँ पे टाइम बचेगा, मुझे बार बार रीस्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हेलो वर्ल्ड, तो कुछ अगर मैं चेंजेस करता हूँ, मैंने लिखा console dot log file changed और मैंने यहाँ पे सेव किया। तो जैसे ही मैं सेव करूँगा यहाँ पे देख सकते हो आप जो हमारा एप्लीकेशन है वो यहाँ पे रीस्टार्ट हो चुका, हमारी जो फाइल है वो फिर से रन हो गई यूजिंग यूजिंग नोडमॉन। कुछ भी मैं चेंज करता हूँ, डॉट भी ऐड करता हूँ और कंट्रोल एस जैसे ही मैं प्रेस करता हूँ सेव होता है फाइल और यहाँ पे चेंजेस रिफ्लेक्ट होते हैं। तो ये एक टूल है, बस एक यूटिलिटी टूल है जिसका हम यूज़ करेंगे। बार बार मुझे फाइल को रन नहीं करना पड़ेगा, जैसे ही मैं सेव करूँगा फाइल रीस्टार्ट हो जाएगा। जब हम बात करते हैं एक एप्लीकेशन की, या तो वो एपीआई हो या तो फिर वेब एप्लीकेशन, हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम अपने ब्राउज़र पे जाते हैं, यहाँ पे कोई वेबसाइट विजिट करते हैं। तो मान लीजिए मैं वेबसाइट विजिट करता हूँ feel free to code dot com, ठीक है। तो मैंने क्या किया, एक मैंने गेट रिक्वेस्ट सेंड किया है इस डोमेन पे, ठीक है, इस आईपी एड्रेस पे, इसके पीछे एक आईपी एड्रेस है, इसको हम कहते हैं होस्ट। तो मैंने feel free to code dot com इस होस्ट पे मैंने रिक्वेस्ट सेंड किया। तो सबसे पहला हमारा इनिशियल पॉइंट होता है जब भी हम स्टार्ट करते हैं वेब एप्लीकेशन, तो हमें एक ऐसा कुछ टूल चाहिए जो हमारे रिक्वेस्ट को हैंडल करे। हम जब यूआरएल बार पे कुछ भी लिखें slash A P I slash student या फिर होम पेज या फिर ऑर्डर्स या फिर my cart, तो वो रिक्वेस्ट जाएगा सर्वर के पास, सर्वर उसको हैंडल करेगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे एक सर्वर जो हमारी रिक्वेस्ट को यहाँ पे हैंडल कर सके। तो वो हम करेंगे अब express js की हेल्प से। तो मैं यहाँ पे जो जो भी कोड था उसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। जैसे ही मैं सेव करता हूँ यहाँ देख सकते हो आप चेंजेस आ रहे हैं। ना मुझे यहाँ पे यूज़ करना है express js का, तो कैसे यूज़ करेंगे? पहले express js एक मॉड्यूल है जिसको मुझे यूज़ करना है, तो मैं उसको पहले लोड करूँगा। लोड करने के लिए हम एक रिक्वायर फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा const express is equals to require. जब मैं रिक्वायर express यहाँ पे मॉड्यूल का नाम देता हूँ तो ये मॉड्यूल मुझे कुछ रिटर्न करता है। तो यहाँ पे ये जो मॉड्यूल मुझे कुछ रिटर्न कर रहा है वो एक फंक्शन जो कि है express. मैंने यहाँ पे बताया कि express एक फंक्शन है, ये देख सकते हो express एक फंक्शन है। तो इस फंक्शन को हम कॉल करेंगे तो मुझे एक ऐप का ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे लिखा const app is equals to express, express function को कॉल किया, इससे मुझे ऐप का ऑब्जेक्ट मिल गया। एंड then यहाँ पे मैं कहूँगा ऐप डॉट ऐप एक ऑब्जेक्ट है जिस पे बहुत सारी मेथड्स एंड फंक्शंस प्रॉपर्टीज में कॉल कर सकता हूँ। तो इस पर मैं कहूँगा ऐप डॉट लिसन, लिसन एक फंक्शन है, इसको हम पास करते हैं एक पोर्ट नंबर। यहाँ पे मैंने पास किया थ्री थाउजेंड या फिर three thousand one two three जो भी आप देना चाहते हो। एंड then इसके बाद हम पास करते हैं कॉल बैक। कॉल बैक क्या है, तो जैसे ही आपका जो सर्वर है वो तैयार हो जाएगा थ्री थाउजेंड पोर्ट पे, तो ये कॉल बैक यहाँ पे रन हो जाएगा। एंड then यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैंने लिखा server is listening on port port three thousand. Okay ना यहाँ पे एप्लीकेशन रिस्टार्ट हुआ और यहाँ पे आप देख सकते हो server is listening on port three thousand. इसका मतलब ये है हमारा सर्वर रेडी है। हम अब विजिट करेंगे यहाँ पे। जब मैं लोकली कोई सर्वर रन करता हूँ तो मैं इसके लिए यूज़ करता हूँ लोकल होस्ट का, एंड then मेरे पोर्ट का नाम कोलन करके मैं यहाँ पे लिखूंगा थ्री थाउजेंड, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे आया कैन नॉट गेट स्लैश। इसका मतलब ये है कि स्लैश एक यू आर एल जो कि आपका होम यू आर एल होता है, उसको हैंडल करने के लिए हमारे पास कोई भी राउटर नहीं है। कोई भी यहाँ पे हमने ऐसा कोड नहीं लिखा है जिसमें हमने ये बताया हो कि ये जब स्लैश पे कोई रिक्वेस्ट आती है तो आपको क्या करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे डिफाइन करने होते हैं राउटर्स, जिसको हम कहते हैं रिक्वेस्ट हैंडलर्स। तो एक रिक्वेस्ट हैंडलर यहाँ पे हम डिफाइन करेंगे कि जो रिक्वेस्ट स्लैश यूआरएल पे जा रही है उसको हैंडल करने के लिए एक फंक्शन होना चाहिए जो रन होगा, तो वो हमने नहीं बनाया है। तो आइए समझते हैं कैसे एक रिक्वेस्ट हैंडलर यहाँ पे क्रिएट किया जाता है। सो रिक्वेस्ट को हैंडल करना है हमें, तो अभी जो रिक्वेस्ट हमने सेंड किया है इसको हम कहते हैं होम पेज पे। जब भी हम कोई रिक्वेस्ट सेंड करते हैं अपने लोकल होस्ट कोलन थ्री थाउजेंड पे, इसके आगे स्लैश करके हमने जब कुछ भी नहीं लिखा होता तो हम उसको कहते हैं जो हमारे यूआरएल का जो पाथ है वो है स्लैश। तो हमें स्लैश को हैंडल करना है। तो हमारा जो ऐप होता है इस ऑब्जेक्ट पे हम ऐप डॉट गेट, गेट का मतलब कि आप कोई गेट रिक्वेस्ट हैंडल करना चाहते हो। जब मैं ब्राउज़र पर डायरेक्टली कुछ टाइप करके एंटर प्रेस करता हूँ तो वो गेट रिक्वेस्ट होता है, जब मैं फॉर्म सबमिट करता हूँ तो वो पोस्ट रिक्वेस्ट होता है। इसी तरह से जब हम एपीआई में काम करते हैं तो डिलीट रिक्वेस्ट और पुट रिक्वेस्ट, ये अलग अलग टाइप की रिक्वेस्ट होती हैं। आप सिंपली गूगल में सर्च कर सकते हो कि एच टी टी पी रिक्वेस्ट की जो मेथड्स हैं वो कौन कौन सी हैं। तो आप अगर यहाँ पे सर्च करोगे H T T P request methods तो आपको बहुत सारी मेथड्स मिल जाएंगी। इसमें से आप देख सकते हो कौन कौन सी, गेट, हेड, पोस्ट, पुट। तो इसमें जो मेनली हम यूज़ करते हैं वो get, post, put and delete, ये चार हैं जो कि हम बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं।
तो गेट का क्या मतलब है? Get method request represent the specific resource. जब आपको कोई रिसोर्स चाहिए, जैसे कि मैंने कहा स्टूडेंट चाहिए तो स्लैश स्टूडेंट्स। आप पोस्ट का यूज़ कब करते हो? जब आपको कुछ डेटा सबमिट करना है तो आप यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ करते हो। पुट रिक्वेस्ट में क्या है, जब आपको कुछ रिप्लेस करना मतलब कुछ अपडेट करना है तो आप पुट रिक्वेस्ट, डिलीट जब आपको कुछ रिसोर्स डिलीट करना है। तो देखेंगे आगे कैसे ये काम करते हैं। तो सिंपली जब मैं कुछ टाइप करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ, इसका मतलब ये गेट रिक्वेस्ट है। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ऐप डॉट गेट का। ऐप डॉट गेट मेथड है, कॉल करेंगे। इसको हम पहला आर्ग्यूमेंट देते हैं पाथ, कि आप कौन से पाथ में इसको हैंडल करना चाहते हो, तो स्लैश पे। तो मैंने कहा कि ऐप जब भी कोई स्लैश से रिक्वेस्ट आए तो वो क्या करना है, तो एक फंक्शन रन करो। कौन सा फंक्शन, तो हम बताएंगे इसको। तो यहाँ पे मैं पास करूँगा एक कॉल बैक फंक्शन। जैसे ही रिक्वेस्ट आएगा इस यूआरएल पे ये फंक्शन यहाँ पे रन होगा। अब इस फंक्शन में जब ये रन होगा तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ console, console, console dot log, और यहाँ पे मैंने लिखा रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट आ गई, ठीक है, एक रिक्वेस्ट आ गई। Now save करते हैं इसको, रन करके देखते हैं क्या होता है। तो पेज को मैंने रीलोड किया तो पेज अभी रीलोड किया लेकिन वो फंस गया, रिस्पॉन्स नहीं आ रहा मेरे पास। बट यहाँ पे देखो बैकग्राउंड में क्या है, रिक्वेस्ट प्रिंट हो गया। तो यहाँ पे कुछ रिस्पॉन्स क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि हमने यहाँ से कुछ वापस से सेंड नहीं किया। तो हमने ब्राउज़र से कहा कि स्लैश पे जब रिक्वेस्ट सेंड किया तो वो यहाँ पे आया, लेकिन हमको ब्राउज़र को वापस कुछ भेजना भी तो है। जब आप कोई पेज विजिट करते हो, ये वाला पेज विजिट किया तो पेज रिक्वेस्ट गई, लेकिन रिस्पॉन्स में हमको ये पेज मिला। तो ऐसे ही हमको इस फंक्शन से कुछ रिटर्न करना है ताकि वो क्लाइंट को मिले। तो वो रिटर्न करने के लिए हमारे पास यहाँ पे पैरामीटर्स होते हैं। पहला होता है यहाँ पे रिक्वेस्ट, दूसरा होता है यहाँ पे रिस्पॉन्स। तो रिक्वेस्ट से आप इस रिक्वेस्ट रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन रीड कर सकते हो, रिस्पॉन्स से आप रिस्पॉन्स जनरेट करते हो, मतलब इसकी हेल्प से आप क्लाइंट को वापस कुछ भेज सकते हो। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिस्पॉन्स डॉट जेसन। तो जेसॉन की हेल्प से आपको जेसॉन सेंड करते हो। तो अगर मैं जिस सिंपली लिखता हूँ सेंड मेथड है मेरे पास, इससे आप कुछ भी रिक्वेस्ट के साथ कुछ भी डेटा सेंड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा एच वन और इस एच वन को मैंने क्लोज किया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ hello world, hello world. Now save करते हैं। तो मैंने क्या किया, जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा तो यहाँ से मैंने रिटर्न कर दिया रिस्पॉन्स डॉट सेंड, तो ये <clears throat> जो हेलो वर्ल्ड है वो यहाँ से सेंड हो जाएगा। नाउ देखो पेज मैंने रिलोड किया तो हेलो वर्ल्ड यहाँ पे आ चुका है। तो जब हम एपीआई बनाते हैं तो हम यहाँ से जेसॉन सेंड करते हैं। तो जेसॉन सेंड करने के लिए हमारे पास स्पेशल मेथड है जेसॉन, और एक ऑब्जेक्ट बना के हम इसको सेंड कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, मैंने यहाँ पे लिखा मैसेज इज इक्वल टू, मैंने यहाँ पे लिखा मैसेज, JavaScript ऑब्जेक्ट बनाया, मैंने कहा message is equal to hello world. तो इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, एच टी एम एल सेंड नहीं करना है मुझे, मुझे यहाँ से ये मैसेज सेंड करना है जो कि जेसॉन होगा। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन जो कि जेसॉन रिस्पॉन्स सेंड करता है। ना यहाँ पे मैं इस मैसेज को ऐड करूँगा तो इस बार क्या होगा, जो मैसेज है वो मुझे यहाँ पे मिलेगा जेसॉन के फॉर्मेट में। तो वापस आते हैं, पेज को रीलोड करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे जेसॉन आया जिसमें लिखा हुआ मैसेज हेलो वर्ल्ड।
सो, यहाँ पे अगर आपके ब्राउज़र में कोई एक्सटेंशन इंस्टॉल नहीं है तो ये जेसॉन आपको ऐसा नहीं दिखेगा, ये सिंपली आपको दिखेगा कुछ ऐसा। लेकिन मेरे पास यहाँ पे एक एक्सटेंशन इंस्टॉल है जिसको मैं कहता हूँ जेसॉन फॉर जेसॉन व्यूअर, ये रहा। तो आप सिंपली यहाँ पे लिख सकते हो इसको इंस्टॉल करने के लिए जेसॉन व्यूअर एंड then यहाँ पे आप लिखो क्रोम, क्रोम एक्सटेंशन। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ही रिजल्ट मिल जाएगा जेसॉन व्यूअर का। आप इसको इंस्टॉल करके यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो आपको जो पेज में जब भी आपको जेसॉन दिखता है तो वो आपको फॉर्मेटेड दिखने लगेगा कुछ इस तरह से, तो आप इसको रीड कर सकते हो आसानी से। तो इसके लिए कुछ नहीं करना, क्रोम में जाके इसको इंस्टॉल करना। मेरे में इंस्टॉल है तो ये दिखा रहा है कि रिमूव फ्रॉम क्रोम, तो ये मेरे में इंस्टॉल्ड है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको यूज़ करके अपना जो यूटिलिटी है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो इससे हमारा जो काम है वो आसान हो जाता है, देखने में आसानी होती है डेटा को। तो ये तो था कि हम यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट कैसे हैंडल करते हैं। ना बात करते हैं पोस्ट रिक्वेस्ट कैसे यहाँ पे हैंडल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं प्रिंट कर देता हूँ गेट रिक्वेस्ट, गेट रिक्वेस्ट। अब मल्टीपल टाइप के रिक्वेस्ट होते हैं, मैंने आपको बताया। एक होता है गेट जिसमें हम कुछ डेटा रिटर्न करते हैं, तो इसको थोड़ा प्रॉपर कर लेते हैं कि सिर्फ मैसेज ना देके हम ऐसे कुछ प्रॉपर रिटर्न करते हैं कुछ डेटा, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक एरे क्रिएट कर लेता हूँ टॉप पे। तो मैंने यहाँ पे एक एरे क्रिएट किया जिसको मैं कहता हूँ कॉन्स्ट। मैंने लिख दिया इसमें स्टूडेंट्स इज इक्वल्स टू, एक स्टूडेंट का एरे क्रिएट किया। इस एरे में मैं कुछ वैल्यूज इंसर्ट कर देता हूँ। मैंने लिख दिया स्टूडेंट का नेम क्या है, स्टूडेंट का नेम है वीरेंद्र, और इसका आईडी क्या है, तो मैंने कर दिया इसका आईडी वन है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट का लिस्ट जो है वो मैं यहाँ से रिटर्न करूँगा। तो जब भी सिंपली जब भी कोई ऐप गेट रिक्वेस्ट आएगा स्लैश पे, मैं इसको कर देता हूँ स्लैश स्टूडेंट्स, ठीक है, स्लैश स्टूडेंट। तो जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा local host colon three thousand slash students पे, मैं यहाँ से स्टूडेंट का लिस्ट रिटर्न करूँगा। तो यहाँ पे मैसेज की जगह पे मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ और इस ऑब्जेक्ट के अंदर मैंने डाला स्टूडेंट्स। इसका मतलब क्या है, हमने देखा था अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को के अंदर डायरेक्टली स्टूडेंट्स पास करता हूँ तो इसका मतलब ये है कि मैं जो की है वो स्टूडेंट्स के नाम से क्रिएट करना चाहता हूँ। तो इसका मतलब होगा स्टूडेंट्स कोलन स्टूडेंट्स। तो मैं दो बार ना लिख के, मेरे पास शॉर्ट फॉर्म होता है, मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ। तो इसमें जो की है वो सेम एज होगा इसके वेरिएबल नेम के जैसा। तो अगर मैं इसको सेव करता हूँ और अब मैं वापस जाऊँ और पेज को रीलोड करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे ये एरर आ गया क्योंकि इस तरह कोई यूआरएल अब नहीं है। मेरे पास एक यूआरएल है स्टूडेंट्स, और इस पर अगर मैं रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ मेरे पास स्टूडेंट्स आया, स्टूडेंट के अंदर एक स्टूडेंट का नाम मेरे पास आ चुका है जो कि मैंने एक स्टैटिक वेरिएबल क्रिएट किया था स्टूडेंट्स का लिस्ट, वो मेरे पास यहाँ पे आ चुका है, करेक्ट। तो ये तो था गेट रिक्वेस्ट। नाउ बात करते हैं पोस्ट रिक्वेस्ट की कि मैं कैसे सर्वर को डेटा सेंड कर सकता हूँ। तो जब मैं बात करता हूँ ऐप डॉट पोस्ट, तो आ गया ये पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए। नाउ मुझे सेम रिक्वेस्ट में, सेम यूआरएल में मुझे पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करनी है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया स्लैश स्टूडेंट्स। तो ये जो स्टूडेंट्स है ये गेट रिक्वेस्ट के लिए है। तो जब गेट रिक्वेस्ट सेंड करोगे आप स्लैश स्टूडेंट पे तो ये रन होगा, लेकिन अगर आप पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करोगे तो ये वाला कोड यहाँ पे रन होगा। तो इसको अगेन मिलेगा रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट और इसको मिलेगा एक रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि मुझे जो भी चीज़ें करनी है। ओके, नाउ जब भी आप पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करोगे ये रन होगा, परफेक्ट। तो मैंने क्या कहा, जब भी आप पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो मतलब आप जेसॉन कुछ डेटा जो है आप सेंड कर रहे हो, सर्वर को सेंड कर रहे हो, मतलब वो डेटा आप सेव करना चाहते हो। तो एक काम करते हैं, अभी सिंपली एक मैसेज दे देता हूँ मैं यहाँ से, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और इसके अंदर मैंने एक मैसेज ऐड किया, मैंने लिखा पोस्ट रिक्वेस्ट ऑन स्टूडेंट्स, ठीक है। नाउ वापस चलते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो पोस्ट रिक्वेस्ट मैं यहाँ से सेंड नहीं कर सकता, ठीक है। तो पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए हमारे पास कुछ टूल्स होते हैं, जैसे मैंने बताया पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करना आपको फॉर्म बनाना पड़ेगा, बट अभी मैं फॉर्म नहीं बना सकता, मेरे पास एच टी एम एल वगैरह कुछ नहीं है, हम ए पी आईज़ में काम कर रहे हैं। तो बेसिकली मैंने एक तरह का ए पी आई बनाया है, तो यहाँ पर मेरे पास फॉर्म नहीं है, तो मैं इसको यूज़ करने के लिए पोस्टमैन का यूज़ कर सकता हूँ, या फिर हमारे पास है थंडर क्लाइंट। तो सिंपली आपको जाना है एक्सटेंशंस में, यहाँ पे आप लिखेंगे थंडर क्लाइंट, थंडर क्लाइंट, ठीक है। यहाँ पे ये रहा कुछ आइकन इस तरह का है, देख लीजिए। देन यहाँ पे इसको आप Install कर लोगे, Install जैसे करोगे आप रीस्टार्ट कर लेना Vscode, तो आपके पास ये आइकन यहाँ आ जाएगा। अब आपको यहाँ से बताना है आपको नया रिक्वेस्ट कहाँ सेंड करना है। आप यहाँ पे बताओगे रिक्वेस्ट कहाँ सेंड करना है, लोकल होस्ट पे। ओके, तो यहाँ पे मैंने लिखा local host colon three thousand slash students. तो इस पर आप गेट रिक्वेस्ट सेंड करना चाहते हो तो गेट रिक्वेस्ट, तो ब्राउज़र की ज़रूरत नहीं है मुझे अब। तो ये नॉट फाउंड है, स्टूडेंट्स है क्योंकि यहाँ पे सेंड किया है, स्टूडेंट का लिस्ट आ गया। ना उस पर मुझे पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करना है एंड देन सेंड किया। तो पोस्ट रिक्वेस्ट जब मैंने सेंड किया यहाँ से तो मेरे पास आया message post request to the students. तो जब आप गेट रिक्वेस्ट सेंड करोगे तो ये फंक्शन रन होगा, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करोगे तो ये फंक्शन रन होगा। तो ये मैसेज आ गया। तो मैंने आपको बताया कि पोस्ट रिक्वेस्ट जब आप सेंड करते हो तो आप बॉडी भी सेंड करते हो साथ में डेटा। तो वो डेटा कहाँ है, तो आप जाओगे बॉडी में, इसके बाद जाएंगे जेसॉन, यहाँ पे हम ऐड करेंगे जेसॉन बॉडी। तो मुझे एक स्टूडेंट का डेटा सेंड करना है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया नेम इज इक्वल्स टू एक कोई दूसरा नेम ऐड कर देंगे, मैंने कहा है संदीप, एंड देन सेंड करेंगे। तो ये जो डेटा मैंने सेंड किया है मैं इसको रीड करूँगा इसके अंदर, तब तो मैं इसमें कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करूँगा। तो मैं इसको रीड करने के लिए यूज़ करता हूँ यहाँ पे रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट का। इस रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट के पास होता है डेटा। तो यहाँ पे मैं इस कंसोल डॉट लॉग करा लेता हूँ, मैंने कहा console dot log and then request dot body. तो जो भी आप बॉडी में इसको सेंड करते हो वो यहाँ पे आके आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में। नाउ फिर से सेंड करते हैं नया रिक्वेस्ट एंड कंसोल में देखते हैं क्या आया, अनडिफाइंड। तो अनडिफाइंड क्यों आया, क्योंकि हमें बॉडी रीड करने के लिए एक थोड़ी सी कन्फिगरेशन करनी है। वो कन्फिगरेशन क्या है, आपको यहाँ पे यूज़ करना है app dot use, app dot use and then यहाँ पे आप लिखोगे express dot, express dot JSON. इसका मतलब ये है, इसको मैं कहता हूँ मिडलवेयर।
मिडलवेयर क्या होता है जस्ट अभी आप एक लाइन में सुन लीजिए, बाद में हम मिडलवेयर अपना खुद का क्रिएट करेंगे। तो बेसिकली मिडलवेयर क्या है, जब भी आप कोई रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो ये फंक्शन रन होता है, ये मैंने अभी बताया। और फिर अगर पोस्ट रिक्वेस्ट हो तो ये फंक्शन। लेकिन जो मिडलवेयर होता है वो भी एक फंक्शन होता है। तो मिडलवेयर कब रन होता है, जब भी आप रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो अगर आपने इसको पहले लिखा हुआ है तो यहाँ पे अगर कोई फंक्शन पहले लिख दे तो वो फंक्शन रन होगा, उसके बाद यहाँ पे हमारा ये रिक्वेस्ट हैंडलर रन होगा। तो उसको मैं कहता हूँ मिडलवेयर। आप रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो पहले वो मिडलवेयर के पास जाएगा एंड then उसके बाद यहाँ पे जाएगा। तो ये express डॉट जेसॉन क्या करता है, जो आप बॉडी सेंड कर रहे हो उसको वो जेसॉन में कन्वर्ट करके आपके रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट में ऐड कर देता है, और फिर अब हम उस रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट की हेल्प से यहाँ पे उसको रीड कर सकते हैं। तो अब चलते हैं वापस से रिक्वेस्ट में एंड then send करेंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे जो बॉडी था नेम संदीप, ये मुझे मिल चुका है। इसमें हम कुछ और भी ऐड कर सकते हैं। मैंने लिखा I D is equals to twenty three, I D is equals to twenty three, send किया तो ये सेम डेटा मुझे अपने सर्वर के कंसोल में मिल चुका है। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे बॉडी को रीड कर सकता हूँ। तो जो भी हमको मिला है बॉडी में उसको रीड करके हम एक एरे में इंसर्ट कर देते हैं और देखते हैं यह सेव होता है कि नहीं। तो पहले तो उसको रीड करेंगे, तो चलिए नेम रीड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा const name is equals to request dot body, body के अंदर नेम है, नेम को रीड करेंगे एंड then इस नेम को हम सेव करेंगे अपने स्टूडेंट की लिस्ट पे। सो हमने कहा स्टूडेंट्स डॉट पुश, इसके अंदर हमें इंसर्ट करना है डेटा। एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, नेम पास कर दिया और एक आईडी। तो आईडी में क्या कर लेता हूँ, जितना इस स्टूडेंट का लेंथ है उसमें प्लस वन करके आईडी हो जाएगा। तो आईडी इज इक्वल्स टू जो भी स्टूडेंट का लेंथ है, जो भी स्टूडेंट का लेंथ है उस पर मैंने कहा प्लस वन, तो इस बार आईडी का हो जाएगा टू और उसका नेम यहाँ पे सेव हो जाएगा। एंड then response में हम क्या करते हैं, जो नया ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया है उसको हम यहाँ से रिटर्न कर देते हैं। जनरली एक कन्वेंशन होता है जब भी आप एपीआई क्रिएट करते हो, जो नया स्टूडेंट आपने क्रिएट किया उसको आप यहाँ से रिटर्न करते हो। तो एक काम करते हैं, इस नए ऑब्जेक्ट को उठा के रख लेते हैं एक वेरिएबल में। मैंने कहा const student is equals to एक नया ऑब्जेक्ट एंड then इस नए ऑब्जेक्ट को हम करेंगे स्टूडेंट की लिस्ट में पुश एंड then इस स्टूडेंट को हम सेंड कर देंगे अपने रिस्पॉन्स के साथ और एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में। Now save किया, वापस आते हैं, रिक्वेस्ट को सेंड करेंगे, इस आईडी को रिमूव कर देते हैं। सेंड किया रिक्वेस्ट, यहाँ पे क्या आया, स्टूडेंट नेम संदीप। क्योंकि मैंने एक नया स्टूडेंट सेव किया है तो अब मैं इसको मैं गेट रिक्वेस्ट जब सेंड करूँगा तो मेरी स्टूडेंट लिस्ट में दो स्टूडेंट हो गए होंगे। सेंड करेंगे तो यहाँ पे पहला स्टूडेंट है वीरेंद्र, दूसरा है संदीप। एक और ऐड करते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा सी एम एंड then ये क्योंकि पोस्ट रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैं डेटा सेव करना चाहता हूँ, सेंड करा तो यहाँ पे एक नया स्टूडेंट ऐड हो गया। फिर से गेट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो यहाँ पे हम तीन स्टूडेंट हो गए होंगे, ये हो गए तीन स्टूडेंट। तो इस तरह से मैं यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट हैंडल करता हूँ कुछ भी डेटा को सेव करने के लिए। अभी हम एरे का यूज़ कर रहे हैं, बाद में हम यहाँ पे मोंगोडीबी का भी यूज़ करेंगे डेटा को सेव करने के लिए।
सर्वर को डेटा सेंड करने के बहुत सारे तरीके हैं हमारे पास। तो सर्वर को डेटा कैसे कैसे हम सेंड करते हैं, आइए उस पर बात करते हैं। तो एक तरीका तो ये है कि हमने जेसॉन सेंड किया बॉडी में अटैच करके। दूसरा तरीका होता है कि हम यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करके भी सर्वर को डेटा सेंड करते हैं। जैसे कि मुझे स्टूडेंट को यहाँ पे सॉर्ट करना है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ sort by. Sort by is equal to मैंने कहा नेम से मुझे सॉर्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो सॉर्ट बाय मैंने लिखा हुआ है, ये सॉर्ट बाय को मैं सर्वर पर रीड कर सकता हूँ, क्योंकि इसकी वैल्यू ये चेंज हो सकती है। आज वैल्यू इसका नेम है, कल को इसका वैल्यू आईडी होगा। तो जो सॉर्ट बाय का ये जो वैल्यू ये चेंज होता है, तो सॉर्ट बाय को मैं सर्वर पे रीड कर सकता हूँ। तो उसको रीड कैसे करते हैं, हम इसको कहते हैं क्वेरी, ठीक है। तो इस क्वेरी को रीड करने के लिए, जैसे कि मैंने इस पर मैं रिक्वेस्ट सेंड कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं क्वेरी को रीड करूँगा इस रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट से, क्योंकि मैं रिक्वेस्ट सेंड कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट के साथ कुछ डेटा आया हुआ है, तो इसको क्विक रीड कैसे कर सकता हूँ। तो सबसे पहले काम एक करते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ simply request dot query, okay, request dot query. ना उस रिक्वेस्ट को मैं ऐड कर लेता हूँ यहाँ से थंडर क्लाइंट से। मैंने लिखा क्वेश्चन मार्क, मैंने कहा name is equals to value, तो की वैल्यू पेयर होता है, इस बार इसका की है नेम, दूसरा वैल्यू वैल्यू। ना मैंने कहा सेंड किया तो यहाँ पे क्या आया, name is equals to value. ना यहाँ पे अगर और भी ऐड करना है तो मैं एंड का यूज़ करता हूँ, एंड एंड मान लीजिए मुझे एज सेंड करना तो मैंने कहा age is equals to twenty three, send किया तो यहाँ पे क्या है, value is equals to and age is equals to twenty three. जो क्वेरी है वो यहाँ पे प्रिंट हो रही है। तो इस क्वेरी को मैंने रीड कर लिया। अब इस क्वेरी ऑब्जेक्ट में क्या है, नेम है और एज है, तो मैं उसको रीड कर सकता हूँ आसानी से। तो मैं यहाँ पे क्या कहूँगा, query dot name and then query dot age. तो इस तरह से मैं क्वेरी का नेम और एज को यूज़ कर सकता हूँ। तो अगर मैंने सेंड किया तो यहाँ पे क्या आया, वैल्यू और ट्वेंटी थ्री। तो ये यहाँ पे तरीका है, इस तरह से मैं using query object request dot query इस क्वेरी स्ट्रिंग के जो भी वैल्यूज़ हैं उसको मैं यहाँ पे रीड कर सकता हूँ। अब अगर एक ही नाम से मल्टीपल क्वेरीज हैं, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एज है ट्वेंटी थ्री है, मैंने फिर से ऐड कर दिया, मैंने कहा and age is equals to twelve, दो दो एज हो गए। सेंड करते हैं तो यहाँ पे देखोगे एज का एक एरे मुझे मिलता है, क्योंकि एरे में मल्टीपल वैल्यूज़ हैं। ओके, तो इस तरह से मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ रिक्वेस्ट डॉट क्वेरी का किसी भी क्वेरी स्ट्रिंग की वैल्यूज़ को रीड करने के लिए। तो हमने यहाँ पे दो तरीके देखे डेटा सेंड करने के सर्वर में। पहला है बॉडी के साथ जेसॉन के साथ, दूसरा है यहाँ पे क्वेरी स्ट्रिंग, तीसरा होता है परम्स, ठीक है। तो परम्स कैसे काम करते हैं वो देखते हैं। तो जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे कहा स्टूडेंट्स, ठीक है, स्टूडेंट के बाद स्लैश करके मैंने कहा वन, तो इसका मतलब ये है कि मैं एक स्टूडेंट्स में से वो स्टूडेंट चाहता हूँ जिसका आईडी वन है। देन इसके बाद मैंने कहा स्लैश टू, मतलब मैं वो स्टूडेंट चाहता हूँ जिसका आईडी टू है। इस तरह से मैंने यहाँ पे लिखा स्लैश थ्री, तो मैं वो स्टूडेंट चाहता हूँ जिसका आईडी थ्री है। तो मैं इस आईडी को कैसे रीड कर सकता हूँ, इस यूआरएल को हम कैसे हैंडल करेंगे वो देखेंगे। तो तीसरा तरीका है कि हम यहाँ पे कुछ डेटा, डायनेमिक डेटा सेंड कर रहे हैं सर्वर को। तो इस बार मेरा यूआरएल क्या होगा इसके लिए वो देखते हैं। तो स्टूडेंट स्लैश आईडी है मेरे पास, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, नेक्स्ट चलते हैं आगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऐप डॉट गेट, क्योंकि ये गेट रिक्वेस्ट है सिंपली। आपका पाथ क्या है, तो मैंने यहाँ पे लिखा स्लैश स्टूडेंट्स स्लैश I D है ये, तो मैंने कहा slash I D, okay. Then यहाँ पे मैं एक पास करूँगा कॉल बैक और इसको मिलता है एक रिक्वेस्ट अगेन एंड इसको मिलेगा एक रिस्पॉन्स, जिसकी हेल्प से हम रिक्वेस्ट से रिक्वेस्ट डेटा, रिस्पॉन्स से रिस्पॉन्स रिटर्न करेंगे। एंड then यहाँ से मैं लिख देता हूँ return response dot JSON return कर देते हैं और सिंपली मैं यहाँ पे लिख देता हूँ I D is equals to I D is equals to something, ठीक है। नाउ देखते हैं ये काम करता है या नहीं। अब वापस चलते हैं, मैंने इसको रीलोड किया तो ये अभी भी नॉट फाउंड आ रहा है क्योंकि जो मेरा यू आर एल है उसमें लिखा है slash student slash I D. तो अगर मैं यहाँ पे थ्री की जगह पे लिख देता हूँ आई डी तो अब ये काम कर रहा है, लेकिन अगर मैं आई डी की जगह पे लिखता हूँ थ्री तो फिर ये काम नहीं करता। तो बेसिकली अगर आप डायनेमिक वैल्यू देते हो, आईडी की जगह पे कुछ प्रॉपर वैल्यूज़ जो चेंज हो रही हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे स्लैश आईडी नहीं लिखते हो। स्लैश आईडी का मतलब है हार्ड कोडेड, जब आईडी मिलेगा तभी ये चलेगा। तो अगर ये डायनेमिक वैल्यू तो आप यहाँ पे एक कोलन का यूज़ करोगे, इसका मतलब ये है कि ये एक वैल्यू डायनेमिक वैल्यू है, ठीक है। तो इस आईडी को हम किसी भी वैल्यू से रिप्लेस कर सकते हैं। तो अब मैं अगर पेज को रीलोड करता हूँ तो आप देखोगे समथिंग अभी थ्री के लिए चल गया, फोर के लिए भी चलेगा, ये देखो फोर के लिए भी चल गया। लेकिन ये जो आईडी मैंने सेंड की है इसको मैं रीड कैसे करूँगा? तो अगर आपने यहाँ पे लिखा है आईडी तो इसका मतलब इस रिक्वेस्ट के अंदर परम्स के अंदर एक रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ console dot log and then मैं आपको यहाँ पे प्रिंट करके दिखाऊँ request dot param, request dot params, and अब आप देखोगे पेज को रीलोड किया, रिक्वेस्ट डॉट परम्स में कुछ आया, I D is equal to four आया। यहाँ से करते हैं ताकि कंसोल यहीं पे हमारे पास, तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट्स स्लैश ट्वेल्व, तो यहाँ पे ट्वेल्व आ गया, थर्टीन कर देते हैं तो थर्टीन आ गया, सही है। नाउ यहाँ पर आपको मल्टीपल अगर वैल्यूज़ रीड करने हैं तो आप मल्टीपल तरीके से स्लैश करोगे, कोलन करके मान लीजिए आप कुछ पास कर रहे हो, अपना एज पास कर रहे हो, तो मैंने कहा एज, तो परम्स के अंदर अब एज भी आएगा और आईडी भी आएगा। तो इस बार आपको दो पैरामीटर पास करने पड़ेंगे, थर्टीन हो गया आपका आईडी, इसके बाद आपको एज पास करना है तो स्लैश करके ट्वेंटी थ्री, तो इस बार देखोगे आईडी एंड एज चेंज करते हैं फोर्टी फाइव, तो इस बार क्या आया ID is equal thirteen, age is equal to forty five, perfect. तो इस तरह से मैं यहाँ पे यूजिंग परम्स को रीड कर सकता हूँ। अब आपको इसमें से एक एक वैल्यू रीड करनी है तो आप यहाँ पे लिखोगे params dot age, params dot I D. तो जस्ट एग्जाम्पल से आप कैसे आईडी एंड एज यूज़ करते हो। अभी हम इसका प्रॉपर एग्जाम्पल नहीं क्रिएट कर रहे हैं कि इसका करना क्या है, बस अभी मैं आपको सिखा रहा हूँ कि पैरामीटर्स को रीड कैसे किया जाता है, बॉडी को कैसे रीड किया जाता है और क्वेरी को कैसे रीड किया जाता है। तीन तरीके हैं डेटा को रीड करने के, ठीक है। एंड देन चलते हैं वापस, पेज को रीलोड किया तो यहाँ पे क्या आया, एप्लीकेशन रीलोड हो रहा है एक्चुअली।
ओके, यहाँ पे अब ये वाला यूआरएल नहीं काम करेगा क्योंकि मैंने दो यूआरएल, दो पैरामीटर ऐड कर दिए, तो एक और पैरामीटर ऐड करेंगे तो ये आ गया, ठीक है। तो इन पैरामीटर को यहाँ से रिटर्न कर देते हैं। तो रिटर्न करने के लिए सिंपली मैं यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया रिक्वेस्ट डॉट परम, तो जो भी परम्स होंगे उसको मैं यहाँ से रिटर्न कर रहा हूँ सिंपली। तो जो भी आप यहाँ से सेंड करोगे वो आपको यहाँ वापस मिल जाएगा, ये आ गया, ठीक है। Now try करते हैं, मैंने कहा हंड्रेड स्लैश ट्वेल्व, तो आईडी आ गया हंड्रेड, एज आ गया ट्वेल्व। सो हमने अभी देखा गेट रिक्वेस्ट कैसे हैंडल करते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट कैसे हैंडल करते हैं। गेट रिक्वेस्ट या फिर पोस्ट रिक्वेस्ट के अंदर आप क्वेरी ऐड करते हो। क्वेरी का मतलब क्या है, क्वेरी जो आप अपने यूआरएल में यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करके ऐड करते हो की वैल्यू पेयर, उसको हम कहेंगे क्वेरी स्ट्रिंग, उसको कैसे रीड किया जाता है। पैरामीटर्स कैसे ऐड करते हैं आपके यूआरएल में, ये 112 ये पैरामीटर्स हैं, उसको हम रिक्वेस्ट डॉट परम्स की हेल्प से एक्सेस करते हैं। रिक्वेस्ट के साथ बॉडी अगर हमने सेंड किया है जो कि पोस्ट रिक्वेस्ट के साथ होता है, तो हम पोस्ट रिक्वेस्ट के साथ जो बॉडी बॉडी ऐड, ऐड कर रहे हैं जेसॉन, उसको हमने कैसे रीड किया वो हमने देखा। हमने यहाँ पे यूज़ किया था app dot use express dot JSON, ये क्या है मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूँगा और डिटेल में कि आखिर ये करता क्या है, मिडिलवेयर है, मिडिलवेयर क्या होता है आगे देखेंगे। उससे पहले देखते हैं कुछ और मेथड्स हैं, टाइप हैं, जैसे पोस्ट रिक्वेस्ट है, गेट रिक्वेस्ट, वैसे ही डिलीट और पुट। तो सिंपल है, आप यहाँ पे लिखोगे app dot put, app dot put, तो ये पुट रिक्वेस्ट यहाँ पे हैंडल करेगा। यहाँ पे मैं सेंड करता हूँ स्टूडेंट्स आपका यूआरएल, यहाँ पे मैंने कहा कोलन आईडी, कोलन आईडी क्यों, क्योंकि जब हम पुट रिक्वेस्ट सेंड करते हैं इसका मतलब ये है कि आप कोई ऑब्जेक्ट अपडेट करना चाहते हो। तो अगर मैं कोई स्टूडेंट ऑब्जेक्ट अपडेट करना चाहता हूँ तो कौन सा स्टूडेंट मुझे अपडेट करना है उसका आईडी भी सेंड करूँगा मैं। तो ऐसे ही अगर आपको कोई कोर्स अपडेट करना है तो आप कोर्सेज स्लैश आईडी, तो कौन सा आईडी वाला कोर्स या फिर कौन से स्लग वाला कोर्स आपको अपडेट करना वो आप बताते हो पुट रिक्वेस्ट में, इस तरह से पैरामीटर ऐड करके। नाउ मैं पुट रिक्वेस्ट सेंड कर रहा हूँ इस स्टूडेंट स्लैश आईडी पे, इस पे मुझे रन करना है एक फंक्शन जो कि होगा एक कॉल बैक फंक्शन। यहाँ पे मैं पास करूँगा रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स। तो यहाँ पे हमने दिया रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स, दो ऑब्जेक्ट्स हैं, रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट तो हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी सारी रिक्वेस्ट की। तो यहाँ पे मैं करता हूँ console dot log, console dot log handling put request, okay, handling put request. और अब मैं यहाँ पे जो भी मैंने आईडी सेंड किया उसको भी रीड कर लेते हैं, तो जो कि मुझे अपडेट करना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log, console dot log updating, updating, updating plus करके यहाँ पे मुझे आईडी चाहिए, तो आईडी कैसे मिलेगा, request dot params dot ID, तो इससे मुझे मिल जाएगा आईडी। तो इस वाले स्टूडेंट को हम अपडेट कर रहे हैं सिंपली, और मैं यहाँ से रिटर्न कर देता हूँ क्या, सेम रिस्पॉन्स। तो मैंने यहाँ पे लिखा रिस्पॉन्स डॉट जेसन और एक मैसेज दे देते हैं, message is equals to put request, put request, आपके जो परम्स हैं वो ऐड कर देते हैं। मैंने कहा params is equals to रिक्वेस्ट डॉट परम्स। तो जो भी आपने परम सेंड किए हैं वो मैंने यहाँ से रिटर्न की और ये एक पुट रिक्वेस्ट है। जब मैं पुट रिक्वेस्ट की बात करता हूँ तो मैं ब्राउज़र सिर्फ गेट और पोस्ट रिक्वेस्ट ही सेंड कर सकता हूँ। पुट रिक्वेस्ट के लिए मैं कोई जावा स्क्रिप्ट का हेल्प करूँगा, हेल्प लूँगा, या फिर एक क्लाइंट, एक H T T P client, Thunder client का यूज़ करेंगे जो जो कि यहाँ पे पुट रिक्वेस्ट सेंड करेगा। तो अगर मुझे इस पर पुट रिक्वेस्ट सेंड करना है तो मैं चेंज करूँगा पुट रिक्वेस्ट। स्टूडेंट्स पे मुझे सेंड करना है, स्लैश करके स्टूडेंट का आईडी उसको आप अपडेट करना चाहते हो, सेंड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका message, message equal to put request, params में आपने क्या सेंड किया वो आ गया, राइट। तो ये आ गया परम। और जब आप कोई पुट रिक्वेस्ट सेंड करते हो तो आप बॉडी भी सेंड करते हो, क्योंकि आप इस स्टूडेंट को अपडेट करना चाहते हो, तो क्या अपडेट करना चाहते हो, नेम इज इक्वल समथिंग। तो यहाँ पे मैं बॉडी भी सेंड किया है मैंने, तो आपको बॉडी भी यहाँ पे रीड कर सकते हो। तो बॉडी रीड कर लें, मैंने लिखा body, body is equals to क्या हो जाएगा, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी। तो इस तरह से मैं इसकी बॉडी को भी रीड कर सकता हूँ। नाउ टेस्ट करते हैं, रिक्वेस्ट को सेंड किया तो यहाँ पे देख सकते हो परम्स में मैंने I D twenty three send किया है, बॉडी में name is equal to C M ये सेंड किया है। तो सिंपली आप इसके आगे लॉजिक कुछ भी हो सकता है, आप यहाँ पे डेटाबेस में डेटा ऐड करते हो, डेटा अपडेट कर सकते हो सिंपली, ओके। तो इस तरह से मैं यहाँ पे हैंडल करता हूँ एक पुट रिक्वेस्ट। नाउ बात करते हैं कि आप इसमें डिलीट रिक्वेस्ट कैसे हैंडल करते हो। तो डिलीट रिक्वेस्ट हैंडल करना बहुत आसान है। जैसे हमने get put post delete handle किया, वैसे ही app dot app dot delete, app dot delete. तो यहाँ पे हम लिखेंगे ऐप डॉट डिलीट और डिलीट रिक्वेस्ट है तो कोई यूआरएल पे आप डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करोगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा स्लैश स्टूडेंट्स पे मैं डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करना चाहता हूँ, और किस स्टूडेंट को आप डिलीट करना चाहते हो अगेन आप बताओगे उसका आईडी पास करके, एंड then same चीज़ यहाँ पे होगा, मैंने कहा रिक्वेस्ट और यहाँ पे जाएगा रिस्पॉन्स। इसके बाद मैं रीड कर सकता हूँ मैं कौन सा स्टूडेंट डिलीट करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log, console dot log deleting student of ID. ID क्या है, तो मैंने कहा रिक्वेस्ट डॉट परम्स के साथ मैंने आईडी सेंड किया, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे आईडी। अगर आप यहाँ पे लिखते हो, अगर आप लिखते हो यहाँ पे स्टूडेंट आईडी, तो आप परम्स में लिखोगे स्टूडेंट आईडी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, बस इतना ही है। आ, इसके बाद मैंने डिलीट किया, मैं यहाँ से रिस्पॉन्स रिटर्न कर सकता हूँ। मैंने कहा रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस कोड आप सेंड कर सकते हो, कोई स्टेटस कोड मैंने कहा 204। तो जब भी 204 क्योंकि जब भी स्टूडेंट आप डिलीट करोगे तो वो डिलीट होने के बाद 204 का मतलब है नो कंटेंट, जब वो डिलीट हो गया तो कोई कंटेंट नहीं। और फिर यहाँ से मैं रिटर्न कर सकता हूँ क्या, आ, यहाँ से मैं जेसॉन रिटर्न करूँगा, एक मैसेज रिटर्न करेंगे स्टूडेंट डिलीटेड, ठीक है। तो ये मैंने ऐप डॉट डिलीट रिक्वेस्ट यहाँ पे हैंडल किया। तो अभी मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, डिलीट नहीं कर रहा स्टूडेंट, क्योंकि मेरे पास कोई डेटाबेस वगैरह भी नहीं है। तो जब मैं डेटाबेस कनेक्ट करूँगा या फिर कोई एरे में डेटा हैंडल करूँगा तो उस तरह उस टाइम पे मैं करूँगा डिलीट, और डिलीट करने के बाद मैं ये रिस्पॉन्स रिटर्न कर दूँगा। नाउ चलते हैं रिक्वेस्ट में ट्राई करते हैं। जैसे मैं डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करना चाहता हूँ, बॉडी की ज़रूरत नहीं है, रिमूव करेंगे। एंड यहाँ पे परम सेट किया है 23 सेंड किया, तो यहाँ पे एक एरर आ गया, internal server error, type can not read property of type undefined.
ओके, कुछ लॉजिकल मिस्टेक है यहाँ पे, गेट ऑफ अनडिफाइंड, तो get of undefined line number दिखा हुआ है क्या कहीं? लाइन नंबर लिखा हुआ है response dot J S and then क्या प्रॉब्लम है, टाइप एरर आया हुआ है, प्रॉपर्टी गेट डिलीटिंग आया हुआ है, डिलीट ऑफ स्टूडेंट। एक्चुअली मैं यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है response dot status two hundred, actually response नहीं है ये, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक कर दी मैंने, सो यहाँ पे जाएगा रिस्पॉन्स, ठीक है। नाउ ट्राई करते हैं, रिक्वेस्ट को सेंड किया, यहाँ पे आया कुछ भी नहीं, पर स्टेटस आप देख सकते हो 204 नो कंटेंट, इसका मतलब है कि ये स्टूडेंट यहाँ पे मैंने डिलीट किया हुआ है। ओके, अगेन मैं कह रहा हूँ मैंने कुछ डिलीट नहीं किया, जस्ट डेमोन्स्ट्रेट किया कैसे आप स्टेटस सेंड कर सकते हो। नाउ आप यहाँ पे फोर ज़ीरो फोर अगर देना चाहते हो, जैसे कोई स्टूडेंट है और वो नहीं मिला डेटाबेस में, तो आप एक एरर जनरेट करते हो 404, मतलब कि नॉट फाउंड। देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में कैसे जनरेट कर सकते हो आप यहाँ पे एरर्स। सो अगर आपको यहाँ पे अलग अलग स्टेटस सेंड करने हैं तो वो हम कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो मान लीजिए एक, एक और यहाँ पे क्रिएट करते हैं, मैंने कहा ऐप डॉट गेट, कोई आप गेट रिक्वेस्ट सेंड करोगे स्लैश पे मैंने कहा 200 स्टेटस कोड, ठीक है। जस्ट डेमोन्स्ट्रेट के लिए मैंने एक एरर, मैं जो यू आर एल है वो कोड के बेसिस बना रहा हूँ। मैंने कहा स्लैश टू हंड्रेड जब आप सेंड करोगे तो इसका मतलब है कि आप 200 स्टेटस कोड यहाँ से रिटर्न करना चाहते हो। तो स्टेटस कोड हम कैसे सेट कर सकते हैं, अगेन मुझे यहाँ पे मिलेगा request, request and response. Now response की हेल्प से आप स्टेटस देते हो, जनरेट करते हो। तो रिस्पॉन्स है मेरे पास, मैंने कहा रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, तो स्टेटस से आप स्टेटस सेट कर सकते हो। मैंने कहा 200 स्टेटस है इसका। जब आप कोई स्टेटस सेंड नहीं करते हो और डायरेक्टली आप यहाँ पे लिखते हो रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन या फिर रिस्पॉन्स डॉट सेट सेंड, तो इसका मतलब होता है वो 200 स्टेटस ही है। तो आप लिखो ना लिखो वो एक बराबर है, तो मैं यहाँ पे लिख के बता देता हूँ। मैंने कहा status is equals to 200 and then उसके बाद मैंने कहा जेसॉन मुझे एक मैसेज देना है, मैसेज में हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं message is equals to success response, success response. ना उसको हम ब्राउजर से भी चेक कर सकते हैं क्योंकि मैं, मैंने यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट हैंडल किया है। तो अब मैं क्या करूँगा, लोकल होस्ट की 3000 और कोलन करके मैंने कहा 200, तो यहाँ पे 200 में क्या है सक्सेस रिस्पॉन्स, राइट। नाउ और भी मल्टीपल रिस्पॉन्स होते हैं, एक और मैं क्रिएट करता हूँ। मैंने कहा ऐप डॉट गेट 404, तो मुझे यहाँ पे एक नॉट फाउंड वाला पेज अगर देना तो मैं कैसे दे सकता हूँ। आप कोई एरर, कोई मैस, आपने कोई एंड पॉइंट हैंडल किया स्टूडेंट स्लैश आई डी वाला, और उस आईडी का कोई स्टूडेंट आपको नहीं मिला अगर, तो आप यहाँ से कैसे 404 एरर जनरेट करोगे। तो आप लिखोगे सिंपली रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस 404 मतलब कि नॉट फाउंड, और आप सिंपली मैसेज में दे सकते हो कि भाई ये नहीं मिला, तो आप लिख दो नॉट फाउंड, ठीक है। तो ये मैसेज आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको क्या करना चाहते हो। तो ये हो गया नॉट फाउंड। ट्राई करें तो मैंने कहा 404, तो यहाँ पे आया कैन नॉट गेट, एक्चुअली फोर ओ फोर है, फोर ओ फोर, तो ये आ गया नॉट फाउंड पेज आया जिसमें फोर ओ फोर है। यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ एलिमेंट की स्टेटस क्या है इसका, और एलिमेंट नेटवर्क टैब पे जाएंगे एंड then page को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये आ गया फोर ओ फोर। तो यहाँ पे देख सकते हो फोर ओ फोर मतलब कि एरर पेज है, और यहाँ पे लिखता हूँ टू हंड्रेड, इसका मतलब है कि ये सक्सेस है, यहाँ पे टू हंड्रेड आया जो कि है सक्सेस पेज, राइट। तो इस तरह से मैं यहाँ पे अलग अलग स्टेटस सेट कर सकता हूँ। अब अगर आपने कोई फॉर्म सबमिट किया है जिसमें ईमेल आईडी नहीं दिया यूज़र ने, तो आप उसके इस पर four zero zero bad request ये दे सकते हो। तो एरर कोड से क्या होता है, आपको प्रॉपर पता चलता है कि ये जो एरर कोड है, अगर आप एरर कोड देते हो तो आपको मैसेज देने की ज़रूरत नहीं है, है ना। यहाँ पे अगर टू हंड्रेड है तो मुझे पता ही सक्सेस रिस्पॉन्स है, तो आप मैसेज नहीं भी दोगे तो चलेगा, राइट, क्योंकि मैसेज अलग अलग हो सकता है लेकिन कोड यूनिवर्सल है, सबको पता है कि इसका मतलब नॉट फाउंड, इसका मतलब बैड रिक्वेस्ट, राइट। तो यहाँ मैं लिखता हूँ H T T P status code, search करते हैं आप तो स्टेटस कोड की आपको लिस्ट मिल जाएगी, तो आपको पता चलता है कौन सा स्टेटस आपको कब सेंड करना है। Hundred for continue, successful response में two hundred, two zero one created, two zero two accepted, two zero four no content, जब आप कोई कंटेंट डिलीट कर देते हो तब उसके लिए है। और भी इस तरह से मल्टीपल रीडायरेक्शन के लिए आप कोई रीडायरेक्ट करते हो तो three zero one move permanently not found के लिए है ये, मतलब रीडायरेक्ट कर रहे हो और नॉट फाउंड. फोर ओ फोर मतलब कि कुछ नहीं मिला, लेकिन two zero three zero two मतलब, मतलब कि पेज नहीं मिला तो आपने कोई और पेज दे दिया उसके बदले में, तो यहाँ पे थ्री जीरो टू। तो इस तरह से बहुत सारे हैं, इसको आप डिटेल में देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पे सेट करते हैं स्टेटस कोड। तो ये था यहाँ पे क्विक स्टार्ट। हमने एक फोल्डर बनाया है जिसमें हमने बहुत ही बेसिक सी चीज़ें देखी कि कैसे हम यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट हैंडल करते हैं, कैसे हम यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट हैंडल करते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट और डिलीट रिक्वेस्ट। नाउ आप जब क्वेरी ऐड करते हो तो क्वेरी कैसे रीड किया जाता है, परम्स, और यहाँ पे हमने कहा बॉडी कैसे रीड किया जाता है, परम्स को कैसे रीड किया जाता है। ये तो बहुत बेसिक था जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है। डायनेमिक यूआरएल्स कैसे ऐड किए जाते हैं ये हमने सीखा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि मिडलवेयर क्या होता है, मिडलवेयर कैसे काम करता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मिडलवेयर के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, ओके। तो मैं भी यहाँ पे क्लोज़ कर देता हूँ सारा कुछ यहाँ पे, और सिंपली मैं यहाँ पे जो क्विक स्टार्ट है इसको मैं क्लोज़ कर रहा हूँ अभी, इसमें नहीं, मैं एक और नया फोल्डर यहाँ पे बना रहा हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा zero two underscore middleware, middle middlewares, ठीक है, zero two underscore middlewares. Now इसको टर्मिनेट करेंगे अपना जो रन हो रहा है, और नाउ यहाँ पे मैं कहूँगा सी डी डॉट डॉट, तो एक फोल्डर अप आएंगे और फिर मुझे आना मिडलवेयर के अंदर, तो मैं मिडलवेयर पर राइट क्लिक करके भी ओपन इन टर्मिनल कर सकता हूँ। तो इससे ये ओपन इन टर्मिनल हो गया। तो यहाँ पे मिडलवेयर फोल्डर के अंदर हूँ मैं। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा मुझे नया प्रोजेक्ट इसके अंदर स्टार्ट करना है मिडलवेयर के अंदर, तो अगेन हम करेंगे एन पी एम इनिट, ठीक है। मेरे पैकेज का क्या नाम रखना है वो यहाँ पे मुझे बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे आया पैकेज नेम आपको क्या रखना है, zero two middleware, yes, version one point zero, yes, description index dot J S and then enter enter करेंगे, कुछ नहीं ज़्यादा, यस। तो यहाँ पे एक पैकेज डॉट जेसन आ चुका है। नाउ मुझे फिर से एक नया प्रोजेक्ट ही स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मुझे फिर से express js इस फोल्डर के लिए Install करना पड़ेगा। तो फिर से कर लेते हैं, बार बार आप कीजिए ताकि आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा हो, ठीक है।
इस क्रैश कोर्स में मैं बहुत स्मॉल स्मॉल मॉड्यूल्स बना रहा हूँ, छोटे छोटे मॉड्यूल बना रहा हूँ, लेकिन आपको क्या करना, बार बार चीज़ें अलग अलग फाइल में बना के रन करनी ताकि प्रैक्टिस होनी चाहिए, बार बार Install करो आप चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं Install करूँगा N P M install express. तो इस तरह से मैंने express Install कर लिया, ज़्यादा कुछ नहीं। नाउ चलते हैं यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं, जब तक वो Install हो रहा है हो जाएगा। यहाँ पे मैंने कहा index dot J S starting file बना लिया। फिर से हमें पूरा सर्वर बनाना है, तो मैंने लिखा const express is equal to, थोड़ा मैं फास्ट कर रहा हूँ, एक्सप्लेन नहीं करूँगा, पहले मैं कर चुका हूँ क्योंकि। तो यहाँ पे मैं करूँगा रिक्वायर, रिक्वायर express, express से मुझे मिला फंक्शन, मैंने कहा const app, const app is equals to express को हमने यहाँ पे कॉल किया। एंड then इस पर मैं कहूँगा app dot listen, app dot listen, port मेरा यूज़ करना है मुझे three thousand, three thousand one भी कर सकते हो आप। इसके बाद हम यहाँ पे देंगे कॉल बैक, जिसमें मैं लिखूँगा console dot log, console dot log, और यहाँ पे मैंने लिखा रनिंग ऑन थ्री थाउजेंड। सेव किया, रन करते हैं इसको। तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूँगा node मॉन मेरे पास Install है, node मॉन, और फाइल का नाम तो इंडेक्स डॉट जे एस। तो इस तरह से मैं node मॉन को रन किया, index dot J S file run हुआ, running on three thousand port. ना इस पर कुछ यू आर एल्स बना लेते हैं। मैंने कहा app dot get, app dot get मैंने यहाँ पे लिखा स्टूडेंट्स। इस पर मुझे एक राउटर बनाना है, एक रिस्पॉन्स यहाँ से रिटर्न करना है। तो मैंने कहा रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स दो पैरामीटर्स ऐड होंगे। रिस्पॉन्स की हेल्प से मैं कुछ जनरेट करूँगा यहाँ पे मैसेज। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ रिस्पॉन्स डॉट जेसन, और यहाँ पे मैं मैसेज ऐड कर देता हूँ। मैंने कहा message is equals to, message is equals to students, ठीक है। नाउ मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा, मल्टीपल कॉपीज़ क्रिएट किए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट्स के बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया कोर्सेज, और यहाँ पे मैंने लिख दिया बुक्स, ठीक है। तो इस तरह से मैंने तीन यूआरएल हैंडल किए। मैसेज यहाँ पे चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा कोर्सेज और यहाँ पे मैं कर देता हूँ बुक्स। तो अब इसको ब्राउज़र से चेक कर सकते हैं। ब्राउज़र पे आएंगे और यहाँ पे मैं लिखूंगा local host colon three thousand, three thousand slash students. तो यहाँ पे आएगा स्टूडेंट्स का मैसेज। इसको मैं चेंज करके कहूँगा कोर्सेज, तो आ गया कोर्सेज मैसेज, और इसको मैं चेंज करके अब कहूँगा बुक्स, तो आ गया मेरे पास बुक्स। तो तीनों राउटर यहाँ पे चल रहे हैं। ना बात करते हैं मिडलवेयर की। मिडलवेयर क्या होता है बेसिकली? मिडलवेयर कुछ नहीं है, सिंपली आप क्या कर रहे हो, रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हो तो ये फंक्शन रन हो रहा है। तो रिक्वेस्ट सेंड करने के पहले आप कोई फंक्शन है जो कि रन करना चाहते हो उस रिक्वेस्ट को हैंडल करने से पहले, तो आप एक फंक्शन यहाँ क्रिएट करके यहाँ पे रजिस्टर कर दोगे, वो हो जाएगा आपका मिडलवेयर। मिडलवेयर मतलब जो कि बीच में आपका काम करेगा। तो एक साइड है आपका फंक्शन, एक साइड है आपका यहाँ पे रिक्वेस्ट क्लाइंट। तो क्लाइंट जब रिक्वेस्ट सेंड करेगा, जैसे मैंने रिक्वेस्ट सेंड किया तो क्या हो रहा है, अब ये वाला फंक्शन रन हो रहा है स्टूडेंट पे, कोर्सेज पे ये वाला फंक्शन रन हो रहा, बुक्स पे ये वाला फंक्शन रन हो रहा। मैं चाहता हूँ इन, इन फंक्शन के पहले कुछ और कोड भी रन होना चाहिए, एक और फंक्शन जो मैं बनाऊंगा वो रन होना चाहिए। तो उसको हम कहेंगे मिडलवेयर। तो मिडलवेयर कुछ नहीं, एक फंक्शन है। तो पहले तो एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं।
फंक्शन का नाम मैं रख देता हूँ मिडलवेयर, और इसको भी मिलता है रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट और रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट। इसमें एक और ऐड करेंगे नेक्स्ट। ये क्या करेगा नेक्स्ट वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसके बाद हम कहेंगे यहाँ पे नेक्स्ट को कॉल कर देंगे, तो ये आ गया नेक्स्ट को हमने कॉल कर दिया। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पे मैं लिख दिया मिडलवेयर कॉल्ड, मिडलवेयर यहाँ पे कॉल हो गया। अब हम देखेंगे कि अब हम क्या करेंगे, मिडलवेयर को अपने एप्लीकेशन के साथ रजिस्टर करेंगे इन सब के पहले। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ऐप को बोलूँगा भाई ऐप ये मिडलवेयर है उसको यूज़ करो, तो मैंने कहा ऐप डॉट यूज़ और उसको मैंने पास कर दिया ये मिडलवेयर। अब क्या होगा, जब भी मैं रिक्वेस्ट सेंड करूँगा तो पहले ये मिडलवेयर रन होगा और उसके बाद ये वाले फंक्शंस यहाँ पे रन होंगे जो भी यूआरएल है। टेस्ट करें इसको, तो वापस आते हैं अपने ब्राउज़र पे यहाँ पे, और अब देखना है आपको मैंने पेज को रीलोड किया, यहाँ पे क्या आया मिडलवेयर कॉल्ड, और यहाँ पे बुक्स का जो रिस्पॉन्स था वो आ गया। एंड then यहाँ पे मैं कह देता हूँ कोर्सेज, तो आ गया यहाँ पे मिडलवेयर कॉल्ड हुआ और यहाँ पे कोर्सेज आया, जबकि ये यूआरएल नहीं है फिर भी ये मिडलवेयर कॉल हुआ। तो जब भी मैं रिक्वेस्ट सेंड करूँगा वो जो यूआरएल है वो चलेगा। तो उसको मैं कह देता हूँ कोर्स, तो ये आ गया कोर्स, लेकिन मिडलवेयर भी कॉल हो गया, मिडलवेयर कॉल्ड, और स्टूडेंट्स में मिडलवेयर कॉल्ड। तो क्या हो रहा है, जब भी मैं वो रिक्वेस्ट सेंड कर रहा हूँ ये फंक्शन रन हो रहा है। तो अब मैंने यहाँ पे नेक्स्ट कॉल क्यों किया, नेक्स्ट का मतलब है कि इसके आगे जो भी फंक्शन है, जो भी राउटर है वो यहाँ पे रन होगा, तो उसके लिए हम कॉल करते हैं नेक्स्ट का। अगर मैं नेक्स्ट को कॉल नहीं करूँगा तो ये फंसा रहेगा, रिस्पॉन्स मुझे नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हो आप मिडलवेयर से ही रिटर्न करना चाहते हो कोई रिस्पॉन्स, तो आप सिंपली इस रिस्पॉन्स की हेल्प से रिटर्न कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक मैसेज दे देता हूँ, मैंने कहा message is equals to return from middleware. तो अब हर एक रिक्वेस्ट में ये फंक्शन कॉल होता है। तो अब क्या होगा, रिस्पॉन्स क्या करें, जेसॉन मैंने रिटर्न किया और यहाँ से मैं इसको अगर कर दूँ रिटर्न, तो इसका मतलब ये है कि कोई भी रिक्वेस्ट मैं सेंड करूँगा तो हर रिक्वेस्ट में मुझे ये वाला मैसेज मिलेगा, क्योंकि मैंने नेक्स्ट को कॉल नहीं किया और यहीं से मैं रिटर्न हो गया। ठीक है, तो ये आगे वाले तो चल ही नहीं पाएंगे क्योंकि मैंने पहले ही रिटर्न कर दिया रिस्पॉन्स, राइट। तो अगर मैं अब पेज को रिलोड करूँगा तो यहाँ पे मुझे मैसेज मिलेगा रिटर्न फ्रॉम मिडलवेयर। कोर्स पे जाते हैं तो भी आया रिटर्न फ्रॉम मिडलवेयर, बुक्स में जाते हैं तो भी आया रिटर्न फ्रॉम मिडलवेयर। तो हर एक पे मुझे एक फंक्शन में रन किया और उसमें से मैंने रिस्पॉन्स रिटर्न कर दिया। तो अब इसका यूज़ हम क्या कर सकते हैं, इसका यूज़ हम कर सकते हैं वैलिडेशन में, है ना, वेरिफिकेशन कुछ करना है, परफॉर्म करना है, उस काम में कर सकते हैं। कुछ एक ऐसा कोई टास्क है जो आपको पहले करना है, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि हर रिक्वेस्ट में कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि कंसोल पे प्रिंट हो जाए, तो मैं इस फंक्शन का यूज़ कर सकता हूँ लॉगिंग के लिए। कैसे करेंगे, तो सिंपली मैं मुझे यहाँ पे बॉडी प्रिंट करना, कुछ डेटा है वो प्रिंट करना है हर एक रिक्वेस्ट के लिए। मैं चाहता हूँ जो भी मैंने परम सेंड किए हैं वो प्रिंट हो जाए, तो मैंने कहा params is equals to request dot params, ठीक है। मैं चाहता हूँ हर एक रिक्वेस्ट में मैं जो क्वेरी सेंड कर रहा हूँ वो भी मेरे पास प्रिंट हो जाए, तो मैंने कहूँगा यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट क्वेरी सेव किया, वापस आएंगे। आप कोई भी रिक्वेस्ट आप सेंड करो आपके कंसोल पे क्वेरी वगैरह जो भी है प्रिंट होगी। परम क्वेरी मैंने कुछ सेंड नहीं किया, कुछ प्रिंट नहीं हुआ। मैंने कहा name is equals to value, send किया, name is equals to value आया। तो सिंपली जो भी रिक्वेस्ट मैं सेंड करूँगा ये मिडलवेयर कॉल होगा और उसके अंदर मुझे जो भी कॉमन टास्क परफॉर्म करना वो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ, राइट।
अगर हम किसी पर्टिकुलर यूआरएल के लिए मिडलवेयर को रन करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए बहुत सिंपल है। आपको इस फंक्शन को देने के पहले एक और यहाँ पे आप कॉमा के बाद वो फंक्शन दे दीजिए, वो रन हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे कि मिडलवेयर को मैं हर एक फंक्शन के लिए यूज़ नहीं करना चाहता, तो एक काम करते हैं, इसको मैं हर एक फंक्शन के लिए यूज़ करूँगा, लेकिन एक सिंपल बनाऊँगा फॉर ओनली फॉर स्टूडेंट। तो एक और फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे। तो एक और मैं यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करूँगा, फंक्शन का नाम रखूँगा मैं ओनली फॉर फॉर स्टूडेंट। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स एंड नेक्स्ट। तो नेक्स्ट को कॉल करेंगे क्योंकि मुझे आगे वाला फंक्शन रन करना है, तो मैंने नेक्स्ट को कॉल किया। इसके अंदर कुछ कुछ लिख देते हैं। मैंने लिखा console dot log will this will run run only for only for students. ठीक है, तो अब इसे ओनली फॉर स्टूडेंट्स करना है, तो जहाँ पे आपका स्टूडेंट्स वाली यूआरएल है उस पर मैं इसको अप्लाई करूँगा यहाँ पे कॉमा के बाद। तो कॉमा के बाद मैं यहाँ पे ऐड करूँगा only for students and comma करके आपका हैंडलर। तो आपके को जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगी तो पहले ये तो चलेगा ही, ये हर रिक्वेस्ट में चलेगा, उसके पहले ये चल जाएगा, फिर उसके बाद ओनली फॉर ये चलेगा, उसके बाद ये चलेगा अगर आपने इसके अंदर लिखा है नेक्स्ट। तो चलते हैं इसको ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैं आ गया, मैंने यहाँ पे लिखा स्लैश स्टूडेंट्स, एंटर किया, तो यहाँ पे क्या आया, पहले आपका वाला जो चला मेन यूज़ जो कॉमन वाला मिडलवेयर वो चला, उसके बाद आया will run only for student, तो स्टूडेंट वाला मिडलवेयर चल गया, और उसके बाद फिर यहाँ पे आपका रिटर्न हो गया रिस्पॉन्स। लेकिन अगर मैं इसको रन करता हूँ बुक्स के लिए तो अब क्या होगा, यहाँ पे सिर्फ कॉमन वाला चला, ये स्टूडेंट वाला नहीं चला। ठीक है, तो एक ही बार मैसेज आया यहाँ पे, और सेम चीज़ होगी कोर्स के लिए, तो कोर्स के लिए भी सिर्फ जो कॉमन मिडलवेयर था वो चला, जो ओनली फॉर स्टूडेंट था वो नहीं चला। ठीक है, तो आप जिसको चाहते हो रन करना, सिर्फ पर्टिकुलर जिस पे जिस हैंडलर पे अप्लाई करना है उस पर आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने ये समझा कि रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स के साथ एक पैरामीटर और नेक्स्ट है जो कि हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जब नेक्स्ट कॉल करते हैं तो जो भी आगे वाला जो भी मैचिंग वाला जो राउट होता है वो कॉल हो जाता है, लेकिन हम इसका यूज़ कर सकते हैं एरर को हैंडल करने के लिए। कैसे, अगर मैं सबसे लास्ट में एक और मिडलवेयर ऐड कर दूं, मैंने कहा ऐप डॉट यूज़ और मैं यहाँ पे एक और मिडलवेयर ऐड कर दूं, ये मैंने एक और मिडलवेयर ऐड कर दिया, ठीक है, और मैं इसको दूंगा रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और सिंपली नेक्स्ट की ज़रूरत नहीं है, लास्ट में ऐड किया। तो अगर मैं इनके अंदर से नेक्स्ट कॉल करता हूँ, इसमें से किसी के अंदर से भी, तो नेक्स्ट का मतलब है स्लैश स्टूडेंट के बाद नेक्स्ट, तो स्लैश कोर्स तो चलेगा नहीं क्योंकि स्लैश स्टूडेंट वाला था ये, बुक्स भी नहीं चलेगा, तो नेक्स्ट में ये है मतलब ये सबके लिए चल सकता है। तो अगर मैं इसके अंदर से नेक्स्ट कॉल करता हूँ तो ये वाला चल जाएगा। ट्राई करें इसको, तो मैंने इसके आगे लिख दिया कि नेक्स्ट, ठीक है, जस्ट मैंने स्टूडेंट के अंदर लिखा है नेक्स्ट, पर इसके अंदर कोई नेक्स्ट नहीं है, तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक नेक्स्ट पैरामीटर।
नेक्स्ट, ओके, तो मैंने स्लैश स्टूडेंट में नेक्स्ट कॉल कर दिया। नेक्स्ट कॉल हो जाएगा तो ये रिस्पॉन्स जो जेसॉन है ये नहीं चलेगा, तो सिंपली यहाँ से रिटर्न कर दिया मैंने नेक्स्ट, तो ये स्टूडेंट मैसेज नहीं मिलेगा, नेक्स्ट मतलब कि ये चलेगा। तो जब ये वाला चलेगा यहाँ पे तो मैं कह देता हूँ response dot JSON, response dot JSON, मैंने यहाँ पे लिख दिया response from last, last function, ठीक है, लास्ट मिडल वेयर कह देता हूँ मैं इसको, लास्ट मिडल वेयर। तो जब मैं स्लैश स्टूडेंट पे जाऊँगा तो नेक्स्ट कॉल होगा, नेक्स्ट का मतलब है कि ये लास्ट वाला, ठीक है। तो वापस चलते हैं, इसको टेस्ट करते हैं, इसका क्या आउटपुट होगा। तो सिंपली मैंने यहाँ पे क्रोम को ओपन किया और रिलोड किया पेज, तो कोर्स में सही है, कोर्स चल गया। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ यार यहाँ पे स्टूडेंट्स की, तो यहाँ पे जो मैसेज है वो देखते हैं क्या आता है। मैंने यहाँ पे नेक्स्ट कॉल किया, यहाँ पे आया will run only for the student, ये रन हो गया। एंड then यहाँ पे मैंने रिटर्न कर दिया नेक्स्ट, तो फिर ये वाला रन होना चाहिए, देखते हैं क्या होता है। ओके, यहाँ पे कोर्स है, इसको मैं करूँगा स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे क्या आया, रिस्पॉन्स फ्रॉम लास्ट मिडलवेयर आया। तो जब मैंने यहाँ से नेक्स्ट कॉल किया तो जो भी आगे नेक्स्ट होगा मिडलवेयर वो यहाँ पे रन हो जाएगा, तो ये वाला कॉल हो गया। तो मैं इसका यूज़ कर सकता हूँ एरर्स को हैंडल करने के लिए, राइट। तो अगर यहाँ पे कोई एरर आती, मान लीजिए मैंने एक एरर जनरेट कर दिया और मैंने यहाँ पे लिख दिया ट्राई कैच, ट्राई कैच, तो ट्राई के अंदर मैं लिख देता हूँ भाई स्टूडेंट का जो भी डेटा है वो रिटर्न कर दो। लेकिन अगर इसके अंदर एरर आती है तो एक काम करते हैं, जनरेट करने से पहले एक एरर भी थ्रो कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया थ्रो न्यू एरर, एक नया एरर मैंने यहाँ पे जनरेट कर दिया। मैंने यहाँ पे लिख दिया समथिंग वेंट रॉन्ग। तो अभी तो मैंने खुद ही जनरेट किया है, बट हो सकता है कोई डेटाबेस रिलेटेड काम कर रहा हो और आपको एरर आ गया। जब जैसे ही एरर आएगा तो ये कैच चलेगा, कैच के अंदर मैंने एरर को कैच किया और एरर कैच करने के बाद मैं यहाँ से नेक्स्ट कॉल कर सकता हूँ। तो ये मैंने कॉल कर दिया यहाँ पे नेक्स्ट, और यहाँ पे मैं पास कर दूँ एरर, ठीक है। एंड then वापस चलते हैं पेज को, अगेन मैंने यहाँ पे रीलोड किया तो something went wrong error message आया, तो वो हैंडल नहीं हुआ। तो क्या होता है नेक्स्ट, जब मैं एरर के साथ कॉल करता हूँ तो यहाँ पे ये कॉल नहीं होता है, लेकिन अगर मैं इस नेक्स्ट को एरर को रिमूव कर दूँ और फिर इसको मैं कॉल करूँ तो रिलोड किया तो यहाँ पे आया some response from last middleware जब एरर आया तब, ठीक है। तो अगर मैं इसके अंदर एक एरर रिस्पॉन्स यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एरर, तो जब भी एरर आप नेक्स्ट फंक्शन को कॉल करोगे तब ये वाला हैंडलर चलेगा, लेकिन आप बिना एरर के अगर आप इसको कॉल करते हो नेक्स्ट को तो फिर ये नहीं चलेगा, कोई और चलेगा जो भी मैचिंग होता है। अगर नहीं है तो फिर कोई नहीं चलेगा। नाउ पेज को अगेन रिलोड करते हैं तो इस बार देखो response dot JSON is not a function, okay, request response, sorry error request response, and then यहाँ पे हम एक और ऐड करेंगे नेक्स्ट, Request response and next page reload किया, यहाँ पे I can not get slash student. ऐसा क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे can not get slash student, क्योंकि जब मैंने नेक्स्ट कॉल किया और इसमें देखो कि ये एरर के लिए बनाया है तो ये एरर वाला कॉल नहीं होगा। तो आप जब नेक्स्ट में एरर ऑब्जेक्ट पास करोगे तभी ये वाला फंक्शन कॉल होगा और इसके अंदर आ जाएगा हमारे पास वो एरर जो कि हमने यहाँ से पास किया है। तो अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, मैं यहाँ से सेंड करूँगा एक स्टेटस, अगर एरर है तभी ये वाला मैसेज चलेगा। तो मैंने कहा एरर 500 डॉट, हमने कहा जेसॉन, ये तो एरर आएगा 500। जो भी रिस्पॉन्स है आप मैसेज में देना चाहते हो कि वो जो एरर के साथ मैसेज है वो मैसेज अगर मुझे देना है तो मैं यहाँ पे सिंपली लिखूँगा मैसेज इज इक्वल्स टू जो एरर है उसका message, error dot message. Save किया, वापस आते हैं पेज में, रीलोड करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही एरर जनरेट होगा, नेक्स्ट कॉल होगा, नेक्स्ट में आएगा समथिंग वेंट रॉन्ग। लेकिन अगर मैं इस एरर को जनरेट नहीं करता हूँ तो सिंपली मैंने यहाँ से जनरेट किया है जेसॉन जिसमें है स्टूडेंट्स। रीलोड किया पेज तो यहाँ पे मैसेज में मिलेगा स्टूडेंट्स, राइट। तो मैंने यहाँ पे एरर खुद से जनरेट किया था, ये जनरेट होगा डायनेमिकली जब आप कोई ऐसा कुछ काम करते हो जहाँ पे एरर्स आ सकती है, तो उस केस में ये एरर हैंडलर आपको काफ़ी हेल्प करेगा। एरर हैंडलर यहाँ पे क्या करेगा, सिंपली आपको नेक्स्ट कॉल कर देना है, एरर पास करना है इसको, और आगे जो भी आपने रजिस्टर किया हुआ है एरर रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स नेक्स्ट के साथ, तो वो वाला जो भी हैंडलर होगा वो यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। इसको हम कहते हैं error handler middleware, right. I hope समझ में आ गया होगा कि एरर हैंडलर मिडल यहाँ पे कैसे, मिडलवेयर ऐसे यहाँ पे कैसे काम करता है। यहाँ पे एक और यहाँ पे कॉन्सेप्ट है राउटर का। सो बेसिकली राउटर क्या होता है वो समझते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मिडलवेयर जो बनाया हुआ है हमारा प्रोजेक्ट, इसके अंदर इंडेक्स डॉट जे एस। तो जैसे कि अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, आ, एक मैंने यहाँ पे लिखा ऐप डॉट गेट, एक मुझे गेट रिक्वेस्ट हैंडल करना है, तो मैंने कहा ऐप डॉट गेट, मैंने यहाँ पे लिखा slash A P I slash courses, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिखा slash A P I slash courses, और यहाँ पे मैं पास करूँगा एक फंक्शन जो कि इसका जो रिस्पॉन्स हैंडलर है वो होगा। तो मैं यहाँ पे मल्टीपल अलग अलग क्रिएट कर सकता हूँ, लेकिन ठीक है मैं अलग अलग ही क्रिएट कर लेता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिक्वेस्ट और एक और पैरामीटर हो जाएगा यहाँ पे रिस्पॉन्स नाम का, एंड then इसमें मुझे कुछ रिटर्न करना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा response dot JSON, and then यहाँ पे मैंने लिखा यू आर एल का नाम दे देता हूँ मैं, जो भी मैं यू आर एल पे हिट कर रहा हूँ वही यहाँ पे ऐड करूँगा। तो मैंने कहा U R L is equal to क्या है हमारा, जो भी रिक्वेस्ट के अंदर यू आर एल है वो यू आर एल मैंने यहाँ से रिटर्न कर दिया। सिंपली मैंने लिखा A P I slash courses. अब मैं इसको कॉपी करूँगा और ये मैंने इसको मल्टीपल कॉपीज़ यहाँ पे क्रिएट किए। तो पहला है courses A P I slash courses, एक और बना लेते हैं, मैंने कहा A P I slash students, A P I slash books, and then A P I slash, यहाँ पे मैं कह देता हूँ A P I slash marks, और एक और ऐड कर लेते हैं A P I slash products. तो ये मैंने मल्टीपल ए पी आईज यहाँ पे क्रिएट किए। एप्लीकेशन रन हो रहा है, देन चलते हैं ब्राउज़र पे और उसको ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा slash A P I slash students, तो यहाँ पे आया कैन नॉट गेट, ओके।
A P I slash A P I slash students, जिसमें एरर आया हुआ है कि कैन नॉट गेट. ओके, एक बार और हम एप्लीकेशन को रिलोड करते हैं एंड अगेन इस पर मैं गेट रिक्वेस्ट सेंड करूँगा A P I slash students पे, तो अगेन आया नॉट फाउंड. सो मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन को रीस्टार्ट किया एक बार, मैंने कंट्रोल सी प्रेस करके फिर से एप्लीकेशन को रन किया, तो यहाँ पे यू आर एल्स जो है आने लगे। ठीक है, तो यहाँ पे आया A P I slash students, यहाँ पे मैं कहूँगा A P I slash courses, ये आ गया A P I slash courses, A P I slash books. ठीक है, तो सारे रिजल्ट मेरे पास आ रहे हैं, लेकिन आप यहाँ पे देखोगे कि हर एक यू आर एल में मेरे पास A P I, A P I, A P I repeat हो रहा है। तो मैं इसको निकाल के एक जगह रख सकता हूँ और फिर हम यहाँ पे हम यूज़ करेंगे राउटर का। तो बेसिकली हम इन सारे यू आर एल्स को एक साथ ग्रुप कर देंगे और फिर हम उसको कहेंगे इन सब यू आर एल्स के आगे स्लैश ए पी आई यूज़ करना है मुझे। तो एक तरह से मैं ग्रुप क्रिएट करूँगा यूजिंग यहाँ पे राउटर। तो उसको कैसे यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ राउटर का। कैसे, मैंने एक राउटर बनाया, मैंने कहा const router is equals to express जो हमने इंपोर्ट किया है उसके अंदर होता है राउटर फंक्शन, इसको मैं कॉल करूँगा। तो इस तरह से मेरे पास एक राउटर का ऑब्जेक्ट आ जाएगा। अब यहाँ जब मैंने ऐप यूज़ किया हुआ है, जिस जो भी मैंने ए पी आई स्लैश वाले हैं जिस पे मैंने ऐप यूज़ किया है, उस ऐप को मैं रिप्लेस कर दूंगा इस राउटर से। सो मैंने यहाँ पे लिख दिया राउटर डॉट गेट। तो जो काम आप ऐप के ऑब्जेक्ट पे कर सकते हो वो काम आप राउटर ऑब्जेक्ट पे भी कर सकते हो। इसके बाद मैं लास्ट में लिख दूंगा कि भाई ये जो ऐप है, ऐप को मैं बताऊंगा कि ये जो राउटर है इसमें कुछ यू आर एल्स हैं उसको यूज़ करो। तो मैंने कहा ऐप डॉट यूज़ राउटर। तो ऐप को मैंने बता दिया कि भाई ये राउटर यहाँ पे यूज़ करना है। तो अभी तक जो रिजल्ट आ रहा था मेरे पास वही सेम रिजल्ट अभी भी आएगा। ठीक है, सेम रिजल्ट आ रहा था। तो सिंपली मैंने राउटर बनाया, उसमें राउटर डॉट गेट किया, तो जो यू आर एल इस पे है मैंने राउटर को दे दिया अपने ऐप को, ऐप को मैंने बता दिया कि भाई राउटर के पास बहुत सारी यू आर एल्स हैं, तो उसको वो चेक कर लेगा। नाउ मैंने यहाँ पेज को रिलोड किया, सेम रिजल्ट। लेकिन अब मैं यहाँ पे ये जो ए पी आई स्लैश है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। इन सब में से मैं इसको रिमूव करूँगा। और मैंने यहाँ पे बताया कि राउटर को मैंने बताया कि जब भी राउटर को रिक्वेस्ट मिलेगा और उसमें ये चेक करेगा स्लैश स्टूडेंट है क्या, और जब मैं इसको रजिस्टर करूँगा तो मैं यहाँ पे बताऊँगा कि इस राउटर को कब यूज़ करना है। इस राउटर को कब यूज़ करना है, जब इसमें स्लैश ए पी आई है तब। तो ऐप को मैंने बता दिया कि app dot use this router कब, जब आपके यू आर एल में स्लैश ए पी आई है तो। तो जैसे ही स्लैश ए पी आई मिलेगा हमारे यू आर एल में, ये राउटर एक्टिवेट होगा और फिर ये राउटर चेक करेगा कि ए पी आई के बाद क्या है, कोर्सेज है या फिर ये है। ठीक है, तो रिलोड करते हैं पेज एक बार और। तो यहाँ पे देखोगे सेम यहाँ पे आया, बट यहाँ पे यू आर एल में स्लैश बुक आ रहा है, A P I slash books, A P I slash students, क्योंकि ये आपको जो यू आर एल देता है वो अपने राउटर के हिसाब से देता है आपका यू आर एल। तो यहाँ पे मुझे फुल यू आर एल चाहिए तो मैं यहाँ पे लिखूंगा ओरिजिनल यू आर एल, तो इससे मुझे प्रॉपर यू आर एल है फुल वाला वो मिल जाएगा। तो अगर मैं इसको रिलोड करता हूँ A P I slash books पे, तो यहाँ पे मुझे मिलेगा, हम्म, ये बुक है, ओके।
फुल यूआरएल के लिए मेरे पास रिक्वेस्ट के साथ है query path accepted URL, base URL पे सर्च करते हैं क्या आता है। रिलोड किया पेज तो यहाँ पे आ गया बेस यूआरएल हमारा एपीआई। बेस यूआरएल के बाद आप लिखोगे ओरिजिनल यूआरएल तो आपको मिल जाएगा ये बुक्स। ठीक है, इस तरह से हम यहाँ पे यूआरएल क्रिएट यूआरएल क्रिएट कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने राउटर बनाया और जिसको मैंने यहाँ पे मैंने यूआरएल को मैप किया और फिर मैंने बताया कि इस राउटर को कब यूज़ करना है, जब स्लैश एपीआई हो तब इस राउटर को यूज़ करना है। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि बार बार मुझे एपीआई नहीं लिखना पड़ रहा है हर एक यूआरएल के साथ। एक फ़ायदा ये है। दूसरी चीज़ ये है कि हम इस राउटर को अलग से एक फ़ाइल में रख सकते हैं और वहाँ से राउटर को एक्सपोर्ट कर देंगे, और जब इस राउटर को एक्सपोर्ट कर देंगे तो अपने एक फ़ाइल में इसका कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आप एक ही फाइल में सारे यूआरएल बनाओ। तो हम इसको मूव कर सकते हैं किसी और फाइल में और वहाँ पे हम राउटर यूज़ करके उस राउटर को एक्सपोर्ट कर देंगे और उस एक्सपोर्ट करने के बाद अपने इंडेक्स डॉट जे एस में ऐप से बोल देंगे कि ये राउटर यूज़ करो। ठीक है, तो नेक्स्ट सेक्शन में देखेंगे कि हम यहाँ पे कैसे एक फ़ाइल का स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हैं प्रॉपर, सारे राउटर से एक फ़ाइल में, सारे कंट्रोलर एक फ़ाइल में, सारे मिडलवेयर्स एक फ़ाइल में। सो क्रिएट करते हैं एक फ़ाइल स्ट्रक्चर जिसमें हम सारे जो मॉड्यूल्स हैं, सारे फाइल्स हैं उसको व्यवस्थित रखेंगे अलग अलग फाइल्स में। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, बेसिकली जो इंडेक्स डॉट जे एस है उस पर हम अपना मेन कोड लिखेंगे जो कि स्टार्टिंग पॉइंट होगा, और इसके बाद अलग अलग फोल्डर्स क्रिएट करेंगे। जैसे मिडल मिडल पास मिडल वेयर है तो उस मिडल वेयर में ही मैं क्रिएट करता हूँ एक और, आ, या फिर एक काम करते हैं अलग से क्रिएट कर लेते हैं एक और। तो यहाँ मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, एक नया प्रोजेक्ट ही क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा zero three underscore file under file dash structure, file structure. Okay, इसके अंदर मैं एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करूँगा। कंट्रोल सी प्रेस किया, यस, एंड then हमने लिखा सी एल एस। अब मुझे करना है एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है, तो मैं जाऊँगा अपने फाइल स्ट्रक्चर वाले फोल्डर के अंदर, इंटीग्रेटेड टर्मिनल में इसको हम ओपन करेंगे, ये आ गया। यहाँ पे मुझे स्टार्ट करना है एक नया प्रोजेक्ट। मैंने कहा N P M init, N P M init, yes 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 करते जाएंगे डायरेक्टली, ये हो गया यस। ओके, नाउ यहाँ पे Install करेंगे express J S अगेन। मैंने यहाँ पे लिखा N P M install express, so यहाँ पे express Install हो जाएगा। नाउ चलते हैं फाइल स्ट्रक्चर फोल्डर में। यहाँ पे पहला फाइल होगा हमारा इंडेक्स डॉट जे एस। तो बेसिकली सेम कोड हम लिखने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा स्ट्रक्चर इसको क्रिएट करेंगे एक फाइल्स का। एक स्ट्रक्चर रहेगा कि हाँ ये वाले फाइल्स इस फोल्डर में रखना है, ये सबका अपना अपना होता है, जो मुझे पसंद है और ज़्यादातर लोग ऐसा यूज़ करते हैं वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, एक कॉमन स्ट्रक्चर। सो रन कर लेते हैं इस फाइल को, इंडेक्स डॉट जे एस जो मैंने क्रिएट किया है, यूजिंग node मॉन करूँगा मैं। मैंने यहाँ पे लिखा node mon index dot J S, file run हो गया, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। नाउ क्रिएट कर लेते हैं सर्वर। तो मैंने यहाँ पे लिखा const express is equals to require and then यहाँ पे हमने लिखा express. ऐप क्रिएट करेंगे, मैंने कहा const app is equals to express, app create हो गया। नाउ मैंने कहा ऐप डॉट लिसन, कौन से पोर्ट में लिसन करना है, मैंने कहा थ्री थाउजेंड पोर्ट पे लिसन करना है। एंड then जैसे ये रन होता है तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, मैंने कहा console dot log server is running.
on port three thousand. Okay, just एक मैसेज दे दिया तो सर्वर इज़ रनिंग। ओके, तो अब मैं क्या करूँगा, जो मेरे पास राउटर्स रहेंगे मैं उसको एक अलग फाइल में या अलग फोल्डर में रखने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। फोल्डर को मैं दे देता हूँ नाम राउटर्स, राउटर्स, ठीक है। तो राउटर्स आ गए यहाँ पे। तो अब इस यहाँ पे मैं राउटर्स क्रिएट करूँगा। तो क्योंकि मुझे जब मैं राउटर्स क्रिएट करता हूँ तो मैं क्या लिखता हूँ उसके अंदर, तो राउटर के अंदर पहले फाइल क्रिएट कर लेते हैं, जैसे कि मेरे पास है स्टूडेंट राउटर, ठीक है। तो मैं इस फाइल को नाम दे दूंगा student router dot J S, student router. तो जब मैं राउटिंग करता हूँ तो क्या लिखता हूँ, app dot get app dot post. तो मुझे स्टूडेंट राउटर में भी ऐसा ही लिखना है। तो मैंने कहा app dot get, app dot get, app dot get कौन सा यूआरएल चाहिए आपको, मैंने कहा slash A P I slash students जब भी होगा तो मुझे एक फंक्शन यहाँ पे रन करना है। इस फंक्शन में होगा मेरे पास एक रिक्वेस्ट, एक फंक्शन में होगा एक रिस्पॉन्स, वही सेम कोड जो हमने पहले लिखा था। और यहाँ से मैं रिस्पॉन्स रिटर्न करूँगा तो मैंने कहा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन, एक स्टूडेंट का लिस्ट मुझे यहाँ से रिटर्न करना है। तो मैं यहाँ पे कुछ रैंडम नेम्स ऐड कर देता हूँ। मैंने लिखा वीरेंद्र एंड then यहाँ पे मैंने एक और नाम ऐड किया, तो यहाँ से सारे स्टूडेंट जो है मैंने रिटर्न कर दिए। लेकिन अभी आप देखो मेरे पास ऐप नाम का तो कुछ नहीं है इस फाइल में, है ना, ऐप नाम का कुछ भी नहीं है। तो ये ऐप मुझे कहाँ से मिलेगा, तो मेरे पास है फाइल स्ट्रक्चर के अंदर जो इंडेक्स डॉट जे एस है, यहाँ पे मेरे पास ऐप ऑब्जेक्ट है। तो ये ऐप ऑब्जेक्ट मुझे इसको यहाँ पे भेजना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको एक फंक्शन में रैप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा फंक्शन, फंक्शन मैंने यहाँ पे लिखा रजिस्टर, या फिर जस्ट एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं और इस फंक्शन को एक्सपोर्ट कर देंगे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे लिखा module dot exports is equals to एक फंक्शन यहाँ पे मैंने क्रिएट कर दिया। इस फंक्शन के अंदर मैं लिखूंगा app dot get app dot post and then इस एक्सपोर्ट जो फंक्शन है, ये फंक्शन, इस फंक्शन को मैं पास करूंगा ये ऐप ऑब्जेक्ट, तो इसको मैं पास कर देता हूँ यहाँ पे ऐप, ठीक है। तो ये मैंने एक्सपोर्ट कर दिया है। अब इसको मैं यूज़ कैसे करूँगा, तो फॉर एग्जांपल अभी देखो मैं इस फंक्शन के अंदर एक कंसोल डॉट लॉग लगा देता हूँ। मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और इस ऐप को एक बार प्रिंट करते हैं, ठीक है। Now index dot J S में आएंगे। अब मुझे यहाँ पे राउटर को रजिस्टर करना है इस ऐप के साथ। कैसे करूँगा मैं, तो मैंने कहा ऐप, ऐप की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली वो फंक्शन कॉल करूँगा। तो उसको पहले हमें रिक्वायर करके उसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो मैंने कहा कॉन्स्ट, मैंने यहाँ पे लिखा student router is equals to require, कहाँ पे है, डॉट स्लैश राउटर फोल्डर है, उसके अंदर है आपके पास स्टूडेंट राउटर। ये एक फंक्शन है, यहाँ से जो मैंने एक्सपोर्ट किया है वो एक फंक्शन है। एक बार उसको प्रिंट करके देखते हैं। मैंने कहा console dot log, console dot log, console dot log और मैंने यहाँ पे लिखा स्टूडेंट राउटर। जब मैंने स्टूडेंट राउटर को प्रिंट किया तो आप देखो कंसोल पे क्या प्रिंट होता है, एक फंक्शन जो कि है एनोनमस, इसका कोई नाम नहीं है, ठीक है। तो इस फंक्शन को अगर मैं कॉल कर दूं तो यहाँ पे क्या आया, अनडिफाइन आया। अनडिफाइन क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे ऐप डॉट गेट लिखा, लेकिन जो ऐप का वैल्यू है वो मैंने यहाँ पे पास नहीं किया, इस फंक्शन को मुझे ऐप देना है। तो ये जो ऐप ऑब्जेक्ट है वो मैं इसको दे दूंगा। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, ये देख सकते हो बहुत कुछ यहाँ पे प्रिंट हुआ है, ठीक है। तो सिंपली मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है, इस स्टूडेंट राउटर को कॉल किया जो कि एक फंक्शन था, उसको मैंने पास कर दिया ऐप, और इस फंक्शन के अंदर मैं क्या, मैंने क्या लिखा हुआ है, इस ऐप की हेल्प से मैंने ऐप डॉट गेट यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। तो अल्टीमेटली वो कोड मैंने एक फाइल में ना लिख के दूसरी फाइल में रखा और मैं इसको इस तरह से यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि हम एक और ऐप ऑब्जेक्ट यहाँ नहीं बना सकते, तो हमारे पास पूरे एप्लीकेशन में सिर्फ एक ही ऐप ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो इस तरह से मैं इस ऐप के साथ इस एपीआई को रजिस्टर कर सकता हूँ। ये एक तरीका है करने का। दूसरा एक और तरीका उसको मैं अभी आगे आगे आपको बताऊँगा। तो इस तरह से मैंने इसको रजिस्टर कर दिया, ट्राई करें इसको। तो स्टूडेंट राउटर में A P I slash student try करते हैं इसको। वापस चलेंगे A P I slash students, तो यहाँ पे नाम का लिस्ट आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो मैंने फंक्शन बनाया है, फिर मैंने उसको रजिस्टर किया है, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लग रहा है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा है। एक और ऐड करते हैं यहाँ पे। तो मैंने कहा A P I slash get slash student slash कोई भी आप I D यहाँ पे पास करोगे और वो I D वाला स्टूडेंट आप यहाँ से रिटर्न करोगे। तो सिंपली मैं यहाँ से एक ही एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देता हूँ। मैंने कहा name is equals to Virendra, ठीक है। एक और मैंने यहाँ पे रजिस्टर कर दिया, इसमें A P I slash I D होगा। वापस चलते हैं, टेस्ट करते हैं इसको। मैंने कहा स्टूडेंट स्लैश I D, तो उस I D का कोई भी एक नेम यहाँ पे आ गया। तो दोनों काम कर रहे हैं। अगेन इसमें देखो ए पी आई रिपीटेड है, प्लस ये फंक्शन जो मैंने क्रिएट किया और उसको मैं यूज़ कर रहा हूँ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर सकता हूँ राउटर का। कैसे? तो यहाँ पे मैं राउटर का यूज़ करूँगा, कॉन्स्ट express को इंपोर्ट करेंगे। express आप कहीं भी इंपोर्ट कर सकते हो कितने बार, लेकिन express का जो फंक्शन है उसको कॉल करके ऐप क्रिएट नहीं कर सकते। आप एक ही ऐप बनाओगे पूरे एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा, मैंने कहा require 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 express and then इस express की हेल्प से एक राउटर बनाएंगे। तो मैंने कहा const router is equals to express को डॉट पे मैं कहूँगा राउटर, एक राउटर आ गया मेरे पास। अब ये सब फंक्शन बनाने की ज़रूरत नहीं है मुझे यहाँ पे। मैंने आपको क्या बताया था, आप जो काम ऐप पे कर सकते हो वो काम आप राउटर पे भी कर सकते हो। तो अब इस ऐप को मैं रिप्लेस कर दूंगा राउटर से, राउटर से, और इस ऐप को भी रिप्लेस कर दूंगा मैं राउटर से। तो अब क्या हुआ, मैंने इस राउटर के साथ रजिस्टर कर दिया। अब इस राउटर को मुझे ऐप के साथ यूज़ करना है, तो मैं इस राउटर को यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। सो मैंने लिखा export, export is equals to, exports is equals to, हमने यहाँ पे लिखा राउटर। तो मैंने राउटर यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया। तो अब जब मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा, राउटर ऑब्जेक्ट, राइट। तो अब मुझे यहाँ पे मिलेगा राउटर ऑब्जेक्ट। तो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग और मैंने इस राउटर को यहाँ पे प्रिंट किया, सॉरी स्टूडेंट राउटर। सो यहाँ पे मैं प्रिंट करूँगा स्टूडेंट राउटर। तो यहाँ पे क्या है, एक empty object, okay, empty object आया हुआ है जो कि मैंने यहाँ से राउटर को एक्सपोर्ट भी किया है। ओके, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स ये आ गया। ओके सो यहाँ पे क्या आया? मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट लिखना था मुझे। तो एक स्टूडेंट राउटर मुझे मिल चुका है। अब इस स्टूडेंट राउटर को मैं अपने ऐप के साथ लिंक कर दूंगा। क्या कर सकता हूँ, मैंने कहा app dot use and then मैंने इसको बताया कि भाई स्टूडेंट राउटर यूज़ करना है। तो अब मैं स्टूडेंट राउटर यूज़ करूँगा जिसके अंदर यू आर एल्स हैं, A P I slash student और स्लैश नेम। टेस्ट करें इसको तो प्रॉपर ये काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आ गया। बट यहाँ पे ए पी आई रिपीट हो रहा है, तो इस ए पी आई को मैं यहाँ से रिमूव करके उस राउटर के साथ जब मैं उसको रजिस्टर कर रहा हूँ तो यहाँ पे बता सकता हूँ कि इस राउटर को कब यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा आ, इसको तब यूज़ करना है जब किसी भी यू आर एल में स्लैश ए पी आई है, तो मैंने लिख दिया स्लैश ए पी आई। वापस चलते हैं, अब देखो यहाँ पे सेम रिजल्ट आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे एक और चीज़ है, जब आप स्टूडेंट वाले राउटर यूज़ कर रहे हो तो उसमें स्लैश स्टूडेंट भी रिपीटेड है, तो मैं इसको भी यहाँ से रिमूव करके इस तरह से यूज़ कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे होगा एक स्लैश, यहाँ पे होगा स्लैश I D, और मैं इस ए पी आई के आगे लिख सकता हूँ स्लैश स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे जो रिपीटेशन है उसको मैं एक ही बार लिख रहा हूँ। तो मैंने बताया कि जब भी कोई यू आर एल इसके आगे slash A P I slash students होगा तो आपको स्टूडेंट राउटर यूज़ करना है। तो यहाँ पे जो यू आर एल होगा, बेस यू आर एल हमारे इन सारे यू आर एल्स का, वो हो जाएगा A P I slash students. तो कोई भी रिक्वेस्ट आता है जिसमें A P I slash students होगा तो वो यहाँ पे आएगा, एंड then इसके आगे अगर कुछ नहीं है तो ये वाला यू आर एल चलेगा, इसके आगे अगर I D है तो ये वाला यू आर एल चलेगा, राइट। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे क्या किया, यूजिंग राउटर थोड़ा सा अपना जो स्ट्रक्चर है उसको यहाँ पे सही कर लिया, थोड़ा सा अंडरस्टैंड अंडरस्टैंडेबल है, ईजी टू अंडरस्टैंड है, तो आसानी से आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। सेम रिजल्ट। तो वैसे ही आप मल्टीपल राउटर्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, जैसे मैंने एक स्टूडेंट राउटर क्रिएट किया है, तो एक ही स्ट्रक्चर है कि मैंने राउटर के अंदर सारे राउटर रखे। नाउ यहाँ पे देखोगे कि इसके अंदर मैं एक फंक्शंस को रन कर रहा हूँ, राइट। ये एक फंक्शन है और ये भी एक फंक्शन है। ये बेसिकली क्या है, ये एक लॉजिकल पार्ट है हमारे फंक्शंस का। तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ इन फंक्शंस को अलग क्रिएट कर सकता हूँ, तो इसको हम कह सकते हैं रिक्वेस्ट हैंडलर, राइट। तो मैं यहाँ पे फाइल स्ट्रक्चर में जाऊँगा, एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, हम इसको कह देते हैं request request handlers, request handlers आप बोल सकते हो, या फिर हम इसको कह सकते हैं कंट्रोलर्स, कंट्रोलर्स भी हम इसको बोलते हैं। तो सिंपली मैं इसको कह देता हूँ कंट्रोलर्स, ठीक है। इन दोनों में से कोई भी एक नाम ले सकते हो आप। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोलर्स क्रिएट किया, कंट्रोलर के अंदर मैं क्रिएट कर लेता हूँ स्टूडेंट्स डैश कंट्रोलर, एक स्टूडेंट कंट्रोलर मैंने यहाँ पे क्रिएट किया, और ये होगा dot J S file. Student controller को मैं करूँगा रीनेम, और यहाँ पे मैंने कहा डॉट जे एस। तो ये मैंने बना दिया एक स्टूडेंट कंट्रोलर यहाँ पे। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, इसके अंदर मैं सारे हैंडलर्स क्रिएट करूंगा, रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स वाले फंक्शंस। ओके, तो क्रिएट करते हैं। मैंने कहा कॉन्स्ट, एक फंक्शन क्रिएट करेंगे जिसमें होगा गेट ऑल स्टूडेंट करके नाम रखता हूँ इसका। मैंने कहा गेट ऑल स्टूडेंट्स, Students is equals to एक फ़ंक्शन बनाएँगे, इस फ़ंक्शन में होगा रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स। तो सिंपली वो जो एनोनमस फ़ंक्शन था एरो फ़ंक्शन, उसको मैं यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ। ये बना दिया मैंने। यहाँ पे मैं लिखूंगा response dot JSON, response dot JSON, JSON list return करेंगे। मैंने कहा वीरेंद्र, वीरेंद्र, यहाँ पे लिख देता हूँ जस्टिन, एंड then एक और नाम कोई भी लिख देते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा कैलम। तो ये कुछ मैंने नाम लिखे। एक और बनाना है हमको गेट अ सिंगल स्टूडेंट वाला, तो मैंने यहाँ पे लिखा get, get student by ID, ये वाला मतलब जब आप स्टूडेंट स्लैश करके कुछ सेंड करते हो तो उसके लिए है ये। यहाँ पे मैं एक स्टूडेंट रिटर्न करूँगा। ना इन दोनों फंक्शन को मुझे बाहर से यूज़ करना है तो मैं इसको एक्सपोर्ट करूँगा। मैंने कहा module dot exports is equals to, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। मैंने कहा गेट स्टूडेंट को एक्सपोर्ट किया, गेट स्टूडेंट बाय आईडी को एक्सपोर्ट किया, दोनों फंक्शन एक्सपोर्ट हो गए। अब मैं राउटर में जाके इन फंक्शन को रिप्लेस करूँगा क्योंकि ये जो फंक्शन है मैंने वहाँ पे मूव कर दिए। तो जब मैं कहूँगा स्लैश पे कोई भी रिक्वेस्ट आए तो मुझे चाहिए गेट ऑल स्टूडेंट्स, तो ये रन होगा। एंड then इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ गेट स्टूडेंट बाय आईडी से। तो यहाँ पे क्या हुआ, मैंने थोड़ा सा अपने स्ट्रक्चर को, फाइल्स को थोड़ा सा साफ़ सुथरा बना दिया। तो यहाँ पे देखो काफ़ी कम कोड है और हाँ समझ में आ रहा है कि भाई हाँ ठीक है, जब भी कोई रिक्वेस्ट आए स्लैश पे ये फंक्शन रन करना है, कोई आईडी पे आए तो ये फंक्शन रन करना। तो इस पर मैं कंट्रोल प्रेस करके जा सकता हूँ कि इस फंक्शन के अंदर क्या लिखा है। ठीक है, ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स है, यहाँ से ही रिटर्न होने वाला है। तो मैंने सिंपली वो फंक्शंस को एक अलग फाइल में रख दिया। तो हमारा जो स्ट्रक्चर है काफ़ी सही है, एक ही फाइल में सारा कोड नहीं है, हम फाइल को अलग अलग क्रिएट कर पा रहे हैं। ओके, तो ये स्ट्रक्चर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने मिलेगा कंट्रोलर राउटर्स वाला। ओके, नाउ टेस्ट करते हैं एप्लीकेशन को। पेज को रीलोड किया, यहाँ पे सारे स्टूडेंट आ गए। कोई एक स्टूडेंट चाहिए तो स्लैश करके मैं आईडी पास करूँगा। मैंने कहा स्लैश आईडी, तो यहाँ पे आ गया एक स्टूडेंट। ठीक है, लॉजिक कोड में अभी कुछ नहीं है, सिंपली मैं अभी डेमो दे रहा हूँ कि कैसे ये चीज़ें काम करती हैं। डेटाबेस वगैरह कुछ अभी हमारे पास है नहीं, जस्ट डमी डेटा मैं यहाँ से रिटर्न कर रहा हूँ। तो इस तरह से मैं क्रिएट कर सकता हूँ। तो अभी हम कुछ मिडलवेयर्स भी यूज़ करते थे, ठीक है। मान लीजिए मिडलवेयर मुझे यूज़ करना है तो मैं इसके लिए एक अलग से फाइल बना सकता हूँ। तो लेट्स से मैंने कुछ मिडलवेयर्स बनाए अपने फाइल में, तो एक और फाइल फोल्डर बना लेते हैं। मैंने इसको नाम दे दिया मिडल, मिडलवेयर्स, मिडलवेयर्स। तो इसके अंदर मैं अपने सारे कस्टम मिडलवेयर्स क्रिएट करूँगा। लेट्स से मैंने यहाँ पे एक मिडलवेयर क्रिएट किया, इसको मैं दे देता हूँ index dot J S file, इसके अंदर मैं सारे मिडलवेयर क्रिएट करूँगा। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक मिडलवेयर क्रिएट किया, मैंने कहा कॉन्स्ट, मैंने कहा error handler, error handler middleware, error handler middleware है, इसको हम फंक्शन असाइन करेंगे। मिडलवेयर कैसे क्रिएट करते हैं एरर वाला, तो इसमें चार पैरामीटर्स होते हैं। पहला है एरर, बेसिकली तीन, जो कि लास्ट वाला ऑप्शनल है। तो यहाँ मैं कहूँगा एरर रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स एंड इतना ही। एंड then यहाँ पे कोई एरर होगा तो सिंपली मैं यहाँ से रिटर्न करना चाहता हूँ। मैंने कहा रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस Response dot status 500 और देन इसमें मैं जेसन रिटर्न करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे कहूँगा जेसन और सिंपली यहाँ पे एक error message internal server error ठीक है तो ये मैंने एक एरर हैंडलर क्रिएट कर लिया। एक और एरर हैंडलर क्रिएट कर लेते हैं। आ, एक और एरर हैंडलर नहीं यहाँ पे मैं लॉगर बना दूँगा। मैंने कहा लॉगर मिडलवेयर तो ये करेगा लॉगिंग करेगा तो जो भी रिक्वेस्ट आएगी उसको ये प्रिंट करेगा। तो सिंपली यहाँ पे मैं क्या करूँगा मिडलवेयर कैसे क्रिएट करते हैं लॉगर लॉगिंग के लिए। तो यहाँ पे होगा एक नेक्स्ट क्योंकि मुझे लॉगिंग करने के बाद नेक्स्ट वाला जो राउटर है हैंडलर उसको कॉल भी तो करना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगा पहले कंसोल डॉट लॉग मुझे क्या क्या चीज़ें प्रिंट करनी है क्वेरी वगैरह जो भी हैं तो मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ। मैंने कहा const is equals to const is equals to मैंने यहाँ पे लिखा रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट एंड then यहाँ पे मैं कहूँगा मुझे कुछ चीज़ें मिलने वाली हैं। मैंने कहा params query and body and body ठीक है तो ये चीज़ें मैं यूज़ करने वाला हूँ। इनको मैं प्रिंट करना चाहता हूँ बेसिकली तो मैंने कहा परम्स क्वेरी एंड बॉडी तो मैंने एक लॉगिंग कर दी कंसोल पे मैं लॉग करना चाहता हूँ। देन इसके बाद हम नेक्स्ट चुका है उसको कॉल कर देंगे सिंपल है ना? अब तो मुझे बाहर से यूज़ करना है तो मैं इसको एक्सपोर्ट करूँगा तो मैंने कहा module dot exports is equals to error handler middleware को एक्सपोर्ट करेंगे। और इसके बाद इसको मैं एक्सपोर्ट करूँगा लॉगर मिडलवेयर ये मैंने एक्सपोर्ट कर दिए। ना उनको मुझे यूज़ करना है अपने फाइल में तो वापस आएंगे, ये है हमारे पास ऐप ऑब्जेक्ट तो मुझे यहाँ पे यूज़ करना, मैंने कहा ऐप डॉट यूज़ पहले मैं यूज़ करूँगा logger middleware logger middleware logger middleware ये आ गया जो कि इंपोर्ट हो चुका है। और जो एरर हैंडलर मिडलवेयर है वो हम सारे रजिस्टर करने के बाद लास्ट में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा ऐप डॉट यूज़ क्योंकि एरर सबसे लास्ट में आएगा। तो मैंने कहा एरर हैंडलर मिडलवेयर तो इस तरह से मैंने मिडलवेयर्स को यहाँ पे रजिस्टर कर दिया। तो यहाँ पे देखो बार बार मैं मिडलवेयर को यूज़ कर रहा हूँ तो एक काम कर सकते हैं, मैं एक और इंडेक्स डॉट जे एस में एक और फंक्शन क्रिएट कर सकता हूँ। तो मैं एक और फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, मैंने कहा कॉन्स्ट यूज़ मैं यहाँ पे क्या देता हूँ कॉन्स्ट रजिस्टर मिडलवेयर्स ठीक है रजिस्टर मिडलवेयर्स क्या करेगा, एक फंक्शन है ये, इस फंक्शन को मैं पास करूँगा एक ऐप, इसको मैं पास कर दूंगा ऐप, और ये क्या करेगा, सारे मिडलवेयर्स यहाँ पे रजिस्टर कर देगा। तो मैं कह देता हूँ पहले app dot use app dot use पहला मिडलवेयर मुझे यूज़ करना है जो कि लॉगर मिडलवेयर, और क्योंकि मैंने बताया एरर मिडलवेयर सबसे लास्ट में यूज़ होता है, तो एरर मिडलवेयर को मैं यहाँ से एक्सपोर्ट करूँगा, बाकी किसी को एक्सपोर्ट नहीं करूँगा, ठीक है। और इस रजिस्टर को भी एक्सपोर्ट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया रजिस्टर मिडलवेयर। अब मैं जाऊँगा फाइल स्ट्रक्चर में, और यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या किया, एरर हैंडलर तो मेरे पास अब है, ठीक है, एरर हैंडलर को लास्ट में करेंगे, बट यहाँ पे मैं एक फंक्शन कॉल करूँगा जो कि रजिस्टर मिडलवेयर, तो उसका काम है मिडलवेयर को रजिस्टर करना। तो ये आ गया, इसको हमें पास करना है एक ऐप ऑब्जेक्ट। तो ये क्या करेगा, फंक्शन रजिस्टर कर देगा सारे मिडलवेयर। इसको मैंने ऐप पास किया है, इसके अंदर क्या कोड लिखा है, मैंने कहा app dot use logger middleware.
इस तरह से और भी मिडलवेयर से यूज़ करना है मुझे, तो मान लीजिए ऐप डॉट यूज़, जैसे कि express के कुछ मिडलवेयर्स हैं इनबिल्ट वाले, वो यूज़ करना, तो मैंने कहा कॉन्स्ट express को इंपोर्ट करेंगे, const require Q U I R E require express को इंपोर्ट किया। मुझे यूज़ करना है जेसॉन वाला मिडलवेयर एक, तो पहले तो इसको कट करेंगे क्योंकि लॉगिंग के अंदर मैंने क्वेरी परम और बॉडी यूज़ किया है। तो जब बॉडी आप रीड करते हो तो उसके पहले आप यूज़ करते हो जेसॉन वाला मिडलवेयर। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा express डॉट जेसॉन। ये मैटर करता है कि आप कब कौन सा मिडलवेयर यूज़ कर रहे हो, जिस, जिस सीक्वेंस में आप यूज़ करते हो उसी सीक्वेंस में कॉल होते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं यूज़ करूँगा app dot use express dot U R L encoded. ये वाला काम आता है जब आप कोई फॉर्म के साथ काम करते हो, ओके। तो ये मैंने मिडलवेयर यहाँ पे दो यूज़ कर दिए। इसके बाद है लॉगर मिडलवेयर, तो लॉगर को बॉडी और क्वेरी मिल जाएगी क्योंकि ये जो बॉडी है और क्वेरी है वो बॉडी के अंदर आ चुका है। तो इस तरह से मैंने रजिस्टर मिडलवेयर एक फंक्शन बना दिया। फाइल स्ट्रक्चर के अंदर वापस आएंगे तो यहाँ पे आप देखोगे, तो यहाँ पे आप देखोगे मैंने क्या किया हुआ है, इंपोर्ट किया। इसके बाद मेरा बहुत साफ सुथरा सा स्ट्रक्चर मेरे फाइल का। मैंने एक ऐप बनाया, मैंने कहा रजिस्टर कर दो सारे मिडलवेयर, फिर मैंने कहा app dot listen and then इसको मैंने यूज़ किया। आप ऐप डॉट लिसन को लास्ट में भी यूज़ कर सकते हो, सारी चीज़ें रजिस्टर करने के बाद आप इसको पोर्ट में रजिस्टर कर सकते हो। तो ये काफ़ी साफ सुथरा सा आपका एप्लीकेशन है, ठीक है। एक काम और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि एक और फाइल बनाएं ऐप डॉट जे एस, जिसमें हम इसका सारा जो ऐप का ये सारा कॉन्फ़िगरेशन है वो करेंगे, लेकिन इंडेक्स डॉट जे एस में सिर्फ आप ऐप डॉट लिसन लिखोगे, बाकी कुछ नहीं। तो ऐसा भी कर सकते हैं, ये भी एक स्ट्रक्चर हो सकता है। तो फिलहाल के लिए इस सेक्शन में इतना ही, काफ़ी हमने यहाँ पे काम किया, ठीक है। एक रिक्वेस्ट यहाँ पे हैंडल करके देख लेते हैं। सो एक रिक्वेस्ट मैं यहाँ से सेंड कर देता हूँ। मैंने कहा स्टूडेंट्स स्लैश, तो ये किया तो यहाँ पे डेटा आ गया, परम्स वगैरह जो भी हैं वो काम कर रहे हैं। ना पैरामीटर सेट करते हैं। मैंने कहा एक आईडी ऐड करना है मुझे 23, तो यहाँ पे ओके 23 परम्स में प्रिंट क्यों नहीं हुआ, प्रिंट होना चाहिए क्योंकि मैंने यहाँ पे मिडलवेयर यूज़ किया है परम्स वाला। ओके, तो टेस्ट कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एपीआई को मैंने पहले स्टूडेंट राउटर यूज़ किया, आ, यहाँ पे मैंने स्टूडेंट राउटर यूज़ किया। उसके पहले मैंने कहा रजिस्टर करना है मुझे ऐप, और इस रजिस्टर के अंदर मैंने क्या लिखा हुआ है, मैंने इस रजिस्टर के अंदर लिखा हुआ है कि पहले यूज़ करो app dot JSON, app dot logger middleware के अंदर के जो परम्स हैं वो तो प्रिंट होने चाहिए, प्रिंट क्यों नहीं हो रहे, request dot params, params okay. एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं कर लेता हूँ console dot log and then request dot params, save किया फाइल एंड then run करेंगे।
ओके सो यहाँ पे क्या आया, परम्स में एम्प्टी आया, लेकिन मैंने परम्स तो सेंड किए हुए हैं, थोड़ा सा एरर हो सकता है कहीं भी, देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो एक काम करते हैं, अपन चलते हैं स्टूडेंट राउटर के अंदर, और स्टूडेंट राउटर में मैंने यूज़ किया ये स्लैश आई डी वाला, तो ये एक पैरामीटर है, एक परम है ना, तो उसको प्रिंट होना चाहिए। ना यहाँ पे इसको प्रिंट करके देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log, console dot log and then मैंने लिखा request dot params. Okay, now page को रिलोड किया तो परम्स में यहाँ पे आईडी आ चुका है। तो ये मुझे पहले क्यों नहीं मिल रहा है ये देखना पड़ेगा, कहीं ना कहीं इसमें मैटर करता है जो मैंने कहा था स्ट्रक्चर कि आप कब कौन सा मिडलवेयर रजिस्टर करते हो। आ, तो मिडलवेयर मैंने जो लॉगिंग मिडलवेयर है वो कब रजिस्टर किया है, मैंने पहले यहाँ पे कहा एक ऐप क्रिएट किया और यहाँ पे A P I slash student में मैंने कहा कि स्टूडेंट राउटर रन करना है, ठीक है। उसके पहले मैंने रजिस्टर किए हैं मिडलवेयर, और यहाँ पे मैंने कहा ऐप डॉट जेसन को यूज़ करना है। ऐप डॉट यूज़ को मैंने यूज़ किया, ऐप पास किया, ऐप डॉट यूज़ मैंने कहा express, एंड रजिस्टर मिडलवेयर मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट किया हुआ है, एंड फाइनली मैंने express डॉट यू आर एल भी लिखा, इससे कोई फ़र्क पड़ना नहीं चाहिए वैसे तो। एंड यहाँ पे लॉगर मिडलवेयर मैंने यूज़ किया। ओके, ऐसा नहीं होता है एक्चुअली में। यहाँ पे रीज़न ये है कि जब आप कोई मिडलवेयर यूज़ करते हो यूआरएल के साथ, उस राउटर के साथ, उस यूआरएल के बाद तभी आपको वो पैरामीटर मिलता है, उसके पहले आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये परम्स आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, इसका कुछ अलग कंडीशन हो सकता है कब मिलेगा। तो अगर मैं बात करता हूँ कि अगर यहाँ पे जो मान लीजिए मैं क्वेरी है, क्वेरी ऐड करके देखते हैं क्वेरी प्रिंट होता कि नहीं। तो हम चलते हैं यहाँ पे वापस, मैंने कहा question mark search is equal to something, तो ये सर्च is equal something ये आपके यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए, ये प्रिंट हो गया, वैसी बॉडी हो जाएगा, परम यहाँ नहीं हो रहा। तो ये कब काम करेगा, जब आप उसको राउटर के साथ अटैच करो, क्योंकि पैरामीटर तो यहाँ पे है तो इसके बाद ये आएगा। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे फिर से ऐड कर दूँ लॉगर मिडलवेयर, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया अगर लॉगर मिडलवेयर, तो अब क्या होगा, लॉगर मिडलवेयर दो बार यहाँ पे कॉल होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, लॉगर मिडलवेयर को इंपोर्ट करके देखते हैं। आ, तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट, और यहाँ पे मैंने कहा एक्चुअली मैंने लॉगर मिडलवेयर को एक्सपोर्ट नहीं किया है, तो एक्सपोर्ट भी कर देते हैं इसको। वापस चलते हैं, यहाँ से मैं एक्सपोर्ट करूँगा लॉगर मिडलवेयर, ये हो गया ना। स्टूडेंट राउटर मुझे इसको यूज़ करना है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे कहूँगा लॉगर मिडलवेयर। तो अब क्या होगा, लॉगर मिडलवेयर दो बार कॉल होगा, एक बार पहले एक बार इस आईडी के बाद। ओके, तो अब ये प्रिंट होगा हंड्रेड परसेंट। तो अगर मैं अब इसको करता हूँ एंटर, तो अब आप यहाँ पे देखोगे ये, तो यहाँ पर आप देख सकते हो परम्स इज इक्वल टू यहाँ पे ये प्रिंट हो रहा है। तो जो मैंने सेकंड टाइम यूज़ किया वो सेकंड वाले में यूज़ हो रहा है। तो जब आप परम के बाद इसको यूज़ करोगे जो यूआरएल है, तब ये आपको पैरामीटर्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से काम करता है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, बट जब आप इसके साथ काम करोगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, राइट। तो अभी मैंने उसको रिमूव कर दिया है, बट आपको जो क्वेरी स्ट्रिंग है वो यहाँ पे आपको मिल रही है आपके लॉगर मिडलवेयर के अंदर। तो सारी चीज़ें यहाँ पे प्रॉपर काम कर रही हैं। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है जो कि हम आगे भी फॉलो करेंगे, सेम यही वाला स्ट्रक्चर। आगे जब मैं और एक प्रोजेक्ट आपको बना के दिखाऊंगा, ट्वेंटी मिनट थर्टी मिनट में बेसिक एपीआई प्रोजेक्ट बनाएंगे क्रड ऑपरेशंस के साथ, तब मैं आपको ये सेम स्ट्रक्चर फिर से फॉलो करके यहाँ पे दिखाऊंगा।
सुनाओ, अभी तक जो हमने सीखा है आइए उसकी एक बार हम प्रैक्टिस करते हैं और फ्रॉम स्क्रैच एक नया प्रोजेक्ट बनाएंगे और फिर सारा फाइल स्ट्रक्चर भी सेम करेंगे जैसा हमने लास्ट सेक्शन में देखा। और फिर हम यहाँ पे एक बेसिक सा क्रड एपीआई क्रिएट करने वाले हैं कोर्सेज का, जिसमें दो फील्ड लेंगे, कोर्स का टाइटल, कोर्स का डिस्क्रिप्शन। ओके, बस दो ही चीज़ें, ज़्यादा कुछ नहीं। और ऑथर नेम, ऐसा कुछ भी ले सकते हैं, बस आपकी प्रैक्टिस के लिए मैं ये करना चाहता हूँ। तो बहुत फास्ट करूँगा और बहुत ज़्यादा स्पीड से नहीं, थोड़ा धीरे धीरे। ओके, एक नया फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करते हैं सिंपल सा। एक मैंने कहा zero four underscore A P I under A P I hyphen practice. Okay, ये मैंने बनाया। इसके अंदर क्या करूँगा मैं, उसे इसे मुझे एक प्रोजेक्ट फोल्डर क्रिएट करना है, तो इसमें मुझे एक, एक पैकेज डॉट जेसन क्रिएट करनी होगी। तो open in integrated terminal and then यहाँ पे हम लिखेंगे एन पी एम इनिट। अब इस एन पी एम इनिट के बाद आपको पैकेज का नाम देना है कि आप अपने फोल्डर का, अपने प्रोजेक्ट का क्या नाम देना चाहते हो, तो जो भी है हम एंटर एंटर करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं। ठीक है, कीवर्ड्स ऑथर में मैं नेम दे देता हूँ अपना, and then license and then yes this is it okay, मैंने कहा येस। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। नाउ यहाँ पे मुझे ऐड करना है express J index dot J S, index dot J S जो कि हमारा एंट्री पॉइंट होगा हमारे एप्लीकेशन का। तो मैंने कहा index dot J S use करना है express. Express हमने Install नहीं किया है। फोल्डर पर राइट क्लिक करेंगे, open in integrated terminal, N P M install express. हम एक बार express Install कर सकते थे लोकली या फिर ग्लोबली, उससे भी हमारा काम हो जाता, लेकिन मैं आपको प्रैक्टिस कराना चाहता हूँ बार बार, इसलिए यहाँ पे मैं अलग अलग पैकेज डॉट जेसन हर एक फोल्डर में क्रिएट कर रहा हूँ। तो इस तरह से यहाँ पे express js Install हो जाएगा। इसको हम लास्ट में देखेंगे। इसको मैंने यहाँ से रिमूव किया। नाउ चलते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में। यहाँ पे हम क्रिएट कर लेते हैं अपना express js सर्वर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे const express is equals to require, module को लोड करेंगे क्योंकि हमें एक थर्ड पार्टी मॉड्यूल यूज़ करना है। तो लोड करते हैं हम express रिक्वायर की हेल्प से। एक ऐप क्रिएट करेंगे तो हमने यहाँ पे लिखा express, कॉल करेंगे इस फंक्शन को। इस तरह से मुझे यहाँ पे मिल जाएगा एक ऐप ऑब्जेक्ट। ऐप पे मैं कहूँगा ऐप डॉट लिसन और मुझे कौन सा पोर्ट यूज़ करना है, तो यहाँ पे मैं पोर्ट क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने कहा const port is equals to three thousand port मुझे यूज़ करना है। ऐप डॉट लिसन में हम पास करेंगे वो पोर्ट नंबर। इसके बाद एक कॉल बैक, जैसे ही ये सक्सेसफुल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा सर्वर, ये कॉल बैक कॉल होगा। यहाँ पे मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ, मैंने कहा console dot log server is running, server is running on port बता देते हैं इसको। मैंने कहा on port and then port number क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं पास करूँगा वो पोर्ट नंबर। नाउ इतना देखते हैं रन करके क्या होता है। सो सिंपली यहाँ पे मैं लिखूंगा node मॉन या फिर node node mon index dot J S. Run किया तो यहाँ पे मैसेज आया server is running on port three thousand. Perfect. Now मुझे यहाँ पे राउटर्स क्रिएट करने हैं, तो सिंपली मैं एक फाइल, एक फोल्डर क्रिएट करूँगा राउटर्स के लिए। एक फोल्डर ऐड करेंगे, हमने यहाँ पे लिखा राउटर्स, राउटर्स। एक और फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं एपीआई प्रैक्टिस के अंदर, इसको मैं कहूँगा कंट्रोलर, कंट्रोलर्स, ये हो गया। एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं मिडलवेयर के लिए। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ मिडलवेयर्स, परफेक्ट। तो मिडलवेयर बाद में ऐड करेंगे जब हमको ज़रूरत पड़ेगी, पता चलेगा आपको कि उस मिडलवेयर को यूज़ करने से क्या हमें फ़ायदा मिल रहा है। तो अभी जब जब एरर आएगी तब हम उसका यूज़ करेंगे, एरर नहीं या फिर जब उसकी हमको ज़रूरत पड़ेगी तब। तो इंडेक्स डॉट जे एस हमारे पास एक होम के लिए क्रिएट कर लेते हैं, जो कि हमारा बेसिक जो होम रिक्वेस्ट है उसको एक्सेप्ट करेगा। सो ऐप डॉट गेट, तो जब आप स्लैश पे रिक्वेस्ट सेंड करोगे तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन रन करूँगा जिसको मिलेंगे दो पैरामीटर, पहला है रिक्वेस्ट, दूसरा है रिस्पॉन्स। जब आप रिक्वेस्ट सेंड करोगे इस पर तो मैं यहाँ से रिटर्न करना चाहता हूँ रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन, एंड यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ मैसेज, एक ऑब्जेक्ट, इसमें मैं एक मैसेज ऐड करूँगा कि आपका जो एपीआई वो वर्किंग है। तो मैंने कहा API is working, okay, API is working. इसको टेस्ट कर लेते हैं। थंडर क्लाइंट का मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, एक नया रिक्वेस्ट क्रिएट करेंगे एंड then यहाँ पे हम कहेंगे local host colon three thousand home request आया, तो यहाँ पे आया एपीआई इज़ वर्किंग. तो मैं चाहता हूँ स्लैश एपीआई में भी सेम मैसेज मिले, मुझे मिले, तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे I am not sure about it, let's try it. क्या करते हैं यहाँ पे एक एरे पास कर देते हैं और इसको मैं दूंगा स्लैश कॉमा करके मैंने लिखा स्लैश एपीआई। तो I think ये दोनों के लिए वर्क करना चाहिए। I am not sure, मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया और जनरली हम ऐसा यूज़ नहीं करते हैं कि हम एक ही यूआरएल पे दोनों चीज़ें करें। तो लेट्स ट्राई इट क्या होता है। तो मैंने इस पर सेंड किया तो यहाँ पे देखो स्लैश एपीआई में भी ये काम करने लगा और यहाँ पे स्लैश पे भी ये काम करेगा। ठीक है, तो मैं इसको क्या देता हूँ local host colon three thousand and enter press किया, एपीआई इज़ वर्किंग. स्लैश करके मैं एपीआई करूँगा तो एपीआई इज़ वर्किंग. अगर आप चाहते हो मल्टीपल यूआरएल हैंडल करना तो एक एरे यहाँ पे पास कर सकते हो जहाँ पे आप सिंपल एक ही राउटर यहाँ पे क्रिएट करो। Okay, now I am sure कि ये एरे वाला काम करता है क्योंकि मैंने इसको रन करके देख लिया। ठीक है, तो अब हम राउटर क्रिएट करेंगे जिसको हम इसके बाद रजिस्टर करेंगे। सो राउटर्स में जाएंगे, एक राउटर क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ मैं कोर्स राउटर। सो मैंने यहाँ पे लिखा course dot J S, simply router add करने की जरूरत नहीं, मैंने course dot J S. Now यहाँ पे मैं एक राउटर क्रिएट करूँगा। सो मैंने कहा कॉन्स्ट express को लोड करेंगे, कॉन्स्ट रिक्वायर एंड then इसको हम पास करेंगे express. कॉन्स्ट राउटर क्रिएट करना है तो मैं इसको कह देता हूँ course router is equals to express dot router. Router create हो गया। अब मैं कहूँगा कोर्स राउटर डॉट गेट, कोई भी रिक्वेस्ट आएगा स्लैश पे, स्लैश पे क्यों um, वो मैं आपको दिखाता हूँ। काम करते हैं, इसको रिमूव करते हैं और यहाँ मैं लिखता हूँ module dot exports is equals to, यहाँ पे हम एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देते हैं। इस ऑब्जेक्ट के अंदर है मेरे पास कोर्स राउटर को मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट किया। Now index dot J S में उसको यूज़ करना है तो मैं कहूँगा ऐप डॉट यूज़ एंड मुझे यूज़ करना है कोर्स राउटर। तो सिंपली मैंने लिखा कोर्स राउटर और मैंने यहाँ पे लिखा रिक्वायर कोर्स। ये मुझे एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर एक की वैल्यू पेयर है, की का नाम है कोर्स राउटर, इसलिए मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्टिंग का यूज़ किया और यहाँ पे कोर्स राउटर को एक्सट्रैक्ट किया, उसको मैंने यूज़ किया। तो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ जब मैं, मैं कोर्स राउटर यूज़ करूँ तो कौन से यूआरएल के लिए, तो वो सारे यूआरएल जो स्टार्ट होते हैं slash A P I slash courses से, वो सारे यूआरएल इसको हिट करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि जब भी मैं कोई रिक्वेस्ट सेंड करूँगा, इसका जो बेस यूआरएल है वो होगा A P I slash courses, कुछ इस तरह से। तो अब इसके आगे क्या होना चाहिए वो आप यहाँ पे बताओगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा भाई जब कोर्स राउटर डॉट गेट, तो इस पर जब कोई गेट रिक्वेस्ट आएगा जिसका यूआरएल होगा स्लैश, इसका मतलब है A P I slash courses slash, तो मुझे क्या रन करना है वो मैं यहाँ पे बताऊँगा। सो मैंने बताया request dot request comma response and then ये आ गया। तो मुझे सारे कोर्सेज का लिस्ट यहाँ से रिटर्न करना है, तो मेरे पास कोर्सेज है नहीं, एक स्टैटिक डेटा क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा const courses is equals to एक एरे क्रिएट किया, इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट बना देते हैं। मैंने कहा कोर्स का जो नेम है वो है यहाँ पे एंगुलर कोर्स, कुछ डेटा भी ऐड कर देते हैं सिंपली, एंड then उसका जो ऑथर है, ऑथर को मैं कह देता हूँ अपना नाम यहाँ पे। नाम यहाँ से मैं रिटर्न करना चाहता हूँ रिस्पॉन्स, तो मैंने कहा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन, और ये जो कोर्सेज का लिस्ट है वो मैं यहाँ से रिटर्न करूँगा सिंपल। नाउ कोर्स राउटर को मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया है सिंपली, यहाँ पे मैंने उसका यूज़ किया हुआ है। तो जब भी मैं कोई रिक्वेस्ट सेंड करूँगा A P I slash courses पे, कोर्स राउटर एक्टिवेट होगा, और यहाँ पे मैंने जो इसके बाद अगर कुछ नहीं तो ये वाला चलेगा, और उसमें है कोर्सेज मैंने रिटर्न किए हैं। तो सिंपली चलते हैं न्यू रिक्वेस्ट में और यहाँ से सेंड करते हैं A P I slash courses को एक रिक्वेस्ट। तो यहाँ पे आ चुका है मेरे पास लिस्ट। तो ये तो था एक गेट रिक्वेस्ट जो कि हमने A P I slash courses पे सेंड किया। नाउ देखते हैं गेट रिक्वेस्ट के बाद हमको अगर कोई एक कोर्स चाहिए जिसका आईडी कुछ पर्टिकुलर आईडी है, तो मान लीजिए मैं इसका आईडी ऐड कर देता हूँ यहाँ पे वन ना, इस कोर्स का आईडी है वन, तो ये मैंने ऐड कर दिया। तो एक और क्रिएट कर लेते हैं जिसका कोर्स आईडी हम कुछ और करेंगे। मैंने कहा कॉपी पेस्ट किया एंड then इसका आईडी मैं कर देता हूँ टू, इसको मैं कह देता हूँ नोड कोर्स, इसका ऑथर है वीरेंद्र। तो मेरे पास अब दो कोर्स हैं, अब मैं जाऊँगा रिक्वेस्ट सेंड करूँगा तो मेरे पास दो कोर्स का लिस्ट यहाँ पे आ चुका है। तो जब मैं A P I slash courses slash करके उसका I D पास करूँ तो मुझे वो पर्टिकुलर I D वाला कोर्स मिलना चाहिए। तो यहाँ पे I can not get, क्योंकि मेरे पास इस तरह का कोई यूआरएल नहीं है जिसके पास मैं आईडी पास करता हूँ। तो मैं जाऊँगा कोर्स डॉट जे एस में, हमारा रूट यूआरएल ये है, मुझे हैंडल करना है स्लैश I D वाला, तो इसके लिए हमें यूआरएल क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट किया, तो यहाँ पे मुझे स्लैश नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कोलन आईडी। कोलन आईडी क्यों? क्योंकि आईडी एक डायनेमिक वैल्यू है, तो आईडी रिप्लेस होता रहेगा, क्योंकि परम से तो मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ रिक्वेस्ट डॉट परम से। तो मैंने यहाँ पे लिखा const ID is equals to request dot params dot I D, तो मुझे वो आईडी वाला स्टूडेंट मिल जाएगा, सॉरी आईडी मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर आईडी से एक स्टूडेंट हमको सर्च करना है, तो इस कोर्सेज से मैं सर्च करूंगा। मैंने कहा const course is equals to course is equals to courses नाम का एरे है, एरे पे हमको फाइंड करना है, तो मैं कहूँगा एरे डॉट फाइंड। फाइंड कैसे करते हैं? सिंपली एरे डॉट फाइंड, यहाँ पे मुझे मिलेगा एक एक कोर्स। सो यहाँ पे हम एक पास करते हैं एरो फंक्शन। तो अगर इस कोर्स का आईडी गिवन आईडी के बराबर है तो इसका मतलब ये है कि मैं वो कोर्स यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा। ना मैं यहाँ पे चेक करूँगा कि अगर वो कोर्स है, if course is there then मैं यहाँ से रिटर्न करूँगा ये पर्टिकुलर कोर्स, जो कि यहाँ पे होगा रिटर्न। लेकिन अगर वो कोर्स नहीं मिलता है तो आगे का कोड चलेगा। और यहाँ से मैं रिटर्न करना चाहता हूँ रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस सेट करेंगे 404 मतलब कि नॉट फाउंड, एंड देन एक मैसेज भी दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा जेसॉन एंड देन यहाँ पे एक एरर मैसेज ऐड करेंगे नॉट फाउंड। ओके, थोड़ा और प्रॉपर मैसेज देते हैं नॉट फाउंड। कौन सी आईडी के लिए नॉट फाउंड है, तो मैं यहाँ पे देता हूँ आईडी इज इक्वल्स टू कौन सा आईडी, तो वो आईडी जो आपने यहाँ पे रीड किया हुआ है। परफेक्ट। नाउ चलते हैं न्यू रिक्वेस्ट में, सेंड करते हैं। तो जो यहाँ पे आया नॉट फाउंड, जबकि मेरे पास एक आईडी वन से स्टूडेंट है, कोर्स है, उसके बाद भी ये नॉट फाउंड आ रहा है। तो देख लेते हैं क्यों नहीं आया। कोर्सेज डॉट फाइंड मैंने कहा course if course ID is equals to equals to course ID, equal equal नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे देखो ये कोर्स आईडी नंबर है और ये वाला आईडी स्ट्रिंग है, तो मैं टाइप चेक चेक नहीं करना चाहता, सिर्फ वैल्यू चेक करना चाहता हूँ, डबल इक्वल का यूज़ करेंगे। वापस आएंगे पेज को, अगेन मैंने रिक्वेस्ट को सेंड किया तो यहाँ पे वो पर्टिकुलर कोर्स मुझे मिल गया। अगर मैं कोर्स आईडी टू कर देता हूँ, सेंड करता हूँ, तो मुझे पर्टिकुलर जो कोर्स टू है वो मिल गया। कोर्स अगर थ्री करते हैं तो थ्री से कोई कोर्स नहीं, इसलिए आए नॉट फाउंड। फोर से कोई कोर्स नहीं है, इसलिए आए नॉट फाउंड। और यहाँ पे आए not found four O four error. अगर मैं वन करता हूँ तो टू हंड्रेड है, लेकिन वो कोर्स ऑब्जेक्ट भी मेरे पास आ चुका है। तो इस तरह से मैं सिंगल कोर्स के लिए रिक्वेस्ट यहाँ पे सेंड कर सकता हूँ, राइट। एक और क्रिएट करते हैं कोर्स राउटर से डिलीट के लिए। मान लीजिए मुझे कोई डिलीट करना है, तो मैंने कहा course router dot delete dot delete. अब पर्टिकुलर कौन सा आईडी वाला डिलीट करना, वो आईडी दे दिया मैंने। आईडी को मैंने रीड किया और उसको मुझे डिलीट करना है, तो मैंने यहाँ पे किया फाइंड। तो फाइंड ना करके मैं क्या करता हूँ, उसको डिलीट करना है, तो फाइंड करके मैं यहाँ पे एक इंडेक्स फाइंड कर सकता हूँ। मैंने कहा फाइंड इंडेक्स, तो मुझे वो इंडेक्स मिल जाएगा, तो कौन से इंडेक्स पे वो कोर्स है जिसको मुझे डिलीट करना है, और अब मैं इसको यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। तो एक काम करते हैं कि अगर index is greater than greater than minus one है, इसका मतलब है कि मुझे वो कोर्स मिल गया है, और अगर मुझे वो कोर्स मिल गया है तो मैं उसको डिलीट करना चाहता हूँ। तो मैं डिलीट कैसे करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा सिंपली कि अगर वो इंडेक्स मिल गया तो मैं स्प्लाइस करूँगा। मैंने कहा कोर्सेज डॉट, ये एरे के कुछ फंक्शंस इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने कहा कोर्सेज डॉट स्प्लाइस, स्प्लाइस मतलब आप कितने एलिमेंट डिलीट करना चाहते हो, तो कहाँ से, मैंने कहा इंडेक्स से डिलीट करना है मुझे एक एलिमेंट, तो उस पर्टिकुलर इंडेक्स से एक एलिमेंट डिलीट हो जाएगा, वो पर्टिकुलर एलिमेंट। तो जैसे ही ये यहाँ पे डिलीट हो जाएगा तो मैं एक स्टेटस सेंड कर देता हूँ क्लाइंट को। एक कन्वेंशन होता है टू ज़ीरो फोर स्टेटस। सो यहाँ पे मैं लिख दूंगा return response dot status. Status क्या सेट करेंगे, टू ज़ीरो फोर मतलब कि नो कंटेंट। ओके, एंड अगर ये नहीं मिला तो यहाँ पे फोर ओ फोर। और टेस्ट करते हैं इसको, रिक्वेस्ट सेंड करेंगे स्लैश वन पे, तो वो स्टूडेंट जो है वो डिलीट हो जाएगा, कोर्स डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे आएगा नो कंटेंट। ओके, रिस्पॉन्स नहीं आया, रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस। अभी आप स्टेटस सेट करते हो, लास्ट में आपको कॉल करना है सेंड, ताकि आप रिस्पॉन्स को सेंड भी करो। वापस आएंगे, सेंड किया रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे आया टू जीरो फोर नो कंटेंट, वो डिलीट हो चुका है। फिर से सेंड करूँगा तो इस बार आएगा नॉट फाउंड, क्योंकि वो डिलीट हो चुका है, ठीक है। आ, अब यहाँ पे अगर मैं इसको चेंज कर देता हूँ गेट रिक्वेस्ट में, तो यहाँ पे मुझे नहीं मिलेगा नॉट फाउंड। टू करते हैं तो मुझे यहाँ पे वो मिल जाएगा, लेकिन मैं टू पे फिर से डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करूँगा तो डिलीट हो जाएगा, एंड फिर से हम सेंड करेंगे तो नॉट फाउंड आएगा क्योंकि वो डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से मैं यहाँ पे हैंडल करता हूँ डिलीट रिक्वेस्ट। ना बात करते हैं पोस्ट रिक्वेस्ट की। तो सिंपली पुट रिक्वेस्ट भी हमने यहाँ पे भी हैंडल नहीं किया, तो पुट रिक्वेस्ट को भी देखते हैं बाद में, पर अभी देखते हैं एक, एक पोस्ट रिक्वेस्ट, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। एक हमको पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करना है इस पर slash A P I slash courses पे, इसलिए मैं इस आईडी को रिमूव करूँगा। पोस्ट रिक्वेस्ट मतलब हम कुछ डेटा सेंड करेंगे जिसको हमें सेट करना है अपने डेटा डेटाबेस में या फिर अपने एरे में। तो इस परम्स की ज़रूरत नहीं है मुझे, यहाँ पे मुझे मिलेगा एक कोर्स। तो सिंपली मैं कह देता हूँ course constant course is equals to request dot body. तो इस बॉडी के पास होगा वो कोर्स ऑब्जेक्ट। इस कोर्स ऑब्जेक्ट का मुझे आईडी सेट करना है, तो आईडी को मैं इंक्रीज करूंगा जितना लेंथ होगा कोर्सेज का। तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगा course dot I D is equals to, तो जो भी आपके कोर्सेज हैं टोटल जितने भी कोर्सेज हैं उसकी जितनी भी लेंथ है उसका जो प्लस वन है वो मैंने इसकी आईडी में सेट कर दिया। इसको मुझे इंसर्ट करना है अपने कोर्सेज एरे में, तो मैं कहूँगा कोर्सेज डॉट पुश और इस कोर्स को मैं इसके अंदर इंसर्ट कर दूंगा। और फिर इसके बाद मैं यहाँ से रिटर्न कर दूंगा स्टेटस। तो स्टेटस सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन। ये क्रिएट हो गया तो, अगर नहीं हुआ तो फोर ओ ओ बैड रिक्वेस्ट। यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे वो कोर्स ऑब्जेक्ट जो अभी क्रिएट हमने किया है, राइट। अब लेकिन इस कोर्स ऑब्जेक्ट को देखते हैं क्या आता है। तो मैंने अगर यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग और मैंने यहाँ पे लिखा कोर्स, देखते हैं यहाँ पे कोर्स ऑब्जेक्ट आता है या फिर नहीं। तो एक नया रिक्वेस्ट सेंड करते हैं। इस पर मैं कहता हूँ पहले गेट रिक्वेस्ट सेंड किया तो ये ऑब्जेक्ट आया है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। आ, ये बॉडी है, इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया। ना मुझे सेंड करना है एक पोस्ट रिक्वेस्ट, इसकी बॉडी में मुझे ऐड करना है, यूआरएल चेंज करेंगे बॉडी। बॉडी में मुझे क्या ऐड करना है, बॉडी में ऐड करेंगे ये ऑब्जेक्ट, जिसका आईडी मैं सेंड नहीं करूँगा, कोर्स का नाम सेंड करूँगा। तो मान लीजिए ये जो कोर्स है वो है express कोर्स एंड इसका ऑथर है वीरेंद्र, एंड सेंड किया। तो यहाँ पे कुछ कुछ एरर आया हुआ है। एरर क्या आया हुआ है, अनडिफाइन यहाँ पे प्रिंट हुआ पहली चीज़, क्योंकि यहाँ पे जो कोर्स है बॉडी में कोर्स नहीं आ रहा। तो मैंने बताया था बॉडी रीड करने के लिए आप मिडलवेयर का यूज़ करते हो। तो अब टाइम आ गया है वो मिडलवेयर यूज़ करने का। तो मिडलवेयर यूज़ करने के लिए मेरे पास मिडलवेयर फंक्शन फोल्डर है, उसके अंदर मैं एक index dot J S create करके सारे मिडलवेयर यहाँ पे क्रिएट करूँगा। तो एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं यार यहाँ पे कि रजिस्टर मिडलवेयर, तो सारे रजिस्टर करेंगे हम यहाँ पे मिडलवेयर। तो मैंने कहा रजिस्टर मिडलवेयर्स और एक फंक्शन है, इसको मैं पास करूँगा ऐप, ताकि वो ऐप के साथ मिडलवेयर को रजिस्टर कर सके। एंड then ये फंक्शन है, एक्सपोर्ट करेंगे इसको। मैंने कहा module dot export is equals to register middleware. App मिल जाएगा तो ऐप के साथ रजिस्टर करना है कौन सा मिडलवेयर, तो मैंने कहा const express is equals to require Require express and then मैंने यहाँ पे लिखा मुझे जो मिडलवेयर यूज़ करना है वो उस express के पास है, तो ये हमारे पास ऐप ऑब्जेक्ट, इस पर मैं कहूँगा ऐप डॉट यूज़, कौन सा मिडलवेयर यूज़ करना है मुझे, आ, मुझे यहाँ पे यूज़ करना है express डॉट जेसॉन, जिसका काम क्या है, इसका काम है बॉडी में आप जो सेंड कर रहे हो उसको जेसॉन के फॉर्मेट में इंसर्ट करना, ठीक है। लेकिन अब हमें इस रजिस्टर मिडलवेयर को कॉल करना पड़ेगा, इसका यूज़ करना है तो, तो वापस आएंगे अपने ऐप में, मेन यहाँ पे हमारा ऐप रजिस्टर हुआ है, जहाँ पे ऐप बनाने के बाद तुरंत मैं कहूँगा register this middleware with this app, तो इस ऐप के साथ वो मिडलवेयर रजिस्टर हो जाएगा और अब हम यहाँ पे स्टूडेंट के अंदर जो बॉडी मैंने सेंड की उसको हम रीड कर पाएंगे। नाउ सेंड करते हैं रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे जो ऑथर था वो क्रिएट हो गया, जो कोर्स था वो क्रिएट हो गया I D three one के साथ, और सर्वर पे भी यहाँ पे प्रिंट हुआ है वो डेटा। एक और कोर्स ऐड करते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा रिएक्ट कोर्स, सेंड किया तो एक रिएक्ट कोर्स यहाँ पे क्रिएट हो गया। इस पर हम गेट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो पूरी लिस्ट आ जाएगी मेरे पास कोर्सेज की, जिसमें है टोटल फोर कोर्सेज जो कि हमने एक एरे में हैंडल किए हैं। ओके, सो I hope ये समझ में आ गया होगा इतना स्ट्रक्चर। सारी फाइल्स को क्लोज कर देते हैं, देखते हैं अपना एक बार यहाँ पे क्या क्या हमने क्रिएट किया। हमारे पास एक A P I, A P I practice folder है जिसके अंदर हमने एक इंडेक्स डॉट जी एस बनाया जो कि स्टार्टिंग पॉइंट है। इसके अंदर हमने क्रिएट किया है रजिस्टर मिडलवेयर फंक्शन जो कि मिडलवेयर के अंदर है, उसको हमने इंपोर्ट करके रजिस्टर कर दी है। देन हमने ए पी आई की सेटिंग की है, देन कोर्स राउटर क्रिएट किया जो कि अलग से राउटर है, जिसके अंदर बहुत सारे राउटर्स हमने एक राउटर क्रिएट करके उसको एक्सपोर्ट किया और इंडेक्स डॉट जे एस में यूज़ किया। इसके बाद हमने ऐप को कहा भाई app dot listen port number इस पर सर्वर इज़ लिसनिंग। तो इससे हमारा जो फाइल स्ट्रक्चर है वो काफ़ी सही आपको लग रहा होगा। फाइन, तो आई होप इतना आपको समझ में आया होगा बेसिक ए पी आईज़ यहाँ पे कैसे क्रिएट की जाती हैं वो आपको समझ में आ गया होगा। ना थोड़ा बहुत देखेंगे हम कैसे एच टी एम एल पेजेस कैसे यहाँ पे सर्व किए जाते हैं, वो मैं आपको आगे सिखाने वाला हूँ। उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको दिखाऊंगा मोंगो डी बी में कैसे हम मोंगो डी बी के साथ यहाँ पे कम्युनिकेट करते हैं, ताकि हम थोड़े से बेसिक क्रड ऑपरेशंस यहाँ पे परफॉर्म कर सकें यूजिंग मोंगो डी बी। नाउ देखेंगे basics of the Mongo D B. तो यहाँ पे मोंगो डी बी को हम Install करेंगे node जे एस एप्लीकेशन से, अपने express js एप्लीकेशन से। मोंगो डी बी को कनेक्ट करने के लिए हम एक थर्ड पार्टी पैकेज का यूज़ करेंगे जिसका नाम है मोंगूज। लेकिन उसको यूज़ करने के पहले आपको मोंगो डी बी सर्वर Install करना पड़ेगा अपने सिस्टम में लोकली। तो आइए उसको Install करते हैं। आपको यहाँ पे सिंपली लिखना है मोंगो डी बी सर्वर। यहाँ पे मोंगो डी बी कम्युनिटी सर्वर आपको मिल जाएगा। ये रहा second link Mongo D B community download. इस पर आप क्लिक करोगे तो सिंपली आपको यहाँ पे डाउनलोड के ऑप्शन मिल जाते हैं आपके सिस्टम के हिसाब से। मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म है वो विंडोज़ ऑटोमेटिक यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। हो गया, डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे एंड then मोंगो डी बी का जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब मोंगो डी बी को डाउनलोड होने देते हैं, तब तक मोंगो डी बी का एक और सॉफ्टवेयर है मोंगो डी बी कंपास, जिसमें हम डेटा को देख सकते हैं। ये मोंगो डी बी सर्वर है, लेकिन हमारे पास होगा एक मोंगो डी बी कंपास जिसमें हम इस डेटा को देख पाएंगे कलेक्शन डॉक्यूमेंट्स के फॉर्म में। तो डाउनलोड करेंगे मोंगो डी बी कंपास। आपको सिंपली लिखना है गूगल पे मोंगो डी बी कंपास और सिंपली फर्स्ट ही लिंक यहाँ पे मिलेगा Mongo D B Compass product slash Compass. Try it now पे क्लिक करेंगे एंड देन इसको डाउनलोड कर लेंगे।
सेम प्रोसेस है, यहाँ पे हमारा जो ओ एस है वो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये सेलेक्ट हो गया विंडोज़ एंड then click करेंगे। यहाँ पे हम जिप ना सेलेक्ट करके हम यूज़ करेंगे M S I installer and then click करेंगे डाउनलोड पे। तो मोंगोडीबी का जो कंपास इंस्टॉलेशन है डाउनलोडिंग है, वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। Now install करेंगे मोंगोडीबी। तो मोंगोडीबी का जो सेटअप है उस पर हम क्लिक करके इसका इंस्टॉलेशन स्टार्ट करेंगे। एंड यहाँ पे आ गया welcome to MongoDB. Click करेंगे नेक्स्ट पे, एक्सेप्ट करेंगे the agreement, then complete setup चाहिए हमको। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना run service as a network service user and then इसको यहाँ पे Install करेंगे। ओके, यहाँ पे आपको क्या करना है, install MongoDB as a service. Service मतलब ये बैकग्राउंड में चलता रहेगा, ये क्लोज नहीं होगा। जैसे आप सिस्टम अपना स्टार्ट करते हो स्टार्ट हो जाता है। Install मोंगोडीबी कंपास, तो मैं इसको अनटिक करूँगा क्योंकि मैंने मोंगोडीबी कंपास अलग से डाउनलोड किया है, तो अलग से मैं उसको Install कर लूँगा। Then click करेंगे नेक्स्ट पे, then click करेंगे Install पे। तो इस तरह से जो मोंगोडीबी सर्वर है, कम्युनिटी सर्वर, वो आपके सिस्टम में Install हो जाएगा। ना मोंगोडीबी Install हो चुका है, फिनिश करेंगे। अब हम मोंगोडीबी कंपास Install कर सकते हैं, तो उसको हम ओपन करेंगे, then करेंगे क्लिक नेक्स्ट पे, next next and then install. तो जब मैंने मोंगोडीबी Install किया तो मैंने उसको रन एज अ सर्विस किया, मतलब वो बैकग्राउंड में स्टार्ट हो गया होगा, रन होने लगा होगा। तो उसको हम चेक करने के लिए अपने अगर विंडोज़ सिस्टम में यूज़ कर रहा हूँ तो उसके हम कैसे यूज़ कर चेक कर सकते हैं, सर्विसेज में जाके देख सकते हैं कि हमारी जो मोंगोडीबी सर्विस है वो यहाँ पे रन हो रही है या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैंने सिंपली रन बटन पे क्लिक किया, स्टार्ट बटन पे, एंड then services type करके एंटर प्रेस किया। तो ये सारी सर्विसेज जो कि रन हो रही हैं। यहाँ पे मैं टाइप करूँगा मोंगो, तो यहाँ पे आप देखोगे मोंगोडीबी सर्वर रनिंग है। अगर ये रनिंग में नहीं होता है तो आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर सकते हो, राइट क्लिक करके। ओके, तो ये रनिंग है। ऑटोमेटिक का मतलब ये कि जैसे ही आप स्टार्ट करोगे अपना सिस्टम, ये ऑटोमेटिक रन होने लगेगा स्टार्ट होते ही। ओके, तो ये एज अ सर्विस अभी रनिंग हो रहा है। अगर रनिंग नहीं है तो आप राइट क्लिक करके इसको रन कर दीजिए। राइट, इसको हम करेंगे क्लोज। यहाँ पे मोंगोडीबी कंपास Install हो चुका है, क्लिक करेंगे फिनिश। Now MongoDB में जो डेटा हम सेव कर रहे हैं सर्वर में, उसको हम अपने कंपास के थ्रू अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, देख सकते हैं डेटा है कि नहीं। तो एक बार उसको देखते हैं। यहाँ पे हम रन करेंगे मोंगोडीबी कंपास को, ये रहा जो कि Install हम कर चुके हैं। ओपन करेंगे और यहाँ से ट्राई करते हैं कुछ डेटा इंसर्ट करने का, कुछ डेटाबेस क्रिएट करेंगे कलेक्शन, कि मोंगोडीबी में डेटा किस तरह से हम यहाँ पे स्टोर करते हैं उसको पहले समझेंगे और फिर बाद में हम देखेंगे node js application से उसको कैसे हम यहाँ पे डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो मोंगोडीबी कंपास यहाँ पे ओपन हो गया है। न्यू कनेक्शन चाहिए हमको, यहाँ पे हम करेंगे fill collection, fill in connection field individually, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डालना लोकल होस्ट, राइट लोकली मेरा चल रहा है क्योंकि वो पोर्ट आपका ये डिफ़ॉल्ट है, ऑथेंटिकेशन नन है, कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है। कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अगर मोंगोडीबी सर्वर Install है, रनिंग है, तो ये कनेक्ट हो जाएगा आपके मोंगोडीबी सर्वर से। यहाँ पे हमें पूरा डेटा दिख रहा है, हमारे पास कुछ डेटाबेस हैं, एडमिन कॉन्फिग लोकल, ये हमारे पास पहले से जो डेटाबेस बने हुए हैं। तो क्रिएट करते हैं नया डेटाबेस, क्लिक करेंगे नए डेटाबेस पे, क्रिएट न्यू डेटाबेस। डेटाबेस का नाम मुझे क्या देना है, तो फॉर एग्जांपल मैंने इस डेटाबेस का नाम दिया स्टूडेंट्स डीबी Students D B and then collection का नाम, कोई एक कलेक्शन। फॉर एग्जांपल अगर आपने माई एस क्यू एल पे काम किया तो हमारे पास डेटाबेस में टेबल होती है, तो मोंगो डी बी में टेबल के टेबल को हम अगर बात करें, टेबल को हम क्या बोलेंगे मोंगो डी बी में, तो हम उसको बोलते हैं कलेक्शन। तो स्टूडेंट डी बी में एक टेबल मैं चाहता हूँ कलेक्शन स्टूडेंट्स नाम का, जिसको मैं कहूँगा कलेक्शन। तो स्टूडेंट नाम का मैंने कलेक्शन क्रिएट किया एंड then इसके बाद क्रिएट करेंगे क्रिएट डेटाबेस। तो यहाँ पे स्टूडेंट डीबी क्रिएट हो गया है जिसके अंदर स्टूडेंट्स नाम का कलेक्शन है और इस स्टूडेंट्स नाम के कलेक्शन के अंदर मैं डेटा इंसर्ट कर सकता हूँ। तो डेटा इंसर्ट कैसे करेंगे, यहाँ पे हमने कहा ऐड डेटा इंसर्ट डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे मैं डॉक्यूमेंट इंसर्ट कर सकता हूँ, आईडी ऑटो जनरेटेड है, कॉमा करके एक नया डेटा ऐड करेंगे। मैंने कहा नेम, नेम का वैल्यू देना है मुझे, मैंने लिखा वीरेंद्र। कॉमा करके दूसरा वैल्यू इंसर्ट करेंगे, मैंने कहा एज, एज का वैल्यू देना है मुझे 23। तो इस तरह से मैं की वैल्यू पेयर में डेटा इंसर्ट करता हूँ। Then हमने कहा इंसर्ट, तो यहाँ पे एक जो ऑब्जेक्ट है वो इंसर्ट हो चुका है। तो यही सेम काम हमें अब करना है node JS एप्लीकेशन से। अगर आपको अपडेट करना है तो यहाँ से आप डायरेक्टली इस पर राइट क्लिक करके, डबल क्लिक करके इसको आप अपडेट कर सकते हो एंड then update. अगर इसे डिलीट करना है तो आप सिंपली डिलीट बटन में क्लिक करके इसको डिलीट कर सकते हो। तो इस तरह से हम यहाँ पे काम करते हैं मोंगो डीबी में। मैं कलेक्शन को भी डिलीट करना चाहता हूँ तो डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे, टाइप करेंगे student DB and then drop collection, drop database. तो इस तरह से वो मैंने डेटाबेस ही डिलीट कर दिया। तो ये तो था कि हम मैनुअली कंपास से कैसे डेटा इंसर्ट कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं। नाउ देखेंगे नेक्स्ट स्टेप में कि मोंगो डीबी को हम अपने JavaScript से कैसे डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं, कैसे अपने express J S, node J S application उसको कनेक्ट कर सकते हैं। Now mongoose पे हमको अगर काम करना है, mongoose क्या है, mongoose एक पैकेज है, थर्ड पार्टी पैकेज, उसको हम Install करेंगे और उसकी हेल्प से मोंगो डीबी से आ, मैं डेटा को इंसर्ट करेंगे, डिलीट करेंगे, अपडेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो four underscore A P I है मैंने यहाँ पे express के अंदर बनाया हुआ है जो कि, तो एक काम करते हैं, इसको हम express से नहीं रिलेट करते, इसको अलग से क्रिएट करेंगे। सिंपली मैं Vscode को बंद कर देता हूँ एंड विजुअल स्टूडियो कोड को फिर से ओपन करूँगा अपने, अपने रिपोजिटरी में, जो कि मेरा मेन फोल्डर है। ओके, वहाँ पे हम एक और अलग से फोल्डर क्रिएट करके मोंगो डीबी से रिलेटेड यहाँ पे आ, कोड करेंगे। तो ये आ गया हमारा सारा कोड। यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि जो six underscore express J S है ये तो ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पे बाहर एक और फोल्डर नया क्रिएट करना चाहता हूँ। इस फोल्डर को मैं बोल देता हूँ zero seven underscore zero seven underscore Mongo D B, Mongo D B, okay, Mongo D B, या फिर हम इसको कह देते हैं zero seven underscore mongoose, mongoose. Now zero seven underscore mongoose के अंदर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ। इस फाइल का नाम है index dot J S, index dot J S. इस इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर हम सारा कोड करेंगे। तो मुझे यहाँ पे पहले Install करना है पहले मुझे यहाँ पे Install करना है mongoose ताकि मैं यूज़ कर सकूँ। तो मोंगो डीबी पे राइट क्लिक करके मैं ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल करूँगा, तो इस तरह से ये ओपन हो जाएगा ये करंट फोल्डर मेरे इस फोल्डर में। नाउ यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पे मुझे Install करना है mongoose। पहले हमें प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैंने कहा N P M init and then hyphen hyphen yes के साथ मैं इसको क्रिएट करना चाहता हूँ। तो एक पैकेज डॉट जेसॉन क्रिएट हो चुका है। Install करेंगे mongoose, N P M install mongoose. So यहाँ पे मैंने Install किया mongoose का जो लेटेस्ट वर्जन है वो मैंने यहाँ पे Install किया। अगर आप मोंगो डी, अगर आपके पास node js का टेन वर्जन है तो आप mongoose five install करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इनकम्पेटिबिलिटी इशू हो सकता है अगर आप कोई लेटेस्ट मोंगो node js के को यूज़ नहीं कर रहे हैं तो। मेरे पास कौन सा node js version है वो मैं आपको दिखाता हूँ एक बारी। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा node हाइफन we, तो इससे मुझे पता चलेगा मेरे पास फोर्टीन है, इसलिए मैं लेटेस्ट वाला जो मोंगो डीबी है वो यहाँ पे Install कर रहा हूँ। तो मोंगो डीबी जो mongoose है वो यहाँ पे Install हो चुका है। Now file को रन कर लेते हैं। तो फाइल को रन नहीं करते, बाद में करेंगे। Now index dot J S है मेरे पास, इसके अंदर mongoose यहाँ पे Install हो चुका है। Now mongoose को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना होता है, सबसे पहले तो हम उसे लोड करना है। मैंने कहा mongoose is equals to, हमने यहाँ पे लिखा रिक्वायर एंड then आपके पैकेज का नाम जो कि है mongoose। Now mongoose के पास एक फंक्शन होता है mongoose dot connect, mongoose dot connect. इस कनेक्ट को देना होता है एक यूआरएल जो कि होता है आपका कनेक्शन यूआरएल। तो कनेक्शन यूआरएल आपको कहाँ से मिलेगा, तो आप सिंपली इसके डॉक्यूमेंटेशन में जाके देख सकते हो मोंगो डीबी के कि इसका कनेक्शन यूआरएल क्या होता है। तो सबसे आसान तरीका है आप चले जाइए mongoose के डॉक्यूमेंटेशन में, mongoose npm। यहाँ पे फर्स्ट ही लिंक मिलेगा mongoose N P M J S dot com का, दूसरा लिंक है mongoose J S dot com. तो मैं mongoose J S का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे मैं विजिट करना चाहूँगा। तो ये आ चुके हैं हम। यहाँ पे क्विक स्टार्ट गाइड पे क्लिक करेंगे तो क्विक स्टार्ट में आपको ये पेज मिलता है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये रहा कनेक्शन यूआरएल, ओके। आ, या फिर आप सिंपली mongoose के आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये आपको मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्ट में आपको मिल जाता है ये यूआरएल। तो इस यूआरएल को मैं कॉपी करूँगा ऑन then code में आएंगे और उसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे आप MongoDB colon slash slash local host, क्योंकि आपके लोकली चल रहा है। इसके बाद है आपके डीबी का नाम, तो मैं इसको कह देता हूँ test dash D B, test dash D B. तो ये आपके कनेक्ट हो जाएगा मोंगो डीबी सर्वर में और मोंगो डीबी सर्वर में ये डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा। नाउ अब हमें क्या करना है, जैसे ये कनेक्ट होता है तो ये हमको रिटर्न करता है एक प्रॉमिस। तो जैसे ही प्रॉमिस रिटर्न करेगा मैं इस पर then call करके एक कॉल बैक पास करूँगा, तो ये कॉल बैक रन होगा अगर आपका मोंगो डीबी कनेक्ट हो गया तो। तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log and then यहाँ पे मैंने लिखा कनेक्टेड। अगर ये कनेक्ट नहीं होता, कोई एरर आ जाती है तो यहाँ पे कैच चलेगा। मैंने कहा कैच और इसमें मुझे मिलेगा एक एरर और मैं यहाँ पे सिंपली कंसोल डॉट लॉग का यूज़ करना चाहूँगा। मैंने यहाँ पे लिखा एरर इन कनेक्टिंग।
एरर वाइल कनेक्टिंग, ठीक है। तो ये मैंने लिखा, तो यहाँ पे एरर आया तो ये पता चलेगा, कनेक्ट हुआ तो ये। ओके, नाउ रन करते हैं अपने इंडेक्स डॉट जे एस को। मोंगूस पे राइट क्लिक करेंगे, ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा नोडमॉन का, मैं यूज़ कर लेता हूँ नोडमॉन इंडेक्स डॉट जे एस। तो जब भी मैं फाइल सेव करूँगा नोडमॉन रन होगा। तो यहाँ पे क्या आया, कनेक्टेड, मतलब कि मोंगोडीबी कनेक्ट हो चुका है। तो एक काम करते हैं, जो हमारा पोर्ट नंबर उसको इनवैलिड कर देता हूँ मैं, वन सेवन की जगह वन एट कर देता हूँ, क्योंकि मेरा मोंगोडीबी उस पोर्ट पर रन हो रहा था, अब मैंने गलत पोर्ट दे दिया। अगर मैं अब इस फाइल को रन करता हूँ तो यहाँ पे एरर आनी चाहिए कि मोंगोडीबी कनेक्ट नहीं हुआ। ओके, तो यहाँ पे कैच ब्लॉक चलना चाहिए। तो यहाँ पे मुझे मैसेज दिखेगा एरर वाइल कनेक्टिंग, क्योंकि जो मैंने पोर्ट है वो यहाँ पे रॉन्ग पोर्ट यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। थोड़ा सा टाइम ले सकता है एरर आने में, क्योंकि ये जैसी एरर आती है तो मोंगोडीबी बार बार ट्राई करता है इंटरनली कनेक्ट हो सके, नहीं होता है तो फिर एक टाइम बाद कुछ मिली सेकेंड्स बाद ये हमको एरर थ्रो कर देता है। तो यहाँ पे एरर मैसेज प्रिंट हो गया है, मैंने वीडियो को पॉज किया हुआ था, तो करीब मुझे दस सेकंड का टाइम लगा, तो दस सेकंड बाद ये मैसेज आया। तो मैंने बताया कि जब कनेक्शन नहीं होता तो बार बार वो ट्राई करता है इंटरनली, तो अगर नहीं हो पाता तो फिर फाइनली यहाँ पे एरर मैसेज मुझे मिल गया। नाउ पोर्ट को अब सही कर देते हैं और फिर देखते हैं कि कनेक्ट होता कि नहीं। जैसे कनेक्ट होता है कनेक्शन का मैसेज तुरंत आ गया। तो ये था बेसिक कि हमने मोंगोडीबी को कैसे कनेक्ट किया। कनेक्शन क्रिएट हो गया है, अब हमें डेटा इंसर्ट करना है। डेटा इंसर्ट करने का क्या तरीका होता है वो हम देखेंगे। नाउ जब आपको कोई डेटा क्रिएट करना है, जो डेटा आपको सेव करना है, तो आप बनाते हो पहले एक स्कीमा। स्कीमा क्या होता है, एक तरह का आपका टेम्पलेट होता है, एक तरह का ढांचा कि हमारा जो टेबल है, हमारा जो कलेक्शन है, कलेक्शन के अंदर जो एक ऑब्जेक्ट होगा, एक डॉक्यूमेंट, उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होंगी वो हम डिफाइन करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है एडमिन, मान लीजिए एडमिन के अंदर कुछ भी नहीं है, कॉन्फिग लोकल कुछ भी नहीं, हाँ स्टार्टअप लॉग। तो अगर मैं बात करता हूँ स्टार्टअप लॉग के बारे में, तो इसका जो एक डॉक्यूमेंट है, एक ऑब्जेक्ट है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, तो यहाँ पे देखोगे इसमें की है होस्ट नेम, स्टार्ट टाइम है जो कि डेट टाइप का है, स्टार्ट लोकल टाइम है जिसमें अगेन डेट है लेकिन वो स्ट्रिंग के फॉर्म में है, होस्ट नेम भी एक स्ट्रिंग है, आईडी एक स्ट्रिंग है, ओके, और यहाँ पे पीआईडी एक नंबर है, ओके। तो इस तरह से मैं बताता हूँ कि कौन सा की कौन से टाइप का है, तो इसको मैं कहता हूँ स्कीमा। एंड then schema बनाने के बाद हम डेटा को सेव करते हैं। स्कीमा से पता चलता है मोंगोडीबी को, मोंगूस को कि कैसे डेटा को मैप करना है एक ऑब्जेक्ट के साथ। तो स्कीमा कैसे क्रिएट किया जाता है वो देख लेते हैं। बहुत सिंपल है। यहाँ पे हमारे पास एक क्लास है मोंगूस के पास, मैंने लिखा कॉन्स्ट, क्लास का नाम क्या है तो मैं दिखा देता हूँ। मैंने कहा मोंगूस, मोंगूस के अंदर एक क्लास है जिसका मैं डिस्ट्रक्ट कर रहा हूँ। डिस्ट्रक्ट करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ इस सिंटेक्स का, curly brackets and then schema. तो ये स्कीमा क्लास है, इसकी हेल्प से हम एक स्कीमा बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने बना दिया, मान लीजिए मुझे आ, कुछ डेटा ऐड करना है, जैसे टू डू, ठीक है, मुझे टू डू का एक डेटा ऐड करना है कि मुझे क्या करना है, तो मैं ऐड कर दूंगा टाइटल, डिस्क्रिप्शन एंड बस सिंपली टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन आपको क्या करना है वो काम। तो मैंने मान लीजिए बनाया यहाँ पे टू डू स्कीमा।
टू डू स्कीमा बनाया, कौन टू do schema. ना स्कीमा बनाने के लिए हम इस न्यू स्कीमा, इस ऑब्जेक्ट बनाएंगे, इस स्कीमा का ये ऑब्जेक्ट बनाया, इसको हमें पास करना है एक ऑब्जेक्ट। यहाँ पे हम बताएंगे वैल्यूज़ कौन से टाइप की होंगी, उसका की क्या होगा। तो जैसे मैंने बताया पहला की मेरा टाइटल होना चाहिए और वो होगा स्ट्रिंग टाइप का, राइट। तो ये हो गया स्ट्रिंग। ना दूसरा होगा यहाँ पे मैंने कहा डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन का टाइप क्या होगा, स्ट्रिंग होगा। तो अगर आपको नहीं पता है कि कौन कौन से टाइप्स हम यूज़ कर सकते हैं तो इस स्कीमा के अंदर होते हैं टाइप्स सारे। तो इस स्कीमा के अंदर टाइप्स, तो मैं कह देता हूँ कॉन्स्ट इज इक्वल्स टू, मैंने लिखा स्कीमा, और यहाँ पे स्कीमा के अंदर से मैं डिस्ट्रक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे टाइप्स को, तो ये आ गया टाइप्स। इस टाइप्स के अंदर से भी मैं कुछ कुछ डिस्ट्रक्ट कर सकता हूँ सारे टाइप्स। तो मैंने लिखा यहाँ पे const is equals to types, और टाइप्स के अंदर क्या क्या है वो मुझे कैसे पता चलेगा। मैंने कहा स्ट्रिंग है, हमने लिखा नंबर है, एरे है, तो ऐसे बहुत सारी टाइप्स हैं यहाँ पे, आप इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन को रीड कर सकते हैं। तो ये जो स्ट्रिंग है ये इस स्ट्रिंग का यूज़ करेंगे, ये आ गया स्ट्रिंग। तो टाइटल स्ट्रिंग है, डिस्क्रिप्शन स्ट्रिंग है, राइट। इसका प्रायोरिटी मुझे सेट करना मान लीजिए, तो मैंने इसका लिख दिया priority, priority is equals to, priority क्या हो सकता है, प्रायोरिटी एक नंबर टाइप का होगा, तो मैंने नंबर इंपोर्ट किया है, तो यहाँ पे हम बता देंगे कि ये नंबर टाइप का है। तो इस तरह से मैंने एक स्कीमा क्रिएट कर दिया। ना स्कीमा क्रिएट हो गया। हम कोई भी जब ऑब्जेक्ट सेव करते हैं तो एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, तो ये तो स्कीमा ऑब्जेक्ट है। तो हम जो क्रिएट करेंगे अब उसको हम कहेंगे मॉडल। तो मॉडल क्रिएट करेंगे तो मैंने कहा const to do is equals to mongoose dot model. अब ये एक्चुअल हमको एक क्लास रिटर्न कर देगा यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे पास करूँगा टू डू कि आप किस नाम से अपना कलेक्शन क्रिएट करना चाहते हो और उसके लिए कौन सा स्कीमा है, तो ये हमने दे दिया टू डू स्कीमा। अब ये एक टू डू क्लास हमको मिल गया है, आ, क्लास बोल सकते हैं, फंक्शन क्या है इसके ऊपर हम प्रिंट करके देखते हैं आखिर में ये है क्या। तो मैंने कहा console dot log and then हमने यहाँ पे टू डू को प्रिंट किया। इसको मैं एक न्यू कीवर्ड की हेल्प से इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकता हूँ इस टू डू का। तो ये एक मॉडल है, राइट। तो यहाँ पे कनेक्शन क्रिएट हो गया एंड देन यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए टू डू. देखते हैं तो यहाँ पे देखो मॉडल ऑफ टू डू यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। ओके, टाइप ऑफ मॉडल देखें क्या है ये, तो सिंपली एक ऑब्जेक्ट होगा टाइप ऑफ टू डू। तो यहाँ पे आया फंक्शन। ओके, तो JavaScript में हम फंक्शन को भी न्यू कीवर्ड के साथ इन्वोक कर सकते हैं, उससे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाता है, लाइक। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को कॉल करेंगे यूजिंग न्यू कीवर्ड। तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट, एक टू डू मुझे क्रिएट करना है जिसका ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट करूँगा, मैंने कहा टू डू, ये मैंने क्रिएट कर दिया एक नया ऑब्जेक्ट टू डू का। प्रिंट करके देखते हैं इसको कंसोल पे क्या है ये टू डू ऑब्जेक्ट। मैंने कहा console dot log and then इस टू डू को हमने प्रिंट किया। तो ये एक फंक्शन था जिसको मैंने न्यू कीवर्ड के साथ इन्वोक किया और ये इस टू डू का एक ऑब्जेक्ट होगा जिसके अंदर यहाँ पे एक आईडी आ चुका है, मतलब कि एक ऑब्जेक्ट है जिसका एक ऑब्जेक्ट आईडी यहाँ पे ऑटोमेटिक सेट हो गया। अब इसमें मुझे कुछ कुछ वैल्यू सेट करनी है, तो उसको मैं पास करूँगा title. Title is equals to, मैंने यहाँ पे लिखा टेक ब्रेकफास्ट, मेरा ये टाइटल है, डिस्क्रिप्शन Description is equals to something. Okay, तो इस तरह से मैंने एक टू डू ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, लेकिन अभी मैंने टू डू ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, इस टू डू ऑब्जेक्ट को सेव नहीं किया है। तो टू डू ऑब्जेक्ट को सेव करने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे to do dot save, to do dot save. Save हमको एक प्रॉमिस रिटर्न करेगा, तो प्रॉमिस को हम कहेंगे देन. तो जैसे ही मुझे रिजल्ट मिलता है, ये देन फंक्शन कॉल होगा एक कॉल बैक के साथ। इस कॉल बैक को जो सेव किया हुआ टू डू है वो मिल जाएगा, जो भी रिजल्ट है वो यहाँ पे मिलेगा। देन हमने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे हमने प्रिंट किया रिजल्ट। ओके, तो ये टू डू जो है आपके डेटाबेस में सेव हो जाएगा। यहाँ पे ये सेव हो चुका है, टाइटल डिस्क्रिप्शन सारी चीज़ें आ चुकी हैं। ये ना उसको मैं मोंगोडीबी कंपास में चेक कर सकता हूँ। यहाँ पे रिफ्रेश बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक टेस्ट डीबी ऐड हो गया है। इसके अंदर एक कलेक्शन है to dos. To dos collection के अंदर यहाँ पे ये देख सकते हो एक डेटा हमने टेक ब्रेकफास्ट ऐड किया है अपने मोंगोडीबी से, सॉरी node js से, मतलब कि JavaScript की हेल्प से हमने यहाँ पे मोंगोडीबी में डेटा इंसर्ट किया है। डेटा सेव करने के लिए मेरे पास एक और मेथड है, न्यू टू डू की हेल्प से हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया, देन उसको सेव किया। तो ऐसा ना करके मेरे पास एक डायरेक्टली मेथड भी है उसका मैं यूज़ कर सकता हूँ, तो मैं इसको भी कमेंट कर देता हूँ। यहाँ पे ऐड करते हैं एक नया मेथड। तो जो हमारे पास टू डू मॉडल है उसकी हेल्प से मैं क्रिएट कर सकता हूँ। इस पर क्रिएट फंक्शन है उसको मैं कॉल करूँगा। इस क्रिएट फंक्शन को मैं एक एरे या फिर एक सिंगल ऑब्जेक्ट पास कर सकता हूँ। तो लेट्स पास एन ऑब्जेक्ट और लेट्स पास एन एरे, और एरे के अंदर मैं मल्टीपल टू डूज क्रिएट कर रहा हूँ। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करूँगा एंड देन इसको मैंने मल्टीपल कॉपीज़ क्रिएट किए। Okay, take breakfast, take okay, ये मैंने कुछ टू डूज क्रिएट किए। लास्ट में ये हमको प्रॉमिस रिटर्न करता है। प्रॉमिस में हमको मिलेंगे सारे टू डूज जो भी सेव हुए हैं, एंड देन ये सारे टू डूज को मैं कंसोल पे लॉग करना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा console dot log and then to dos. Save किया, कंसोल पे रीस्टार्ट हुआ, ये फंक्शन रन होगा, कॉल होगा, यहाँ पे क्रिएट हो गए हैं सारे टू डूज। यहाँ पे आप देख सकते हो ये आ गए हैं सारे टू डूज। इसको हम मोंगोडीबी कंपास में जाके चेक कर सकते हैं। डेटाबेस को रिफ्रेश करेंगे, ये आ गया take breakfast, take lunch, do homework, code in JavaScript and learn DS. तो इस तरह से मैंने मल्टीपल टू डूज यहाँ पे ऐड कर दिए। तो ये था एक दूसरा मेथड क्रिएट, जिसकी हेल्प से हम यहाँ पे टू डूज को क्रिएट कर सकते हैं। आप यहाँ पे एरे की जगह पे एक सिंगल ऑब्जेक्ट भी पास कर सकते हो, राइट। इसको कर देते हैं कमेंट एंड देन देखते हैं कि हम टू डूज को आप कैसे डेटाबेस से फैच कर सकते हैं। नाउ देखेंगे कि कैसे हम डेटाबेस से अपने मोंगोडीबी से कैसे डेटा को रीड कर सकते हैं। तो लास्ट जो सेक्शन था हमने उसमें सीखा कि हम कैसे एक कनेक्शन क्रिएट करते हैं। यहाँ पे हमने कनेक्शन क्रिएट किया, कनेक्शन क्रिएट हुआ तो प्रिंट हुआ कनेक्टेड, अगर कोई एरर आई तो प्रिंट हुआ एरर वाइल कनेक्टिंग। एक हमने स्कीमा क्रिएट किया। स्कीमा क्या होता है, एक टेम्पलेट होता है कि हमारा जो डेटा है, हमारा जो सिंगल ऑब्जेक्ट है वो डेटाबेस में कैसा दिखने वाला है। तो हमारा टू डू स्कीमा था वो उसमें होगा टाइटल, डिस्क्रिप्शन और प्रायोरिटी, हमने उसके टाइप डिफाइन किए। देन यहाँ पे हमने एक मॉडल बनाया, तो ये तो एक टेम्पलेट था, ये एक स्कीमा है। स्कीमा को हमने कन्वर्ट किया एक मॉडल में, ऑब्जेक्ट में। नाउ इस क्लास, एक तरह से हम इसको कह सकते हैं क्लास हमको मिल गया। नाउ इस क्लास का हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, देन उसको सेव कर सकते हैं। उसके अंदर कुछ मेथड्स होती है, जैसे कि सेव मेथड।
तो यूजिंग सेव हमने एक ऑब्जेक्ट सेव किया ऑब्जेक्ट बना के एंड then एक टू डू करके एक यहाँ पे एक स्टैटिक मेथड है। इस स्टैटिक फ़ंक्शन को हमने क्रिएट को कॉल किया, क्रिएट को हम एक एरे या फिर सिंगल ऑब्जेक्ट पास करके भी टू डू को क्रिएट कर सकते हैं अपने डेटाबेस में। नाउ नेक्स्ट हमें यहाँ पे सीखना है कि हम कैसे अपने डेटाबेस में जो हमने डेटा सेव किया हुआ है, जो हमें मोंगोडीबी में दिख रहा है यहाँ पे, ये रहा मेरा डेटाबेस, मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। परफेक्ट, तो ये हो गया है कनेक्ट। तो यहाँ पे मेरा जो डेटाबेस का नाम है वो है टेस्ट अंडर स्कोर डी बी। तो ये रहा test underscore D B. Test underscore D B के अंदर है टू डूज, टू डूज नाम का एक कलेक्शन। तो इस कलेक्शन में ये डेटा है, इसे हमें रीड करना है यूजिंग JavaScript. तो यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास जो टू डू मॉडल है, इस मॉडल की हेल्प से हम इसको रीड करेंगे। यहाँ पे मैं लिखूंगा टू डू डॉट रीड करने के लिए हमारे पास फाइंड, जैसे गेट ऑल मेथड होती है वैसे गेट करके हम क्रिएट करते हैं। इसमें सारे गेट को आप रिमूव करके कर दो फाइंड, तो वैसे ही फाइंड मतलब कि सारे ऑब्जेक्ट, फाइंड वन मतलब कि एक ऑब्जेक्ट आप कंडीशन पास करोगे, फाइंड बाय आईडी मतलब कि आप किसी ऑब्जेक्ट की आईडी पास करो, उस आईडी वाला ऑब्जेक्ट आपको मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारी मेथड्स हैं। अभी देखते हैं हम टू डू डॉट फाइंड, तो क्या करेगा, सारे ऑब्जेक्ट जितने भी ऑब्जेक्ट हैं आपके टू डू कलेक्शन के अंदर वो सारे ऑब्जेक्ट मुझे रिटर्न करेगा। ना ये जो फाइंड मेथड है ये हमको एक कलेक्शन, एक प्रॉमिस रिटर्न करता है, तो उस प्रॉमिस पे मैं कॉल करूंगा देन, इस देन को मिलेगा जो भी इवेंचुअल जो भी रिजल्ट है वो, तो मुझे रिजल्ट में मिलने वाले हैं सारे टू डूज। तो ये हमने एक एरो फंक्शन पास किया, जिस एरो फंक्शन के अंदर ये जो मेथड है, ये फाइंड मेथड, वो यहाँ पे टू डू पास कर देगा। तो हमें सारे टू डू मिल चुके हैं इस कॉल बैक में। नाउ इस कॉल बैक के अंदर मैं लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग, ये मेरे को मिल गए हैं सारे टू डूज, राइट। नाउ इस कोड को रन करते हैं और देखते हैं। तो इंडेक्स डॉट जे एस पे मैं राइट क्लिक करूंगा and open integrated terminal, and then मैं इसको रन करूंगा यूजिंग node मॉन। तो मैंने यहाँ पे लिखा node mon index dot J S. तो यहाँ पे स्टार्ट हुआ हमारा node एप्लीकेशन, और यहाँ पे आप देख सकते हो ये एप्लीकेशन कनेक्ट हो गया। सारे जो भी, आ, जो भी डेटा था वो मुझे यहाँ पे मिल चुका है, राइट। तो यहाँ पे मेरे पास कितने ऑब्जेक्ट आए हैं, एक take breakfast, take lunch, do homework, code and J S, learn D S. ये कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं जो मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं। परफेक्ट है। नाउ फर्स्ट वाला है टेक ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट की स्पेलिंग गलत है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं अपने मोंगो डीबी का जो मोंगो डीबी कंपास है यहाँ से मैं इसकी स्पेलिंग चेंज कर देता हूँ, ठीक है। आ, मैंने यहाँ पे लिखा ब्रेकफास्ट, ये आ गया। तो इससे क्या होगा, एक यहाँ पे कंफर्मेशन मिलेगा कि हाँ ये जो डेटा है ये यहीं से आ रहा है। ओके, तो अगेन मैं इस पर कंट्रोल एस प्रेस करूँगा तो अभी आप देखोगे कि ब्रेकफास्ट की जो स्पेलिंग है वो चेंज हो गई होगी, क्योंकि मैंने मोंगोडीबी कंपास से इसको चेंज किया है और ये डेटा वहीं से आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे आप देखो, ओके क्या प्रॉब्लम है, ये रहा। तो यहाँ पे हमारे पास डेटा आ चुका है। तो इस तरह से मैं सारे ऑब्जेक्ट जितने भी मेरे कलेक्शन में हैं वो मैं रीड करता हूँ। नाउ इस फाइंड को हम कंडीशन दे सकते हैं कि आप इसमें से कौन सा ऑब्जेक्ट चाहते हो। अच्छा, मुझे वो ऑब्जेक्ट चाहिए जिसका डिस्क्रिप्शन समथिंग है, या फिर मुझे वो ऑब्जेक्ट चाहिए जिसका टाइटल टेक ब्रेकफास्ट। तो सिंगल ऑब्जेक्ट आप कैसे फाइंड करोगे कंडीशन लगा के, देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
सो नाउ मैंने यहाँ पे टर्मिनल को राइट में मूव कर दिया ताकि हम आउटपुट अच्छे से देख सकें। यहाँ पे हम देखेंगे कंडीशनली कैसे हम डेटा ला सकते हैं। तो अभी मैं जब कहता हूँ टू डू डॉट फाइंड तो ये सारे टू डू जितने भी हैं उस कलेक्शन में वो सारे मुझे ला के दे देता है। लेकिन अब मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कंडीशन मुझे एक लगानी है कि मुझे सारे टू डू नहीं चाहिए जिसका डिस्क्रिप्शन या फिर जिसका जो टाइटल है वो टेक ब्रेकफास्ट है, ये वाला मुझको चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूँगा टू डू हमारे मॉडल का नाम, एंड then हम यहाँ पे कहेंगे to do dot find. Find को हम पास करेंगे एक ऑब्जेक्ट जो कि होगा हमारा फिल्टर ऑब्जेक्ट। यहाँ पे मैंने इसको पास कर दिया एक ऑब्जेक्ट। अब आप बताओगे कि मुझे क्या है जो कि फिल्टर करना, तो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि मुझे वो वाला ऑब्जेक्ट चाहिए जिसका टाइटल टेक ब्रेकफास्ट है। तो ये आ गया। तो टू डू डॉट फाइंड वो ऑब्जेक्ट फाइंड करो जिसका जो टाइटल है वो टेक ब्रेकफास्ट है। तो ये भी हमको एक प्रॉमिस रिटर्न करेगा जिस पे मैंने देन कॉल किया। ये मुझे वो सारे टू डूज देगा, अगर एक से ज़्यादा है तो मैंने इसे लिखा टू डूज, मुझे सारे टू डूज मिलेंगे। मैंने यहाँ पे लिखा console dot log and then इस टू डूज को हम प्रिंट करेंगे। सेव किया तो यहाँ पे आप देखोगे एप्लीकेशन रीलोड हो रहा है, ये रहा रीलोड हुआ, एंड देन अगेन ये रन कर रहा है node index dot J S को। एंड यहाँ पे देखोगे आप एक एरे मिला, एरे के अंदर मुझे एक ऑब्जेक्ट मिला, इस ऑब्जेक्ट के अंदर है टेक ब्रेकफास्ट। तो क्योंकि एक ही था इसलिए एक ही मिला है। तो अगर मैं डिस्क्रिप्शन की बात करूँ तो अगर मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट किया, इसको कर देते हैं कमेंट एंड देन फाइंड। मुझे वो सारे ऑब्जेक्ट चाहिए जिसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे समथिंग डॉट डॉट है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा something dot dot and then save किया तो यहाँ पे वो सारे टू डू आ जाएंगे जिसका डिस्क्रिप्शन समथिंग डॉट डॉट है। तो यहाँ पे एक भी ऑब्जेक्ट नहीं आया क्योंकि मैंने यहाँ पे जो समथिंग का एस है वो स्मॉल लिखा है, ऐसा कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कैपिटल एस डॉट डॉट तो सारे ऑब्जेक्ट आ जाएंगे क्योंकि सारे ऑब्जेक्ट का जो डिस्क्रिप्शन था वो मैंने समथिंग डॉट डॉट ही रखा था। तो ये देखो कि सारे ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। ओके, तो इस तरह से मैं यहाँ पे फिल्टर लगा लेता हूँ। नाउ इसको हम कमेंट करेंगे, देखेंगे फाइंड बाय आईडी, कैसे हम आईडी की हेल्प से किसी ऑब्जेक्ट को फाइंड कर सकते हैं। नाउ अगर किसी हमें आईडी की हेल्प से किसी ऑब्जेक्ट को एक्सेस करना है तो वो कैसे करेंगे देखते हैं। जो भी हमने मेथड का देखा ये वाला टू डू डॉट फाइंड, इस फाइंड की हेल्प से भी हम किसी आईडी आईडी को एक्सेस कर सकते हैं, आईडी की हेल्प से ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कंडीशन दिया description is equal to something, तो जिसका डिस्क्रिप्शन समथिंग था वो मुझे ऑब्जेक्ट मिल गया। तो वैसे ही मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, जिसका आईडी इज इक्वल टू ये आईडी है तो ये वाला ऑब्जेक्ट मुझे मिल जाएगा। तो ये कर सकते हैं। लेकिन आईडी से फाइंड करने के लिए हमारे पास एक और अलग से मेथड दिया गया है फाइंड बाय आईडी। दोनों में देखते हैं क्या, क्या यहाँ पे डिफरेंस आता है दोनों को यूज़ करने से। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ to do dot find, to do dot find और इस फाइंड में मैं पास कर देता हूँ आईडी, तो यहाँ पे डायरेक्ट आईडी है अंडरस्कोर आईडी, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा underscore ID is equal to, अब आईडी का वैल्यू क्या होना चाहिए, मान लीजिए कोई भी ले लेते हैं take lunch, do homework and learn D S ये। तो मान लीजिए मैं इस आईडी को कॉपी कर लेता हूँ, आप इसको कॉपी कर सकते हैं मोंगो डी बी कंपास से भी, मैं डायरेक्टली टर्मिनल से कर रहा हूँ। तो ये आ गया आईडी। तो मैंने कहा टू डू डॉट फाइंड वो वाला ऑब्जेक्ट लेके आओ जिसका आईडी ये वाला गिवन आईडी है। तो ये मुझे रिटर्न करेगा एक प्रॉमिस, प्रॉमिस प्रॉमिस डॉट then किया, देन को हम पास करेंगे एक कॉल बैक फंक्शन। इस कॉल बैक को पास करेंगे ये सारे टू डूज उस आईडी से, तो क्योंकि सारे तो नहीं, क्योंकि एक आईडी यूनिक होती है ये आईडी, तो वहाँ पर हमको एक ही टू डू मिलेगा। बट ये जो फाइंड मेथड है हमको एक एरे रिटर्न करता है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग और इस टू डूज को रीड करेंगे। नाउ सेव किया तो इस आईडी से जो भी टू डू होगा वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये देख सकते हो आप, ये आ गया लर्न डी एस। लेकिन इसमें आप देखो क्या मिला मुझे, यहाँ पे एक एरे मिला। एरे के अंदर एक ही एलिमेंट है। तो जब मुझे पता है कि आईडी यूनिक होती है और उसमें एक ही एलिमेंट मिलने वाला, तो मुझे एरे क्यों लेना है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं एक सिंगल ऑब्जेक्ट के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ फाइंड बाय आईडी का। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ फाइंड बाय आईडी, और फाइंड बाय आईडी में आपको ऑब्जेक्ट पास करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसे पता है कि आप आईडी ही देने वाले हो, तो ये की वैल्यू पर की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली यहाँ पे आईडी पास करोगे। तो ये मैंने आईडी पास किया, ये मुझे प्रॉमिस रिटर्न करेगा। प्रॉमिस में मुझे मिलेगा एक सिंगल टू डू, क्योंकि ये सिंगल ही ऑब्जेक्ट देगा, क्योंकि आईडी एक यूनिक की होती है। यहाँ पे मुझे मिल जाएगा सिंगल टू डू। सेव किया और ये यहाँ पे आप देखोगे सिंगल ऑब्जेक्ट मुझे मिलेगा। तो ये रहा एक सिंगल ऑब्जेक्ट जिसका आईडी ये गिवन आईडी है। तो दोनों में क्या डिफरेंस है, फाइंड में हमको भी देता है एक एरे, आप सिंगल एलिमेंट दे रहे हो चाहे छः एलिमेंट चाहे सात चाहे आठ, वो हमको एक एरे देगा। लेकिन फाइंड बाय आईडी सिर्फ एक ही एलिमेंट मुझे यहाँ पे रिटर्न करता है, ओके, जो कि इस आईडी वाला ऑब्जेक्ट होगा। नाउ सॉर्टिंग और सर्चिंग का भी अच्छा सपोर्ट है हमारे पास। तो सॉर्टिंग के लिए हम क्या करेंगे, तो एक काम करते हैं कि हम पहले सारे ऑब्जेक्ट लेके आ जाते हैं। तो ये रहा हमारा कोड, कॉपी करते हैं इसको, तो हमें इससे सारे ऑब्जेक्ट मिलते हैं। कॉपी किया तो मैंने कहा to do dot find then सारे टू डूज मिल गए, सारे टू डू को मैंने कंसोल पे प्रिंट कर दिया। सेव करेंगे तो यहाँ पे मुझे मिल जाएंगे सारे टू डूज। कंसोल पे आपको देखना है तो ये आ गया मेरे पास एक लिस्ट सारे टू डूज़ का। तो अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, ये जो टू डूज़ है एक लिस्ट है, मैं इसको आ, इस पर इटरेट करके एक एक, एक वैल्यू को प्रिंट कर सकता हूँ, राइट। तो मैंने यहाँ पे लिखा टू डूज़ डॉट, क्योंकि ये मेरे पास एक एरे है तो इस पर मैं फॉर ईच का यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे मुझे एक एक टू डू मिलेगा और इसके अंदर हम जो भी प्रिंट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग और इस टू डू से मुझे क्या रीड करना है, मैंने कहा टाइटल। तो मैंने इस टू डू का सिर्फ टाइटल को यहाँ पे प्रिंट किया। तो कंसोल में आप देखोगे मैंने टू डू लिस्ट पे इटरेट किया, इटरेट करके मैंने उसका टाइटल यहाँ पे प्रिंट किया। तो ये देख सकते हो क्या आया, take breakfast, take breakfast, take lunch, do homework, code in J S, learn D S. तो मैं क्या चाहता हूँ, उसको सॉर्ट करना चाहता हूँ बाय टाइटल। तो फाइंड के बाद आप यहाँ पे बता सकते हो फाइंड डॉट शॉर्ट। तो सॉर्ट आप कैसे करना चाहते हो, मैंने कहा टाइटल से, टाइटल से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पास करूँगा टाइटल, टाइटल। नाउ सेव किया तो क्या होगा, मैंने कहा find dot sort, sort by title and then जो भी रिजल्ट है वो मुझे मिलेगा और एक करके प्रिंट होगा। तो यहाँ पे देखोगे ये सॉर्ट हो गया टाइटल से असेंडिंग ऑर्डर में। तो पहले आया डी, तो डू होमवर्क, फिर आया लर्न डी एस, फिर T T T and last में आया कोड इन जे एस, ओके। तो यहाँ पे आप देखोगे कि थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि ये आगे पीछे है, डी सी पहले आ गया है और डी बाद में आया, डी पहले आ गया एंड देन सी बाद में आया है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये एक स्मॉल लेटर में है, ओके एंड ये वाला स्मॉल में है, ये कैपिटल से स्टार्ट हुआ है, इसलिए ऐसा हुआ है। तो अगर मैं कोड इन जेएस को चेंज कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा ये रहा कोड इन जेएस, ओके, तो मैं इसको कर देता हूँ code in JS and then उसको मैंने अपडेट किया एंड then file को सेव किया अगेन। तो अभी आप देखोगे ये असेंडिंग ऑर्डर में जब आएगा तो कोड पहले आएगा, देन डू होमवर्क, फिर लर्न कोड, तो ये इस तरह से। ओके, आई होप चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। थोड़ा सा मैं इसको रिसाइज कर लेता हूँ ये। ओके, इस तरह से मैं करता हूँ सॉर्ट। अब जस्ट आपको इसका अपोजिट सॉर्ट करना तो आप यहाँ पे एक हाइफन का यूज़ करोगे, हाइफन टाइटल। ओके, तो मैं इसका एक कॉपी क्रिएट कर देता हूँ, एक को मैं कर देता हूँ कमेंट ताकि बाद में ये आप उसको देख सको। तो मैंने कहा हाइफन टाइटल माइनस टाइटल, इसका मतलब जस्ट अपोजिट हो जाएगा। तो अभी सी से स्टार्ट हुआ, D E F G H, इस तरह से सॉर्ट हुआ। तो अब इसका जस्ट अपोजिट होगा, क्या होगा यहाँ पे, डिसेंडिंग ऑर्डर में आएगा। तो सबसे ऊपर आएगा T T T, then learn, फिर do and then code. Okay, so इस तरह से मैं असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको शॉर्ट कर सकता हूँ। अब यहाँ पे आप अपने कीज़ को चेंज कर दीजिए, टाइटल की जगह कर दीजिए डिस्क्रिप्शन, तो वो डिस्क्रिप्शन से सॉर्ट होगा। अब आप कर दीजिए उसको आईडी, तो वो आईडी से सॉर्ट हो जाएगा। नाउ देखते हैं डिलीट और अपडेट कैसे करना है। सो हमारे पास ये जो टू डू मॉडल है, इसकी हेल्प से हम डिलीट एंड अपडेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं कहूँगा टू डू डॉट, यहाँ पे मेरे पास है delete many and delete one, find one and delete, find ID and delete. तो पहले देखते हैं डिलीट वन का क्या यूज़ है। तो अगर मैं कहता हूँ डिलीट वन और डिलीट वन को मुझे पास करना कंडीशन कि आप कौन सा ऑब्जेक्ट डिलीट करना चाहते हो। यहाँ मैं पास करता हूँ एक ऑब्जेक्ट। अब मुझे कौन सा ऑब्जेक्ट डिलीट करना जिसका नाम है टेक ब्रेकफास्ट, ठीक है, ब्रेकफास्ट ये रहा टेक ब्रेकफास्ट। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि जो इसका टाइटल है, मैंने कहा title is equals to take breakfast. तो जिसका भी टाइटल टेक ब्रेकफास्ट है उसको डिलीट करना। लेकिन अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं आपके कलेक्शन में टेक ब्रेकफास्ट नाम से, तो लेकिन वो उसको डिलीट वन ही करेगा, जो भी पहला वाला होगा वो वाला। तो डिलीट करने के बाद हमको मिलेगा यहाँ पे एक प्रॉमिस। प्रॉमिस को हम पास करेंगे, यहाँ पे हमको मिल जाएगा रिजल्ट डिलीट होने के बाद। देन इसको मैं प्रिंट कर लेता हूँ, मैंने लिखा console dot log, console dot log and then यहाँ पे मैंने लिखा रिजल्ट। इसको सेव किया तो ये जो रिजल्ट है वो डिलीट हो जाएगा और डिलीट होने के बाद जो ये भी ऑब्जेक्ट है वो डिलीट हो जाएगा। डिलीट होने के बाद हमको यहाँ पे रिजल्ट में क्या मिला, delete count is equal to one. तो वो जो ऑब्जेक्ट था वो डिलीट होता है तो हमें, हमको यहाँ पे काउंट मिलता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ delete delete one, delete one, delete one and sorry find one and delete, ये रहा फाइंड वन एंड डिलीट। तो ये क्या करता है वो देखते हैं। तो ब्रेकफास्ट की जगह पे एक और था मेरे पास जिसमें के है यहाँ पे, इसको देखते हैं क्या होता है। जब मैं कहता हूँ फाइंड वन एंड डिलीट तो मुझे रिजल्ट में क्या मिलता है वो आपको देखना। तो लास्ट टाइम जब मैंने कहा डिलीट ओनली, तो मैंने कहा फाइंड एंड सॉरी जस्ट मैंने यहाँ पे कहा डिलीट, डिलीट वन, तो उसने डिलीट किया, रिजल्ट में हमको दिया डिलीट काउंट। लेकिन इस केस में क्या होगा, फाइंड वन एंड डिलीट के केस में मुझे जो रिजल्ट है उसमें एक ऑब्जेक्ट मिलेगा जो कि डिलीट हुआ है।
तो ये फाइंड करता है एंड then उसको डिलीट भी कर देता है। पहले डिलीट हो गया, मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट मिल गया, लेकिन अगर मैं फिर से इसको डिलीट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा क्योंकि वो ऑब्जेक्ट पहले से यहाँ पे डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पे क्या है, नल, क्योंकि ये जो ऑब्जेक्ट था वो पहले से डिलीट हो चुका है। तो ये दो एग्जाम्पल मैंने आपको बताया जिसमें कि दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। सो डिलीट वन का क्या यूज़ है वो मैंने आपको बताया, डिलीट फाइंड एंड डिलीट का क्या यूज़ है वो मैंने आपको बताया। तो दोनों लगभग सेम है, बस जो रिजल्ट जो हमको मिलता है वो अलग अलग है। ऐसे ही delete many and find many and delete का भी आप यूज़ कर सकते हो। ओके, सो नाउ बात करते हैं कि आप अपडेट कैसे कर सकते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट को। ओके, सबसे पहले एक काम करते हैं कि सारे जो डॉक्यूमेंट उसको पहले फाइंड कर लेते हैं। तो फाइंड करने के लिए क्या करना है मुझे, तो मेरे पास जो मॉडल है मैं कहूँगा टू डू डॉट फाइंड, तो इससे मुझे सारे डॉक्यूमेंट मिल जाएंगे। देन इस पर मैं कॉल करूँगा देन, देन में मुझे रिटर्न में मिलेंगे सारे रिजल्ट। इस रिजल्ट को मैं प्रिंट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हमने एक एरो फंक्शन पास किया, यहाँ पे हम लिखेंगे console dot log and then यहाँ पे मुझे जो भी रिजल्ट है, मतलब कि सारे टू डूज़ हैं वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगे। तो कंसोल मैंने राइट में शिफ्ट कर दिया है, तो यहाँ पे मुझे सारे टू डूज़ प्रिंट होके मिलेंगे। तो उसमें से हम किसी एक आईडी को पिक करेंगे और उसको हम अपडेट करेंगे। तो मैं इसमें से एक आईडी पिक कर लेता हूँ, ये वाला, ये लास्ट में इसको आईडी को मैंने कॉपी किया, इसका नाम है कोड इन जे एस, इसका टाइटल है कोड इन जे एस। तो मैं इसको चेंज करके या फिर इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो मैं चेंज करूँगा। तो अब देखते हैं चेंज कैसे करना है। तो मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, जस्ट मुझे वो आईडी की ज़रूरत थी इसलिए मैंने यहाँ पे फाइंड किया। तो यहाँ पे मैं कॉन्स्ट क्रिएट कर लेता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा टू डू आईडी, ये एक टू डू आईडी है जिसको मैंने अभी कॉपी किया, ये होल्ड मैंने इसको कर लिया। ना उसको हम अपडेट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्स्ट, सॉरी मैं यहाँ पे लिखूँगा to do dot find and update. तो यहाँ पे आप देखोगे फाइंड वन एंड अपडेट एक मेथड है, और सिंपली यहाँ पे एक और update many and update one, क्योंकि हम आईडी से कर रहे हैं तो मैं अपडेट वन का यूज़ करूँगा। फाइंड वन एंड अपडेट में जो अपडेट होगा वो हमको रिटर्न भी होगा। तो सिंपली मैं अभी अपडेट वन का यूज़ करता हूँ। अपडेट वन में मुझे क्या करना है, बताना है कि कौन सा वाला आपको अपडेट करना है। तो यहाँ पे आप एक ऑब्जेक्ट पास करते हो जहाँ पे आप बताओगे कि अंडरस्कोर आईडी, तो इसका आईडी जो है वो टू डू आईडी. तो यहाँ पे मैंने बताया कि ये जो टू do ID इसको अपडेट करना है। ना आपको अपडेट क्या करना है वो आप सेकंड ऑब्जेक्ट पास करोगे। तो यहाँ पे कॉमा करके मैं एक सेकंड ऑब्जेक्ट पास करूँगा। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम पास करते हैं ऑपरेटर्स। तो क्या ऑपरेटर्स होंगे, तो अलग अलग बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं। मोंगोडीबी में हम आप जाओगे मोंगोडीबी ऑपरेटर सर्च करो तो यहाँ पे आपको मिलेंगे पुल, पुश, रीनेम। मुझे यहाँ पे करना है अपडेट, मतलब कि जो वैल्यू को सेट करना है, डिस्क्रिप्शन सेट करना है, दूसरा डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे लिखूंगा डॉलर सेट, तो ये आपको दिखेगा सेट मतलब कुछ ऐड करना, अनसेट मतलब डिलीट करना। तो सेट कोलन, इसके बाद मैं यहाँ पे बताऊंगा एक ऑब्जेक्ट में कि आपको क्या सेट करना है। ओके, मैं इसको थोड़ा सा तोड़ देता हूँ थोड़ा नेक्स्ट लाइन में, तो रीडेबिलिटी थोड़ा बढ़ जाएगी इसकी, कुछ इस तरह से। ओके, तो ये हो गया। तो मुझे बताना क्या मुझे यहाँ पे सेट करना है, तो मैं बताऊंगा कि मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन सेट करना है, जिसका डिस्क्रिप्शन मुझे रखना है अपडेटेड डिस्क्रिप्शन, कुछ इस तरह से। ओके, तो यहाँ पे मैंने बताया to do dot update one किसको अपडेट करना है, जिसका आईडी टू do ID है। एक ऑब्जेक्ट पास किया जहाँ बताऊंगा मुझे क्या करना है, सेट करना है। क्या सेट करना है, डिस्क्रिप्शन सेट करना है, जिसका अपडेटेड डिस्क्रिप्शन ये हो जाएगा उसका वैल्यू। जैसे अपडेट होगा यहाँ पे मुझे मिलेगा एक प्रॉमिस, इसको मैंने कहा देन, और मैंने यहाँ पे लिखा अपडेट रिजल्ट, तो जो भी अपडेटेड रिजल्ट वो मुझे मिलेगा। यहाँ पे मैंने लिखा console dot log, console dot log, और यहाँ पे मैंने प्रिंट किया अपडेटेड रिजल्ट। सेव करेंगे तो ये जो आईडी वाला टू do अपडेट हो जाएगा, जो भी अपडेटेड रिजल्ट है वो मुझे यहाँ पे मिलेगा। एक एक्नॉलेजमेंट मुझे यहाँ पे मिला कि हाँ ये अपडेट हो चुका है। यहाँ पे देखो acknowledged is equal to true, modify count मतलब कि वन, एक काउंट एक जो अपडेट हुआ है, मैच्ड काउंट वन मतलब कि एक जो है वो मैच हो गया है इस आईडी से। ओके, तो ये आया हुआ है यहाँ पे। अब यहाँ पे अपडेट वन में ऐसा कुछ रिजल्ट मुझे मिलता है। नाउ सेकंड जो उसको ट्राई करते हैं तो सेकंड भी वैसे ही है, इसमें आपको करना है फाइंड वन एंड अपडेट, ये रहा फाइंड वन एंड अपडेट। तो इससे क्या होगा, फाइंड होगा वो अपडेट हो जाएगा। अपडेट करके मैं इसको कह देता हूँ updated again, updated again and then save करते हैं। तो इस बार जो मुझे रिजल्ट मिलने वाला है वो आपको देखना है कि वहाँ पे आपको क्या मिलने वाला है। तो इस बार आपको क्या मिला, अपडेटेड रिजल्ट में क्या मिला, ऑब्जेक्ट आईडी, अपडेटेड डिस्क्रिप्शन मतलब कि पहले वाला मिला। तो यहाँ पे अपडेट होने के बाद नया ऑब्जेक्ट मुझे नहीं मिलता है। अगर आपको नया ऑब्जेक्ट चाहिए अपडेट होने के बाद तो आप कॉमा करके यहाँ पे एक और अगेन एक ऑब्जेक्ट सेट करो, इसमें वैल्यू पास करो new is equal to true. तो इससे क्या होगा, जो नया जो अपडेटेड ऑब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है अगर आप यहाँ पे object new is equal to true करते हैं तो। यहाँ पे मैं इसको फिर से अपडेट करता हूँ, फिर से अपडेटेड, जस्ट लिखा मैंने फिर से अपडेटेड, जो भी डिस्क्रिप्शन था वो मुझे यहाँ पे मिलेगा, ये रहा फिर से अपडेटेड। तो इस तरह से अगर मैं न्यू इज इक्वल ट्रू करता हूँ तो अपडेट होने के बाद जो नया ऑब्जेक्ट है वो मुझे यहाँ पे रिटर्न होता है अगर आप यहाँ पे न्यू इज ट्रू पास करते हो। तो अपडेट वन में क्या होता है, अपडेट होने के बाद आपको रिजल्ट में जस्ट एक्नॉलेजमेंट मिलता है, लेकिन फाइंड वन एंड अपडेट में अपडेट होने के बाद जो नया ऑब्जेक्ट है वो आपको रिटर्न होता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे किसी भी डॉक्यूमेंट को अपने कलेक्शन में अपडेट कर सकते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे सीखा कि express js में कैसे ए पी आईज़ क्रिएट की जाती हैं, जिसमें हमने पहला यहाँ पे एग्जांपल देखा क्विक स्टार्ट कैसे करना है, देन हमने देखा मिडलवेयर्स क्या होते हैं, देन हमने फाइल स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाया, और यहाँ पे हमने फिर देखा कि ए पी आईज़ यहाँ पे कैसे क्रिएट की जाती हैं। ठीक है, तो ए पी आई का हमने प्रैक्टिस किया था, कंट्रोलर देखा, मिडलवेयर, राउटर, सारी चीज़ें हमने व्यवस्थित की अलग अलग फोल्डर में। ओके, क्विक स्टार्ट में मैंने आपको क्या बताया हुआ था कि सिंपल आप कैसे ए पी आईज़ को क्रिएट करते हैं, फिर हमने धीरे धीरे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी को बढ़ाया और फिर चीज़ों को समझा। बस इतना ही है, कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि अब हमने बाद में सीखा कि मोंगोडीबी के साथ कैसे कम्युनिकेट करना है, मोंगोडीबी में आप कैसे क्रड ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हो, वो हमने सीखा यूजिंग मंगूस।
नाउ अब हम यहाँ पे करेंगे प्रैक्टिस, जहाँ पे हम एक और एपीआई बनाएंगे, एक मीटअप एपीआई, और उसको हम कनेक्ट करेंगे मोंगोडीबी के साथ और देखेंगे कि ये जो हमारा एपीआई है वो मोंगोडीबी के साथ कैसे काम करेगा। पूरा कनेक्टिविटी करेंगे, फुल एक वर्किंग एपीआई क्रिएट करने वाले हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। तो ये मैं जो भी सर्वर है उसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ, उसकी ज़रूरत नहीं है, लास्ट में एक साथ उसको रन करेंगे। यहाँ मैंने ब्राउज़र ओपन किया हुआ है क्योंकि मैं यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंटेशन है वो ओपन करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो express js में सर्च कर रहा हूँ और यहाँ पे जो भी express js का डॉक्यूमेंटेशन है वो मैंने ओपन कर लिया। ना यहाँ पे मैं सर्च करूँगा मोंगूज, ये आ गया मोंगूज, मोंगूज का डॉक्यूमेंटेशन, तो ये आ गया मोंगूज। ओके, आ, बस इतना ही है, कुछ ज़्यादा मुझे ज़रूरत नहीं है। नाउ चलते हैं अपने प्रोजेक्ट साइड, एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट करूँगा zero eight underscore, zero eight underscore मैंने यहाँ पे लिखा express with, express with, express underscore mongoose underscore practice. Okay, ये मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया। इस फोल्डर के अंदर मैं क्रिएट करना चाहता हूँ प्रोजेक्ट। इसको मैं कहूँगा ओपन इन इंटीग्रेटेड टर्मिनल, तो यहाँ पे टर्मिनल ओपन हो चुका है साइड में। यहाँ पे मैं कहूँगा एन पी एम इनिट, क्योंकि मैं एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करने वाला हूँ, तो एन पी एम इनिट। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपसे, आप अपने पैकेज का नाम क्या रखना चाहते हो, तो मैं इसको कह देता हूँ मीटअप ए पी आई। ओके, इसमें कोई स्पेस नहीं होना चाहिए एक्चुअली। सो यहाँ पे मैं कहूँगा meetup underscore A P I, version one point zero point zero, description मैंने कहा practice A P I, entry point क्या रखना है आपको index dot J S, test command कुछ भी नहीं, गिट रिपोजिटरी कुछ भी नहीं, कीवर्ड्स कुछ भी नहीं, author Virendra, licence just okay, then yes. तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक पैकेज डॉट जेसन क्रिएट कर लिया। नाउ इस पैकेज डॉट जेसन में मुझे क्या करना है, मैंने जो जो नेम दिए थे वो आपको यहाँ पे देखने मिल रहे होंगे। ओके, तो ये हो गया, कुछ इस तरह से काम करता है। नाउ यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर लेते हैं इंडेक्स डॉट जे एस, जो कि हमारा एक एंट्री पॉइंट है। सो इंडेक्स डॉट जे एस आ गया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ console dot log and then यहाँ पे मैंने लिखा index dot J S. File को सेव किया, कंसोल ओपन करेंगे एंड then इस फोल्डर को मैं ओपन करूँगा इंटीग्रेटेड टर्मिनल में। ये आ गया। यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ एन पी एम स्टार्ट तो क्या होता है, एन पी एम स्टार्ट जैसे ही मैं लिखता हूँ तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम आया। क्या है एरर, कि स्टार्ट नाम का कोई स्क्रिप्ट नहीं है आपके पास। तो स्टार्ट मतलब मैं रन करने के लिए इसको स्टार्ट लिख रहा हूँ यहाँ पे। तो पैकेज डॉट जेसन में जाएंगे, स्टार्ट स्क्रिप्ट मुझे यहाँ पे लिखनी होगी। आ, शायद मैंने इसके बारे में पहले भी बात की हुई है। तो टेस्ट को रिमूव करके मैं क्या लिख देता हूँ स्टार्ट। जब भी मैं एन पी एम स्टार्ट करूँ मुझे क्या करना है वो मुझे यहाँ पे बताना है। जब भी मैं लिखूँगा एन पी एम स्टार्ट तो मुझे node की हेल्प से क्या करना है, इंडेक्स डॉट जे एस को रन करना है। तो मैं लिखूँगा node index dot J S, save किया। नाउ मैं लिखता हूँ एन पी एम स्टार्ट, तो ये क्या करेगा, ये रन करेगा node index dot J S. तो ये आ गया node index dot J S, जहाँ पे मैंने प्रिंट किया index dot J S. Okay, तो ये था बेसिक स्क्रिप्ट कैसे काम करती है। ना मुझे इसको डेवलपमेंट मोड पे रन करना क्योंकि मैं बार बार रन नहीं करना चाहता, तो नोडमॉन की हेल्प से तो मैं एक और स्क्रिप्ट क्रिएट कर लेता हूँ, डेव स्क्रिप्ट, मतलब डेवलपमेंट मोड के लिए। तो इस केस में मैं नोडमॉन का यूज़ करूँगा। तो नोडमॉन Install नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एन पी एक्स की हेल्प से कर सकते हैं। तो अगर नोडमॉन Install नहीं होगा तो एन पी एक्स पहले उसको Install करेगा, then run करेगा। सो मैं लिखूँगा N P X nodemon and then index dot J S. Okay, so nodemon आपको जो भी चेंजेस हैं उसको लिसन करेगा। ना वापस आएंगे अपने कमांड प्रॉम्प्ट में, टर्मिनल में, और यहाँ पे हम लिखेंगे N P M run dev. N P M run dev मतलब कि एन पी एम से मैंने कहा रन करो क्या, डेव स्क्रिप्ट। जो भी डेव स्क्रिप्ट है N P X nodemon index dot J S वो रन हो गया, जो कि लिसनिंग मोड पे है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, जैसे ही हम कोई भी फाइल यहाँ पे चेंज करेंगे इंडेक्स डॉट जे एस में, ये फाइल तुरंत रीलोड हो जाएगा। नाउ बात करते हैं नेक्स्ट आगे क्या करना है। तो कंसोल को मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, उसकी ज़रूरत नहीं है, बार बार मुझे देखने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी हमें यहाँ पे express js Install करना है क्योंकि हम एपीआई क्रिएट करने वाले हैं। तो express js Install करेंगे। तो ये टर्मिनल तो बिजी है तो मैं इसको बंद कर देता हूँ यहाँ पे। ये मैंने इसको बंद किया, सी एल एस Install करेंगे। तो N P M install express, मुझे पता है mongoose भी मुझे यूज़ करना है तो मैं स्पेस दे के mongoose भी लिख दूंगा, कॉमा की देने की ज़रूरत नहीं है। N P M install express space दे के mongoose, mongoose और express दोनों हमारे आ, इस पैकेज डॉट जेसॉन में उसकी एंट्री हो जाएगी और यहाँ पे node मॉड्यूल्स फोल्डर आ जाएगा जहाँ पे ये दोनों पैकेजेस Install हो जाएंगे। तो express और mongoose Install हो चुके हैं, तो एप्लीकेशन को रन कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा कमांड प्रॉम्प्ट, यहाँ पे मैं लिखूँगा N P M run dev. Run run dev क्यों? क्योंकि डेव स्क्रिप्ट मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, जिसका काम है नोडमॉन की हेल्प से इंडेक्स जे एस को रन करना। तो यहाँ पे ये रन हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा जो फाइल है वो रन हो चुका है। अब हम क्रिएट करेंगे express J S server. Server create करने के लिए इंपोर्ट करेंगे express को। सो यहाँ पे मैंने लिखा const const express is equals to require express. Okay, now इस express ये क्या है, एक फंक्शन होता है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कॉन्स्ट ऐप, एक वेरिएबल क्रिएट किया ऐप को स्टोर करने के लिए, app is equals to express एक फंक्शन है जिसको हमने कॉल किया। ये आ गया हमारे पास express एप्लीकेशन। इस ऐप से मैं कहूँगा ऐप डॉट रिक्वायर का स्पेलिंग मिस्टेक है ये। Now app dot listen, listen को हम पास करते हैं पोर्ट नंबर, तो मैंने कहा मुझे थ्री थाउजेंड पोर्ट पर रन करना है। इसको मिलेगा एक कॉल बैक जो कि होगा सक्सेस कॉल बैक। तो यहाँ पर मैंने लिखा console dot log and then यहाँ पे लिखूंगा ऐप इज़ लिसनिंग। तो यहाँ पे app is listening on three thousand ये आ चुका है। लेकिन अब इस ऐप तो जो है वो लिसन कर रहा है, लेकिन हमें उसको आ, जो रिक्वेस्ट है उसको हैंडल करने के लिए हमने कुछ क्रिएट नहीं किया। सो हम यहाँ पे कहेंगे app dot get ऐप डॉट गेट स्लैश पे मुझे क्या करना है, तो सिंपली मैं यहाँ पे एक फंक्शन पास करूँगा, एक एरो फंक्शन। इसको मिलेंगे दो पैरामीटर, पहला है रिक्वेस्ट, दूसरा है रिस्पॉन्स। सो रिक्वेस्ट है रिस्पॉन्सिबल रिक्वेस्ट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए, रिस्पॉन्स जनरेट करने के लिए रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट। सो यहाँ पे मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट जेसन और यहाँ पे मैं एक मैसेज दे देता हूँ, एक ऑब्जेक्ट। इसके अंदर मैंने मैसेज पास किया, मैं यहाँ पे कहूँगा A P I is working. Okay, so A P I is working. अब हम चलेंगे ब्राउज़र में, इसको टेस्ट कर लेते हैं। सर्वर तो हमारा रन हो ही रहा है। तो वापस चलते हैं ब्राउज़र पे और यहाँ पे हम लिखेंगे लोकल होस्ट कोलन थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पे आया app is working. Okay, now हमें यहाँ पे जो एप्लीकेशन क्रिएट करना है वो मीटअप एप्लीकेशन होगा, जिसमें हम ऐड कर पाएंगे कि कहाँ पे मीटअप होने वाला है नेक्स्ट और उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे मैंने जो लास्ट टाइम बनाया हुआ था express js, उसमें आप देखोगे मैंने कुछ फोल्डर्स बनाना आपको सिखाया था फाइल स्ट्रक्चर के अंदर। तो कंट्रोलर बनाया मैंने, middleware, routers, index dot J S, इस तरह से अलग अलग फाइल्स मैंने अलग अलग फाइल, अलग अलग जो भी काम करने वाली फाइल्स है उसको अलग अलग फोल्डर में बनाया था। वैसे ही हम यहाँ पे फॉलो करेंगे। ओके, तो उसको कर देते हैं क्लोज। जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है जीरो एट, इसके अंदर जो इंडेक्स डॉट जे एस है, यहाँ पे मैं अलग अलग फोल्डर्स कुछ क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, मैंने इसको कह दिया कंट्रोलर्स, कंट्रोलर्स, ये हो गया कंट्रोलर्स क्रिएट। इस फोल्डर के अंदर मैं एक और बनाऊंगा, मैंने इसको कहा मॉडल्स। मॉडल्स हो जाएंगे हमारे मोंगूज से रिलेटेड मॉडल्स जो भी हैं वो हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे, मॉडल्स और स्कीमा। एंड then एक और क्रिएट कर लेते हैं राउटर्स के लिए। सो हमने यहाँ पे लिखा राउटर्स, ये आ गए राउटर्स। इतना काफ़ी है। मिडलवेयर अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अभी मैं कोई मिडलवेयर यूज़ अभी इसमें नहीं कर रहा हूँ। Okay, so index dot J S है हमारे पास। अब चलते हैं अपना काम कर लेते हैं। तो राउटर में चलेंगे, राउटर के अंदर एक राउटर क्रिएट करेंगे अपने मीटअप राउटर। एक फाइल ऐड कर लेता हूँ मैं, मैंने यहाँ पे लिखा मीटअप डॉट जे एस, या फिर आप कह सकते हैं meetup dot router dot J S, या फिर सिंपली मीटअप डॉट जे एस, जैसा भी आपको अच्छा लगता हो। सो मैंने क्रिएट किया meetup dot J S. Router create करने के लिए क्या किया जाता है मैंने आपको लास्ट वीडियोस में सिखाया हुआ है। सो पहले तो हम express को Install, express को इंपोर्ट करेंगे। मैंने कहा const express is equals to require express. Now इस express के पास होता है राउटर, इस राउटर को हम कॉल करते हैं। सो यहाँ पे मैंने कहा express डॉट राउटर, यहाँ पे मुझे मिल जाएगा एक राउटर। ओके, राउटर, इस राउटर को मैं राउटर ना बोल के मैं इसको कह देता हूँ meetup, meetup router. Okay, now इस मीटअप राउटर पे हम रजिस्टर करेंगे अपने यू आर एल्स। तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट, यहाँ पे मैं कह देता हूँ meetup router dot get slash meetups, slash meetups, meetups क्योंकि प्लूरल में, क्योंकि बहुत सारे मीटअप्स होंगे। तो मैंने कहा मीटअप्स, इस पे जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा मुझे क्या रन करना है, एक फंक्शन मुझे रन करना है। वो फंक्शन कौन सा है मुझे अभी नहीं पता, तो सिंपली मैंने एक फंक्शन बना के छोड़ दिया। ये जो फंक्शन है मैं कंट्रोलर में बनाऊंगा, ठीक है, कंट्रोलर कह सकते हो आप इसको, रिक्वेस्ट हैंडलर बोल सकते हो। तो ये जो फंक्शन है ये हम रखेंगे कंट्रोलर्स के अंदर और वहाँ से इसको इंपोर्ट करके यहाँ पे उसको लिंक कर देंगे। वैसे ही बाकी और के लिए कर लेते हैं। एक और रिक्वेस्ट आएगा इसमें पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए।
एक रिक्वेस्ट आएगा पुट रिक्वेस्ट के लिए अगर आप अपडेट करना चाहते हो कुछ, और एक और रिक्वेस्ट सेंड करेंगे हम डिलीट रिक्वेस्ट के लिए अगर आप मीटअप डिलीट करना चाहते हो। तो आप जब गेट करोगे तो सारे मीटअप्स आएंगे, लेकिन आपको कोई एक मीटअप चाहिए तो आप वो मीटअप और उसका आईडी पास करोगे तो मीटअप कोलन आईडी, क्योंकि एक डायनेमिक वैल्यू है जिसको हम कहेंगे परम्स। ओके, तो एक मीटअप चाहिए तो ये वाला, पोस्ट, पोस्ट रिक्वेस्ट आएगा तो ये, पुट रिक्वेस्ट आएगा तो आपको कौन सा मीटअप अपडेट करना है, तो जो भी मीटअप अपडेट करना है आप उसकी आईडी सेंड करोगे। तो यहाँ पे मैंने कहा स्लैश आईडी, तो इस आईडी वाले मीटअप को आप अपडेट करना चाहते हो। डिलीट करना है तो कौन से वाले मीटअप को आप डिलीट करना चाहते हो उसके लिए आप आईडी पास करोगे। तो ये हमने बना लिए यूआरएल सारे। ओके, इनका भी इम्प्लीमेंटेशन बाकी है, इसको हम करेंगे लास्ट में। नाउ इस मीटअप को मीटअप राउटर को एक्सपोर्ट करेंगे क्योंकि हमें इसे बाहर यूज़ करना है। सो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्सपोर्ट्स इज इक्वल्स टू एक ऑब्जेक्ट, यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ मीटअप राउटर। नाउ इस मीटअप राउटर को हमें रजिस्टर करना है अपने ऐप के साथ। तो वापस आएंगे ऐप में, ये रहा ऐप, हम कह देते हैं ऐप डॉट गेट। जब भी कोई रिक्वेस्ट आए ऐप डॉट यूज़ का यूज़ करेंगे हम यहाँ पे। मैंने कहा ऐप डॉट यूज़। सो क्या करना है मुझे, जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा स्लैश ए पी आई पे, slash A P I slash meetups पे, स्लैश मीटअप्स पे, तो मुझे क्या करना है, मुझे रन करना है meetup router. Meetup router import करेंगे। सो यहाँ पे मैंने लिखा कॉन्स्ट, कहाँ से इंपोर्ट करना है, सो मैंने लिखा require dot slash routers slash meetups meetup. तो यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है। ओके, मैंने इंपोर्ट गलत तरीके से किया है, एक्सपोर्ट इस तरह से होगा। ओके, ये सिंटेक्स है। एक्सपोर्ट किया मैंने यहाँ से और यहाँ पे मैं उसको इंपोर्ट करूँगा। सो ये आ गया मीटअप राउटर। यहाँ पे हम कहेंगे मीटअप राउटर, परफेक्ट। लेकिन मैंने यहाँ पे एक गलती की हुई है कि कोई भी रिक्वेस्ट आएगा slash A P I slash meetups पे, और ये जो मीटअप्स है यहाँ पे दो दो बार आ जाएगा, तो मीटअप स्लैश मीटअप्स हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मीटअप राउटर का जो यूआरएल है वो क्या है, ये है slash A P I slash meetups. Okay, तो कोई भी रिक्वेस्ट अगर आ रहा है तो वो इस यूआरएल पे आने वाला है। ओके, तो फिर यहाँ पे मुझे मीटअप्स लेने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव करूँगा, ये कुछ इस तरह से। ओके, तो यहाँ पे स्लैश पे कोई रिक्वेस्ट आएगा तो ये चलेगा, आईडी पे आएगा तो ये चलेगा, पोस्ट पे आएगा तो ये वाला फंक्शन चलेगा, पुट और डिलीट। ठीक है, तो इसके आगे ये अपेंड होते जाएंगे, तो आप बना लो कैसे यूआरएल में बन रहे हैं। तो ये कुछ इस तरह से चलेगा। ना यहाँ पे एरर आ रही है कुछ कुछ, तो देखेंगे उसको। मीटअप एरर, हाँ मीटअप राउटर, तो हमने मीटअप राउटर को रजिस्टर कर दिया। नाउ अब मुझे क्या करना है, मीटअप राउटर मैंने रजिस्टर किया गेट के लिए, तो गेट जब भी मैं करूँगा तो मुझे सारे मीटअप्स रिटर्न होने चाहिए। तो यहाँ पे मुझे वो फंक्शन चाहिए, ये हम बनाएंगे कंट्रोलर के अंदर। तो चलते हैं कंट्रोलर में, ये रहा कंट्रोलर्स। कंट्रोलर्स के अंदर हम एक और फाइल क्रिएट कर लेते हैं meetup dot J S, meetup dot J S. यहाँ पे हम बनाएंगे सारे फंक्शंस, तो फंक्शंस क्रिएट कर लेते हैं। मैंने कहा फंक्शन, फंक्शन, मैंने इसको कहा गेट ऑल मीटअप्स। इसको मिलेंगे दो पैरामीटर, पहला है रिक्वेस्ट, दूसरा है रिस्पॉन्स। यहाँ से मुझे रिटर्न करना है रिस्पॉन्स, तो मैंने कहा response dot JSON and then यहाँ पे मैं एक एरे रिटर्न कर देता हूँ सिंपली। मैंने कहा one comma two comma three, just for testing, कुछ नहीं कर रहा मैं इसके अलावा, ठीक है। तो ये मैंने क्रिएट कर लिया गेट ऑल मीटअप्स के लिए। वैसे ही हम अलग अलग क्रिएट करेंगे, तो मैंने यहाँ पे कॉपी किया, मैं इसको कह देता हूँ क्रिएट मीटअप, वैसे ही मैं इसको कह देता हूँ डिलीट मीटअप, इसको मैं कह देता हूँ अपडेट मीटअप, और एक और क्रिएट कर लेते हैं गेट वन मीटअप के लिए। So get meetup by ID, request and response. तो यहाँ से मुझे सिंगल ऑब्जेक्ट रिटर्न करना है, तो ये मैंने वन रिटर्न किया सिंपली अभी। ना इसको मुझे यूज़ करना है बाहर किसी फाइल में, तो सारे जो भी फंक्शंस हैं उसको हमें एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्सपोर्ट, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं, सारे फंक्शन डायरेक्टली एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में रिटर्न कर देंगे। So get all meetups, get meetup by ID, update, delete and finally कौन सा बचा है एक और, क्रिएट। ये हो गया। तो इस तरह से मैंने एक ऑब्जेक्ट यहाँ से रिटर्न कर दिया। ना इस ऑब्जेक्ट्स को हमें यूज़ करना है, सॉरी इस फंक्शंस को हमें यूज़ करना है यहाँ पर। कैसे यूज़ करेंगे, सिंपली गेट ऑल के लिए मुझे यहाँ पे पास करना है गेट ऑल मीटअप्स। तो ऑटो इंपोर्ट हो रहा है, ये नहीं होता तो आप कर सकते हैं मैनुअली। ये गेट आईडी के लिए है तो मैं कहूँगा गेट मीटअप बाय आईडी। ये हो जाएगा क्रिएट मीटअप, क्रिएट मीटअप। ये वाला हो जाएगा पुट रिक्वेस्ट जो कि अपडेट के लिए, so update meetup and then finally delete request है, डिलीट मीटअप, डिलीट मॉडल नहीं, डिलीट मीटअप, ये रहा। ओके, ये मोंगूस से इंपोर्ट हो गया, परफेक्ट। तो अब देख लेते हैं एरर क्या कह रहा है, एरर कहाँ पे है। एरर आ रहा है इंपोर्ट को लेके, तो ये मैंने कहाँ पे यूज़ किया हुआ है इंपोर्ट, आई थिंक मैंने इंडेक्स डॉट जी एस में इंपोर्ट किया है। कहाँ पे, राउटर के अंदर मीटअप, राउटर के अंदर मीटअप, ये यहाँ पे इंपोर्ट। तो ये ऑटो इंपोर्ट के कारण को वो ई एस एक्स का जो फीचर है वो यहाँ पे जो इंपोर्ट स्टेटमेंट वो आ चुका है। तो मैं इंपोर्ट यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे रिक्वायर यूज़ कर रहा हूँ। सो बेसिकली मैं यहाँ पे कहूँगा कॉन्स्ट, कॉन्स्ट फ्रॉम की जगह पे आएगा रिक्वायर, ये JavaScript का दूसरा सिंटैक्स है वो इंपोर्ट करने का, उस पर मैं बात नहीं करूँगा अभी। एंड then यहाँ पे मैं लिखता हूँ इक्वल इस तरह से। सो कॉन्स्ट ये सब मुझे इंपोर्ट किया कहाँ से, मीटअप से। Now save करते हैं, अभी कोई एरर, एक और एरर है इंडेक्स डॉट जे एस में, index dot J S line number two check कर लेते हैं। Index dot J S line number two, const meetup router app dot use, सही है, देखा कोई दिक्कत नहीं, एरर पढ़ लेते हैं क्या दिक्कत है। सेव किया, unexpected token export, okay so हाँ ये प्रॉब्लम है यहाँ पे, एक्सपोर्ट जैसा कुछ नहीं है, ये आएगा मॉड्यूल के अंदर। So module dot exports is equals to, यहाँ पे हम लिखेंगे meetup router. Okay so last lecture आप देख सकते हैं जहाँ पे हमने मॉड्यूल्स के बारे में देखा था, तो ये रहा मॉड्यूल्स वन लिब और इंडेक्स डॉट जे एस बनाया था जिसके अंदर मैंने लिखा था मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैं मिस कर गया यहाँ पे। नाउ सेम चीज़ मुझे कंट्रोलर के अंदर भी करनी पड़ेगी, तो कंट्रोलर्स में जाएंगे, एक्सपोर्ट जैसा कुछ नहीं है यहाँ पे, थोड़ा सा मैं भी कंफ्यूज हूँ। JavaScript का जो दूसरा, जब आप ई एस सिक्स के साथ काम करोगे प्रॉपरली तब आप देखोगे कि ये वाला सिंटेक्स आपको देखने मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। मैंने कहा module dot exports is equals to an object, इस मॉड्यूल से मुझे एक्सपोर्ट करना है ये सारी चीज़ें। Now save करते हैं और देखते हैं अगेन कोई error. Okay, index dot J S में एक एरर है, तो इंडेक्स डॉट जे एस पे चलते हैं, चेक कर लेते हैं। और मीटअप राउटर को मैंने सेव नहीं किया है तो उसको मैं सेव करूँगा। And then application is listening. Okay, तो चेक करें, हमने यहाँ पे सारे जो फंक्शंस हैं वो भी रजिस्टर कर दिए हैं और इसको हमने रजिस्टर कर दिया अपने एपीआई के साथ। तो चलते हैं इसको टेस्ट कर लेते हैं। हमारा U R L local host colon three thousand slash A P I slash meetups meetups, तो ये आ गया एक एरे यहाँ पे। मीटअप्स के बाद अगर मैं कोई आईडी पास करता हूँ तो यहाँ पे मुझे वन मिला, ठीक है, क्योंकि मैंने डायरेक्टली सेंड किया हुआ है वन, तो यहाँ पे आ गया वन। सिर्फ मैंने मीटअप्स पे गेट रिक्वेस्ट सेंड किया तो एक एरे आ गया। तो पुट डिलीट रिक्वेस्ट मैं यहाँ से सेंड नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैंने उसका जो डेमो है वो आपको यहाँ पे नहीं दिया। ओके, सो ये जो फंक्शन है ये काम कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा टास्क है कि इन फंक्शंस को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, गेट ऑल मीटअप्स में हम डेटाबेस में रिक्वेस्ट सेंड करेंगे और डेटाबेस से कहेंगे डेटा लेके आओ और फिर यहाँ से सेंड करेंगे। ओके, तो ये काम हमको करना है। तो देखते हैं नेक्स्ट सेक्शन में कि कैसे मंगूस का यहाँ पे कनेक्शन क्रिएट करेंगे, डेटाबेस क्रिएट करके अपने कंट्रोलर्स को या फिर रिक्वेस्ट हैंडलर्स को इम्प्लीमेंट करेंगे। नाउ डेटाबेस को इंट्रोड्यूस करना है यहाँ पे, तो लास्ट एग्जांपल से मैं कुछ जो कनेक्शन कोड है वो कॉपी कर लेता हूँ। ओके, सो ये रहा कनेक्शन करने का कोड। यहाँ से मैं ये जो टाइप्स हैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। ओके, या फिर काम करते हैं ये पूरा मैं यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ इतना, ये मैंने इसको कॉपी कर लिया, क्लोज़ कर देते हैं इसको, इसकी ज़रूरत नहीं है। नाउ ये रहा हमारा एग्जाम्पल जीरो एट, यहाँ पे कंट्रोलर्स है, मॉडल्स है एंड राउटर्स है, ठीक है। अब क्या करते हैं यहाँ पे कि सिंपली हम यहाँ पे एक और फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं डीबी नाम से, ठीक है। ये रहेगा हमारे डायरेक्टली ज़ीरो एट के अंदर। तो ये रहा हमारा ज़ीरो एट फोल्डर, इसके अंदर डायरेक्टली एक फोल्डर मैंने यहाँ पे ऐड किया, मैं इसको कह देता हूँ डी बी। ओके, तो डी बी मतलब हम कनेक्शंस, कनेक्शन करने के लिए डी बी हमने क्रिएट किया है। तो इसके अंदर मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ इंडेक्स डॉट जे एस, जहाँ पे हम कनेक्शन क्रिएट करेंगे। ओके, सो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया, मैंने कहा function create connection, create connection, ये मैंने कनेक्शन क्रिएट कर दिया, कनेक्ट, क्रिएट कनेक्शन। इस फंक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, ये मोंगूस की हेल्प से कनेक्शन को क्रिएट करेंगे। तो हमारा जो कोड है वो थोड़ा व्यवस्थित रहेगा कि यहाँ एक फंक्शन उसको कॉल किया, कनेक्शन क्रिएट हो गया इस तरह से। ओके, नाउ यहाँ पे हमें देना है अपने डेटाबेस का यूआरएल, तो क्रिएट कनेक्शन कनेक्ट, कनेक्ट को हम देना है यूआरएल, दे दिया हमने ये लोकल का यूआरएल। टेस्ट डीबी को हम क्या देते हैं मीटअप्स, मीटअप्स। ओके, ये हो गया मीटअप्स डीबी। इसके बाद connection dot then, then console dot log किया, कैच एरर आ गया। तो ये सब मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली मैं यहाँ से जो भी मुझे कनेक्ट करने के बाद जो प्रॉमिस मुझे मिल रहा है उस प्रॉमिस को मैं यहाँ से रिटर्न कर देता हूँ। तो जहाँ पे मैं क्रिएट कनेक्शन कॉल करूँगा वहाँ पे मुझे देन कॉल करके देखना पड़ेगा कि ये कनेक्ट हुआ या फिर नहीं। ओके, जहाँ से भी आप क्रिएट कनेक्शन कॉल करोगे वहाँ पे आप देन एंड कैच का यूज़ करो। नाउ क्रिएट कनेक्शन एक फंक्शन है, इसे हमें बाहर यूज़ करना है किसी दूसरी फाइल में ताकि हम इस कनेक्शन को क्रिएट कर सकें। तो यहाँ पे हम अगेन एक्सपोर्ट करेंगे, मैंने कहा module dot exports is equals to directly मैं कह देता हूँ क्रिएट कनेक्शन। तो डायरेक्टली मैंने इस फंक्शन को एक्सपोर्ट किया है, कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं किया है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मोंगूस की ज़रूरत है इसलिए मोंगूस को यहाँ रहने देते हैं, बाकी सबको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ या फिर मैं बाद में करूँगा क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी आगे। ओके, नाउ कनेक्शन को क्रिएट कहाँ से करें, तो इंडेक्स डॉट जे एस में चलते हैं, अपना मेन जहाँ से हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है, ये रहा इंडेक्स डॉट जे एस। एक एप्लीकेशन हमने क्रिएट किया है, ऐप डॉट लेसन है। इसके बाद यहीं पे हम क्रिएट कर लेते हैं कनेक्शन। तो इंपोर्ट करेंगे, मैंने कहा कॉन्स्ट क्रिएट कनेक्शन को इंपोर्ट करेंगे फ्रॉम कहाँ से, require dot slash D B slash index dot J S. तो जब भी डी बी के अंदर इंडेक्स डॉट जे एस है तो आपको इंडेक्स डॉट जे एस लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। तो सिंपली मैंने डी बी से इंपोर्ट किया क्रिएट कनेक्शन। नाउ इस क्रिएट कनेक्शन को हम कॉल करेंगे और कनेक्शन क्रिएट होगा। बट मुझे इस पर देन कॉल करना पड़ेगा क्योंकि वो प्रॉमिस रिटर्न करता है। तो मैंने कहा देन, तो जैसे ही कनेक्शन क्रिएट होगा यहाँ पे हम प्रिंट कर देते हैं। मैंने कहा console dot log Mongo D B connected. Okay, तो यहाँ पे आपको कंसोल में देखना है ऐप इज लिसनिंग आया, मोंगो डी बी कनेक्टेड आया क्या, ये रहा। तो app is listening then Mongo D B is connected, database connect हो चुका है। ओके, तो हमारा जो इंडेक्स डॉट जे एस में सारी कॉन्फ़िगरेशन हो गई हमारे एप्लीकेशन की। ओके, ये हो गया हमारा डेटाबेस कनेक्ट। अब मॉडल्स के अंदर हमें क्रिएट करने हैं सारे मॉडल्स एंड स्कीमा।
तो हमारे पास एक ही मॉडल है, तो मॉडल्स के अंदर मैं एक नया फाइल क्रिएट कर लेता हूँ meetups, meetup dot J S नाम से। ओके, तो बहुत सारी meetup dot J S, meetup dot J S हो गई हैं, लेकिन सब अलग अलग काम के लिए। राउटर में अलग मीटअप डॉट जे एस है, तो आप इसको कर सकते हो meetup dot model dot J S ऐसा का नाम रख सकते हो। कंट्रोलर के लिए meetup dot controller dot J S ऐसा भी नाम रख सकते हो, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये भी सही है। ओके, तो मॉडल्स में जाएंगे। अब यहाँ पे हमें मॉडल क्रिएट करना है, तो डीबी के अंदर मैंने ये इसलिए डिलीट नहीं किया था क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी, मीटअप्स के अंदर जाएंगे, पेस्ट किया ये, इसकी मुझे ज़रूरत पड़ने वाली क्योंकि मुझे एक स्कीमा बनाना है मीटअप के लिए। तो यहाँ मैंने कहा कॉन्स्ट, कॉन्स्ट मैंने इसको कहा meetup schema is equals to new schema create करेंगे, न्यू स्कीमा, इसको पास करेंगे ऑब्जेक्ट। ना हमारे मीटअप का जो शेप है वो कैसा होने वाला है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। आईडी डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं, आईडी पहले से होता है। नाउ डेट डिफाइन कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे लिखा date is equals to, date का क्या वैल्यू आप यहाँ पे रखना चाहते हो वो आप यहाँ पे बताओगे। तो टाइप्स के अंदर कोई डेट है क्या, ये रहा डेट। ओके, तो ये जो डेट है ये होगा कौन से टाइप का, तो मैं इसको कह देता हूँ टाइप इज इक्वल्स टू, ये होगा डेट टाइप का। कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करना है तो मैंने कहा यस, एक जो न्यू डेट है, जो भी जब भी आप मीटअप क्रिएट करोगे आ, वो करंट डेट रहेगी उसकी, या फिर आप अलग से पास भी कर सकते हो अगर कोई वैल्यू अगर आपने पास नहीं की है तो फिर उस केस में डिफ़ॉल्ट डेट हम यहाँ पे सेट करने वाले हैं। डिफ़ॉल्ट डेट नहीं, न्यू डेट की जगह पे हम यूज़ करेंगे date dot, date dot now का, ठीक है। डेट डॉट नाउ एक फंक्शन है, फंक्शन पास करते हैं जब भी कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू आपको देनी होती है। लेकिन यहाँ पे जो डेट है ये इससे क्लैश हो रहा है क्योंकि ये डेट डिफरेंट है, JavaScript डेट है और ये डेट टाइप्स वाला है, तो मैं इसको रिमूव भी कर सकता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं डायरेक्टली इसको डेट भी यहाँ पे पास कर सकता हूँ, ये भी एक टाइप है। ओके, तो देखते हैं अगर कोई दिक्कत होती है यहाँ पे, तो हो सकता है यहाँ पे दिक्कत हो, मुझे, मैं अभी इस पर कंफर्म नहीं हूँ, बट हाँ आगे पता चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो या फिर हम इस बार डॉक्यूमेंटेशन को भी फॉलो कर सकते हैं, रीड द डॉक्स में जाएंगे, यहाँ पे हमारे पास टाइप्स हैं अलग-अलग, तो स्ट्रिंग टाइप ये रहा डेट टाइप। ओके, तो यहाँ पे कोई डेट इंपोर्ट नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे हम यूज़ कर पा रहे हैं, और default value date dot now. Okay, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो जो भी डिफ़ॉल्ट जो हमारा डेट ऑब्जेक्ट होता है हमारे JavaScript में, उसको भी एज अ टाइप हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो डेट यहाँ पे मैंने पास कर दिया, डेट डॉट नाउ उसका डिफ़ॉल्ट वैल्यू। नाउ मीटअप का कोई टाइटल होगा तो ऐड कर देते हैं, title is equals to, title का टाइप क्या होगा, तो टाइटल का टाइप होगा स्ट्रिंग। इसका डिफ़ॉल्ट वैल्यू कुछ रखना है क्या, नहीं, तो कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसका नहीं रखना है। आ, ये रिक्वायर रहेगा क्या, तो यहाँ पे मैंने लिखा required is equals to true, yes, ये जो वैल्यू है वो रिक्वायर्ड रहेगा। सेम चीज़ मुझे डिस्क्रिप्शन के लिए करना है, मैं कॉपी कर लेता हूँ इसको। हमारे मीटअप का एक डिस्क्रिप्शन होगा, सो ये मैंने पास कर दिया डिस्क्रिप्शन एंड then एक इमेज ऐड कर देते हैं मीटअप का। तो मैंने कहा image is equals to type इसका क्या होगा, सो मैंने कहा type is equals to string and then required रहेगा ये वैल्यू यस। सो मैंने कहा required is equals to true. Okay, meetup कहाँ पे होने वाला है उसके लिए आपको लोकेशन ऐड करना है। सो लोकेशन ऐड करेंगे, हमने कहा लोकेशन, लोकेशन एक तरह से स्ट्रिंग होगा जिसमें आप डायरेक्टली एड्रेस वगैरह दोगे। तो यहाँ पे इसका जो टाइप है वो हो जाएगा आपका स्ट्रिंग जो कि रिक्वायर्ड है इज इक्वल्स टू ट्रू। सारी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। डेट में रिक्वायर्ड वैल्यू क्यों नहीं पास किया, क्योंकि जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू वो हमने सेट किया ही है। तो रिक्वायर आप पास करो या ना करो, डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट होनी ही है, मतलब कि ये रिक्वायर्ड ही है। तो इस तरह से मैंने एक स्कीमा क्रिएट किया। नाउ इस स्कीमा के लिए मॉडल क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा कॉन्स्ट मीटअप मॉडल, एक तरह से मीटअप एक मॉडल एक क्लास होने वाला है, इसलिए मैं इसको डायरेक्टली कह देता हूँ const meetup is equals to mongoose dot model. Model को पास करना है आपका नेम, मॉडल का नेम, कलेक्शन नेम, तो मैंने कहा मॉडल एंड then यहाँ पे आपको पास करना है स्कीमा। तो हमारा जो स्कीमा है वो हो जाएगा मीटअप स्कीमा। इस तरह से मुझे मॉडल मिल गया। इस मॉडल को हमें बाहर यूज़ करना होता है जब भी हम रीड करेंगे फाइल को, डेटा रीड करेंगे, डिलीट करेंगे, अपडेट करेंगे, इसलिए मैं इसको एक्सपोर्ट करूँगा। तो मैंने लिखा module dot module dot exports is equals to meetup, meetup. Okay, so मैं डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, एक्सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में कर रहा हूँ। तो जब आप इसको इंपोर्ट करोगे, रिक्वायर करके लोड करोगे, तो आप एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में इसको डिस्ट्रक्ट कर सकते हो, इसलिए इस तरह से मैंने इसको एक्सपोर्ट किया है। नाउ इसको मुझे यूज़ करना है बाहर से, तो पहले तो एक काम करते हैं, इसको क्लोज़ कर देते हैं, इसकी ज़रूरत अभी नहीं है फ़िलहाल के लिए। और यहाँ पे मुझे इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, रिमूव किया, कट किया। नाउ चलते हैं कंट्रोलर के अंदर, और कंट्रोलर से सारे मीटअप्स का जो लिस्ट है वो मुझे लेके आना है। तो यहाँ पे मैं करूँगा, मैंने यहाँ पे लिखा मीटअप, मीटअप एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा आपको, तो आप यहाँ पे मैनुअली लिख सकते हो। कैसे करेंगे, तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट समथिंग, ये समथिंग क्या है मुझे नहीं पता। मैंने यहाँ पे लिखा रिक्वायर, कहाँ से करना है, मैंने कहा डॉट डॉट स्लैश, एक फोल्डर अप जाएंगे, यहाँ पे है मॉडल्स, मॉडल्स के अंदर है मीटअप, इस मीटअप के अंदर से मुझे इंपोर्ट करना है मीटअप क्लास या फिर मीटअप मॉडल। इस मीटअप मॉडल से मुझे कहना है फाइंड, सारे मीटअप लेके आओ डॉट देन. जैसे ही वो मीटअप मिल जाएं तो मुझे यहाँ पे मिलेंगे सारे मीटअप्स, और जैसे ही मुझे वो सारे मीटअप्स मिल जाते हैं, इसे मुझे क्या करना है, रिटर्न करना है रिस्पॉन्स में। तो एक एरो फंक्शन पास किया, आ, मुझे ये मीटअप मिल चुका है, इस मीटअप को हमें सेंड करना है रिस्पॉन्स में। तो मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन, एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ऑब्जेक्ट का की नेम रहेगा मीटअप्स और उसका वैल्यू रहेगा मीटअप्स।
ओके, तो की और वैल्यू यहाँ पे दोनों मीटअप्स रहेंगे, लेकिन जो सेकंड वाला मीटअप्स है वो एक वेरिएबल है, वो वैल्यू और ये उसका की है। जब ऐसा कोई सिंटेक्स आता है जहाँ पे की वैल्यू सेम है तो आप इसमें से इसको रिमूव करके इस तरह से शॉर्ट में लिख सकते हो, तो JavaScript आपके लिए ये कर देगा। Now save करते हैं और अब इसको टेस्ट करते हैं कि मीटअप्स हमारे पास आ रहे हैं या फिर नहीं। एप्लीकेशन रन हो रहा है, index dot J S E run हुआ, कनेक्शन क्रिएट हो गया, ऐप इज़ लिसनिंग. नाउ चलते हैं ब्राउज़र पे एंड देन यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट सेंड करूँगा A P I slash meetups पे। रिक्वेस्ट सेंड किया तो यहाँ पे आया मीटअप्स और यहाँ पे क्या आया एक एम्प्टी एरे। अब एम्प्टी एरे क्यों आया? क्योंकि डेटाबेस में कुछ है ही नहीं। ओके, तो अब क्या करते हैं, काम करते हैं, कुछ डमी मीटअप्स क्रिएट कर लेते हैं। डमी मीटअप मैं कैसे क्रिएट करूँगा, तो जैसे ही मेरा एप्लीकेशन लोड होगा मैं एक मीटअप यहाँ पे क्रिएट करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो मैंने यहाँ पे लिखा मीटअप, एक काम करते हैं, हम्म, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्टली मैं क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने कहा meetup dot meetup dot create, ये हो गया मीटअप डॉट क्रिएट। इस क्रिएट को हमें पास करना होता है एक ऑब्जेक्ट, इसके अंदर मैं डेट पास नहीं कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैं टाइटल पास कर रहा हूँ। मैंने कहा सम मीटअप, डिस्क्रिप्शन देना है मुझे इसका। मैंने कहा description is equals to description. इसका लोकेशन क्या है, कहाँ पे होने वाला है मीटअप, सो मैंने कहा location is equals to Delhi. And then एक और था image, so image is equals to कोई इमेज आपको पास करना, तो मैं कुछ डमी इमेजेस उठा रहा हूँ। तो मैं चलता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा लॉरेम पिक्सम। लॉरेम पिक्सम क्या है? लॉरेम पिक्सम एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पे आपको डमी इमेजेस मिल जाती हैं, तो आप उसको सिंपली यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस इमेज को कॉपी कर लेता हूँ, या फिर यहाँ पे और भी इमेजेस हैं, ये रही, मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया एंड देन इसको हमने पेस्ट किया। तो यहाँ पे मैं लास्ट में ना एक क्यू इज इक्वल्स टू एक डमी वैल्यू पास करूँगा। इससे क्या होगा वो मैं आपको बाद में बताऊँगा, ठीक है। बस इसको ऐड कर दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये मैंने यहाँ पे एक डमी इमेज ऐड कर दिया। ना ये जो भी मीटअप ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। क्रिएट होने के बाद क्या करना है मुझे, मैंने कहा डॉट देन, जैसे ही क्रिएट होता है तो मुझे यहाँ पे मिलेगा एक मीटअप ऑब्जेक्ट। इसको मैं सिंपली कंसोल पे लॉक करना चाहता हूँ। डायरेक्टली मैं यहाँ पे आम, एक फंक्शन पास करना होता है यहाँ पे, तो डायरेक्टली मैं देन के बाद console dot log directly pass कर सकता हूँ ऐसे। इससे क्या होगा, देन को मिलेगा एक फंक्शन जो कि है console dot log. Console dot log को डायरेक्टली जो भी ऑब्जेक्ट है वो उसको पास हो जाएगा, तो इस तरह से जो भी सेव होगा वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल एस प्रेस किया, सेव हो गया। जैसे ही ये ऑब्जेक्ट सेव होगा यहाँ पे कंसोल पे प्रिंट होगा वो ऑब्जेक्ट।
जस्ट वेट, ये तो ये एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमारे डेटाबेस में सेव हो चुका है। अब यही ऑब्जेक्ट मैं फैच करने वाला हूँ गेट ऑल से। तो चलते हैं अब ब्राउज़र पे और पेज को करते हैं रीलोड। तो यहाँ पे आप देखोगे एक ऑब्जेक्ट आ चुका है जो कि डेटाबेस से आया है। क्लिक करेंगे फ़ोटो पे तो ये आ गया हमारा वो फ़ोटो। परफेक्ट है। नाउ इसको हम कर लेते हैं यहाँ से अब रिमूव, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ। ओके, तो ये जो डेटा है ये आपके डेटाबेस में सेव हो चुका है, आप मोंगोडीबी कंपास ओपन करके देख सकते हैं। ओके, नाउ वापस चलते हैं, पेज को रीलोड करेंगे तो ये डेटा वहीं रहेगा क्योंकि ये डेटाबेस से आ रहा है, तो ये अब डिलीट नहीं होने वाला है। Perfect. Now get all meetup तो हमने इंप्लीमेंट कर लिया। अब क्या करना है, get meetup by ID. Okay, तो गेट मीटअप बाय आईडी कैसे करेंगे, तो आप एक आईडी पास कर रहे हो स्लैश करके। परफेक्ट। तो आप क्या करोगे, जो भी आईडी है आपके मीटअप का, ये आप मीटअप्स के बाद स्लैश करके पास करोगे कुछ इस तरह से। तो अभी यहाँ पे वन मिला, तो इस आईडी वाला मीटअप मुझे मिलना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इस आईडी को रीड करूँगा। कैसे, रिक्वेस्ट डॉट परम्स की हेल्प से। मैंने लिखा const ID is equal to request dot params dot ID, तो वो आईडी मिल गया। इस आईडी वाले मीटअप को मुझे सर्च करना है डेटाबेस में, कैसे करेंगे, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा हमारे मॉडल का क्या नाम है, meetup, meetup dot find, find को आपको पास करना है कंडीशन, या फिर आप फाइंड बाय आईडी का यूज़ कर सकते हो। सो मैंने यहाँ पे लिखा फाइंड बाय आईडी और उसको हम पास करेंगे आईडी डॉट देन. तो जैसे ही मुझे ऑब्जेक्ट मिलेगा, मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे लिखा मीटअप एंड देन ये रहा। सो यहाँ पे मैं चेक करूँगा क्या मेरे पास कोई मीटअप है क्या, इस आईडी से कोई मीटअप मिला या फिर नहीं। तो अगर इसमें मीटअप है तो यहाँ पे मैंने लिखा इफ़ मीटअप, अगर मीटअप होगा तो ये चलेगा ब्लॉक, इफ़ ब्लॉक, तो यहाँ से मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन एंड जो भी मुझे मीटअप मिला है उसका मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट करके यहाँ से सेंड कर दूंगा। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट नहीं मिला, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिटर्न। सो अगर मीटअप ऑब्जेक्ट नहीं है तो मुझे सेंड करना है नॉट फाउंड मैसेज. सो यहाँ पे फिर मैं रिटर्न करूँगा रिटर्न रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस 404, मतलब कि not found, and then dot JSON हम सेंड कर सकते हैं। इसको एक मैसेज दे सकते हैं कि मैसेज में क्या दे दें, मैसेज में हम पास करेंगे कि meetup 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 not found with the ID, और आपका जो भी आईडी था उसको मैं यहाँ पे इंसर्ट कर रहा हूँ। सो जो भी आईडी आपने पास किया वो आपको यहाँ पे शो होगा। ओके, ये रहा हमारा फाइनल कोड। ना वापस चलते हैं, इसको टेस्ट कर लेते हैं। सो पेज को रीलोड करेंगे क्योंकि इस आईडी से एक मीटअप ऑब्जेक्ट था तो वो मिल गया, लेकिन अगर मैं इस आईडी को चेंज कर दूं, टू कर देता हूं एंड सेंड किया, तो यहाँ पे आया message meetup not found with the ID, ये तो इस आईडी से कोई भी मीटअप नहीं है। परफेक्ट। तो यहाँ पे टू की जगह वन करते हैं, सेंड करते हैं, तो इस आईडी से एक मीटअप था तो वो मुझे यहाँ पे मिल गया।
Now create करना है मीटअप। तो यहाँ पे गेट ऑल, ये गेट रिक्वेस्ट के लिए, गेट बाय आईडी ये सिंगल मीटअप के लिए, गेट मीटअप बाय आईडी, और ये क्रिएट मीटअप। यहाँ पे सर मैं फंक्शंस इंप्लीमेंट कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि डायरेक्टली फंक्शन इंप्लीमेंट किया और रिस्पॉन्स आने लगेगा। ये फंक्शंस मैंने पहले ही मैप करके रखे हुए हैं राउटर में, ठीक है। ये काम मैंने पहले ही कर लिया था, इसलिए मैं सिर्फ फंक्शंस पे काम कर रहा हूँ। तो चलते हैं अब क्रिएट मीटअप पे काम करते हैं। तो ये रहा क्रिएट मीटअप। तो मैं यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट है उसके साथ बॉडी में आप कुछ डेटा सेंड करोगे। कुछ डेटा क्या होगा, वो डेटा होगा ID, description, location and image. Okay, तो ये जो डेटा है वो आने वाला हमारे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के साथ। तो उसको रीड करेंगे। मैंने कहा कॉन्स्ट एंड then यहाँ पे मुझे बॉडी में डेटा मिलेगा। मैंने कहा body is equal to request dot body. जो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी इसके अंदर मीटअप ऑब्जेक्ट मिलने वाला है। तो सिंपली मैं इसको कह देता हूँ मीटअप। मैं यहाँ पे कोई वैलिडेशन नहीं कर रहा हूँ कि मीटअप के अंदर डिस्क्रिप्शन है या नहीं, टाइटल है या नहीं, मैं ये सब नहीं कर रहा हूँ अभी, ठीक है। तो ये बात का काम है, बाद में हम देखेंगे। तो अभी मुझे ये लग रहा है कि हाँ मीटअप आएगा ही आएगा, और जो भी मीटअप डेटा आने वाला है उसको मैं डायरेक्टली सेव करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा मीटअप डॉट क्रिएट, या फिर मीटअप का एक ऑब्जेक्ट बना के आप उसको सेव भी कर सकते हो, डॉट सेव। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ मीटअप डॉट क्रिएट, तो इसको मैं पास करूँगा meetup object and dot then. तो जैसे ये क्रिएट हो जाएगा मुझे यहाँ पे एक नया वाला मीटअप मिलेगा जो कि सेव हो चुका है विथ आईडी, और जो भी सेव हुआ उसको मैं यहाँ से रिटर्न करना चाहता हूँ। तो मैंने लिखा रिस्पॉन्स डॉट जेसॉन, जेसन में कन्वर्ट करेंगे ये न्यू मीटअप और उसको हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे। जब भी कोई नया मीटअप आप क्रिएट करते हो, नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो सर्वर की एपीआई में, एपीआई में जब भी हम कुछ नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो एक स्टेटस सेट करते हैं। वो स्टेटस होता है स्टेटस 201। ओके, 201 मतलब होता है क्रिएटेड। ओके, ये मुझे कहाँ से पता चलेगा? तो सिंपली आप जाओ गूगल क्रोम में और यहाँ पे लिखो स्टेटस कोड 201। इसका मतलब क्या होता है? 201 मतलब होता है क्रिएटेड। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक मीटअप ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, इसलिए मैंने यहाँ पे सेंड किया है 201 एंड then JSON send कर दिया कि मैंने क्या क्रिएट किया है। देन तभी चलेगा जब ये क्रिएट हो जाएगा, लेकिन अगर ये क्रिएट नहीं हुआ, कोई एरर आ गई, तो उस केस में क्या होगा? तो मैंने यहाँ पे लिखा डॉट देन के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा डॉट कैच। तो अगर कोई एरर आती है तो उस केस में मैंने कहा मुझे एक एरर मिला है, इस एरर का मुझे क्या करना है, तो मैंने लिखा response dot, response dot status set कर देते हैं, कोई एरर आया है तो मैं यहाँ पे कह देता हूँ 404 मतलब कि बैड रिक्वेस्ट, 400 बैड रिक्वेस्ट मतलब कि कुछ आपने इनपुट गलत दिया होगा। ओके, एंड देन हम यहाँ पे जेसॉन में सेंड करेंगे मैसेज। सो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एरर, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिखा एरर एंड देन इस एरर के अंदर कोई मैसेज होगा, वो मैसेज मैंने यहाँ से रिटर्न कर दिया। ओके, इसकी ज़रूरत मुझे नहीं है। अब मुझे यहाँ पे एक पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करनी है, तो पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए मैं यहाँ पे या तो पोस्टमैन का यूज़ करूँगा या फिर कोई ए पी आई क्लाइंट का। तो मैं यहाँ पे थंडर क्लाइंट मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, जिसको हमने लास्ट टाइम यूज़ किया है। एक नया रिक्वेस्ट क्रिएट करेंगे एंड देन यहाँ पे नया रिक्वेस्ट ऐड करेंगे। सो मैंने कहा local host colon three thousand slash A P I slash मीटअप्स, इस पे मुझे क्रिएट, क्रिएट करने के लिए पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करना है। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे post request and body add करेंगे। सो बॉडी में आपको सेट करना है जेसॉन डेटा। ओके, यहाँ पे मुझे स्पेस कम मिल रहा है तो मैं इसको कट कर लेता हूँ, ये आ गया। तो सर्वर रन हो रहा है बैकग्राउंड में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मुझे बॉडी सेट करना है, तो बॉडी में मैं अभी कुछ भी सेट नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली मैंने सेंड कर दिया। तो यहाँ पे देखो एरर आया हुआ है, model validation failed, image path image is required. Okay, so ये एरर मैंने सेंड किया है कैच के अंदर से। यहाँ पे हम ऐड करेंगे इमेज, इमेज, इमेज का यूआरएल मैं कोई भी इमेज दे देता हूँ। मैंने कहा image dot, image dot I O करके कोई इमेज होगा। एंड then मुझे यहाँ पे सेट करना है title, meetup title, description, description, meetup is created from API client. Single quote नहीं आएगा, यहाँ पे आपको प्रॉपर जेसॉन पास करना होता है। सो यहाँ पे हम पास करेंगे double quote. Okay, and then location pass करना है मुझे। सो मैंने यहाँ पे लिखा location is equals to Delhi again, and then इसको भी हम कहेंगे डबल कोट, सेंड करेंगे। सो यहाँ पे एक और एरर आ चुका है कि लोकेशन इज़ रिक्वायर्ड। हाँ, लोकेशन मैंने सेंड तो किया है, location, location is required, description is required. Okay, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, हमने मिडलवेयर का यूज़ नहीं किया है, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया। तो जो भी मैं बॉडी सेंड कर रहा हूँ, कोई मिडलवेयर नहीं, कोई फंक्शन नहीं हमारे पास जो कि इस बॉडी को कन्वर्ट कर रहा हो और उसको बॉडी में इंसर्ट कर रहा हो। तो जेसॉन जो डेटा हम सेंड कर रहे हैं उसको रिक्वेस्ट बॉडी में कोई इंसर्ट करने वाला भी नहीं है। तो चलते हैं, हम यहाँ पे यूज़ करते हैं express का एक मिडलवेयर है, तो हम यहाँ पे कहेंगे app dot use express dot JSON. तो ये क्या करता है, आप जो बॉडी में सेट करके जो भी सेंड कर रहे हो डेटा उसको वो कन्वर्ट करके जेसॉन में, JavaScript ऑब्जेक्ट में उसे बॉडी के अंदर इंसर्ट कर देता है। ओके, नाउ सेव करेंगे, एप्लीकेशन रिस्टार्ट हो गया होगा एंड then request send किया, हम्म, कोई एरर आ चुका है। ओके परफेक्ट, ये रहा मीटअप यहाँ पे क्रिएट हो गया है, दो मीटअप हो चुके हैं हमारे पास। मैंने यहाँ पे लिखा meetup three and then send किया, तो यहाँ पे तीन मीटअप हो चुके होंगे टोटल। मैंने कहा मीटअप फोर, टोटल चार मीटअप हो गए। अब मैं अगर इस पर गेट रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ तो मुझे यहाँ पे मिलने चाहिए चार मीटअप्स। सेंड किया रिक्वेस्ट तो यहाँ पे देख सकते हो मल्टीपल मीटअप्स यहाँ पे आ चुके हैं, जो कि मैंने अभी क्रिएट किए हुए हैं, meetup title, meetup three, meetup four. तो इस तरह से मैं यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट को हैंडल कर सकता हूँ मीटअप को क्रिएट करने के लिए। तो ये जो डेटा जा रहा है ये जा रहा है मोंगो डीबी में यूजिंग मंगूस।
नाउ बात करते हैं कि अपडेट कैसे करना है मीटअप को। तो यहाँ पे हमने एक फंक्शन को पुट रिक्वेस्ट के साथ यहाँ पे मैप किया हुआ जो कि अपडेट मीटअप। इस अपडेट मीटअप में जाएंगे तो यहाँ पे एक फंक्शन हमारे पास अपडेट मीटअप, यहाँ पे हमें कोड लिखना है अपडेट करने का, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ से रिस्पॉन्स में रन किया है वन टू थ्री। देखते हैं कि अपडेट कैसे करना है। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो आपको अपडेट करना है जो भी डेटा वो आप सेंड करोगे इस रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट के साथ रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के अंदर, और कौन सा वाला जो मीटअप आपको अपडेट करना है उसकी आईडी आप पैरामीटर में सेट करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोनों चीज़ें रीड करूँगा। पहला चीज़ बॉडी की अपडेट क्या करना है, तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ const, const updated is equals to, या फिर मैं कह दूँ कॉन्स्ट मीटअप, मीटअप नहीं, इसको मैं कह देता हूँ अपडेट करना है तो मैं कह देता हूँ updated, const update is equals to, हमने इसको लिखा रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी। तो इससे जो भी मुझे अपडेट करना है वो अपडेटेड वाला जो डेटा है वो मुझे मिल जाएगा। एंड then कौन सा वाला मीटअप अपडेट करना है वो मैं पैरामीटर में सेट करूँगा। सो मैं यहाँ पे कह देता हूँ const I D is equals to meetup, sorry request, request dot, request dot params, params dot I D. Okay, params dot I D मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, आईडी इसलिए लिखा क्योंकि मैंने जब पुट रिक्वेस्ट को हैंडल किया तो यहाँ पे कोलन आईडी लिखा हुआ है, तो ये आईडी मुझे मिलेगा अपडेट मीटअप के अंदर रिक्वेस्ट डॉट परम्स के अंदर से आईडी। तो अब मुझे पता चल गया कौन सा मीटअप मुझे अपडेट करना है। तो पहले तो हम इस मीटअप को सर्च करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मीटअप, मीटअप डॉट, या फिर ना सर्च करना डायरेक्टली हम उसको अपडेट कर सकते हैं, होगा तो हो जाएगा अपडेट, नहीं होगा तो नहीं होगा अपडेट, सिंपल। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ meetup dot find one and update, find one and update, ये आ गया। अब मुझे यहाँ बताना है कौन सा वाला मुझे अपडेट करना है, तो वो मीटअप अपडेट करना है जिसका आईडी गिवन आईडी है, प्लस एक और ऑब्जेक्ट पास करेंगे जहाँ पे हम बताएंगे क्या करना है आपको। तो मुझे करना है सेट, वैल्यूज़ को सेट करना, तो at the dollar set and then आप यहाँ पे पास करते हुए एक ऑब्जेक्ट, इस ऑब्जेक्ट में आप बताते हो कि टाइटल क्या रखना है, आ, इसके बाद आप बताते हो कि डिस्क्रिप्शन क्या रखना अगर है तो। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये मुझे मिलने वाला है इस अपडेट के अंदर, तो डायरेक्टली मैं इस अपडेट को यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं लिख दूंगा अपडेट, जो भी अपडेट ऑब्जेक्ट आपने पास किया उसके अंदर होगा description is equal to something, title is equal to something. तो हो सकता है एक वैल्यू अपडेट करना तो एक ऑब्जेक्ट एक वैल्यू आप सेट करोगे, दूसरा दूसरी वैल्यू सेट करोगे। तो इस तरह से जो भी अपडेट आपने सेट किया वो अपडेट हो जाएगा। एंड then आप चाहते हो कि न्यू ऑब्जेक्ट मुझे रिटर्न में मिलना चाहिए अपडेट होने के बाद, तो यहाँ पर मैं एक और ऑब्जेक्ट पास करूंगा जिसमें मैं वैल्यू पास करूंगा new is equal to true, perfect. And then यहाँ पे मुझे मिलेगा प्रॉमिस, इस प्रॉमिस के अंदर मुझे मिलेगा अपडेटेड वाला रिजल्ट। तो मैंने कहा अपडेटेड इज इक्वल्स टू, और यहाँ पे मैं कह देता हूँ response dot JSON, response dot JSON, और जो भी अपडेटेड है मीटअप, यहाँ पे वो मैं अपडेटेड रिजल्ट रिटर्न करूँगा।
अपडेटेड। ओके, ना उसकी ज़रूरत नहीं है हमें। अगर कोई एरर आती है तो आप इसके आगे कैच यूज़ कर सकते हो, कैच में आप बता सकते हो कि ऐसा कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, या फिर अपडेटेड में मुझे नल मिलेगा तो कंडीशन आप लगा सकते हो। नाउ चलते हैं इसको टेस्ट कर लेते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट में देख लेते हैं एप्लीकेशन रन हो रहा है, परफेक्ट। Now meetups new request में जाएंगे, यहाँ पे मैं पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड कर रहा था, मैं इसको पुट में कन्वर्ट करूँगा एंड then मैं सिर्फ टाइटल चेंज करना चाहता हूँ। ये मैंने किया टाइटल, इमेज को भी रिमूव किया, ये हो गया। मैं टाइटल अपडेट करना चाहता हूँ। अब कौन से वाले मीटअप का आप टाइटल अपडेट करना चाहते हो, तो जो मेरा यूआरएल मैंने कॉन्फ़िगर किया है वो कुछ इस तरह से किया है कि मैं रिक्वेस्ट के आगे स्लैश करके आईडी सेट करूँगा इस तरह से। तो ये वाली आईडी का जो भी मीटअप होगा उसका टाइटल मैं मीटअप फोर करना चाहता हूँ। अभी इसका टाइटल क्या है, दिल्ली अगेन, आ, इसका टाइटल मीटअप फोर ही है। लेट से क्या होता है, तो मैंने यहाँ पे सेंड किया तो एक एरर आया हुआ है कि जेसन में एरर, तो ये कॉमा नहीं होना चाहिए एक्चुअली। Now send किया तो यहाँ पे ये अपडेट हो गया, परफेक्ट। Now meetup four है इसका टाइटल, उसको हम चेंज कर देते हैं। मैंने कहा मीटअप टाइटल अपडेटेड, सेंड किया तो ये आ गया मीटअप टाइटल अपडेटेड, परफेक्ट है। Now browser में चलते हैं और सारे आ, सारे जो भी मीटअप्स हैं उनको रिक्वेस्ट करते हैं। तो slash A P I slash meetups, तो ये आ गया। यहाँ पे मैंने अपडेट किया हुआ है जो कि है मीटअप टाइटल अपडेटेड। चलते हैं एक बार और अपडेट करते हैं इसको। मैंने इसको लिखा मैंने इसको लिखा यूट्यूब मीटअप एंड then मैंने सेंड किया तो अपडेट हो गया होगा। रिलोड करते हैं पेज, लास्ट वाला जो था ये रहा यूट्यूब मीटअप। तो इस तरह से मैं यहाँ पे अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ। अगर आप टाइटल अपडेट नहीं करना चाहते, रिमूव करके आप यहाँ लिख दीजिए डिस्क्रिप्शन, सो डिस्क्रिप्शन अपडेट हो जाएगा। डेट अपडेट करना है तो आप यहाँ डेट सेंड कर दीजिए, डेट अपडेट हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे डिलीट करना। तो डिलीट करने के लिए क्या करेंगे, हमारे पास राउटर है एक डिलीट रिक्वेस्ट हमने जहाँ पे हैंडल किया है। इस डिलीट रिक्वेस्ट में रिक्वेस्ट आएगा A P I slash meetup slash I D. जिस भी आईडी पे आप डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करोगे वो आईडी हमें डिलीट करना है। तो चलते हैं डिलीट मीटअप पे और यहाँ पे डिलीट मीटअप को इंप्लीमेंट कर लेते हैं। तो ये रहा डिलीट मीटअप फंक्शन। इस फंक्शन में रिक्वेस्ट की हेल्प से मुझे यहाँ पे मिल जाएगा आईडी। तो इस आईडी को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। आप यहाँ पे डिस्ट्रक्ट कर सकते हो परम्स के अंदर से आईडी को डायरेक्टली। तो अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव करूँ और इसको मैं करली ब्रैकेट में रैप कर दूँ तो इसके अंदर जो भी आईडी है वो मुझे आईडी यहाँ पे डायरेक्टली मिल जाएगा। तो ये एक दूसरा सिंटेक्स है। ओके, नाउ डिलीट करते हैं। तो डिलीट करने के लिए मेरे पास आईडी तो मिल ही चुका है, आप डायरेक्टली डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे meetup dot meetup dot find, find करना है डिलीटेड वाला तो आप फाइंड करोगे, नहीं करना तो डायरेक्टली डिलीट वन वाला आप मेथड यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे हम लिख देते हैं डिलीट वन, क्योंकि मुझे फाइंड नहीं करना कौन सा डिलीट कर रहे हो आप, तो डायरेक्टली तो मैंने यहाँ पे लिखा find one, delete one. Delete one को हम बताएंगे कि मुझे अंडर स्कोर I D, ये जो आईडी आपने गिवन, जो गिवन आईडी है उसको डिलीट करना है। तो डिलीट वन होने के बाद यहाँ पे मुझे मिलेगा प्रॉमिस। तो मैंने यहाँ पे लिखा डिलीट एंड यहाँ पे जाएगा डिलीटेड जो भी रिस्पॉन्स है वो, एंड then मैं यहाँ पे लिख देता हूँ response dot response dot status, क्योंकि जब भी हम डिलीट करते हैं तो टू ज़ीरो वन मतलब कि नो कंटेंट, वो डिलीट हो चुका है। टू ज़ीरो वन नहीं, two zero four, no content. Now no content and then यहाँ पे मैं पास करूँगा एक जेसन ऑब्जेक्ट जहाँ पे ये डिलीट का रिजल्ट होगा। तो मैं इसको कह देता हूँ रिस्पॉन्स, और रिस्पॉन्स में मैं ये जो डिलीटेड एक ऑब्जेक्ट मुझे यहाँ से मिलने वाला है एक्नॉलेजमेंट, वो मैं यहाँ से रिटर्न कर रहा हूँ। तो इस तरह से सिंपली जो हमारा मीटअप है वो डिलीट हो जाएगा। ओके, नाउ सेव करते हैं और ट्राई करते हैं इसको। तो सिंपली यहाँ पे ये आईडी मैंने पास किया हुआ है, इस पर मैं डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करूँगा और इस ऑब्जेक्ट की मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि डिलीट करते टाइम आप कोई डेटा सेंड नहीं करते हो। तो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि A P I slash meetup में जो आईडी मैंने सेंड किया उसको डिलीट करना है। सेंड करेंगे रिक्वेस्ट तो यहाँ पे आया internal server error, delete one and then is not a function. Okay, so यहाँ पे देन नहीं है, T H E N typo error. Perfect, now application restart हो गया है। ओके, अगेन प्रॉब्लम है, कंट्रोल सी प्रेस करके मैं इसको टर्मिनेट कर देता हूँ एंड अगेन रन कर लेते हैं। ओके, सो स्टार्ट हो चुका है हमारा application, app is listening, MongoDB is listening. Send करते हैं रिक्वेस्ट तो यहाँ पे आया 204 नो कंटेंट, यहाँ पे कुछ जेसॉन रिस्पॉन्स नहीं आया है। ओके, तो ये जेन्युइन है, क्यों? क्योंकि जब भी आप डिलीट करते हो और डिलीट में आप स्टेटस सेट करते हो 204, तो अगर आपने 204 डिलीट किया है तो आपका जो बॉडी है वो वहाँ पे बॉडी नहीं होता है। ओके, लेकिन अगर आप यहाँ पे 200 सेट करते हो तो आपको यहाँ पे बॉडी मिलेगा। तो हमेशा याद रखना 204 जब भी आप स्टेटस सेट करोगे आपको बॉडी नहीं मिलेगी। तो मैं इसको रिमूव कर सकता हूँ, अननेसेसरी ज़रूरत नहीं है। नो कंटेंट सिंपली स्टेटस, जब आप स्टेटस बस सेंड करना चाहते हो स्टेटस के बाद आपको लिखना पड़ेगा सेंड। ओके, तो स्टेटस डॉट सेंड, तो इस तरह से जो भी स्टेटस है वो यहाँ पे सेंड हो जाएगा। नाउ ट्राई करते हैं, सेंड किया तो यहाँ पे एक एरर आया हुआ है, क्यों? हाँ, 204 कंटेंट एरर आया। बेसिकली ये डिलीट नहीं हुआ होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट था ही नहीं, तो भी देन चला, सक्सेस रिस्पॉन्स मिला और उसके बाद यहाँ पे आया 204। ओके, तो कोई नया आप ट्राई कर सकते हो। चलते हैं नया ट्राई कर लेते हैं, ये वाला मीटअप टाइटल वाला मैं इसको कॉपी करूँगा, आईडी को रिप्लेस करेंगे, सेंड किया, हम्म, कोई एरर आ चुका है शायद। ओके, यहाँ पे एक एरर है कि cast object ID fail to the value, तो मैंने यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आईडी है वो यहाँ पे गलत दे दी है शायद, तो इसलिए मैं यहाँ पे वैलिडेशन करना चाहता हूँ बाद में। तो ऑब्जेक्ट आईडी यहाँ पे मैंने गलत कॉपी कर ली, मैं इसको सही कॉपी कर लेता हूँ 6 से लेके एफ तक। ओके, ये एंड देन ये यहाँ से मैंने रिमूव किया, पेस्ट किया proper ID and then send करेंगे। ओके, और इसको कैंसिल कैसे करें, यहाँ से सेंड किया तो आया 204। तो क्योंकि अब ये 204 ये वाला डिलीट हो गया है तो और पेज को मैं रीलोड करता हूँ तो यहाँ पे कितने मीटअप बचे मेरे पास, दो, क्योंकि एक मैं पहले डिलीट कर चुका था और एक अभी बाद में किया। ओके, तो इस तरह से मैं यहाँ पे डिलीट ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ। आप यहाँ पे वैलिडेशन कर सकते हो कि आईडी वैलिड है कि नहीं, अगर वैलिड नहीं है आईडी तो आप ये परफॉर्म मत कीजिए। परफेक्ट, इस डिलीटेड की ज़रूरत नहीं, हमने यूज़ नहीं किया तो उसको मैं यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। इस तरह से हम यहाँ पे क्रड ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि हम कैसे मोंगोडीबी से कम्युनिकेट कर सकते हैं अपने नोड जेएस एप्लीकेशन से। हमने एपीआई के साथ अपने मोंगोडीबी को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया सिंपली।
नाउ समझते हैं कि फुल स्टैक एप्लीकेशन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं और अभी तक हमने क्या-क्या चीज़ें सीख ली हैं। ओके, तो जब मैं फुल स्टैक की बात करता हूँ, फुल का मतलब है पूरा, ठीक है। तो एक एप्लीकेशन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं बेसिकली, तो पहला तो होता है यहाँ पे डेटाबेस। ओके, तो पहला तो हो गया यहाँ पे डेटाबेस, जो कि हमने क्या देखा भाई, मोंगो डीबी के बारे में देखा। हमने देखा कि मोंगूस की हेल्प से आप कैसे JavaScript की हेल्प से मोंगूस से कम्युनिकेट करके डेटाबेस में डेटा सेव कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हमने यहाँ पे देखा कि एपीआई कैसे बनाते हैं। तो एक तो ये तरीका होगा एपीआई का, लेकिन अभी हमने ये नहीं सीखा। अब हमारी जो वेबसाइट होती है उसमें डेटाबेस होता है, बीच में एपीआई है जो कि डेटा लेके आएगा हमारे लिए मोंगूस से, और सिंपली हम कह सकते हैं हमारा सर्वर का काम हो गया। नाउ यहाँ पे क्लाइंट के लिए हमारे पास कुछ नहीं, मतलब कि ब्राउजर में क्या दिखाना, पेज, तो पेज में हमको डेटा दिखाना। अभी हमारे पास एपीआई था, ओके, तो एपीआई में ये जो डेटा है ये हमारे कोई यूज़ का नहीं है, यूज़र के किसी यूज़ का नहीं है, यूज़र क्या करेगा इस डेटा का। तो हमें एक पेज डिज़ाइन करना है जहाँ पे ये डेटा हमको दिखाना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे पेजेस डिज़ाइन करेंगे, तो जिसको हम डिज़ाइन करते हैं अपने एच टी एम एल हेल्प से, सी एस एस की हेल्प से और अगेन JavaScript की हेल्प से। तो JavaScript आप देख रहे होगे दोनों में कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो JavaScript की हेल्प से अगर आपको करना है सिंपली सिंपल प्योर JavaScript की हेल्प से, तो यहाँ पे क्लाइंट एंड में हमारे पास अलग-अलग फ्रेमवर्क्स होते हैं और लाइब्रेरीज होती हैं, जैसे कि रिएक्ट है हमारे पास, हमारे पास है एंगुलर है, हमारे पास है व्यू जे एस, तो ऐसी बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं जिसका यूज़ करके हम यहाँ पे क्लाइंट साइड पे using JavaScript, H T M L, C S S तो कहीं नहीं जा रहा, वो तो हमेशा ही रहेगा, ठीक है, ये कहीं नहीं जा सकता। बट यहाँ पे JavaScript की हेल्प से हम इसको ईजी बना सकते हैं अपनी डिज़ाइन को। एक तरीका ये होगा कि आप किसी लाइब्रेरी या फिर फ्रेम, फ्रेमवर्क को यूज़ करो क्लाइंट साइड पे और इस एपीआई का यूज़ करो इस एंगुलर, रिएक्ट और अपने किसी भी लाइब्रेरी या किसी भी फ्रेमवर्क में उस पेज को डिज़ाइन करने के लिए, डेटा को रिट्रीव करने के लिए। जो भी डेटा मिलेगा वो आपको एपीआई से मिलेगा। तो एक तरीका ये हो गया। अब दूसरा तरीका क्या होता है एक और फुल स्टैक एप्लीकेशन बनाने का, कि आपके पास यहाँ पे डेटाबेस है, ओके, आपके पास यहाँ पे डेटाबेस है। डेटाबेस में हमने यहाँ पे क्या किया, जब हमने एपीआई क्रिएट किया तो हमने जब एपीआई क्रिएट किया तो एपीआई यहाँ से ले रहा है डेटा और एपीआई क्या करता है यहाँ पे हमको रिटर्न करता है जेसॉन, ठीक है। हमको क्या मिला पेज में, जेसॉन मिला। अभी आप देख रहे हो ये कहाँ पे मिल रहा है जेसॉन, हमारे ब्राउजर पे ही तो मिल रहा है। तो हम ब्राउजर पे जेसॉन रिटर्न करने की बजाय हम क्या कर सकते हैं, जेसॉन को यहाँ से रिमूव करो और आप डायरेक्टली यहाँ पे एच टी एम एल दे दो। तो यहाँ पे मुझे किसी फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी की ज़रूरत अभी नहीं पड़ रही। ये दूसरा पैटर्न हो गया कि आप क्या कर रहे हो, एपीआई जो आप एपीआई यहाँ से बना रहे हो, एपीआई बना के आप क्या कर रहे हो यहाँ पे जेसॉन रिटर्न कर रहे हो। तो एपीआई ना बनाओ आप यहाँ पे डायरेक्टली, आप यहाँ पे जो भी कुछ जो भी हैंडलर्स बनाएंगे यहाँ पे, हैंडलर जो हमारे हैं, हमने कहा ये हमारे रिक्वेस्ट हैंडलर्स हैं, ओके, राइटिंग बेकार है उसको आप लीव कीजिए, जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिए। जो हमारे रिक्वेस्ट हैंडलर, जो हमारे फंक्शंस थे, create all, get all, create, update, delete, meetup, तो ये क्या करेंगे, ये फंक्शंस, ये हैंडलर हैं, ये हमको जेसॉन दे रहे थे अभी तक। अब ये जेसॉन नहीं देंगे, आप क्या करेंगे, ये हमको एच टी एम एल पेज देंगे।
तो इस तरह से हमारा एक फुल स्टैक एप्लीकेशन जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ से जेसॉन रिस्पॉन्स को रिमूव कर दिया, जो एपीआईज बनाने का कॉन्सेप्ट था वो मैंने रिमूव किया। और अब मैं क्या करूँगा, डेटाबेस से डेटा निकाल के लाऊंगा और यहाँ पे क्या करेगा हमारा एप्लीकेशन, हमारे जो रिक्वेस्ट हैंडलर है वो क्या करेंगे, एक एच टी एम एल पेज बनाएंगे, वो एच टी एम एल पेज हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे। तो इस तरह से हमारा एक फुल स्टैक एप्लीकेशन बन जाएगा। ये एक तरीका है। ओके, दूसरा क्या हो सकता है, हमने एपीआई बनाई हुई है, हमारे पास एपीआई है, एपीआई से हमको मिल रहा है जेसॉन। इस जेसॉन को आप यूज़ कहाँ करोगे, अपने किसी भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी फ्रेमवर्क की हेल्प से आप एक डिज़ाइन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो इस कोर्स के लास्ट में मैं आपको एक डेमो दूंगा जहाँ पे आप इस एच टी एम एल रिटर्न नहीं करोगे, जहाँ पे आप इस ए पी आई का यूज़ करके किसी भी क्लाइंट साइड लाइब्रेरी फ्रेमवर्क का यूज़ करके आप पेज डिज़ाइन करोगे। एक दूसरा तरीका हो सकता है। ओके, तो पहले हम बात करते हैं एच टी एम एल रेंडरिंग की। इसको हम कहते हैं सर्वर साइड रेंडरिंग, मतलब जो H, H T M L page है वो आपका सर्वर पे बनेगा। ये जो पार्ट है ये मेरा सर्वर है। ओके, तो जो एच टी एम एल पेज है वो आपके सर्वर पे बनेगा। लेकिन जब आप जेसॉन की बात करते हो तो आप यहाँ से आप जेसॉन देते हो, तो ये जो जेसॉन है ये आपके क्लाइंट साइड पे, ये जो जावास्क्रिप्ट लाइब्रेरीज हैं काम करती हैं एंगुलर रिएक्ट, तो ये आपके क्लाइंट पे काम करता है। तो जो अभी हम सीखने वाले हैं वो हम देखेंगे सर्वर साइड रेंडरिंग, मतलब जो एच टी एम एल पेज है वो आपके सर्वर में बन के हमको मिलेगा। और क्लाइंट साइड रेंडरिंग में क्लाइंट में हमको मिलता है जेसॉन, क्लाइंट में हमको क्या मिलता है जेसॉन। तो वो जेसॉन हम लेते हैं और एच टी एम एल पेज कहाँ बनाते हैं, क्लाइंट पे, तो उसको हम कहते हैं क्लाइंट साइड रेंडरिंग। तो चलिए देखते हैं कि सर्वर साइड रेंडरिंग में क्या करना है मुझे, ताकि मैं एक एच टी एम एल पेज में ये मीटअप का डेटा और डिज़ाइन जो है रिटर्न कर सकूं। नाउ बात करेंगे सर्वर साइड रेंडरिंग कैसे करना है अपने express js के साथ। ओके, तो सर्वर साइड रेंडरिंग तो बाद में करेंगे, पहले हम सिंपली ये सीखेंगे कि पेज है हमारे पास एच टी एम एल पेज, हम एक एच टी एम एल पेज कैसे किसी रिक्वेस्ट में सेंड कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए हम एक नया एग्जाम्पल क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे एक नया फोल्डर मैं क्रिएट कर रहा हूँ, मैंने इसको लिखा zero nine underscore server side rendering. Okay, server side server side server side underscore rendering, server side rendering, ये मैंने एक फोल्डर यहाँ पे क्रिएट किया। आ, इसके अंदर मैं एक और फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, zero one underscore basics. Okay, zero one underscore basics. यहाँ पे मैं एक express J S application create करने वाला हूँ। नाउ तो इस फोल्डर के अंदर जाऊंगा मैं और इस फोल्डर के अंदर इसको मैं कहूँगा ओपन विथ इंटीग्रेटेड टर्मिनल। मैं टर्मिनल में ओपन कर लिया। यहाँ पे लिखूंगा N P M hyphen hyphen N P M init hyphen hyphen yes. Okay, hyphen hyphen yes. इससे क्या होगा कि सिंपली ये पैकेज डॉट जेसन क्रिएट हो जाएगा डिफॉल्ट। तो यहाँ पे ये क्रिएट हो चुका है। ठीक है, नाउ मैं यहाँ पे Install करूँगा पैकेज express js. तो यहाँ पे मैं सिंपली लिखूंगा N P M install express N P M install express. जब तक वो express Install हो रहा है तब तक हम इस जीरो वन बेसिक्स के अंदर एक फाइल क्रिएट कर लेते हैं इंडेक्स डॉट जे एस, क्योंकि इसे मैं रन करूँगा। ठीक है, तो ये आ गया index dot J S run हो गया। ना इसको रन कर लेते हैं इंडेक्स डॉट जे एस को, डायरेक्टली मैं नोडमॉन की हेल्प से उसे रन करूँगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नोडमॉन। नोडमॉन मेरे में Install है, अगर नहीं है आपके में Install तो भी कोई बात नहीं, आप लोग को एन पी एक्स की हेल्प से आप रन करो। मैं कहूँगा N P X nodemon index dot J S. तो अगर आपके पास नोडमॉन नहीं होगा तो नोडमॉन Install हो जाएगा, होगा तो जो भी इंस्टॉल्ड है उसका यूज़ करके इंडेक्स डॉट जे एस को हमने रन कर दिया। नाउ अब क्या करना है, इस इंडेक्स डॉट जे एस में सबसे पहले तो हमें सर्वर क्रिएट करना है। तो सर्वर क्रिएट करने में मैं बिल्कुल भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं इंडेक्स डॉट जे एस में जाऊँगा, यहाँ से मैं डायरेक्टली पूरा जो कोड कॉपी करने वाला हूँ। ओके, नाउ आ गया इंडेक्स डॉट जे एस में, यहाँ पे हमने express को इंपोर्ट किया, मीटअप राउट की जरूरत नहीं है, इसको भी रिमूव करेंगे। ऐप क्रिएट किया, ऐप डॉट जेसॉन किया, ज़रूरत नहीं है वैसे बट ठीक है। कनेक्शन क्रिएट नहीं करना यहाँ पे, ऐप डॉट लिसन हमने किया, परफेक्ट है ये। एंड then इसके बाद हमने कहा ऐप डॉट गेट, हमने यहाँ से रिस्पॉन्स में ए पी आई क्रिएट किया जिसमें हमने ए पी I is working को रिटर्न किया, परफेक्ट। तो इस तरह से हमारा जो ए पी आई है वो यहाँ पे तैयार हो गया। ठीक है, हम इसको ट्राई कर सकते हैं, ब्राउजर पे जाएंगे वापस से एंड then यहाँ पे हम लिखेंगे लोकल होस्ट कोलन थ्री थाउजेंड, तो यहाँ पे आया A P I is working. But अब मुझे ए पी आई नहीं, मुझे यहाँ पे एक पेज रिटर्न करना है। तो आप देखते हैं पेज कैसे रिटर्न किया जाता है। परफेक्ट। नाउ तो ये जो हमारा पेज, पेज है, जो सर्वर साइड रेंडरिंग है हमारे पास, इस सर्वर साइड रेंडरिंग के अंदर ये रहा index dot J S. Okay, इस इंडेक्स डॉट जे एस के साइड में मैं एक और फाइल यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ जिसको मैंने नाम दिया index dot H T M L. आप जो नाम देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। तो मैं इसको सिंपली कह रहा हूँ index dot H T M L. Now इसके अंदर मैं कुछ एच टी एम एल लिख लेता हूँ। मैंने लिखा H T M L five and then यहाँ पे मैं एक एच वन ऐड कर देता हूँ। मैंने कहा hello, this is this is my first H T M L page. Save किया, एक पैराग्राफ ऐड कर देते हैं, एक पैराग्राफ ऐड किया लॉरेम, एक डमी टेक्स्ट मैंने यहाँ पे इंसर्ट किया, परफेक्ट। तो इस तरह से मैंने सिंपल सा एक H T M L page create किया। नाउ चलते हैं वापस से इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर। ये रहा इंडेक्स डॉट जे एस जहाँ पे A P I is working. यहाँ पे मुझे जेसॉन रिटर्न नहीं करना, मुझे एक पेज रिटर्न करना है जो कि index dot H T M L जो कि मैंने अभी क्रिएट किया है इस इंडेक्स डॉट जे एस के साइड में ही रखा हुआ है। तो अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूंगा रिस्पॉन्स डॉट सेंड, और ये सेंड क्या करता है, ये एक फाइल सेंड करेगा, रिक्वेस्ट डॉट सेंड फाइल, ये आपका फाइल सेंड करेगा। इसको आपको देना है पाथ। ओके, तो अगर मैं इसको डायरेक्टली नाम दे दूं index dot H T M L तो ये काम करेगा क्या, तो देखते हैं ये काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे आया path must be absolute. Absolute path मतलब कि ये फुल पाथ देना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है सी कोलन यूजर कोलन इस तरह का। तो ये पाथ मैं कैसे क्रिएट कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा मेरी डायरेक्टरी नेम क्या है, तो वो मुझे कैसे पता चलेगा मैं कौन से फोल्डर में हूँ, ये मुझे पता चलेगा underscore underscore directory name से। इसमें मैं प्लस करके slash index dot H T M L अगर लिखता हूँ तो करंट डायरेक्टरी के अंदर है index dot H T M L.
Now save किया, वापस आते हैं, पेज को रिलोड करेंगे तो आ गया hello this is my first H T M L page and paragraph. तो इस तरह से मैंने यहाँ पे क्या किया, एक H T M L page return किया। ओके, नाउ यहाँ पे मैं स्टूडेंट रिटर्न करना चाहता हूँ सारे टेबल के फॉर्म में, वो भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो सिंपली हम जाएंगे अपने इंडेक्स डॉट जे एस के साइड में एक और फाइल क्रिएट करेंगे। मैंने लिखा students dot H T M L. इस student dot H T M L के अंदर मैं लिखूंगा एच टी एम एल फाइव। यहाँ पे मुझे टेबल क्रिएट करना है, एक एच वन ऐड कर देते हैं। मैंने लिखा स्टूडेंट्स, एक एच आर ऐड किया। मुझे एक टेबल क्रिएट करना है, मैंने लिखा टेबल। टेबल के अंदर होता है टी हेड, टी हेड के अंदर होता है T R for row and इसके अंदर होगा टी एच फॉर हेडिंग। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टूडेंट नेम एंड then यहाँ पे लिख देता हूँ स्टूडेंट नंबर, स्टूडेंट का फ़ोन नंबर। ओके, नाउ मुझे टी बॉडी क्रिएट करना है, उसको कॉपी करेंगे, पेस्ट किया एंड देन यहाँ पे मैं कह देता हूँ टी बॉडी। टी बॉडी के अंदर टी आर होगा, लेकिन यहाँ पे होगा T D, T D for table data and something like this. यहाँ पे स्टूडेंट का नेम देना है मुझे, तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ वीरेंद्र एंड देन इसका फ़ोन नंबर, तो कोई भी फ़ोन नंबर। तो इस तरह से मैंने टी आर क्रिएट किया, इसको मल्टीपल क्रिएट कर देते हैं। ये सेव किया, वापस जाएंगे index dot H T M L में, यहाँ पे एक और एंड पॉइंट ऐड करेंगे, एक यू आर एल क्रिएट करेंगे। तो हमने कहा स्लैश स्टूडेंट्स पे जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा तो मुझे क्या करना है, मुझे कौन सा फाइल देना है यूज़र को, तो मुझे यहाँ पे देना है students dot H T M L, जो कि करंट डायरेक्टरी में ही रखा हुआ है। तो अब मैं जब भी रिक्वेस्ट सेंड करूँगा students dot H T M L में, स्टूडेंट्स पे, ये मुझे फाइल देगा students dot H T M L. वापस चलते हैं local host colon three thousand slash students पे विजिट करेंगे तो यहाँ पे आ गया मेरे पास टेबल। ओके, तो इस तरह से सिंपली मैंने यहाँ पे क्या किया, एक H T M L file return कर दिया। लेकिन अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि एच टी एम एल के अंदर मैं कुछ डायनेमिक कंटेंट ऐड नहीं कर सकता। मेरे पास ये जो स्टूडेंट्स हैं मुझे डेटाबेस से निकाल के यहाँ पे दिखाने हैं, या फिर मेरे पास एक जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट मेरे पास एक एरे है स्टूडेंट का, उस स्टूडेंट के एरे पे इटरेट करके मुझे ये वाले डेटा यहाँ पे दिखाना है, तो वो मैं यहाँ पे नहीं कर सकता क्योंकि मैं एच टी एम एल के अंदर कोई फॉर लूप नहीं लगा सकता, कोई इफ एल्स नहीं लगा सकता। सिंपली मैं ये नहीं कह, मैं ये कह सकता हूँ कि लॉजिकल टैग्स मेरे पास नहीं है जो कि मैं एच टी एम एल के अंदर लिखूँ। ओके, तो यहाँ पे हमें सपोर्ट मिलता है एच टी एम एल के अंदर लॉजिक लगाने का टेम्पलेटिंग लैंग्वेजेस की हेल्प से। तो अब ये टेम्पलेटिंग लैंग्वेजेस क्या होती हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो मेरे पास टेम्पलेटेड इंजन है, टेम्पलेट इंजन्स, ये रहा, मैंने डॉक्यूमेंटेशन ओपन किया express js का, यहाँ पे है टेम्पलेट इंजन्स। नाउ ये टेम्पलेट इंजन क्या करते हैं, तो यहाँ पे कुछ वार्निंग दी हुई है, आप इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे these template engine works out of the box with express, मतलब कि आपको पता नहीं ये कैसे काम कर रहा है, बस आप यूज़ करो आउट ऑफ द बॉक्स, ठीक है। बट ये करते क्या हैं, तो आपको एच टी एम एल के अंदर ये लॉजिक लगाने की एक एबिलिटी दे देते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने एच टी एम एल पेज के अंदर कुछ लॉजिक लगा सकते हैं, पेज डायनेमिकली क्रिएट कर सकते हैं। अब जस्ट अज्यूम कीजिए कि मेरे पास अभी चार स्टूडेंट हैं तो मैंने डायरेक्टली ऐड कर दिए। मेरे पास कल को सौ स्टूडेंट होंगे तो क्या मैं सौ बार ऐसा मार्कअप लिखता रहूँगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है एक फुल स्टैक एप्लीकेशन में। हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम टी आर को एक ही बार क्रिएट करते हैं, लेकिन हमारे पास अगर सौ स्टूडेंट है तो हम इसको लूप लगा के सौ बार क्रिएट कर देते हैं। तो ऐसे क्रिएट होता है डायनेमिक कंटेंट। तो डायनेमिक कंटेंट जनरेट करने के लिए हम यहाँ पे टेम्पलेटिंग लैंग्वेजेस का यूज़ करने वाले हैं। ओके, सो अब हमारे पास बहुत सारे टेम्पलेट इंजन्स हैं, ये देख सकते हो, ये एक रेफरेंस है, तो एक ही नहीं है, बहुत सारे हैं। तो इसमें से मैं आपको एक यूज़ करके दिखाऊंगा जो कि है स्विग टेम्पलेट। स्विग टेम्पलेट क्या है, अगर आपने जेंगो में काम किया तो जेंगो की जो लैंग्वेज है एच टी एम एल क्रिएट करने की, वही सेम लैंग्वेज यहाँ पे ये यूज़ करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये कुछ इस तरह से। तो इसके अलग सिंटैक्स होते हैं, जैसे कि हमें JavaScript में अगर वेरिएबल क्रिएट करना है तो हम वेयर का यूज़ करते हैं, अगर हमें फॉर लूप यूज़ करना है तो हम फॉर लूप का यूज़ करने के लिए अलग सिंटैक्स है। वैसे ही हमारे एच टी एम एल पेज के अंदर हमें स्विग का यूज़ करना है तो उसकी एक अलग लैंग्वेज है। तो ये उसके सिंटैक्स हैं, curly bracket open close, percent sign for and then object name, कुछ इस तरह से। तो हम आगे इसको हम सीखेंगे कि ये कैसे काम करता है, ठीक है। तो सिंपली अभी आप याद रखिए कि टेम्पलेटिंग टेम्पलेट इंजन्स हैं जो कि आपको डायनेमिक कंटेंट क्रिएट करने में आपकी हेल्प करेंगे। ओके, तो आइए समझते हैं कि टेम्पलेट लैंग्वेज का अब यहाँ पे यूज़ कैसे करना है। नाउ समझते हैं कि स्विग टेम्पलेट को हम यहाँ पे कैसे यूज़ करेंगे। तो ज़ीरो वन जो बेसिक्स है उसमें मैंने आपको सिंपली ये बताया कि इंडेक्स डॉट जे एस जो हमारा, यहाँ से हम कैसे एक फ़ाइल को सर्व कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे टेम्पलेटिंग लैंग्वेज का यूज़ करके डायनेमिक कंटेंट कैसे जनरेट करना है वो देखेंगे। तो जीरो वन बेसिक्स है, इसका मैं एक कॉपी क्रिएट कर लेता हूँ यहाँ पे। ये मैंने कॉपी क्रिएट कर लिया zero one basics underscore copy. Okay, मैं इसको रीनेम कर लेता हूँ। मैंने इसको कहा zero two zero two underscore, मैं इसको कह देता हूँ स्विग। ओके, नाउ स्विग के एग्जांपल्स देखेंगे तो इस फोल्डर में चलते हैं और यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ इंटीग्रेटेड टर्मिनल। तो यहाँ पे टर्मिनल ओपन हो गया। नाउ यहाँ पे मैं रन करूँगा। सो मैंने यहाँ पे लिखा N P X nodemon index dot J S, index dot J S. तो जो भी बेसिक कोड हमने लास्ट एग्जांपल में लिखा था वही सारा यहाँ पे फिर से रन होने वाला है। ओके, यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ चुका है कि express नहीं मिला। ओके, यहाँ पे हमें इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। सो अगेन मैं यहाँ पे सिंपली कहूँगा एन पी एम Install, क्योंकि express जो है वो हमने बेसिक्स फोल्डर के अंदर Install किया था। तो इस स्विग फोल्डर के अंदर Install करने के लिए हमें सिर्फ लिखना है एन पी एम Install. जैसे ही मैं लिखता हूँ एन पी एम Install तो ये पैकेज और जेसन के अंदर जो भी डिपेंडेंसीज यहाँ लिस्टेड हैं वो सारी की सारी इस फोल्डर में Install हो जाती हैं। ओके, नाउ चलते हैं। तो ये जो index dot H T M L है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे students dot H T M L है इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। ओके, तो अभी मेरे पास सिर्फ एक इंडेक्स डॉट जे एस है।
Basics के अंदर स्विग, यहाँ पे है स्विग, स्विग के अंदर index dot H T M L, student dot H T M L, इसको रिमूव किया। और इस स्विग के अंदर मेरे पास इंडेक्स डॉट जे एस है जहाँ पे ये कोड लिखा हुआ है, और मैं इसको भी यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ और इसको भी हम यहाँ से रिमूव करेंगे। तो अब देखेंगे स्विग की हेल्प से हम कैसे इसको यहाँ पे आप पेजेस को सेंड कर, करते हैं। तो अब मैं यहाँ पे रन करूँगा तो मैंने लिखा N P X node mon index dot J S. Okay, ये साइड में टर्मिनल ओपन हुआ है ये, तो यहाँ पे मैं इसको रन कर रहा हूँ। परफेक्ट। तो उसको देखने की ज़रूरत वैसे कुछ नहीं है, तो मैं इसको बॉटम में मूव कर देता हूँ, इतनी ज़्यादा हमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस वो रन होता रहेगा। नाउ तो जब हमने स्विग अभी Install नहीं किया, नाउ स्विग को Install करेंगे। तो स्विग Install करने के लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन को आप फॉलो कर सकते हैं। स्विग टेम्पलेट हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ओके, नहीं तो आप सिंपली आप देख सकते हो स्विग टेम्पलेट गूगल में, तो आपको ये मिल जाएगा। गेटिंग स्टार्टिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये रहा कैसे इसको Install करना है। तो N P M install Swig, okay, hyphen hyphen save, इस तरह से आप इसको Install करेंगे। मैंने कॉपी किया, आ, वापस आते हैं टर्मिनल में, पेस्ट करेंगे। तो ये जीरो टू स्विग के अंदर Install कर रहा हूँ मैं। मैंने कहा N P M install Swig hyphen hyphen save. तो ये पैकेज डॉट जेसॉन में इसकी जो एंट्री है वो यहाँ पे हो जाएगी एंड ये जो स्विग है वो यहाँ पे Install हो जाएगा। नाउ Install हो गया, अब इसको यूज़ करना है। कैसे यूज़ करना है तो सिंपली आप डॉक्यूमेंटेशन को फॉलो कर सकते हैं। गेटिंग स्टार्टेड में जाओगे तो यहाँ पे express js लिखा हुआ है, ये रहा कि express js के साथ इसको कैसे यूज़ करना है। तो फर्स्ट स्टेप है, पहले इसको तो लोड करेंगे। तो ये आ गया स्विग, इसको हमने लोड किया। स्विग लोड करने के बाद हम यहाँ पे बताएंगे कि इंजन, ऐप डॉट इंजन, तो यहाँ से जो है मैजिक स्टार्ट होता है, इन्होंने लिखा हुआ है। क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा आगे। यहाँ पे है app dot set view engine H T M L and then आपने बताया कि व्यूज़ मतलब कि आ, जो व्यूज़ है, मतलब जो सारे H T M L files हैं वो आप कौन से फोल्डर में रखने वाले हो वो बताओगे आप यहाँ। इससे क्या फ़ायदा होगा, आप यहाँ पे बार बार आपको फोल्डर डायरेक्टरी नेम का यूज़ नहीं करना पड़ेगा। ऑटोमेटिक हम पहले ही बता देंगे स्विग को कि हमने सारे एच टी एम एल कहाँ रखे हुए हैं, वहाँ से वो पेजेस को उठा लेगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो मैं इसको रन कर लेता हूँ। मैंने कहा N P X node mon, N P X node mon index dot H T M L, sorry index dot J S, ये हो गया रन। नाउ यहाँ पे मैंने ऐप को क्रिएट किया। नाउ यूज़ करेंगे स्विग का, तो मैंने कहा const swig is equals to require, load करेंगे स्विग। तो यहाँ पे हमने लिखा स्विग, नाउ स्विग लोड हो गया। नाउ इस स्विग को हमको यूज़ करना, तो हम इस ऐप को बताएंगे पहला काम हमारा कि app dot engine, app dot engine ये रहा। तो हमें बताना है कि ऐप डॉट इंजन में कि हम क्या यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, कौन सा इंजन, क्योंकि हो सकता है हम स्विग की जगह कुछ और यूज़ कर रहे हैं। ओके, वैसे ही हम यहाँ पे बताएंगे ऐप डॉट इंजन, तो H T M L file से हमारी, हम H T M L file create करने वाले हैं। और स्विग यहाँ पे मैंने कहा स्विग डॉट आ, एक काम करते हैं, मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा अभी सिंपली, ठीक है, मैंने उसको यूज़ नहीं किया। तो अब क्या करेंगे, हमने हमारे पास स्विग आ गया। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, स्विग के पास एक मेथड है, कौन सा मेथड, स्विग के पास एक मेथड है रेंडर, रेंडर फाइल। वो क्या करेगा, आपके फाइल को रेंडर करेगा सिंपली। ओके, तो उसका यूज़ कैसे करना है, तो यहाँ पे मेरे पास कोई index dot H T M L नहीं है, तो मैं सिंपली एक index dot H T M L create कर लेता हूँ स्विग के अंदर। सो मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ व्यूज़ नाम का। व्यूज़ जनरली हम व्यूज़ के अंदर रखते हैं सारे H T M L files, convention होता है जिसको हम व्यूज़ कहते हैं। तो यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट करूँगा, मैंने लिखा व्यूज़, और इस व्यूज़ के अंदर मैं सारे H T M L files रखना चाहता हूँ। तो मैंने इसके अंदर रखा एक index dot H T M L, या फिर मैं इसको कह देता हूँ home dot H T M L. Now इस home dot H T M L के अंदर हम कुछ एच टी एम एल ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा H one home home page. Now इस होम पेज को कैसे मैं सर्व करूँगा यूजिंग स्विग, वो देखते हैं। तो index dot J S में वापस आएंगे, जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा स्लैश पे मतलब कि होम पे, तो हमें क्या करना है, स्विग की हेल्प से रेंडर करना है फाइल। तो क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे कहेंगे swig dot render file, render file नाम का एक फंक्शन है। मैंने कहा स्विग डॉट रेंडर फाइल, इस रेंडर फाइल को हमें देना होता है पाथ। ओके, तो हम देंगे इसको अपना फाइल का पाथ, फाइल कहाँ पे रखा हुआ है, तो फाइल रखा हुआ है अंडरस्कोर डायरेक्टरी नेम प्लस कहाँ पे है, स्लैश व्यूज़ के अंदर है home dot H T M L. ये हमारे फाइल का पाथ है। तो ये उस फाइल को रीड करके हमें रिटर्न करेगा एक डेटा, जो भी रिस्पॉन्स उसके अंदर है, जो भी उसके अंदर लिखा हुआ वो हमको रिटर्न करेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट, मैंने इसको कह दिया एच टी एम एल, तो हमको मिल गया है एच टी एम एल। इस एच टी एम एल को हमें रिटर्न करना है क्लाइंट को, तो यूजिंग रिस्पॉन्स हम ये जो एच टी एम एल है सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट सेंड, क्या सेंड करना है मुझे, तो ये वाला एच टी एम एल मुझे सेंड करना है। तो इस तरह से ये सेंड हो जाएगा। ओके, नाउ देखते हैं कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पे एरर आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो प्रॉपर चलेगा। कोई एरर आया हुआ है देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पे आया रिक्वायर को लेके एरर, ओके रिक्वायर ये नाउ सेव किया, एप्लीकेशन रिलोड हो गया। वापस चलते हैं होम पेज में, विजिट करते हैं। मैंने कहा लोकल होस्ट कोलन 3000, तो क्या आया, होम पेज, परफेक्ट। तो अब मुझे क्या करना, मान लीजिए मैंने एक और पेज बनाया जिसमें मैं कह देता हूँ स्लैश होम, और इस स्लैश होम पे मुझे अगेन होम पेज ही देना है, तो मैंने कुछ नहीं किया ज़्यादा, होम पेज इसमें मिलेगा मुझे, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे कर लेता हूँ स्लैश होम, तो यहाँ पे ओके एप्लीकेशन रिलोड हुआ, app dot get slash home, home पे मैंने होम पेज दिया, ये आ गया होम पेज, परफेक्ट। लेकिन आप देख रहे होगे यहाँ पे बार बार मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे डायरेक्टली नेम हर बार मुझे चेंज करना पड़ रहा है। मान लीजिए मैंने सारे व्यूज़ को कहीं और मूव कर दिया तो मुझे इस व्यूज़ का नाम चेंज करना पड़ेगा। तो ये जो कन्फिगरेशन हम इसको एक बार कर सकते हैं, बार बार ना करके, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम यूज़ करते हैं इंजन का। तो अपने ऐप को बता देंगे कि सारी फाइल्स कहाँ रखी हैं। तो मैंने बता दिया यहाँ पे कि ऐप डॉट इंजन, ऐप डॉट इंजन, और हम बताएंगे कि हम H T M L file use कर रहे हैं। जब भी मैं कोई H T M L file use कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या करना है, तो हम ऐप को बताएंगे कि भाई रेंडर फाइल नाम का एक फंक्शन है उसको कॉल कर दो इस फाइल पे। तो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि स्विग के अंदर एक फंक्शन है रेंडर फाइल, इसको कॉल करना है। तो ये मैंने इसका रेफरेंस दे दिया। तो अब ऐप क्या करेगा, ऑटोमेटिक इस स्विग के रेंडर फाइल को कॉल कर देगा, क्योंकि हो सकता है मैं कल कोई दूसरा टेम्पलेट इंजन यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर मैं कोई दूसरा टेम्पलेट इंजन यूज़ करने लगा तो उस केस में क्या होगा, मुझे हर जगह जाके चेंज करना पड़ेगा इस मेथड का नाम। लेकिन अब मुझे नहीं करना पड़ेगा क्योंकि मैंने ऐप को एक बार बता दिया। अब मुझे यहाँ पे रेंडर फाइल कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली ये रिमूव करेंगे, हम कहेंगे response dot render, response dot render, render को हम पास करते हैं रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट, ये जो रिक्वेस्ट है क्योंकि उस पेज के अंदर हमें ज़रूरत पड़ सकती है। और दूसरा पैरामीटर हम यहाँ पे पास करते हैं, सॉरी पहले हम इसको पास करेंगे व्यू, रिक्वेस्ट नहीं, व्यू नेम। तो आपके फाइल का क्या नाम है और वो कहाँ पे रखा हुआ है, तो व्यूज़ के अंदर, तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो एप्लीकेशन है उसको व्यूज़ के अंदर ही सर्च करेगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगा होम, और सेम चीज़ मैं यहाँ पे भी लिखूंगा, मैंने कहा response dot render and then यहाँ पे मैं लिखूंगा होम। ओके ना वापस आते हैं, पेज को किया रीलोड, तो यहाँ पे आ गया कि no default engine was specified and no extension was provided. तो हमें यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट इंजन बताना है और एक्सटेंशन, तो यहाँ पे लिखा हुआ व्यू इंजन, ये मुझे यहाँ पे सेट करना है। यहाँ पे हम कहेंगे ऐप डॉट सेट, सेट को हम बताएंगे व्यू का इंजन क्या है, तो इंजन यहाँ पे हम बताएंगे कि एच टी एम एल, मतलब कि हमने बताया कि फाइल का जो एक्सटेंशन है वो एच टी एम एल फाइल्स हैं। ओके नाउ अब देखते हैं पेज को, हम्म, हमारा एप्लीकेशन पेज, इसको रिलोड किया तो यहाँ पे क्या आया, होम पेज। ना इसको रिमूव करते हैं, होम पेज अगेन आया। तो इसमें मेरा कितना काम आसान हो गया वो देख सकते हो आप। मुझे यहाँ पे रेंडर फाइल का यूज़ अलग से नहीं करना पड़ रहा, मुझे डायरेक्टरी नेम नहीं बताना पड़ रहा। इसको मैंने पहले ही बता दिया कि व्यूज़ के अंदर, मैंने नहीं बताया बट ये बाय डिफ़ॉल्ट व्यूज़ के अंदर ही होता है। तो मान लीजिए मैंने इस व्यूज़ का नाम, व्यूज़ का नाम मैंने चेंज करके यहाँ पे इसको मैंने रीनेम करके कर दिया एच टी एम एल, या फिर मैं इसको कह दूँ पेजेस। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो एच टी एम एल पेजेस हैं वो पेजेस के अंदर चले गए। तो अब ये पेज नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे ये क्या करता है, ये ऑटोमेटिक व्यू के अंदर ढूंढने की कोशिश करता है। लेकिन मुझे अब यहाँ पे क्या करना है, इसको चेंज करना है कि इसको व्यूज़ के अंदर मत ढूंढो, उसको पेजेस के अंदर सर्च करो, ठीक है। तो हम इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे, ऐप डॉट सेट की हेल्प से। तो बताएंगे कि ऐप डॉट सेट कहाँ पे रखे हुए हैं सारे हमारे व्यूज़, तो वो हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। कैसे, हम यहाँ पे बताएंगे ऐप डॉट सेट, बताएंगे इसको व्यूज़, सारे व्यूज़ कहाँ पे रखे हुए हैं आप बता दो। तो हम बताएंगे कि डायरेक्टरी नेम मतलब करंट डायरेक्टरी में ही आपको सर्च करना है, लेकिन स्लैश पेजेस के अंदर। तो मैंने कहा स्लैश पेजेस। तो अभी मेरी जो सारे व्यूज़ हैं वो कहाँ रखे हैं, डायरेक्टरी पेजेस के अंदर सारे व्यूज़ हैं। तो जब भी मैं लिखूंगा होम तो एप्लीकेशन क्या करेगा, पेजेस फोल्डर के अंदर होम को ढूंढने की कोशिश करेगा, जो कि हमें मिल जाएगा। ओके, तो ये आ गया होम पेज।
तो ये आ गया होम पेज। इस तरह से आप और भी पेजेस के लिए क्रिएट कर सकते हो। तो सिंपल सा यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन है कि आप बताओ व्यू इंजन क्या है, फाइल आपका एक्सटेंशन है एच टी एम एल है। एच टी एम एल क्या है आपका, जो भी एच टी एम एल के लिए आप यूज़ कर रहे हो तो आपने Swig dot render file use करना है। ओके, तो engine H T M L files के लिए ये वाला, आप मल्टीपल इंजन भी यूज़ कर सकते हो, कोई और एक्सटेंशन के लिए कोई और, ऐसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कहा एच टी एम एल के लिए रेंडर फाइल, व्यूज़ का जो फोल्डर है वो कहाँ पे है, पेजेस, तो ये मैंने बता दिया। अगर आप ये नहीं करते तो बाय डिफॉल्ट व्यूज़ के अंदर ही होगा। तो एक और क्रिएट करके देखते हैं। तो होम को मैं कह देता हूँ स्टूडेंट्स, मुझे क्या करना है students dot H T M L render करना है इस पर। मैं यहाँ पे लिखूंगा students dot H T M L, लिखने की जरूरत नहीं, जस्ट स्टूडेंट्स। इसका मतलब है कोई students dot H T M L नाम का फाइल आपके पेजेस के अंदर रखा हुआ है, लेकिन अभी तो ये नहीं है, तो हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। एक फाइल मैंने क्रिएट किया, यहाँ पे मैंने इसको नाम दिया students dot H T M L. इसके अंदर एच टी एम एल ऐड कर लेते हैं। मैंने कहा एच टी एम एल ये ऐड किया, यहाँ पे मैंने लिखा स्टूडेंट्स पेज एंड then इसको मैं कट करके एच वन के अंदर रैप कर देता हूँ। ये नाउ मैं विजिट करूँगा local host colon three thousand slash students पे, तो मुझे मिलेगा स्टूडेंट्स पेज। ओके, कहीं स्पेलिंग मिस्टेक है। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स पे मैंने कहा रेंडर करना है मुझे students dot H T M L, और ये जो students dot H T M L है ये रखा हुआ है आपके पेजेस के अंदर। परफेक्ट है, एप्लीकेशन रीलोड हुआ। नाउ पेज को करेंगे रीलोड, तो यहाँ पे आ गया स्टूडेंट्स पेज। तो मैंने आपको बताया था कि हम ये जो स्विग टेम्पलेटिंग इंजन की का जो यूज़ कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं डायनेमिक कंटेंट जनरेट करने के लिए। ओके, लेकिन अभी डायनेमिक कंटेंट तो हमने जनरेट किया ही नहीं, तो डायनेमिक कंटेंट जनरेट कैसे होगा वो देखते हैं। तो डायनेमिक कंटेंट मतलब ये कि पेज में हम एक टेम्पलेट क्रिएट कर देंगे कि ये हमारा टेम्पलेट है, डेटा चेंज होता रहेगा। तो डेटा कैसे चेंज होगा वो देखते हैं। तो मान लीजिए अभी मैंने home dot H T M L है, सिंपली चलते हैं home dot H T M L के ही अंदर। तो ये रहा हमारा होम पेज, यहाँ से हमें होम पेज मिलता है, राइट। तो वापस चलते हैं, हम अपना होम पेज विजिट कर लेते हैं। तो ये आ गया हमारा होम पेज। ओके, अब इस होम पेज में मुझे करना डायनेमिक कंटेंट ऐड करना। तो मान लीजिए मैं अपने होम पेज में डेट दिखाना चाहता हूँ, तो इस रेंडर फंक्शन को हम इस पेज को, इस home dot H T M L को कुछ डेटा पास कर सकते हैं। कैसे पास करेंगे, तो इसको मैं सिंपली कहता हूँ कॉन्टेक्स्ट। जो भी हम डेटा पास करते हैं उसका एक टर्मोलॉजी, इसको हम कहते हैं कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। तो मैंने इसको कहा कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट की स्पेलिंग गलत है, हम्म, कॉन्टेक्स्ट ये रहा। सो कॉन्टेक्स्ट में हमने एक ऑब्जेक्ट पास किया, इस ऑब्जेक्ट को हम की वैल्यू पेयर पास करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मान लीजिए पास कर दिया name is equal to name का वैल्यू मैंने पास कर दिया वीरेंद्र, ओके। और ये जो कॉन्टेक्स्ट हम इस रेंडर फंक्शन को पास करेंगे, सेकंड ऑब्जेक्ट होगा कि आप क्या डेटा आप पेज में दिखाना चाहते हो, वो डेटा आप यहाँ पे पास कर सकते हो। तो आपने क्या किया, response dot render home page, home page को हमने पास किया कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट के अंदर है नेम और नेम जिसका नाम है वीरेंद्र, ओके। तो कॉन्टेक्स्ट हम वहाँ पे रीड करेंगे अपने इंडेक्स, जो अपने home dot H T M L के अंदर। अब home dot H T M L में जाएंगे, यहाँ पे मैं सिंपली एक पैराग्राफ क्रिएट कर लेता हूँ। अब कोई वैल्यू, कोई वेरिएबल का वैल्यू अगर आपको यहाँ पे प्रिंट करना तो आप यूज़ करते हो डबल करली ब्रैकेट का। तो डबल करली ब्रैकेट का मतलब ये है कि किसी वेरिएबल की वैल्यू आप पेज में शो करना चाहते हो। तो मैंने वहाँ से कॉन्टेक्स्ट के अंदर क्या पास किया, नेम। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा नेम, तो वो जो भी नेम का वैल्यू होगा वो मुझे यहाँ पे शो होने लगेगा।
ठीक है ना। वापस चलते हैं, पेज को रीलोड करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नेम जिसका वैल्यू है वीरेंद्र। ओके, अब यहाँ पे आप देखो, अगर मैं इंडेक्स डॉट जे एस को चेंज नहीं करता, सिर्फ मैं इसको चेंज करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा नेम, मैंने यहाँ पे लिखा my name is and colon, save किया index dot home dot H T M L, page को रीलोड करा तो वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो एच टी एम एल पेज है ये कैशिंग हो रही है इसकी, तो अगर ये पेज चेंज होता तो उसको रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा जब तक एप्लीकेशन रीलोड ना हो। तो मैं बिना एप्लीकेशन रीलोड करे मैं चाहता हूँ होम पेज का डेटा चेंज होता रहे, तो मैं यहाँ पे एक सेटिंग कर सकता हूँ डेवलपमेंट मोड के लिए बस, कि स्विग को हम बोल सकते हैं भाई कैशिंग मत करो, ठीक है, हर बार पेज को दोबारा रेंडर करो, ठीक है। तो ये कैसे बताऊंगा मैं, मैंने यहाँ पे लिखा swig dot, swig dot set default, ये रहा सेट डिफ़ॉल्ट को हम एक ऑब्जेक्ट पास करेंगे, यहाँ पे हम बताएंगे कि भाई cache is equals to false, तो अब ये पेज जो है कैशिंग नहीं करेगा स्विग हमारे पेज की, ठीक है। तो अब मैं जब भी पेज रिलोड करूंगा ये दोबारा से रेंडर होगा। जैसे माय नेम इज़ वीरेंद्र, अगर मैं यहाँ पे दो डॉट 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 और ऐड करता हूँ, पेज को मैंने सेव किया और फिर से पेज रिलोड करूँ तो यहाँ पे मुझे रिफ्लेक्ट होता है। तो ये डेवलपमेंट मोड के लिए सही है, आप इसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली मैंने यहाँ पे क्या किया, एक नेम का जो वैल्यू वो यहाँ पे प्रिंट किया जो कि एक डायनेमिक वैल्यू है। नाउ एक काम और कर सकते हैं कि आज का डेट क्या है वो हम यहाँ पे प्रिंट करना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक एच वन ऐड किया, मैंने कहा टुडे इज, टुडे इज, और आज का मैं यहाँ पे डेट प्रिंट करना चाहता हूँ, मैंने डबल करली ब्रैकेट में लिखा डेट, डेट। तो क्या ये डेट मैंने इस पेज को पास किया? नहीं किया, तो मुझे डेट यहाँ पे नहीं दिखेगा क्योंकि ये डेट है ही नहीं, ठीक है। तो ये डेट हमें इसको पास करना पड़ेगा। तो जब हम होम पेज रेंडर कर रहे हैं तो क्या इसको मैंने डेट पास किया? नहीं किया, सिर्फ नेम पास किया। तो यहाँ पे मैं डेट भी पास करूँगा, मैंने कहा न्यू डेट, ये तो आज का जो भी डेट है वो मैंने इसको पास किया, जो भी डेट था वो मैंने होम पेज पे प्रिंट किया हुआ है। तो वो जो होम पेज पे डेट था वो डेट मुझे यहाँ पे देखने मिलेगा। ये आ गया ऑब्जेक्ट, बट ये ऑब्जेक्ट के फॉर्म में आ रहा है, राइट। तो इस डेट को क्या कर सकते हैं हम, डेट का मुझे मान लीजिए चाहिए, मैंने कहा गेट, मैंने इसको कहा get date dot to local date string, local date string, एक फंक्शन कॉल किया तो ये मुझको एक डेट स्ट्रिंग देगा। तो अब इस डेट में एक डेट स्ट्रिंग आ चुका है और इस डेट स्ट्रिंग को मैंने यहाँ पे प्रिंट किया हुआ है। नाउ चलते हैं पेज पे, पेज को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे आया डेट, ओके। तो ये डायनेमिक वैल्यू, अगर मैं यहाँ पे टाइम प्रिंट करूँगा तो आप देख पाएंगे कि डेटा चेंज होगा हर बार जब भी मैं पेज को रिलोड करूँगा। तो मैंने इस कॉन्टेक्स्ट में टाइम भी ऐड कर दिया, लेकिन इस बार मैंने कहा get new date dot to time string, जो भी टाइम स्ट्रिंग है वो मिला। ना उस टाइम को मुझे प्रिंट करना है तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ टुडे इज़, और यहाँ पे मैं टाइम दे सकता हूँ, मैंने कहा टाइम। सेव करेंगे, यहाँ पे एक बी आर ऐड कर देते हैं इस तरह से। तो जब भी मैं पेज रिलोड करूँगा मुझे यहाँ पे टाइम देखने मिलेगा। Okay, today is time print क्यों नहीं हुआ? क्योंकि इंडेक्स डॉट जे एस में मैंने टाइम पास किया है, न्यू डेट टाइम, ओके टाइम प्रिंट होना चाहिए, क्या बात है। New date dot to local time string call करते हैं, इससे मुझे टाइम मिल जाएगा। एंड then इस टाइम को मैंने होम के अंदर डायरेक्टली यहाँ पे डबल करली ब्रैकेट में टाइम पास किया, हाँ तो आना चाहिए। पेज को रिलोड करेंगे तो ये आ गया टाइम, परफेक्ट। पेज को रिलोड किया, अब देखो हर बार मिली सेकेंड चेंज हो रहा है क्योंकि सर्वर इसको बार बार रेंडर कर रहा है, तो टाइम हर बार चेंज हो रहा है। इसको मैं कहता हूँ डायनेमिक कंटेंट। ओके, तो ये तो मैंने आपको दिखाया है कैसे हम किसी वेरिएबल की वैल्यू को अपने एच टी एम एल पेज में शो कर सकते हैं। ना यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चेंजेस किया हुआ है, इंडेक्स डॉट जे एस में मैंने सिर्फ डेट पास किया है और यहाँ पे हम डबल करली ब्रैकेट के अंदर डेट को डायरेक्टली प्रिंट नहीं कर रहे, हम डेट के एक फंक्शन को भी कॉल कर सकते हैं। तो जो हम JavaScript में जो फंक्शन कॉल करते हैं वो हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो टाइम के लिए मैंने date dot to local time string call कर दिया, टू टू डेट स्ट्रिंग, तो डेट यहाँ पे प्रिंट हो गया। तो इस तरह से हम फंक्शंस भी अपने डबल करली ब्रैकेट के अंदर प्रिंट कर सकते हैं, तो वो जो भी वैल्यू रिटर्न करते हैं वो हमारे पेज में प्रिंट होती है। ठीक है, तो ये तो था सिंपली। अब चलते हैं student dot H T M L में और देखते हैं कुछ लॉजिकल टैग कौन कौन से हैं। जैसे कि हमारे पास अगर स्टूडेंट का लिस्ट है तो हम उस पर इटरेट कैसे कर सकते हैं, हम उस पर फॉर लूप लगा के बार बार कैसे टेबल का एक रो यहाँ पे प्रिंट किया जा सकता है पेज में, जो एच टी एम एल कॉन्टेंट है वो कैसे जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी मैं home dot H T M L को क्लोज कर रहा हूँ। यहाँ पे एक राउटर ऐड करेंगे स्टूडेंट पेज के लिए, तो ये मैं कर चुका हूँ वैसे भी, ऐप डॉट गेट स्टूडेंट्स, तो ये students dot H T M L यहाँ पे प्रिंट करता है। तो student dot H T M L के अंदर क्या है, स्टूडेंट पेज लिखा हुआ है सिंपली। तो चलते हैं पेज में, विजिट करते हैं स्लैश स्टूडेंट्स पेज, तो यहाँ पे आ गया स्टूडेंट्स पेज। नाउ मुझे यहाँ पे प्रिंट करना है स्टूडेंट्स का डेटा। तो मान लीजिए मेरे पास एक स्टूडेंट्स का लिस्ट है, तो मैंने यहाँ पे लिखा const students is equals to, ये मेरे डेटा का नाम है, यहाँ पर मैं सिंपली इसको कह देता हूँ डेटा इज इक्वल्स टू, और यहाँ पे कुछ स्टूडेंट का लिस्ट हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा मोहन, एंड then यहाँ पे मैंने लिखा वीरेंद्र, इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा संदीप, इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा सूची और विशाल, और एक और नाम मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ शेड। ठीक है, तो ये कुछ नाम है। तो मेरे पास स्टूडेंट का लिस्ट आ गया। अब ये स्टूडेंट की लिस्ट मुझे अपने पेज में शो करना है, ठीक है, एक लिस्ट के फॉर्म में। तो ये कैसे करेंगे वो देखते हैं। तो पहला काम कि जब हम रेंडर करेंगे अपना students page student dot H T M L, तो ये जो डेटा है हमें उसको सेंड करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट या फिर डेटा, जो कुछ भी बोल लो आप, कॉन्टेक्स्ट। इसमें आपको की वैल्यू पेयर पास करना, तो मान लीजिए उसका की मैं रखना चाहता हूँ स्टूडेंट्स और इसका जो वैल्यू होगा वो होगा डेटा। तो स्टूडेंट्स की हेल्प से, ये हमारा की है, इस की की हेल्प से मैं student dot H T M L में अपने स्टूडेंट्स को एक्सेस करूँगा। तो अब चलते हैं student dot H T M L में। ओके, अभी मैं एक चीज़ मिस कर गया, क्या रेंडर करते टाइम मैंने ये डेटा पास नहीं किया, तो यहाँ पे कॉमा करके हम पास करेंगे ये कॉन्टेक्स्ट।
इस तरह से। तो जो कॉन्टेक्स्ट मैंने पास किया इसके अंदर स्टूडेंट्स हैं, ये स्टूडेंट मुझे मिलेंगे स्टूडेंट डॉट एच के अंदर। तो यहाँ पे हम प्रिंट करेंगे, तो जस्ट मैंने डबल करली ब्रैकेट लिखा, इससे मैं किसी वेरिएबल का वैल्यू पेज में शो करता हूँ। यहाँ पे मैं लिखा स्टूडेंट्स, तो जो भी एरे था वो एरे मुझे यहाँ पे दिखेगा अपने पेज पे। वापस आते हैं पेज पे, पेज रीलोड किया तो यहाँ पे क्या आया, कॉमा करके सारी वैल्यूज जो हैं प्रिंट हो चुकी हैं, राइट। तो इस तरह से मैंने एरे को डायरेक्टली प्रिंट कर दिया, लेकिन मैं एरे के एक एक एलिमेंट को अलग अलग प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मुझे यहाँ पे एक लूप लगाना पड़ेगा। फॉर लूप का यूज़ करेंगे जिसकी हेल्प से हम एक एक स्टूडेंट को प्रिंट कर सकते हैं थोड़ा डेकोरेट करके। नाउ समझते हैं लूप कैसे यहाँ पे यूज़ होता है। तो लूप बहुत सिंपल है। पहला तो सिंटेक्स आपको याद रखना है क्या होता है इसमें, कुछ भी लॉजिक टैग यूज़ करने का, लॉजिकल टैग यूज़ करने का सिंटेक्स। तो करली ब्रैकेट ओपन क्लोज, इसके अंदर आप लोगों दो परसेंट साइन, ये हो गया ओपनिंग एंड दूसरा हो गया क्लोजिंग। अब यहाँ पे आपको बताना है कि आप क्या, मान लीजिए आप लूप यूज़ करना चाहते हो, मैंने कहा फॉर, फॉर, इसके बाद आप बताओगे आप एक वेरिएबल नेम, तो स्टूडेंट है तो मैं इसको देता हूँ स्टूडेंट, इन यूज़ करोगे आप एंड then students, students, तो स्टूडेंट्स इन स्टूडेंट। एक बार मैं कंफर्म कर लेता हूँ इन है या फिर ऑफ है, थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है इसमें। तो यहाँ पे आप डॉक्यूमेंटेशन को भी रीड कर सकते हो। यहाँ पे देखो लॉजिक टैग, लॉजिक टैग के अंदर है फॉर लूप, ये रहा if, if and for loop, ये लॉजिकल टैग होते हैं। तो यहाँ पे पर्सन इन पीपल, वैसे ही मुझे करना है स्टूडेंट इन स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स एक लिस्ट है, इसमें से एक एक स्टूडेंट ऑब्जेक्ट मुझे मिलेगा इस स्टूडेंट वेरिएबल के अंदर। नाउ इस फॉर लूप को हमें क्लोज भी करना है, तो क्लोज करने के लिए आप यहाँ पे लिखते हो again same syntax open close, and then यहाँ पे आप लिखते हो एंड फॉर। तो कोई भी आपका टैग होगा, फॉर हो इफ हो, लास्ट में एंड करने के लिए आप एंड का यूज़ करके अपने टैग का नाम, तो एंड फॉर। इसके बीच में आप जो भी लिखोगे वो उतने बार प्रिंट होगा जितने स्टूडेंट्स इसके अंदर होंगे। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा, जस्ट मैं लिख दिया स्टूडेंट, ओके। नाउ वापस चलते हैं पेज में एंड पेज को रीलोड करते हैं। तो यहाँ पे देखो बार बार student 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 print हो गया, क्योंकि जब लूप चला तो जितने स्टूडेंट थे उतने बार ये लूप चलेगा, इसके अंदर का कंटेंट उतने बार प्रिंट होगा। अब ये जो स्टूडेंट है इसका वैल्यू मुझे प्रिंट करना है, तो मैं डबल करली ब्रैकेट का यूज़ करके इस स्टूडेंट की जो वैल्यू उसको प्रिंट कर सकता हूँ पेज पे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा स्टूडेंट, ये आ गया। तो लूप चलेगा, इसके अंदर जो भी लिखा हुआ है, ये स्टूडेंट लिखा हुआ है, स्टूडेंट के अंदर का जो वैल्यू था वो मुझे पेज में शो होगा। वापस आते हैं, पेज को रिलोड किया तो आया, वैल्यू प्रिंट हो गया। अब मैं इसको लिस्ट के फॉर्म में कैसे दिखा सकता हूँ, मुझे डेकोरेट करना, तो यहाँ पे मैं मान लीजिए इसको एच वन में दिखाना चाहता हूँ या एच थ्री में, तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया एच थ्री, यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया एच थ्री। तो इससे क्या होगा, एक एच थ्री क्रिएट हो जाएगा जिसके अंदर स्टूडेंट का नाम मुझे शो होगा, देख सकते हो इस तरह से। अब मुझे अगर लिस्ट क्रिएट करना है तो मैं क्या करूँगा, लिस्ट हम कैसे क्रिएट करते हैं, तो पहले मैं एक लिस्ट टैग का यूज़ करता हूँ, एल आई, लिस्ट में हम ओ एल या फिर यू एल का यूज़ करते हैं, तो मैंने कहा यू एल, और इसके अंदर होता है लिस्ट आइटम। तो जो आइटम बार बार आता है, जैसे मैंने एक लिस्ट क्रिएट किया तो एल आई आएगा बार बार, तो जो चीज़ बार बार आएगी वो आएगा लूप के अंदर। तो मैं इस लूप को यहाँ से कट करके इसके अंदर पेस्ट कर देता हूँ। अब इसको मैं रैप करूँगा एल आई में, तो इसका मतलब है यू एल जो पेरेंट है वो एक बार बनेगा और जितने स्टूडेंट होंगे उतने बार लिस्ट आइटम बनेगा। तो अब आप यहाँ पे देखोगे एक लिस्ट क्रिएट हो जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हो लिस्ट क्रिएट हो गया। ओके, तो इस तरह से हम यहाँ पे अपने पेज को डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये था बेसिक फॉर लूप के हम यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ कैसे करते हैं। ओके, तो ये था फॉर लूप। हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में कि कैसे आप कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट में आ, इस लूप का यूज़ करके एक टेबल क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे डायरेक्ट स्टूडेंट था तो डायरेक्टली नेम प्रिंट हो गया। अगर स्टूडेंट ऑब्जेक्ट एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट होता तो हम इसको कैसे यहाँ पे यूज़ करते वो हम देखेंगे। नाउ बात करते हैं कि कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट अगर आपके पास है, तो अभी मैंने क्या किया हुआ था, स्टूडेंट्स का मेरे पास लिस्ट है जिसमें सिंपल मैंने स्ट्रिंग का यूज़ किया है, मेरे पास यहाँ पे सिंपली नेम है स्टूडेंट के। तो अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास अगर कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट है तो मैं उस पर कैसे इटरेट करूँगा वो देखते हैं। ओके, तो कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट में कैसे क्रिएट करूँ मल्टीपल, इसके लिए मैं यहाँ पे एक यूटिलिटी यूज़ करूँगा। एक वेबसाइट है मेरे पास, आ, इसको मैं कहता हूँ मॉकराको। ओके, मॉकराको डॉट कॉम। मॉकराको डॉट कॉम क्या करेगा आपके लिए डमी डेटा जनरेट करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ डेटा है मेरे पास, इसमें से मैं आईपी एड्रेस को रिमूव कर देता हूँ, इसकी जगह पे ऐड कर देता हूँ एज, और इस एज को मैं कह देता हूँ कि ये नंबर है, तो यहाँ से मैं सर्च कर सकता हूँ बेसिकली। ये बहुत काम की चीज़ है, आप इसको देख लीजिए। मैंने नंबर यहाँ पे जनरेट किया, मिनिमम इसका होना चाहिए, मैं चाहता हूँ एज में ट्वेंटी, मैक्सिमम होना चाहिए यहाँ पे फोर्टी फाइव, एंड डेसिमल होना चाहिए, मैंने कहा ज़ीरो मतलब कि नहीं होगा। एंड then मुझे हंड्रेड रोज़, तो मैं इसको कह देता हूँ मुझे हंड्रेड रोज़ जनरेट करने हैं जेसॉन, तो यहाँ पे मैं जेसॉन सेलेक्ट कर रहा हूँ, देन प्रीव्यू करेंगे। तो इस तरह से मुझे जो जेसॉन डमी डेटा है वो यहाँ पे जनरेट होके मिल गया। परफेक्ट। नाउ मैं इसको सेलेक्ट ऑल करके आ, यहाँ से ये एक सेलेक्ट करूँगा इसको पूरा, ये इतना मैंने इसको कॉपी कर लिया, ये मैंने कॉपी किया एंड कॉपी करने के बाद हम इसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो मेरे पास स्विग ज़ीरो टू स्विग है, इसके अंदर मैं डायरेक्टली एक थोड़ा सा ये प्रॉब्लम करता तो एक काम करता हूँ पहले तो कि मैं इस स्विग में ओपन कर लेता हूँ अपने फाइल एक्सप्लोरर में, एंड then मैं Vscode को बंद कर देता हूँ, एंड then अब मैं सिर्फ इस स्विग फोल्डर को ड्रैग करके अपने Vscode में ड्रॉप करूँगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि सिर्फ सिर्फ जो स्विग फोल्डर है वही Vscode में ओपन होगा। ठीक है, तो इस तरह से जो ज़ीरो टू स्विग फोल्डर है वो मेरे Vscode में ओपन हो चुका है। नाउ इस प्रोजेक्ट को हमें रन करना है, तो सिंपली हम यहाँ पे टर्मिनल ओपन करेंगे एंड देन यहाँ पे मैं लिखूँगा nodemon index dot J S. Perfect. तो अभी जो मैंने डेटा कॉपी किया है मैं उसको यहीं पे रख लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ, मैं इसको कह देता हूँ data dot J S, data dot J S, and ये सब डमी डेटा है जो कि हमने टेस्टिंग के लिए यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। इस डेटा डॉट जे एस में एक वेरिएबल मैं क्रिएट कर लेता हूँ students is equals to and जो भी डेटा हमने कॉपी किया तो उसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। तो मेरे पास इस तरह से सारे स्टूडेंट्स आ गए जो कि है मेरे पास टोटल हंड्रेड स्टूडेंट्स, और जिसे मैंने एक स्टूडेंट्स वेरिएबल में स्टोर किया हुआ है। परफेक्ट। नाउ उस स्टूडेंट्स वेरिएबल का हमें बाहर यूज़ करना है तो हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे।
नाउ एक्सपोर्ट करेंगे तो यहाँ पे हमने लिखा module dot module dot exports module dot exports is equals to यहाँ पे हमने पास किया स्टूडेंट्स राइट नाउ वापस चलते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में। नाउ इस इंडेक्स डॉट जे एस में हमें सारे स्टूडेंट्स को रेंडर करना है तो यहाँ पे जो कॉन्स्ट डेटा है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और सिंपली मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ स्टूडेंट्स। तो ये स्टूडेंट्स क्या है, इसको हम इंपोर्ट करेंगे डेटा डॉट जे एस से। ओके, सो ये स्टूडेंट्स को इंपोर्ट करेंगे डेटा डॉट जे एस से। तो यहाँ पे मैंने लिखा कॉन्स्ट समथिंग, मुझे कुछ इंपोर्ट करना है कहाँ से, तो हमने यहाँ पे लिखा रिक्वायर, मुझे इंपोर्ट करना है dot slash data dot J S से। तो ये रहा डेटा, यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है स्टूडेंट्स, सारे स्टूडेंट्स का जो लिस्ट है वो इंपोर्ट हो गया। नाउ जब भी मैं रिक्वेस्ट सेंड करूँगा स्टूडेंट्स पे, मुझे कॉन्टेक्स्ट में मैंने सेट कर दिया स्टूडेंट, तो ये सारे स्टूडेंट की जो लिस्ट है वो मुझे मिल जाएगी डेटा डॉट जे एस के अंदर, सॉरी इंडेक्स जो पेजेस है हमारे student dot H T M L. तो अब student dot H T M L के अंदर मैंने जो लूप लगाया वो स्टूडेंट्स के अंदर लगाया, जो कि एक एक स्टूडेंट वो एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट है, तो वो एक एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट एल आई के फॉर्म में यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। नाउ चलते हैं पेज में, इसको टेस्ट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा local host colon three thousand slash students students, तो यहाँ पे क्या आया, मोहन, वीरेंद्र। तो ये एक बार फाइल को सेव कर लेते हैं, पेज को रिलोड करेंगे। तो यहाँ पे एक एक ऑब्जेक्ट जो है वो प्रिंट हो रहा है। फाइन, तो क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट है इसलिए पूरा ऑब्जेक्ट ही यहाँ पे लिखा हुआ है। नाउ अब मैं क्या कर सकता हूँ, स्टूडेंट डॉट एच टी एम एल में आएंगे, स्टूडेंट ये एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट है, अगर मुझे इसे जेसॉन में कन्वर्ट करना है तो सिंपली मैं एक पाइप का यूज़ करूँगा। पाइप एक तरह से ये फंक्शन कॉल होते हैं इंटरनली, तो यहाँ से एक फंक्शन कॉल होगा एक जेसॉन फंक्शन को। ये जे जेसॉन जब मैं लिखता हूँ कोलन पाइप जेसॉन, तो इंटरनली स्विग क्या करेगा, एक फंक्शन कॉल करेगा जो स्टूडेंट ऑब्जेक्ट को जेसॉन में कन्वर्ट कर देगा। परफेक्ट। नाउ पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे देख सकते हो ये जेसॉन ऑब्जेक्ट आ गया। अब एक एक स्टूडेंट के अंदर फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, इसको मैं एक्सेस कर सकता हूँ। तो मेरे पास स्टूडेंट एक ऑब्जेक्ट है, तो इस पर मुझे चाहिए फर्स्ट नेम या फिर आईडी। तो मैंने कहा आईडी, तो इस तरह से मुझे आईडी मिलेगा। मैं एक डैश लगा के यहाँ पे उसका फर्स्ट नेम भी चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा student dot first underscore name. तो इस तरह से मैंने आईडी डैश स्टूडेंट का फर्स्ट नेम पेज पे प्रिंट किया, तो ये आ गया। इसको हम टेबल के फॉर्म में शो कर सकते हैं। तो अब मैं यूएल को आ, टेबल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो मैंने कहा टेबल, और मुझे अब एक रो क्रिएट करनी है तो मैं इसको करूँगा टी आर में कन्वर्ट। तो ये हो गया टेबल का रो मैंने क्रिएट कर दिया। एंड टेबल के रो के अंदर होता है टेबल डेटा, मतलब कि टी डी। तो ये मैंने टी डी क्रिएट कर दिया। इसके अंदर मैं डबल करली ब्रैकेट यूज़ करके मैं कहूँगा स्टूडेंट। मुझे चाहिए स्टूडेंट का आईडी, कॉपी किया, स्टूडेंट का फर्स्ट अंडरस्कोर नेम, मुझे चाहिए स्टूडेंट का लास्ट नेम, तो मैंने कहा स्टूडेंट डॉट लास्ट नेम। वैसे ही मुझे यहाँ पे चाहिए स्टूडेंट का ईमेल, स्टूडेंट का ईमेल आ गया, मुझे चाहिए स्टूडेंट का एज, तो स्टूडेंट का एज। तो इस तरह से मैंने एक रो क्रिएट किया जहाँ पे ये रो बार बार क्रिएट होगी, जितने स्टूडेंट उतनी रोज़ यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे और उनका डेटा यहाँ पे शो होने लगेगा। पेज रीलोड किया तो यहाँ पे एक टेबल क्रिएट हो गया जिसमें ये क्रिएट हो गया। अगर मैं व्यू पेज सोर्स करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे एक एक रो क्रिएट हुआ, एक दो तीन। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे एक डायनेमिक कंटेंट आप जो है क्रिएट कर सकते हो कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट के साथ। ओके, तो ये तो था फॉर लूप के हम कैसे लूपिंग करते हैं किसी भी एरे में। ओके, नाउ यहाँ पे हम देखेंगे कंडीशंस लगा सकते हैं कि अगर आपको कुछ कंडीशन लगानी है, आपको देखना है कि जिसकी एज 45 से, जिसकी एज 20 से कम है उसे पेज में आपको शो नहीं करना है या फिर उसे रेड कलर से शो करना है। तो ये कंडीशंस आप यहाँ पे कैसे लगा सकते हो वो हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन में। तो मान लीजिए अब मुझे यहाँ पे एक कंडीशन लगानी है कि अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पे सारे जो भी स्टूडेंट्स की लिस्ट है वो पूरी मुझे लिस्ट यहाँ पे शो हो रही है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि कुछ यहाँ पे ट्वेंटी है जिसकी एज यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी टू है, थर्टी थ्री। तो मैं यहाँ पे कंडीशन लगाना चाहता हूँ कि जिसकी जो एज है वो ट्वेंटी से कम है उसे मुझे इस पेज में शो नहीं करना है। ओके, तो ट्वेंटी से कम नहीं है, मैं कहता हूँ थर्टी, तो थर्टी से कम जिसकी एज है उसे मुझे इस पेज में शो नहीं करना है। ओके, तो इसके लिए हम कंडीशन कहाँ पे लगा सकते हैं वो देख लेते हैं। तो एक काम करता हूँ, पहले तो यहाँ पे मैं आपको एक कंडीशन लगा के दिखाता हूँ, पहले बेसिक कंडीशन। यहाँ पे मान लीजिए मुझे एक इफ़ कंडीशन लगानी है, तो इफ़ कंडीशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इस तरह से पहला तो हमारा जो बेसिक सिंटेक्स है परसेंट ओपन क्लोज, परसेंट साइन, एक स्टार्ट में एक एंड में और बाहर उसके करली ब्रैकेट ओपन क्लोज। यहाँ पे आप लिखोगे इफ़, इफ़ के बाद आप देते हो कंडीशन। तो मान लीजिए मेरा कंडीशन है कि twelve is less than ten, okay, ये मेरा एक कंडीशन है। तो क्या ये कंडीशन ट्रू है? नहीं, ये कंडीशन फॉल्स है। तो अगर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंड इफ़ एंड देन इसको पहले क्लोज करेंगे और एंड करने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं एंड इफ़ का मतलब कि जो इफ़ ब्लॉक है वो यहाँ पे एंड हो गया। तो ये कंडीशन अगर फॉल्स है तो ये इसके अंदर का कोड नहीं चलेगा, लेकिन अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो मैंने कहा ट्वेल्व इज़ ग्रेटर देन टेन, तो इस केस में क्या होगा, ये कंडीशन ट्रू हो गई। कंडीशन ट्रू हो गई तो इस एंड इफ़ और इस इफ़ ब्लॉक के अंदर जो भी लिखा है वो प्रिंट होगा पेज पे। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया एच वन एंड देन यहाँ पे लिखा कि कंडीशन इज़ ट्रू. तो अगर कंडीशन ट्रू है ये वाली तो ये एच वन मुझे पेज में शो होगा। पेज को रिलोड कर देते हैं, यहाँ पे क्या है, कंडीशन इज़ ट्रू. लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, मैं इसको कह देता हूँ, हाँ, मैंने यहाँ पे लिखा नाइन्टी, तो नाइन्टी जो है वो ट्वेल्व से बड़ा है तो ये कंडीशन फॉल्स हो गई, और क्योंकि ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो ये कंडीशन इज ट्रू प्रिंट नहीं होगा। तो अगर मैं पेज को रिलोड करता हूँ तो वो यहाँ से रिमूव हो गया। अब यहाँ पे इफ एल्स भी होता है एक, तो एंड इफ के पहले मैं यहाँ पे एक एल्स भी यूज़ कर सकता हूँ। Same syntax, curly bracket open close, percent sign and then यहाँ पे हम लिखते हैं एल्स।
तो इस एच वन को मैं कॉपी करके यहाँ पे लिख देता हूँ। तो इस केस में क्या होगा कि यहाँ मैं लिखता हूँ twelve is greater than ninety, ठीक है। तो ये कंडीशन फॉल्स है, तो यहाँ पे आएगा कंडीशन इज़ फॉल्स ये वाला। तो जब ये कंडीशन फॉल्स होगी तो ये एल्स पार्ट चलेगा, अगर ट्रू होगी तो ये वाला चलेगा। तो इस केस में क्या आएगा, कंडीशन इज़ फॉल्स जो है वो प्रिंट होगा। तो ये आया कंडीशन इज़ फॉल्स. लेकिन अगर मैं 90 को कर दूँ ज़ीरो, तो यहाँ पे zero is less than twelve है तो कंडीशन इज़ ट्रू, तो यहाँ पे क्या आया, कंडीशन इज़ ट्रू. तो इस तरह से मैं कंडीशनल स्टेटमेंट यूज़ कर सकता हूँ। तो इसको मैं अभी कमेंट कर रहा हूँ एंड then ये आपको पेज में शो नहीं होगा। अब ये सेम कंडीशन मैं इस रो में यूज़ कर सकता हूँ। इसमें कैसे यूज़ कर सकता हूँ, मुझे रो को हाइड एंड शो करना है तो मैं उसको यहाँ से कट कर लूँ और यहाँ पे मैं लगा लूँ एक इफ़, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं एक इफ़। तो मैंने कहा इफ़, इफ़ यहाँ पे आपको पास करनी है कंडीशन। इफ़, इफ़ को एंड करेंगे तो मैंने यहाँ पे लिखा इफ़ को एंड करने के लिए same curly bracket open close percent sign and then end if. तो यहाँ पे आके इफ़ एंड हो गया। अब ये कंडीशन ट्रू होगी तो इसके अंदर का जो कंटेंट है वो पेज में शो होगा। ये आ गया। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक ये इस तरह से इसको कर देता हूँ तो लूप चलेगा। यहाँ पे मुझे कंडीशन में चेक करना है, क्या चेक करना है, if student, student dot age is greater than twenty, तो जिसकी एज ग्रेटर देन ट्वेंटी है केवल वही मुझे पेज में शो होना चाहिए। तो ये मैंने कंडीशन लगा दिया, if student dot age is greater than twenty then ये टी आर क्रिएट होगा। अगर ये फॉल्स हो गई कंडीशन तो कोई टी आर नहीं होगा। नाउ सेव करते हैं, वापस आते पेज में रीलोड किया तो अभी आप देखो क्या हुआ, सारी की सारी जितनी भी एज यहाँ पे शो हो रही है वो सारी की सारी ट्वेंटी से बड़ी है। तो ट्वेंटी से बड़ी तो पहले भी थी, तो एक काम करते हैं इसको हम फोर्टी कर लेते हैं। तो जो भी स्टूडेंट की एज फोर्टी से बड़ी होगी वो मुझे शो होगा। पेज रिलोड किया तो यहाँ पे देखो फोर्टी टू, फोर्टी वन सारी की सारी। कंडीशन थोड़ा और चेंज करा, मैंने कहा forty four and then page को रिलोड किया तो यहाँ पे सिर्फ चार ही स्टूडेंट हैं जिसकी जो एज है वो फोर्टी फोर से बड़ी है। तो इस तरह से मैं कंडीशनली यहाँ पे इसको रेंडर कर सकता हूँ। ओके, ना उसको थोड़ा सा और चेंज करते हैं। तो इस टेबल को मैं सिंपली यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं कमेंट ऐड कर देता हूँ, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं, पेस्ट किया। अब मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, अगर स्टूडेंट की एज, आ, इसको यहाँ से कट करते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं अलग कुछ, ये आ गया। तो यहाँ पे हम एक और ऐड कर लेते हैं कि ये वोट कर सकता है कि नहीं, ये मुझे यहाँ पे बताना है। तो इस टी डी में मैं एक कंडीशन लगा सकता हूँ। क्या कंडीशन, तो यहाँ पे मैंने लिखा इफ़, इफ़, इफ़ में मैं कहूँगा कि अगर student dot age is greater than, greater than thirty five, मैं चाहता हूँ कि जो थर्टी फाइव से बड़े हैं वो वोट कर सकते हैं। ओके, तो अगर स्टूडेंट की एज थर्टी फाइव से बड़ी है तो मुझे यहाँ पे क्या शो करना है वो हम बताएंगे। एंड देन एंड करेंगे इफ़ को, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एंड इफ़, परसेंट साइन को मैं भूल गया तो यहाँ पे आएगा परसेंट साइन इस तरह से। तो एंड इफ़ ये चलेगा जब ये कंडीशन ट्रू होगी। तो अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई इसका मतलब ये है कि क्या करना है मुझे, अगर एज बड़ा थर्टी फाइव से तो यहाँ मुझे प्रिंट करना है कैन वोट. अगर ये थर्टी फाइव ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो मुझे यहाँ पे एक एल्स भी ऐड करना है, तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया एल्स, और इस एल्स के अंदर मैं लिखूंगा कैन नॉट वोट। इसका हम लाइन ब्रेक ऐड कर देते हैं ताकि आप अच्छे से इसको समझ पाओ। ये आ गया, परफेक्ट। तो यहाँ पे मैंने कहा इफ स्टूडेंट का एज अगर 35 से बड़ा है तो मुझे प्रिंट करना है कैन वोट, अगर ये छोटा है 35 से तो मैं यहाँ पे कहूँगा can not vote. Now save करते हैं, वापस चलते हैं पेज में। यहाँ पे आप देखोगे 42 can vote, 20 can not vote. Okay, अब इसमें हम थोड़ा और कुछ कर सकते हैं क्या कि इस कैन वोट को मैं, आ, मैं एक स्पैन में ऐड कर देता हूँ ये, और इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। इसको भी मैं स्पैन में ऐड कर देता हूँ और मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया। तो अगर यहाँ पे ये 35 से जो बड़ छोटा है मतलब कि एल्स वाला, तो एल्स में मुझे यहाँ पे एक स्टाइलिंग अप्लाई करनी है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ style is equals to colour is equals to red, colour is equals to red. Now page reload किया, okay, colour is equals to red, perfect, ऐसे होता है, ये आ गया। तो अभी यहाँ पे मैंने क्या किया, जिसका जो एज है वो 35 से छोटा है, मैंने उसको रेड कलर में शो किया, can not vote, can not vote, जो भी कैन नॉट वोट है वो अब रेड कलर से आ रहा है। तो इस तरह से मैं इफ और एल्स का यूज़ करके यहाँ पे कंडीशनली यहाँ पे टेबल को रेंडर कर सकता हूँ। ओके, आई होप यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। परफेक्ट। एक काम और करते हैं थोड़ा सा, ठीक है, मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, कॉपी किया, पेस्ट किया। ओके, नाउ ये आ गया। तो अब मुझे यहाँ पे करना है, जिसका एज, जिसका एज 35 से बड़ा है मुझे उसके लिए यहाँ पे दिखाना है, हम्म, वोट नाम का एक बटन। तो मैं यहाँ पे एक सिंपली एक बटन ऐड करूँगा। मैंने यहाँ पे लिखा वोट, मैंने यहाँ पे लिखा वोट, एंड देन यहाँ पे मैंने एक और बटन क्रिएट किया, आ, एक और बटन क्रिएट किया जिसमें मैं लिखूंगा अगेन यहाँ पे रहेगा वोट, लेकिन ये जो बटन है, ये जो बटन है वो डिसेबल रहेगा। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया डिसेबल्ड। इसका मतलब क्या है, जो 35 से छोटा होगा उसका जो वोट बटन है वो डिसेबल्ड रहेगा। तो ये आ गया। तो जिसकी एज थर्टी फोर्टी टू है, 35 से बड़ा है, वो यहाँ पे वोट के बटन प्रेस कर सकता है, लेकिन जो 20 है उसमें वोट का बटन काम नहीं कर रहा है। तो इस तरह से भी हम इस यहाँ पे कंडीशन लगा सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखो कि जो बटन है ये सेम है, यहाँ पे भी बटन सेम है, सिर्फ चेंज क्या हो रहा है, डिसेबल्ड चेंज हो रहा है। तो सिर्फ मैं ये जो इफ एल्स है वो डिसेबल में लगा सकता हूँ। कैसे? अब मैं इसको यहाँ से कट करूँगा, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँ, ये आ गया, और इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँ, इसको भी रिमूव करूँ, इसको भी रिमूव करूँ, ये। तो मुझे डिसेबल कब करना है, मुझे डिसेबल कब करना है, जब इसका एज 35 से छोटा है। तो ये आ गया 35 से छोटा। अगर ये 35 से छोटा है तो उस केस में मुझे यहाँ पे डिसेबल ऐड करना है, तो ये हो जाएगा ऐड अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तो। देन यहाँ पे हम ऐड करेंगे, मैंने कहा एंड इफ. तो इसका मतलब क्या है, एक बटन क्रिएट करो, लेकिन डिसेबल कब ऐड करना है, जब स्टूडेंट का एज 35 से छोटा है।
ओके, ये कुछ इस तरह से काम करेगा। देखते हैं क्या होता है। पेज को रिलोड किया, सेम रिजल्ट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। ओके, तो बटन तो क्रिएट हुआ, लेकिन डिसेबल कब ऐड हुआ? जब 35 से छोटा है। इसको मैं कर देता हूँ 40 ताकि आप चेंजेस यहाँ पे देख पाएँ। पेज रिलोड किया तो यहाँ पे देखो सारी बटन डिसेबल्ड हो गई हैं, सिर्फ 40 से अबव वाली यहाँ पे जो वोट बटन है वो यहाँ पे इनेबल है। तो इस तरह से आप कंडीशनली यहाँ पे रेंडरिंग कर सकते हो। I hope चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करते हैं, जो कि है एक एच टी एम एल पेज को एक्सटेंड करना। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो एप्लीकेशन होता है उसमें कुछ कंटेंट है जो कि रिपीटेड होता है, जैसे कि आपका हेडर। तो ये जो हेड जो सेक्शन है हमारा, इसमें ये कंटेंट रिपीटेड है, हर पेज में ये कंटेंट होता ही है। इसके बाद ये जो बॉडी लिखा हुआ है ये कंटेंट सब में होता है। इसके बाद नेव बार, किसी वेबसाइट में एक नेव बार होता है, नेविगेशन बार, तो वो हर एक वेबसाइट में कॉमन होता है। जैसे कि अगर मैं अपनी feel free to code dot com website को विजिट करता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे नेविगेशन बार है जो कि हर एक पेज में होता है, जहाँ पे ये लोगो है ये। तो ये जो रिपीटेड कंटेंट है हर पेज में हमको क्रिएट नहीं करना होता है, हम इसको एक बार करते हैं और बार बार इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हम कैसे करते हैं वो हम समझेंगे। तो यहाँ पे एक एक्सटेंड एक टैग होता है, ये सारे टैग्स हैं, आप डॉक्यूमेंटेशन में देख सकते हो। तो ये एक्सटेंड टैग है, इसका यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ। तो एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे इसको यूज़ करने के लिए। पेजेस के अंदर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं कह देता हूँ layout dot H T M L. तो मैं कह देता हूँ layout dot H T M L. तो अब इस layout dot H T M L में हम वो रिपीटेड कंटेंट रखेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है एच टी एम एल, तो ये हमारा जो आ, एक स्ट्रक्चर है एच टी एम एल पेज का वो हमने क्रिएट कर लिया। यहाँ पे मुझे मान लीजिए नेव बार क्रिएट करना है, तो मैं यहाँ पे डिव या फिर मैं एक नेव बार क्रिएट कर लेता हूँ, नेव एंड एंड एक एच वन ऐड कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा this is this is nav bar. Okay, now nav bar के बाद मुझे कंटेंट रखना है और उसके बाद मैं फूटर क्रिएट करूँगा और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पैराग्राफ में लॉरेम। ओके, तो मैंने एक डमी कॉन्टेक्स्ट डमी टेक्स्ट यहाँ पे लिख दिया। इसके बीच में आएगा हमारा कंटेंट। ओके, तो इसके बीच में हमें अपना कंटेंट इंसर्ट करना, तो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं ब्लॉक का। तो हम यहाँ पे एक ब्लॉक क्रिएट करेंगे। ये स्विग की जो है टर्मोलॉजी है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो हर एक टेम्पलेटिंग इंजन में अपनी अपनी टर्मोलॉजीज होती है, लेकिन कॉन्सेप्ट सबके सेम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक ब्लॉक क्रिएट करना होता है, तो यहाँ पे हम ब्लॉक क्रिएट करने के लिए सेम सिंटैक्स यूज़ करेंगे जो हमारा जनरल सिंटैक्स है, curly bracket open close percent sign. इसके बाद हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे ब्लॉक। ब्लॉक का आपको एक नेम देना है, तो मैं इसको कह देता हूँ मेन ब्लॉक। ना इस मेन ब्लॉक को एंड करेंगे, तो यहाँ पे हमने लिखा ब्लॉक एंड ब्लॉक, तो इसको मैं कहूँगा end and then block. Okay, यहाँ मैं लिखूँगा एंड ब्लॉक। जैसे कि हम फॉर यूज़ करते तो यहाँ पे फॉर रहता था, उसको एंड करने के लिए एंड फॉर लिखते थे, वैसे ये ब्लॉक है तो यहाँ पे लिखा ब्लॉक। अब इसका नाम मैंने रखा है मेन, तो ये मैंने जस्ट डिफाइन किया है। इसके बीच में आएगा हमारा कंटेंट जो कि चेंज होने वाला है। तो अब इसको यूज़ कैसे करना वो देखते हैं। तो student dot H T M L में आएंगे और यहाँ पे हम उस layout dot H T M L को इंपोर्ट करेंगे, एक तरीके से उसको यहाँ पे रीयूज़ करेंगे। तो जो रिपीटेड कंटेंट है मैं उसको यहाँ से रिमूव कर दूंगा। ये मैंने रिमूव किया। ये कमेंटेड कोड है, मैं इसको यहाँ पे रहने देता हूँ ताकि आपको बाद में ये आ, आप इसको समझ पाएँ। एंड then ये बॉडी है, इसको भी मैं रिमूव करूँगा, ठीक है।
अब हम टॉप पे उसको इंपोर्ट करेंगे अपने layout dot H T M L को, एक तरीके से इंपोर्ट नहीं, एक्सटेंड करेंगे। तो layout dot H T M L को एक्सटेंड करने के लिए सेम यहाँ पे सिंटैक्स, और यहाँ पे मैं लिखूंगा एक्सटेंड्स, और एक्सटेंड्स के बाद आपको देना अपने फाइल का पाथ। तो सेम फोल्डर में फाइल रखा हुआ है तो मैं लिखूंगा layout dot H T M L. Now वापस चलते हैं पेज पे, पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे आया this is nav bar and ये आ गया। तो मैंने कौन सा पेज देखा, students dot H T M L के अंदर मैंने layout dot H T M L का कंटेंट लेके आ गया। तो ये आ गया नेव बार और ये आ गया हमारा फूटर। परफेक्ट। लेकिन नेव बार और फूटर के बीच में यहाँ पे हमारा कंटेंट दिखना चाहिए, तो वो कंटेंट नहीं दिख रहा है, वो आएगा यहाँ पे ब्लॉक मेन के अंदर, मतलब कि यहाँ पे आना चाहिए, क्योंकि नेव बार तो दिख रहा है, फूटर भी दिख रहा है, बट ये कंटेंट गायब है। तो इन इस ब्लॉक के बीच में यहाँ पे मुझे जो अपना कंटेंट है वो मुझे यहाँ पे इंसर्ट करना है, राइट। तो वो हम कैसे इंसर्ट करते हैं वो देखते हैं। तो इसका नाम क्या है, ब्लॉक का नाम मेन है। तो मैंने उसको एक्सटेंड किया, अब मैं इसके अंदर जो भी कंटेंट लिखूंगा ये पूरा कंटेंट ये जाएगा उस ब्लॉक के अंदर, ओके। तो यहाँ पे मैं अब क्रिएट करूँगा एक ब्लॉक। तो मैंने यहाँ पे लिखा ब्लॉक, वो सेम ब्लॉक आपको यूज़ करना जो आपने नैव बार लेआउट के अंदर क्रिएट किया। तो इसका नाम है ब्लॉक, ब्लॉक एंड then नाम था उसका मेन। ना इसको एंड करेंगे तो यहाँ पे मैं लिखूँगा ब्लॉक एंड इसको मैं कहूँगा एंड ब्लॉक, एंड ब्लॉक। अब इसके अंदर आप वो सारा कंटेंट लिख दीजिए जो आप चाहते हो उसके बीच में आए। तो इससे क्या होगा, अब इससे क्या होगा, ये जो layout dot H T M L वो तो आपके student dot H T M L में आ गया, लेकिन आपने जो भी यहाँ पे ब्लॉक मेन के अंदर लिखा है वो आपका इस ब्लॉक मेन के अंदर यहाँ पे जाएगा। तो जो हमारा फाइनल स्ट्रक्चर होगा वो है नेव एंड then आपका जो कंटेंट है मेन के अंदर वो एंड then footer. चलते हैं पेज में, पेज को रिलोड किया तो ये आ गया दिस इज़ नेव बार, मतलब कि नेव बार है हमारा। इसके बाद हमारा ये कंटेंट आ गया, सारे स्टूडेंट का लिस्ट आ गया एंड then last में आ गया फूटर। ओके, तो इस तरह से मैं अपने नेव बार का यूज़ कर सकता हूँ। अब अगर मुझे होम पेज पे जाना है तो अगर मैं चलता हूँ होम पेज पे, ये आ गया मैं होम पेज पे। मुझे होम पेज पे भी नेव बार चाहिए है और मुझे फूटर चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली होम पेज पे जाएंगे, ये जो भी कंटेंट था ये पैराग्राफ एच वन इसको हम कट कर लेते हैं, सब रिमूव करेंगे, कुछ नहीं होगा इस पेज में। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे, पहले तो एक्सटेंड करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्सटेंड्स और आपके फाइल का नाम। तो फाइल मेरा रखा हुआ है layout dot H T M L, ये मेरे फाइल का नाम है layout dot H T M L, layout dot H T M L. इसके अंदर मैंने एक ब्लॉक बनाया था, उस ब्लॉक का यूज़ करेंगे। तो ब्लॉक का नाम था मेन ब्लॉक एंड then इसको एंड करेंगे, सो एंड ब्लॉक। इसके बीच में आप अपना कंटेंट रख दीजिए, तो होम पेज पी ये मेरा मेन कंटेंट है। तो फाइनली मैं यहाँ पे एक डिव भी ऐड कर देता हूँ, ये कुछ इस तरह से। परफेक्ट। Now format कर लेता हूँ मैं प्रिटियर से।
ओके, तो इस तरह से मैंने इसको फॉर्मेट कर दिया और वापस आएंगे, पेज को रिलोड किया तो this is nav bar and then ये रहा हमारा फूटर। ओके, तो इस तरह से ये काम करता है, परफेक्ट है। लेआउट के अंदर चलते हैं, जो हमारा नेव बार है इसके बाद मैं एक यहाँ पे एच आर ऐड कर देता हूँ और फूटर के बाद भी एक एच आर ऐड कर देता हूँ। मैंने कहाँ पे ऐड किया, चेंजेस मैंने किए लेआउट में, तो होम और स्टूडेंट में ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंजेस आएंगे। यहाँ पे एक लाइन आ गई, सेम चीज़ आ जाएगा स्लैश स्टूडेंट्स के अंदर भी, क्योंकि ये सेम नेव बार और फूटर यूज़ हो रहा है। तो इस तरह से मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ एक लेआउट फाइल का, जहाँ पे मैं रिपीटेड कंटेंट यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। तो अभी आपको क्या काम करना है, आपको ट्राई करना है कि जब मैं होम पेज पे आऊँ तो इसका डॉक्यूमेंट जो है वो चेंज हो जाए, नेम डॉक्यूमेंट का जो टाइटल है वो चेंज होकर हो जाए स्टूडेंट, होम पेज पे आऊँ तो टाइटल चेंज होकर हो जाए होम पेज। तो ये आप कैसे कर सकते हो, क्योंकि ये तो लेआउट के अंदर है, तो लेआउट के अंदर ये टाइटल है, इसको आपको चेंज करना है। जैसे हमने मेन कंटेंट यहाँ इंसर्ट किया वैसे आपको टाइटल इंसर्ट करना है। ये आपके लिए असाइनमेंट है, थोड़ा सा टाइम स्पेंड कीजिए इसके, इसके साथ, आप कर पाते हैं तो ठीक है, नहीं तो कंटिन्यू कीजिए वीडियो। सो आई होप आपने ये किया होगा, आ, कर पाए या नहीं कर पाए देखते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो मेरा जो काम है वो क्या है कि मैं होम पेज से यहाँ से मैं इस layout dot H T M L के अंदर जो टाइटल है उसको चेंज करना चाहता हूँ। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि layout dot H T M L के अंदर टाइटल तो यहाँ पे है, तो ये कंटेंट मैं होम पेज से कैसे सेंड कर सकता हूँ वो देखते हैं। तो layout dot H T M L के अंदर हम इस टाइटल को डायनेमिक रखना चाहते हैं। तो डायनेमिक करने के लिए जैसे हमने मेन ब्लॉक बनाया वैसे हम एक ब्लॉक इस टाइटल में बना सकते हैं। तो इस टाइटल के अंदर मैं एक ब्लॉक क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे, तो इसको मैं नाम दे देता हूँ ब्लॉक टाइटल, ठीक है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। तो मैंने इसको कहा ब्लॉक टाइटल एंड then इसको एंड करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंड ब्लॉक। ओके, अब यही सेम ब्लॉक मुझे यूज़ करना है अपने होम पेज में, तो यहाँ पे हम कहीं भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, मैंने कहा block title and end block. तो इस ब्लॉक टाइटल के अंदर आप क्या चाहते हो, तो आप जो भी इसके बीच में यहाँ पे लिखने वाले हो वो आपके लेआउट के अंदर टाइटल, टाइटल के अंदर यहाँ पे आ जाएगा। परफेक्ट। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ब्लॉक टाइटल और इस टाइटल में मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, मैंने लिखा होम पेज, तो ये जो मैंने होम पेज लिखा हुआ है ये लेआउट के अंदर इस टाइटल के बीच में यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया, होम पेज। तो इस तरह से होम पेज का जो टाइटल है वो होम पेज हो जाएगा। अब सेम चीज़ मुझे करना है स्टूडेंट्स के लिए, तो कॉपी कर लेते हैं इस ब्लॉक को एंड then यहाँ पे एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि इसका टाइटल क्या हो, तो यहाँ पे हम चाहेंगे स्टूडेंट्स, तो ये टाइटल इसका भी चेंज हो जाएगा। नाउ चलते हैं पेज में, आ, ट्राई करते हैं इसको। तो पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे क्या आया टाइटल में स्टूडेंट्स, और होम पेज विजिट करेंगे तो क्या आएगा, होम पेज। तो इस तरह से मैं एक ब्लॉक की हेल्प से, जो मैंने ब्लॉक क्रिएट करना आपको दिखाया ब्लॉक टाइटल, इस ब्लॉक से मैं पूरा जो डेटा है वो यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। ओके, तो इस, इस तरह से यहाँ पे मेटा इन्फॉर्मेशन है, कुछ मेटा डेटा आप चेंज करना चाहते हो डायनेमिक रहे तो भी आप इस तरह से कर सकते हो। ओके, तो आप जो भी चीज़ें यहाँ पे करना चाहते हो वो कर सकते हो यूजिंग ब्लॉक। तो आपको अलग-अलग ब्लॉक्स यहाँ पे क्रिएट कर लेने हैं और उस हिसाब से आपको यहाँ पे सिंपली डेटा आप सेंड कर सकते हो अपनी किसी भी पेज से।
ना यहाँ पे कुछ अलग अलग फिल्टर्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया एक जेसॉन फिल्टर। तो अगर आप जेसॉन को यूज़ करते हैं, फिल्टर कैसे अप्लाई करते हैं, तो आपका कोई भी variable name, then pipe symbol, then उसके बाद आपको यूज़ करना आपका फिल्टर। तो वो जो फिल्टर का इफेक्ट है वो आपको देखने मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था जेसॉन के फॉर्म में। तो अगर मैं students dot H T M L को ओपन करता हूँ और इस स्टूडेंट का फर्स्ट नेम है, तो अभी ये जो स्टूडेंट का फर्स्ट नेम है वो यहाँ पे कैसा दिख रहा है, तो ये देख लेते हैं, स्लैश स्टूडेंट्स। यहाँ पे जो फर्स्ट नेम है वो कुछ इस तरह से, तो मैं इसको कैपिटल केस अगर चाहता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे फिल्टर है, जैसे कि यहाँ पे कैपिटलाइज, तो ये एक फ़िल्टर है। अगर मैं इस फिल्टर को अप्लाई करता हूँ तो जो भी वैल्यू वो कैपिटल केस में कन्वर्ट हो जाता है। जो भी वेरिएबल है आपका ये वैल्यू, इसके बाद आप पाइप सिंबल का यूज़ करोगे एंड then यहाँ पे लिखोगे कैपिटलाइज, तो ये जो भी वैल्यू है वो कैपिटल केस में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो ऐसे बहुत सारे फिल्टर्स हैं, आपको डॉक्यूमेंटेशन देखना है और चीज़ों को समझना है। ओके, तो यहाँ पे ये हो गया कैपिटलाइज। तो कैपिटलाइज का मतलब क्या है यहाँ पे ये देख सकते हो आप, जैसे यहाँ पे लिखा I like and something जो भी है, तो कैपिटलाइज का मतलब क्या है, यहाँ पे फर्स्ट जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे कैपिटल है। तो हमारे केस में तो वो पहले से था तो कुछ फ़र्क हमको समझ में नहीं आया, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कह देता हूँ अपर, यहाँ पे अपर है लोअर है, इस तरह से और भी हैं, तो उनका यूज़ करके देखते हैं। ठीक है, तो मैं फर्स्ट नेम के साथ यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ अपर का, एंड then जो लास्ट नेम है मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ लोअर का। ठीक है, तो आप देखोगे जो फर्स्ट नेम है वो अपर केस में होगा और लास्ट नेम पूरा लोअर केस में होगा। पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे ये अपर केस में आ गया और ये आ गया लोअर केस में। इस तरह से यहाँ पे और भी फिल्टर्स हैं, तो ये देख सकते हो join group by first, default date, capitalize, last, length. Length मतलब कि अगर आपको लेंथ प्रिंट करना है तो वो लेंथ के लिए है। जैसे कि यहाँ पे देखोगे ये एरे है, एरे का लेंथ मुझे चाहिए तो यहाँ पे इस तरह से मुझे लेंथ मिल जाएगा। वैसे ही replace, reverse, save, sort. Sort में क्या होता है कि अगर आपके पास एक एरे है, अगर आप इस पर शॉर्ट करते हो तो वो सॉर्टेड एरे आपको मिल जाएगा रिटर्न में। तो इस तरह से सिंपली आप यहाँ पे आके इसको देखो और इसको आप चीज़ों को समझने की कोशिश करें। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें मैं इस छोटे से वीडियो में कर, आ, तो कवर नहीं कर सकता, इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ डॉक्यूमेंटेशन ताकि आप इस चीज़ों को फॉलो कर सकें और चीज़ों को समझ सकें। ठीक है, तो ये हो गया टैग्स के बारे में एक बेसिक कि ये सारे टैग्स हैं। अब इसके बाद है यहाँ पे होते हैं फिल्टर्स, सॉरी अभी मैंने आपको बताया फिल्टर्स। नाउ चलते हैं टैग्स पे एक नज़र डालते हैं। तो ये कुछ टैग्स हैं जिसमें से हमने ब्लॉक टैग के बारे में देखा, एल्स के बारे में देखा, elif, else if, elif, same चीज़ जैसे हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में है वैसे ही यहाँ पे है। एक्सटेंड्स के बारे में हमने देखा, फिल्टर क्या है, तो फिल्टर के बारे में आप यहाँ पे देखो फिल्टर अपर केस, यहाँ पे कुछ वैल्यू पास किया गया है एंड then यहाँ पे एक वेरिएबल नेम है जो कि है name and then end filter. तो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो वैल्यू है ये अपर केस में कन्वर्ट हो गई, राइट। तो ये एक फंक्शन है बेसिकली, यहाँ पे फिल्टर क्या है, एक फंक्शन है।
फ़िल्टर हमने दिया और इसको मैंने दिया अपर केस। अपर केस क्या है? अपर केस हमने अभी देखा एक फ़िल्टर है, ओके, और फ़िल्टर एक फ़िल्टर है, आ, फ़िल्टर एक टैग है। तो अगर मैं इसको एक फ़िल्टर का नेम पास करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे पास किया अपर केस, तो ये जो भी वैल्यूज इसके अंदर आई हुई हैं वो सारी अपर केस में कन्वर्ट हो गई। तो उसको मैं ट्राई करके दिखाता हूँ एक बार। मैं इसे उसके यहाँ से कॉपी किया और सबसे टॉप पे चलते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये मैंने इसको पेस्ट किया, मैंने कहा फ़िल्टर, ये एग्जिस्टिंग पहले से टैग है और ये क्या है आपका फ़िल्टर का नाम है अपर केस। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ पास करता हूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा वीरेंद्र एंड जस्ट मैंने इसको सेव किया, तो इससे क्या होगा, जो वीरेंद्र है वो, तो यहाँ पे ये क्या बोला, अपर, अपर नाम का एक फ़िल्टर होता है, क्योंकि अपर केस जैसा कोई फ़िल्टर नहीं इसलिए वहाँ पे एरर आई। अगर मैं इसको कह देता हूँ लोअर, तो लोअर नाम का एक फ़िल्टर है, तो वो लोअर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि मैंने इसको अपर केस में लिखा और मैंने कहा कि फ़िल्टर है एक, फ़िल्टर अप्लाई करो, कौन सा लोअर फ़िल्टर अप्लाई करना है इस वैल्यू पे, तो इस वैल्यू पे ये अप्लाई हो जाएगा। परफेक्ट। तो एक काम करते हैं, मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ और ये जो मेरा टेबल है इस टेबल में मैं अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा अप्लाई, अप्लाई अपर अपर, और इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा और एंड फिल्टर को मैं इसके लास्ट में लिख देता हूँ टेबल के बाहर। तो इससे क्या होगा, ये जो फिल्टर है ये अपर केस वाला फिल्टर ये पूरी टेबल में अप्लाई हो जाएगा, राइट। ना वापस आते हैं पेज को रिलोड की, तो आप देखोगे पूरा टेबल आपका अपर केस में आ गया। तो इसका काम ये है कि आप पूरे जितना भी ब्लॉक है इस पूरे ब्लॉक में आप अगर कोई अपर अप्लाई करना चाहते हो कोई फिल्टर, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। तो अगर मैंने यहाँ पे लिखा लोअर, तो क्या होगा, सारा टेबल लोअर केस में आ जाएगा। तो ये आ गया लोअर केस, परफेक्ट। तो जो पेरेंट वाला जो फिल्टर है वो ज़्यादा काम कर रहा है, अपर जो कन्वर्ट हुआ था वो भी बाद में लोअर केस में कन्वर्ट हो गया। तो ये यहाँ पे आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हो, परफेक्ट। ऐसे बहुत सारे हैं अलग अलग, आप इन सबको एक बार अपने एंड पे ट्राई करके देखिए। मेरे एंड से इतना ही स्विग टेम्पलेट लैंग्वेज पे। नेक्स्ट एक प्रैक्टिस के लिए हम वही मीटअप एप्लीकेशन को क्रिएट करेंगे, मीटअप एप्लीकेशन में इंप्लीमेंट करेंगे अपना ये Swig template engine. So start करते हैं अपना full stack application of meetup application. Okay, so मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है मीटअप एप्लीकेशन, इस पर हम काम करेंगे। तो आ, इस फोल्डर में मैं ओपन कर लेता हूँ उसको इंटीग्रेटेड टर्मिनल में, ताकि हम एक express js एप्लीकेशन यहाँ पे स्टार्ट कर सकें। नाउ मैं यहाँ पे लिखूँगा N P M init. Okay, आपके पैकेज का नाम आपको क्या रखना है वो यहाँ पे बताना पड़ेगा। इसके बाद मैंने कहा टेन मीटअप यही मेरे को रखना है, version one point zero point one, description कुछ भी नहीं, index entry point, test command कुछ नहीं, गिट रिपोजिटरी कुछ नहीं, keywords and author, so yes yes yes. तो यहाँ पे एक पैकेज डॉट जेसन क्रिएट हो गया। नाउ यहाँ पे मुझे कुछ पैकेजेस Install करने हैं, जैसा कि हमने सीखा express js के लिए express package and then mongoose जो कि है मोंगो डीबी के लिए। सो यहाँ पे मैं लिखूंगा N P M install express space दे के मोंगूज, तो ऐसे हम मल्टीपल पैकेजेस एक साथ यहाँ पे Install कर सकते हैं। So N P M install express and mongoose.
सो लास्ट टाइम जब हमने zero eight underscore express mongoose में प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे फोल्डर बनाया तो यहाँ पे कोई एस आर सी फोल्डर नहीं है। यहाँ पे मैं एक थोड़ा सा एक नया एक एक फोल्डर ऐड करूँगा, एक हायरार्की, जहाँ पे मैं इस मीटअप एप्लीकेशन के अंदर एक फोल्डर और क्रिएट करूँगा जिसको मैं कहूँगा एस आर सी। तो सारा जो सोर्स कोड है वो इसके अंदर रहेगा, node मॉड्यूल्स एंड then यहाँ पे एस आर सी। और इस एस आर सी के अंदर मैं क्रिएट करूँगा इंडेक्स डॉट जे एस, जहाँ पे मैं कोड लिखूँगा सारा। तो मैं अभी यहाँ पे लिख देता हूँ console dot log, console dot log और यहाँ पे मैंने लिखा meetup application. Okay, now save किया। नाउ एस आर सी के अंदर अगर इंडेक्स डॉट जे एस है तो मैं कैसे रन करूँगा पैकेज डॉट जेसन की हेल्प से स्क्रिप्ट ऐड करके। तो यहाँ पे जो स्क्रिप्ट सेक्शन है, इस स्क्रिप्ट में मैं यहाँ पे एक और स्क्रिप्ट ऐड कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा स्टार्ट, एक स्टार्ट स्क्रिप्ट है जहाँ पे अगर आप डेवलपमेंट मोड पे नहीं है तो आप इसको कैसे रन करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे node S R C slash index dot J S, index dot J S. लेकिन डेवलपमेंट मुझे मोड पे मुझे ये ऐसा कुछ चाहिए कि ऑटोमेटिक फाइल जैसे मैं सेव करूँ ये रीस्टार्ट हो जाए। तो एक और डेव स्क्रिप्ट मैं ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे, जिसमें मैं ऐड करूँगा node मॉन की हेल्प से। तो अगर node मॉन Install नहीं है तो उस केस में भी कैसे काम करे, तो उसके लिए मैं कहूँ एन पी एक्स की हेल्प से। तो अगर node मॉन Install होगा तो ये डायरेक्टली उसकी हेल्प से रन करेगा, अगर नहीं है तो एन पी एक्स क्या करेगा, पहले node मॉन को Install करेगा। So nodemon N P X S R C and then S R C and then slash index dot J S. तो इस तरह से मैंने node मॉन की हेल्प से यहाँ पे स्क्रिप्ट ऐड किया हुआ है। ना इसको सेव करते हैं, पैकेज डॉट जेसन को क्लोज किया। ना वापस आते हैं टर्मिनल में एंड then यहाँ पे हम लिखेंगे अब एन पी एम, यहाँ पे मैं लिखूंगा N P M run dev. तो मैंने N P M run dev, तो ये एस आर सी के अंदर जो इंडेक्स डॉट जे एस है ये उसको रन करेगा। तो मैं सारा कोड जो भी है JavaScript कोड वो एस आर सी के अंदर ही रखूँगा, जो भी फोल्डर्स हैं वो सारे एस आर सी के अंदर हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे इस तरह से मीटअप एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया। परफेक्ट। नाउ अब चलते हैं, आ, इसको कर लेते हैं मिनिमाइज, इसकी अभी ज़रूरत नहीं है मुझे। ओके, एंड then अब देखते हैं क्या करना है। तो स्टार्ट करेंगे express से, जो कि हमने Install किया हुआ है। सबसे पहले हम एक सर्वर क्रिएट कर लेते हैं, या फिर सर्वर बाद में क्रिएट करेंगे, पहले एक फोल्डर हायरार्की क्रिएट कर लेते हैं। सो एस आर सी के अंदर मैं एक फोल्डर ऐड करूँगा जिसको मैं कहूँगा मॉडल्स। मॉडल्स यहाँ पे क्रिएट करेंगे हम। नाउ इस एस आर सी के अंदर एक और फोल्डर मैं क्रिएट करूँगा जिसको मैं कहूँगा कंट्रोलर या फिर रिक्वेस्ट हैंडलर्स। सो मैं इसको कह देता हूँ कंट्रोलर, कंट्रो कंट्रोलर्स, कंट्रोलर्स, या फिर आप इसको कंट्रोलर्स, कंट्रोलर जो भी कह सकते हैं। तो कंट्रोलर्स, इसके बाद अगेन एस आर सी पे क्लिक करेंगे एंड then मैं एक और फोल्डर क्रिएट करूँगा डी बी के लिए। सो ये आ गया D B, controllers, D B and models. एक और क्रिएट कर लेते हैं राउटर्स के लिए। So new folder and then routers, ये आ गया। अगर आप कुछ और फोल्ड, कुछ और फाइल्स ऐड करना चाहते हैं, यूटिलिटी फाइल्स, कुछ फंक्शंस, तो आप उसके लिए एक और फोल्डर यूटिल्स नाम का यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके अंदर यूटिलिटी रिलेटेड काम आप कर सकते हो। Perfect. Now index dot J S में चलते हैं और इंडेक्स डॉट जे एस में पहले तो सर्वर क्रिएट कर लेते हैं। So const express is equals to require express. Now application create करेंगे const app is equals to express function को कॉल करेंगे, एक ऐप क्रिएट हो गया। नाउ एक पोर्ट, कौन से पोर्ट पे रन करना है ऐप, तो मैंने कहा const port is equals to three thousand port पे मुझे रन करना है। एंड then यहाँ पे मैं कहूँगा ऐप डॉट लिसन, कौन से पोर्ट पे रन करना है, सो मैंने यहाँ पे पास कर दिया three thousand port. And then एक कॉल बैक पास करेंगे जो कि ऑन सक्सेस पे रन होगा, अगर हमारा सर्वर सक्सेसफुली क्रिएट हो गया तब। एंड then यहाँ पे लिख देता हूँ console dot log and app is running on, and एक डायनेमिक वैल्यू है इसलिए मैं डबल यहाँ पे इंटरपोलेशन का यूज़ करूँगा। एंड then यहाँ पे लिखूँगा पोर्ट। तो ये डायनेमिक वैल्यू इंसर्ट किया मैंने यूजिंग बैकटिक स्ट्रिंग क्रिएट करके। तो इस तरह से जो हमारा express सर्वर है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। टर्मिनल ओपन करेंगे, यहाँ पे आ गया है app is running on three thousand port, perfect. Now next step हमारा क्या है, यहाँ पे हमें एक डेटाबेस का कनेक्शन करना है। सो डेटाबेस कनेक्शन करने के लिए मोंगूज है मेरे पास, तो डीबी के अंदर मैं एक और फोल्डर यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, इसको मैं कह देता हूँ इंडेक्स डॉट जे एस। और इस डीबी के अंदर मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने कहा फंक्शन, फंक्शन क्रिएट किया जिसको मैं कह देता हूँ create connection, create connection. Okay, now import करेंगे मोंगूज। सो यहाँ पे मैंने कहा const mongoose is equals to require and then mongoose. Now mongoose को कनेक्ट करना है, सो यहाँ पे मैं लिखूंगा mongoose डॉट कनेक्ट। कनेक्ट को देना होता है मुझे एक यूआरएल, तो यूआरएल एक वेरिएबल अलग से क्रिएट कर लेते हैं। मैंने कहा const, const connection, const connection URL is equals to something. अभी मुझे नहीं पता क्या है कनेक्शन यूआरएल, डॉक्यूमेंटेशन से देखेंगे। एंड then इस कनेक्ट को हम पास करेंगे कनेक्शन यूआरएल। ये हो गया कनेक्शन यूआरएल। कनेक्ट होने के बाद हमें एक प्रॉमिस रिटर्न करता है, तो मैं इसको यहाँ से डायरेक्टली रिटर्न कर रहा हूँ। नाउ इस क्रिएट कनेक्शन को एक्सपोर्ट करेंगे। So module, module dot exports is equals to create connection. Now यहाँ पे मैंने एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में इसे एक्सपोर्ट किया है, तो मैं वहाँ पे डिस्ट्रक्ट कर सकता हूँ जहाँ पे भी मैं इसको इंपोर्ट करूँगा, राइट। तो कनेक्शन यूआरएल अभी पेंडिंग है, तो उसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे। पहले क्रिएट कनेक्शन को इंपोर्ट कर लेते हैं। सो यहाँ पे मैं लिखूँगा कॉन्स्ट, कॉन्स्ट समथिंग, मुझे क्या चाहिए बाद में देखेंगे, पहले तो हम कहेंगे रिक्वायर एंड then कहाँ से मुझे चाहिए, तो मैंने कहा dot slash D B. D B के अंदर है इंडेक्स डॉट जे एस, तो इंडेक्स डॉट जे एस जब होता है तो मैं जस्ट डी बी लिख सकता हूँ, तो वो यहाँ पे automatic index dot J S ही होगा। नाउ यहाँ पे मुझे क्या इंपोर्ट करना है, तो create connection. Now app create हो गया है यहाँ पे। इसके बाद हम यहाँ पे कह सकते हैं कि क्रिएट कनेक्शन, एक प्रॉमिस रन करता है, तो मैंने यहाँ पे लिखा देन, देन. तो कनेक्ट होने के बाद हम यहाँ पे प्रिंट करेंगे console dot log, console dot log connection, connection created, okay, connection create. और अगर कोई एरर आती है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कैच, अगर कोई एरर है कनेक्शन नहीं हो पाया, तो यहाँ पे एक एरर आएगा एंड देन इस एरर को हम प्रिंट करेंगे। सो मैंने लिखा console dot log एरर, यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट प्रिंट कर देता हूँ जहाँ पे मैं लिख देता हूँ message, message is equals to Mongo D B connection error and कुछ मैसेज होगा तो एक मैसेज भी दे देते हैं। मैंने कहा मैसेज इज इक्वल्स टू, इसको मैं कह देता हूँ एरर इज इक्वल्स टू जो एरर ऑब्जेक्ट हमको मिला है उस एरर के अंदर एक मैसेज ऑब्जेक्ट होगा, तो उस मैसेज को हमने यहाँ पे प्रिंट किया। परफेक्ट। तो अगर कैच एरर आए कुछ तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। ना सेव करते हैं, कंसोल पे देखेंगे कि एरर आएगा क्योंकि मैंने कनेक्शन स्ट्रिंग पास नहीं किया है। ओके, तो यहाँ पे एक एरर आया, मैसेज मोंगोडीबी कनेक्शन एरर, और एरर क्या है, इनवैलिड कनेक्शन स्ट्रिंग। तो कनेक्शन स्ट्रिंग कहाँ से लाएंगे, डॉक्यूमेंटेशन को जाएंगे mongoose, mongoose J S dot com and यहाँ पे ये दिखा, लिखा हुआ है कनेक्ट में, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये लोकल वाला है, ठीक है। कॉपी किया मैंने इसको यहाँ पे एंड then connection string कहाँ से है, इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर ये रहा कनेक्शन स्ट्रिंग, यहाँ पे हमने इसको पेस्ट किया। ये लोकल कनेक्शन के लिए है। टेस्ट को मैं चेंज करके कह देता हूँ meetup, meetup hyphen full stack, या फिर एक काम कर सकते हो जो हमारा पुराना वाला डेटाबेस था जो मीटअप के लिए बनाया था हम उसका यूज़ करेंगे, तो उसमें पहले से डेटा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मॉडल्स डॉट जे एस है मेरे पास, इसके बाद यहाँ पे डी बी के अंदर राउट इंडेक्स डॉट जे एस है, यहाँ पे ये रहा मेरा स्ट्रिंग, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, तो सेम डेटाबेस में यूज़ कर रहा हूँ जो लास्ट टाइम मैंने किया हुआ था। सो, ये मैंने इसको किया यहाँ पे पेस्ट। परफेक्ट। नाउ सेव करते हैं फाइल, कंसोल पे आपको देखना है इस बार कनेक्शन क्रिएट हो जाएगा क्योंकि ये प्रॉपर मैंने यूआरएल यहाँ पे पास किया है। तो यहाँ पे आया कनेक्शन क्रिएटेड, परफेक्ट। तो कनेक्शन क्रिएट हो चुका है। नाउ अब मॉडल क्रिएट करना है हमें। तो मॉडल क्रिएट करेंगे तो मॉडल के लिए मैंने पहले से क्रिएट करके रखा हुआ है, तो मैं उसको ही कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। सो मेरा जो लास्ट एग्जांपल है ये रहा मॉडल्स मीटअप्स डॉट जे एस। तो इस मीटअप डॉट जे एस को मैंने कॉपी किया एंड देन इसे मैं इस अपने नए वाले मॉडल्स के अंदर पेस्ट कर रहा हूँ। सो ये आ गया यहाँ पे मीटअप्स डॉट जे एस। सारी फाइल्स मैंने क्लोज़ की और मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने क्या कॉपी पेस्ट किया। तो ये रहा मेरा कॉपीड कोड। हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है, मॉन्गूस को इंपोर्ट किया, स्कीमा टाइप्स एंड ये कुछ टाइप्स हैं उनको मैंने डिस्ट्रक्ट किया। एक मीटअप स्कीमा क्रिएट किया जहाँ पे मैंने कहा type date, title, description, location and image. जहाँ पे टाइप इसका डेट है, default value date dot now मतलब करंट डेट। इसके बाद टाइटल है स्ट्रिंग एंड रिक्वायर्ड है, ये डिस्क्रिप्शन स्ट्रिंग है जो कि रिक्वायर्ड है, अगेन लोकेशन स्ट्रिंग है जो कि रिक्वायर्ड है, इमेज स्ट्रिंग है जो कि रिक्वायर्ड है। तो इस तरह से यहाँ पे एक मीटअप जेएस में मैंने यहाँ पे स्कीमा क्रिएट किया। नाउ यहाँ पे मॉडल क्रिएट कर लिया, मॉडल को एक्सपोर्ट कर दिया। तो मैंने थोड़ा सा अपना टाइम सेव कर लिया है। अगर आपके पास डायरेक्टली आप इस सेक्शन में जंप करके आप देख रहे हैं वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में आपको गिटहब का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप कोड को उठा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से मैंने डीबी हो गया मेरा बन गया, यहाँ पे मॉडल क्रिएट कर लिया हमने। अब हमें क्रिएट करना है एक राउटर। तो राउटर हम टाइप करके क्रिएट करेंगे, कोई कॉपी पेस्ट में नहीं करूँगा। तो चलते हैं एक राउटर क्रिएट कर लेते हैं। तो राउटर के अंदर मैं सारे राउटर्स क्रिएट करके फंक्शंस को मैप कर दूंगा, जो कि फंक्शंस मैंने अभी क्रिएट नहीं किए हैं। तो एक काम करते हैं, कंट्रोलर में पहले एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं, कुछ फंक्शंस रिक्वेस्ट हैंडलर्स क्रिएट कर लेते हैं। तो इसको मैंने नाम दे देता हूँ again meetup dot J S.
meetup dot J S. Now यहाँ पे हम फंक्शंस क्रिएट करेंगे, मल्टीपल फंक्शंस। सो यहाँ पे मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, या फिर हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली मॉड्यूल से एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं बिना फंक्शन क्रिएट करे, एरो फंक्शन क्रिएट करके डायरेक्टली एक्सपोर्ट करेंगे। सो एक दूसरा तरीका ये, तो अलग-अलग तरीके आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा JavaScript में कितने तरीके हैं एक ही काम को करने के। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ module dot export, module dot exports, module dot exports is equals to module dot exports dot function का नाम, तो मैंने यहाँ पे लिखा get all, get all meetups, या फिर गेट ऑल मीटअप्स, या फिर आप इसको कह सकते हो मीटअप पेज, कुछ भी। तो मैं सिंपली उसको कहता हूँ गेट ऑल मीटअप्स, या फिर मैं इसको कह देता हूँ मीटअप पेज, ठीक है। All meetup, all meetup page, ये ऑल मीटअप पेज के लिए एक एरो फंक्शन क्रिएट करेंगे एंड कुछ इस तरह से। सो यहाँ पे मिलेगा एक रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट, एक रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट, एंड then यहाँ से कुछ रिस्पॉन्स मुझे रिटर्न करना है। तो सिंपली मैं भी कह देता हूँ response dot JSON, and then यहाँ पे मैं कह देता हूँ रिक्वेस्ट डॉट जेसन, जिसमें से मैं request dot dot U R L को रिटर्न कर रहा हूँ, ठीक है, जस्ट इतना। नाउ इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी क्रिएट किया मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स। दूसरा है क्रिएट करने के लिए मीटअप, तो एक मैं फॉर्म बनाऊंगा एच टी एम एल पेज में, जिस फॉर्म को हम सर्व करेंगे। तो उसको मैं कह देता हूँ मीटअप फॉर्म, जो कि मीटअप को क्रिएट करने के लिए होगा। तो यहाँ पे कहा मीटअप फॉर्म, तो मीटअप फॉर्म सर्व करेगा, जहाँ पे अगेन मैंने कुछ नहीं किया, सिंपली फॉर्म सर्व करेंगे। एक और हो जाएगा क्रिएट मीटअप के लिए, जब मीटअप फॉर्म आप सबमिट करोगे तब ये क्रिएट मीटअप कॉल होगा। तो मैंने यहाँ पे कहा क्रिएट, क्रिएट मीटअप, तो ये हो जाएगा क्रिएट मीटअप के लिए। इसके बाद कोई मीटअप डिलीट करना है तो उसके लिए आएगा, तो मैंने यहाँ पे लिखा delete meetup, delete meetup. Okay, now ये मैंने एक्सपोर्ट भी किए हुए हैं, तो मुझे लास्ट में मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट लेने की जरूरत नहीं है। तो मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट एक ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर मैं डिलीट मीटअप नाम का एक की इंसर्ट करके उसके अंदर फंक्शन असाइन कर दिया। तो मैं इसको इंपोर्ट करूंगा राउटर के अंदर। चलते हैं अब राउटर के अंदर एक और फाइल क्रिएट कर लेते हैं, अगेन मीटअप डॉट जे एस। इस मीटअप डॉट जे एस के अंदर हम राउटर क्रिएट करेंगे। सो हमने लिखा कॉन्स्ट, राउटर चाहिए मुझे कहाँ से मिलेगा, express के अंदर से। सो हमने लिखा express is equals to require express, const meetup router is equals to express dot router. Router create हो गया। नाउ हम यहाँ पे कहेंगे मीटअप राउटर डॉट गेट। तो जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा स्लैश मीटअप पे, तो अब हम, हमारा जो राउटर होगा उसका बेस यूआरएल हम क्या क्रिएट करने वाले हैं, हम उसका बेस यूआरएल रखेंगे meetups, meetups, okay, slash meetups. तो कोई भी रिक्वेस्ट आएगा मीटअप्स स्लैश पे गेट रिक्वेस्ट, गेट रिक्वेस्ट, तो इसका मतलब ये है कि हमें सारे मीटअप्स सर्व करने हैं। जब सारे मीटअप सर्व करने हैं तो हमारे पास मीटअप पेज हमने क्रिएट किया है, तो हम इसको क्या देते हैं meetup page, all meetup page. तो ये पेज यहाँ पे इंपोर्ट हो गया कंट्रोलर से, परफेक्ट।
ना ऐसी मल्टीपल क्रिएट कर लेता हूँ मैं, तो एक गेट रिक्वेस्ट आएगा मीटअप्स स्लैश क्रिएट पे, मीटअप्स स्लैश क्रिएट पे, क्रिएट मतलब कि आपको फॉर्म मिलेगा, या फिर मैं इसको कह देता हूँ फॉर्म। तो कोई भी रिक्वेस्ट आएगा स्लैश फॉर्म पे तो उस केस में मुझे क्या करना है, या फिर मैं इसको सिंपली कह देता हूँ मीटअप्स स्लैश क्रिएट। तो मीटअप स्लैश क्रिएट पे जब कोई गेट रिक्वेस्ट आएगा तो उस केस में मुझे क्या करना है, मीटअप फॉर्म देना है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा मीटअप फॉर्म। ओके, नाउ कोई पोस्ट रिक्वेस्ट जब आएगा, मतलब आप क्रिएट कर रहे हो, राइट, जब पोस्ट रिक्वेस्ट आ रहा मतलब कि आप कुछ डेटा सेंड कर रहे हो, कोई जब फॉर्म सबमिट करेगा तो उस केस में पोस्ट रिक्वेस्ट आएगा क्रिएट यूआरएल पे, सेम यूआरएल पे पोस्ट रिक्वेस्ट आएगा। तो उस केस में मुझे क्या करना है, क्रिएट करना है मीटअप। तो मैं कहूँगा क्रिएट मीटअप। अब अगर डिलीट रिक्वेस्ट आएगा तो मैंने यहाँ पे लिखा डिलीट, और ये कौन से मीटअप स्लैश पे आएगा डिलीट रिक्वेस्ट, लेकिन यहाँ पे कौन सा डिलीट करना है उसका आईडी भी सेंड करोगे आप। तो यहाँ पे आएगा आईडी, तो आप इस केस में क्या करोगे, डिलीट करोगे सारे मीटअप्स। ये हो गया। नाउ मीटअप को एक्सपोर्ट करना है तो सिंपली हम यहाँ पे लिखेंगे module dot exports is equals to एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देते हैं ताकि हम डिस्ट्रक्ट करेंगे। तो ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाला, कि मैं डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट ना करूँ, एक, एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में एक्सपोर्ट करूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा मीटअप राउटर। अब मीटअप राउटर आ गया, इसको मैं रजिस्टर करना अपने ऐप के साथ, तो इंडेक्स डॉट जे एस में जाएंगे एंड then यहाँ पे इस ऐप के साथ रजिस्टर करेंगे। So app dot app dot use, तो इस मीटअप राउटर को यूज़ कब करना है, जब कोई रिक्वेस्ट आएगा स्लैश मीटअप पे, जब भी कोई रिक्वेस्ट आएगा स्लैश मीटअप पे तो ये मीटअप राउटर यहाँ पे उसको हैंडल करेगा, मीटअप राउटर उसको हैंडल करेगा, राइट। तो अब मैंने ऐप को मैंने कहा ऐप स्टार्ट हो गया, ऐप डॉट यूज, जब भी कोई रिक्वेस्ट आए स्लैश मीटअप पे मीटअप राउटर यूज़ होगा। लेकिन स्लैश मीटअप के बाद अगर सिंपली स्लैश है तो ऑल पेज क्रिएट पेज, अगर मीटअप स्लैश क्रिएट है तो मीटअप स्लैश क्रिएट है अगेन, और पोस्ट रिक्वेस्ट है तो यहाँ पे क्रिएट वाला मीटअप आएगा, देन डिलीट। ओके, नाउ चलते हैं इसको टेस्ट कर लेते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट चेक कर लेते हैं, कोई एरर, कोई एरर नहीं। वापस चलते हैं पेज को local host colon three thousand slash meetups पे गए तो आया यहाँ पे can not get meetups. Okay, registration के टाइम पे हमने कुछ गलत किया क्या? ये रहा मीटअप, इसको मैं कहूँगा मीटअप्स। पेज को रिलोड किया, ओके, तो यहाँ पे क्या आया स्लैश, मतलब कि मैंने जस्ट यूआरएल प्रिंट किया इसलिए। अगर मैं इस पर एक और यूआरएल बनाना जहाँ पे मैं एक सिंगल आईडी पास करूँगा तो उस पर्टिकुलर आईडी वाला सिंगल मीटअप मुझे मिलेगा। वो मैंने क्रिएट नहीं किया तो वो भी क्रिएट कर लेते हैं। ये रहा हमारा राउटर। जब कोई गेट रिक्वेस्ट आएगा स्लैश आईडी पे, स्लैश आईडी, कोई मीटअप का आईडी रहेगा, मतलब कि कोलन आईडी मतलब डायनेमिक वैल्यू है। तो इस केस में मुझे क्या करना है, सिंगल मीटअप पेज देना है। तो मैं इसको कह सकता हूँ मीटअप डिटेल पेज, मीटअप की सारी डिटेल आएगी, मीटअप डिटेल पेज।
right. Meetup detail page हमने क्रिएट नहीं किया है, इसको क्रिएट करेंगे। पहले इसको इंपोर्ट कर लेते हैं एंड then चल के इसको क्रिएट कर लेते हैं। तो इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया, इसको मैं कह देता हूँ meetup detail page and then ये। ओके, नाउ सेव किया, वापस आते हैं पेज में, पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे आएगा मीटअप डिटेल पेज, तो ये आ गया करंट यूआरएल, राइट। नाउ हमको एपीआई क्रिएट नहीं करनी, हमको एचटीएमएल पेजेस देने हैं। तो एचटीएमएल पेजेस सर्व करेंगे। तो चलते हैं एचटीएमएल पेजेस क्रिएट कर लेते हैं ऑल मीटअप के लिए, मीटअप डिटेल्स के लिए और जितने भी हमने क्रिएट किए सब के लिए। तो अभी हमने पेजेस सर्व करने के लिए स्विग का यूज़ नहीं किया, तो अब चलते हैं स्विग Install कर लेते हैं। तो एप्लीकेशन सर्व हो रहा है, इसको मैं टर्मिनेट कर देता हूँ। टर्मिनेट किया, क्लियर किया, C L S and then N P M install Swig, N P M install Swig. Now Swig यहाँ पे Install हो चुका है, एप्लीकेशन को रन कर लेते हैं। सो, यहाँ पे मैं कहूँगा N P M run dev. Okay, development mode पे रन किया, जहाँ पे हमने node मॉन की हेल्प से इसको रन किया। नाउ स्विग Install हो गया है। स्विग का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कर लेते हैं। तो स्विग का कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए आएंगे वापस इंडेक्स डॉट जे एस में, जहाँ पे स्विग का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, इंपोर्ट करेंगे स्विग। तो मैंने कहा कॉन्स्ट इंपोर्ट करना है, मॉड्यूल को लोड करेंगे। तो यहाँ मैं कहूँगा const swig is equal to, हमने यहाँ पे लिखा रिक्वायर, कॉन्स्ट रिक्वायर स्विग को लोड करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्विग, ये आ गया स्विग। स्विग का कुछ डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन ऐड कर देते हैं पहले। तो हमने लिखा यहाँ पे swig dot set defaults. Set defaults में मैं चाहता हूँ कि मैं अभी कैशिंग नहीं करना चाहता, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं cache is equals to false. तो ये जो caching is equals to false है, ये सिर्फ डेवलप, डेवलपमेंट मोड के लिए रहेगा, नॉट फॉर प्रोडक्शन। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं not for production, okay, only use in development mode, ठीक है। कैशिंग से क्या होता है, एक बार अगर पेज आया दोबारा फिर से वही पेज आएगा तो वो बार बार री रेंडर नहीं होगा, उसको स्विग कैश कर लेगा और देन उसी को वापस से सेंड कर देगा। उसमें आपका टाइम जो है सर्वर का वो सेव होता है। तो उसको सिर्फ प्रोडक्शन मोड पे यूज़ नहीं करना है, सिर्फ उसको डेवलपमेंट मोड पे ही यूज़ करना है, ठीक है। तो ये आ गया कैशिंग के लिए। नाउ हमें अपने एप्लीकेशन को बताना है इस ऐप को कि हम स्विग यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम बताएंगे app dot engine, app dot set views. तो व्यूज़ के लिए मैं व्यू सेट नहीं कर रहा हूँ, डिफ़ॉल्ट मैं व्यूज़ के अंदर ही रखूँगा सारे एच टी एम एल पेजेस, तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि मैं मेरा फोल्डर कौन सा एच टी एम एल पेजेस वाला। तो सिंपली मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ उसको इंजन। तो इंजन कौन सा हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम बताएंगे एच टी एम एल के लिए हम यूज़ करेंगे स्विग का एक फंक्शन है जो कि रेंडर फाइल, इसका हम यूज़ करेंगे। तो हमने बता दिया स्विग एप्लीकेशन को कि हम स्विग यूज़ कर रहे हैं जिसका रेंडर फाइल फंक्शन कॉल करना है। जब भी मैं रिस्पॉन्स डॉट रेंडर बोलूँ तो स्विग का रेंडर फाइल कॉल होना चाहिए, ये करेगा इंटरनली अपना express. नाउ यहाँ पे हम बताएंगे app dot, app dot set, यहाँ पे हमें इंजन सेट करना है, राइट। तो यहाँ पे हम बताएंगे इंजन एंड देन यहाँ पे मैं बता देता हूँ, मैंने लिखा H T M L, engine नहीं, यहाँ पे होगा व्यू इंजन। ये कुछ प्रॉपर्टी हैं जो कि बाय डिफ़ॉल्ट होती हैं, तो हमें इसको डॉक्यूमेंटेशन से फॉलो करना है, ठीक है। तो एक बार मैं इसको कंफर्म कर लेता हूँ। express पे जाएंगे, आ, express पे नहीं, स्विग टेम्पलेटिंग का जो डॉक्यूमेंटेशन है उस पर जाएंगे। तो हमने लिखा स्विग एंड ये आ गया उसका डॉक्यूमेंटेशन, इसको मैंने लास्ट लेक्चर्स में भी बताया हुआ था। express js का सेटअप ये रहा, इसमें हम सेट करते हैं view engine is equal to H T M L and then views. तो व्यूज़ के लिए मैं डिफ़ॉल्ट फोल्डर व्यूज़ ही यूज़ करने वाला हूँ, इसलिए मैं इसका यूज़ नहीं कर रहा हूँ। परफेक्ट। नाउ ये हो गया हमारा कॉन्फ़िगरेशन। नाउ सारे एच टी एम एल पेजेस रखने के लिए एक फोल्डर और क्रिएट करना है मुझे। सो, एक और फोल्डर क्रिएट करेंगे तो अब हमारा जो फोल्डर है वो व्यूज़ होगा। तो एस आर सी के अंदर नहीं होगा ये, एस आर सी के बाहर होगा। अगर आप व्यूज़ को भी एस आर सी के अंदर रखना चाहते हो तो आपको सेट करना पड़ेगा कि आपका व्यूज़ कहाँ है, S R C slash S R C slash करके। आम, क्योंकि मेरा जो index dot J S file है ये भी एस आर सी के अंदर ही है, तो जो व्यूज़ फोल्डर है वो भी एस आर सी के अंदर ही होना चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है। लेट्स ट्राई क्या करते हैं, करके देख लेते हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, तो यहाँ पे हम करेंगे views folder create and views के अंदर रखते हैं index dot H T M L, index dot H T M L जो कि हमारे होम पेज के लिए है। अगर index dot J S file S R C के बाहर होता तो मुझे व्यूज़ बाहर क्रिएट करना पड़ता। तो लेट्स ट्राई क्या होता है। तो सबसे पहले तो मैं एक H T M L five basic template and then यहाँ पे लिख देता हूँ होम पेज, राइट। इसको ट्राई करते हैं क्या होता है, सर्व होता है फिर नहीं। तो यहाँ पे कोई होम पेज के लिए यू आर एल नहीं है तो मैं कह देता हूँ app dot app dot get get request जब भी आएगा कहाँ पे, स्लैश पे, मतलब कि होम पेज पे। तो मुझे क्या करना है, तो मुझे यहाँ पे मिलेगा एक रिक्वेस्ट पैरामीटर, दूसरा मिलेगा रिस्पॉन्स पैरामीटर। नाउ इस रिस्पॉन्स की हेल्प से मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट रेंडर, क्या रेंडर करना है, इंडेक्स फाइल, तो डायरेक्टली मैं लिखूंगा index, index dot H T M L इससे रेंडर हो जाएगा। नाउ सेव करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो वापस आएंगे पेज पे, local host colon three thousand, enter press किया, यहाँ पे आना चाहिए H T M L page, but problem क्या आया, आ, यहाँ पे आया हुआ है कि यूट्यूब JavaScript tutorial एप्लीकेशन के अंदर व्यूज़ फोल्डर नहीं है। यही मुझे पहले भी लगा था कि ऐसा ही होने वाला है। ओके, क्योंकि मैंने एक एस आर सी फोल्डर यहाँ पे एक्स्ट्रा बनाया हुआ है, तो उस हिसाब से जो मेरा व्यूज़ फोल्डर है वो एस आर सी के अंदर है, है ना। तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि व्यूज़ फोल्डर को हम बाहर रख दें, या फिर अगर आपको एस आर सी के अंदर ही व्यूज़ रखना है तो फिर आपको बताना पड़ेगा कि आपका व्यूज़ फोल्डर कहाँ पे है। तो एक काम कर लेते हैं, एस आर सी के अंदर ही रहने देते हैं व्यूज़ को, लेकिन हम यहाँ पे जो अपना व्यू फोल्डर है वो हम एप्लीकेशन को बता देते हैं कि भाई एप्लीकेशन मेरा जो व्यूज़ है वो कहाँ रखे हैं। तो मैं इसको बोल देता हूँ मेरे जो सारे व्यूज़ हैं वो एस आर सी के अंदर, एस आर सी के अंदर नहीं, पूरा हमें डायरेक्टरी नेम बताना पड़ेगा। तो underscore underscore directory name plus directory name, मतलब कि डायरेक्टरी नेम क्या होगा आपका, थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिकल है ये, तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या होने वाला है यहाँ पे। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैं लिखता हूँ underscore underscore directory name, तो अभी आपको देखना डायरेक्टरी नेम क्या होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे डायरेक्टरी नेम यह रहा, ये आया एस आर सी तक का, ठीक है। तो एस आर सी तक का मुझे पाथ मिल गया है। तो अब मुझे जस्ट, जस्ट मुझे बताना है स्लैश व्यूज़, तो मैंने यहाँ पे लिखा plus slash views, now save किया, तो ये आ गया मेरा फोल्डर का नाम, जहाँ पे S R C slash views है, ये सही है, ठीक है। यहाँ पे स्लैश अलग अलग है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, वो हैंडल कर लेगा ऑटोमेटिक। सही है, मेरा डायरेक्टरी नेम बिल्कुल प्रॉपर प्रिंट हो रहा है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे अपना ये डायरेक्टरी नेम। तो अब मैंने बता दिया कि मेरे सारे व्यूज़ कहाँ पे रखे हैं, डायरेक्टरी नेम स्लैश व्यूज़ में। नाउ सेव करते हैं इसको एंड देन वापस चलते हैं, पेज को रीलोड करेंगे तो यहाँ पे आएगा index dot H T M L. तो ये आ गया हमारा होम पेज। तो वैसे ही हम अलग-अलग पेजेस क्रिएट कर लेते हैं अब सबके लिए। तो ये तो था हमारा होम पेज के लिए, राइट। नाउ अलग-अलग पेजेस क्रिएट कर लेते हैं। तो व्यूज़ के अंदर मैं कुछ फोल्डर्स और क्रिएट करना चाहता हूँ। तो मैं व्यूज़ के अंदर एक और फोल्डर मैं क्रिएट करूँगा मीटअप, मीटअप्स के लिए। तो मैं मीटअप, जस्ट मैं कहता हूँ मीटअप, तो मीटअप फोल्डर के अंदर मैं मीटअप रिलेटेड सारे पेजेस रखने वाला हूँ। तो एक इंडेक्स, एक पेज बना लेते हैं। मैंने कहा meetup, meetup hyphen list dot H T M L, okay, meetup hyphen list dot H T M L. यहाँ पे मैं एक एच वन ऐड कर देता हूँ, जहाँ पे मैं कह देता हूँ मीटअप लिस्ट एंड देन इसका कॉपी क्रिएट कर लेते हैं। इस कॉपी को मैं रीनेम कर देता हूँ। मैंने कहा meetup hyphen form dot H T M L, जिसके अंदर एक फॉर्म रहेगा। नाउ यहाँ पे मैं कह देता हूँ मीटअप फॉर्म, ओके। बस ये दो ही पेजेस की हमें ज़रूरत है, meetup list and meetup form. Now इस फॉर्म और मीटअप को हमें दिखाना तो कंट्रोलर में चलेंगे, और जब ऑल मीटअप पेज आएगा तो यहाँ से मुझे कौन सा पेज सर्व करना है, मीटअप लिस्ट पेज। तो यहाँ पे मैं रिस्पॉन्स डॉट जेसन को रिमूव करूँगा। मैंने यहाँ पे लिखा रिस्पॉन्स डॉट रेंडर। इस रेंडर को हमें बताना है कि हमारा पेज कहाँ है। तो हमारा पेज है मीटअप फोल्डर के अंदर एक हमने बनाया हुआ है मीटअप हाइफन लिस्ट। तो उसको बताने की ज़रूरत नहीं कि आपका एच टी एम एल पेज है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो एच टी एम एल पेज ही है। तो हमने बताया कहाँ रेंडर करना, मीटअप के अंदर मीटअप लिस्ट नाम का एक एच टी एम एल पेज है, वो सर्व करना है। नाउ कॉपी कर लेते हैं इसको। जब आप मीटअप डिटेल पेज में जाओगे तो एक और मीटअप डिटेल पेज हम बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा मीटअप अंडरस्कोर डिटेल, ओके, अभी बनाएंगे, अभी मैं बनाया नहीं। इसको पेस्ट करेंगे। मीटअप फॉर्म में हमको चाहिए meetup hyphen form. Create meetup में हमको अगेन सेम फॉर्म ही देना है। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ मीटअप हाइफन फॉर्म। एंड जब आप कोई मीटअप डिलीट करोगे तो मीटअप डिलीट करने के बाद आप कहाँ जाओगे, आप वापस से मीटअप लिस्ट में ही जाना चाहते हो, तो हम जाएंगे meetup list. Meetup detail form नहीं है मेरे पास, अब मीटअप डिटेल पेज नहीं है, कॉपी कर लेते हैं इसको। ये आ गया meetup detail, meetup hyphen detail dot H T M L, और इसको मैं नाम रीनेम करके कह देता हूँ मीटअप डिटेल पेज। इस तरह से हमने बहुत सारे पेजेस क्रिएट कर लिए, सबको सर्व कर दिया। ना वापस चलते हैं ब्राउज़र पे, चेक कर लेते हैं। तो अगर मैं जाऊंगा स्लैश मीटअप्स पे तो मीटअप का लिस्ट आएगा। अगर मैं जाता हूँ मीटअप्स मीटअप स्लैश क्रिएट पे तो मेरे पास आना चाहिए फॉर्म। मीटअप डिटेल पेज आ गया इसमें, तो मीटअप डिटेल पेज, अच्छा ये एक आईडी की तरह ट्रीट हो रहा है इसलिए यहाँ पे ये आया। अगर मैं इसको 12 कर देता हूँ तो भी वही पेज आ रहा है, लेकिन अगर मैं इसको क्रिएट करता हूँ, क्रिएट करता हूँ तो भी डिटेल पेज आ रहा है। तो ये थोड़ा सा कन्फ्लिक्ट हो रहा है, ऐसा इसलिए हो रहा है, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं समझना आपको, ये आपको याद रखना पड़ेगा क्यों ये इसका जो ये जो सीक्वेंस है मैटर करता है। जब आपने स्लैश आईडी के लिए कोई रिक्वेस्ट सेंड किया, ओके, आ, ये डिलीट के लिए, ये गेट के लिए, तो जब आपने एक रिक्वेस्ट सेंड किया स्लैश क्रिएट पे तो वो जो क्रिएट है वो एक आईडी ट्रीट हो गया, इसलिए ये वाला राउटर चल गया। तो ये जो डायनेमिक राउटर होते हैं इसको आप लास्ट में लगाओगे, ठीक है, ये मैं कर देता हूँ उसको लास्ट में। तो इससे क्या होगा, अगर आपने स्लैश क्रिएट किया तो ये क्रिएट वाला जाएगा, लेकिन क्रिएट के अलावा कुछ और है तो फिर वो आईडी वाला चलेगा। इस तरह से ये काम करता है। नाउ पेज को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे आएगा मीटअप क्रिएट के लिए पेज आएगा, तो मीटअप फॉर्म आ गया, लेकिन क्रिएट के अलावा कुछ और कोई मीटअप आईडी है तो मीटअप डिटेल पेज आएगा। परफेक्ट। एक चीज़ और मैं चाहता हूँ कि जब मैं होम पेज पे विजिट करूँ तो होम पेज नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए मीटअप डिटेल पेज, राइट। तो हम उसको रीडायरेक्ट कर सकते हैं। जब भी आप होम पेज विजिट करो मैं मीटअप पेज की तरफ आपको भेज दूंगा। ये क्या कैसे कर सकता हूँ, तो सिंपली चलते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में, एंड then जब भी मैं स्लैश होम पेज पे विजिट करूँ तो होम पेज नहीं चाहिए मुझे, मुझे चाहिए मीटअप्स पेज। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कहूँगा रिस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट, हम इसको रीडायरेक्ट कर देंगे कहाँ पे, तो उसको हमें देना होता है कि यू आर एल। तो हमें जाना है स्लैश मीटअप्स पे, स्लैश मीटअप्स पे, स्लैश मीटअप्स। तो ये जब भी मैं होम पेज पे जाऊंगा ये स्लैश मीटअप्स की जगह पे रीडायरेक्ट हो जाएगा। नाउ पेज को रिलोड करते हैं होम पेज को, तो आप देखोगे ये मीटअप पेज पे आ गया। जब भी मैं होम पेज पे जाऊंगा ये मीटअप पेज पे आ जाएगा। तो अभी हमने कर दिया पेज का कॉन्फ़िगरेशन। नाउ एक नेव बार क्रिएट करेंगे जो कि सारे पेज में कॉमन है। तो नेव बार क्रिएट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक लेआउट फाइल क्रिएट करेंगे जहाँ पे हम यूज़ करेंगे स्विग के एक फीचर का जिसको हम कहते हैं extend, extending H T M else. Okay, तो यहाँ पे हमने सारे पेजेस शो कर दिए। अब करते हैं मेन फंडामेंटल पे बात कि हमको कैसे चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना है, तो कैसे चीज़ें यहाँ पे काम करेंगी, फॉर्म कैसे क्रिएट करना है, देन कैसे लिस्ट दिखाना है। तो अभी तक हमने बहुत बेसिक बेसिक देखा कि कैसे हम स्विग का यूज़ करके पेजेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। नाउ एक्चुअल एप्लीकेशन पे कैसे इसको यूज़ करना है वो देखते हैं। तो मीटअप लिस्ट पेज तो हम बाद में दिखाएंगे क्योंकि हमारे पास अभी मीटअप नहीं है, तो मीटअप पहले क्रिएट करेंगे फिर दिखाएंगे। तो वैसे मैं पुराना वाला जो डेटाबेस है वही यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपने डायरेक्टली इस सेक्शन में जंप किए हैं आप तो आपके पास डेटा नहीं होगा तो आप प्रॉपर समझ नहीं पाओगे। तो इसलिए मैं पहले मीटअप क्रिएट करने पे काम करूँगा। तो चलते हैं मीटअप स्लैश करके यहाँ पे क्रिएट जो यूआरएल है उस पर चलते हैं। तो यहाँ पे आया मीटअप फॉर्म। तो इस यूआरएल पे अगर मैं गेट रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ तो यहाँ पे मीटअप फॉर्म मेरे पास आता है, जैसा कि हमने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। जो मीटअप फॉर्म है मेरा, ये रहा व्यूज़, व्यूज़ के अंदर हमारे पास है मीटअप फोल्डर, इस मीटअप फोल्डर के अंदर है मीटअप फॉर्म। तो ये रहा मीटअप फॉर्म, इस फॉर्म को हमें डिज़ाइन करना है। तो यहाँ पे जो नैव बार होगा वो हर एक पेज में सेम होगा। तो पहले एक काम करते हैं, नैव बार क्रिएट कर लेते हैं। ओके, तो नैव बार क्रिएट करेंगे जहाँ पे बटन्स होंगे, ठीक है। तो नैव बार क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे जो व्यूज़ हैं, व्यूज़ के अंदर मैं एक फोल्डर और क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं कह देता हूँ लेआउट। लेआउट फोल्डर मैंने क्रिएट किया। इस लेआउट फोल्डर के अंदर मैं एक एच टी एम एल रखूँगा, layout dot H T M L या फिर header dot H T M L या फिर base dot H T M L, जो भी आप कहना चाहते हो। मैं इसको कह देता हूँ base dot H T M L. और इस base dot H T M L में जो बेसिक एच टी एम एल है, इस जो रिपीटेड कंटेंट है ये, वो हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो इसका जो टाइटल है वो अभी कुछ भी नहीं है, तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। इसको भी हम डायनेमिक रखेंगे जैसे कि हमने लास्ट सेक्शन में सीखा हुआ है। नाउ बॉडी के अंदर मैं एक डिव क्रिएट कर लेता हूँ जो कि हमारा मेन डिव होने वाला है। एंड देन इस डिव के अंदर होगा एक हेडर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेडर, और एक और मैं यहाँ पे डिव ऐड कर देता हूँ, या गया डिव, डिव के अंदर होगा हमारे पास हेडर। तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ नेव बार, सो नेव, और नेव के अंदर मैं लिख देता हूँ ये है हमारा हेडर, राइट। नाउ ये हो गया हेडर। यहाँ पे आएगा हमारा मेन कंटेंट, तो यहाँ पे आ जाएगा मेन कंटेंट हमारे एप्लीकेशन का। तो एक डिव इसके लिए बना लेते हैं जिसमें मैं एक क्लास अप्लाई कर देता हूँ, class is equal to main, तो हमारा मेन डिव हो जाएगा, राइट। नाउ इसके बाद लास्ट में होगा हमारे पास फूटर, तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ फूटर। ऐसे फूटर में तो कुछ हमको रखना नहीं है, जस्ट मैंने उसको छोड़ दिया ऐसे ही। ना एक ब्लॉक क्रिएट कर लेते हैं जिसके अंदर हमारे पास सारा कंटेंट आएगा। तो यहाँ पे मैं एक ब्लॉक क्रिएट कर लेता हूँ जो कि स्विग का एक फीचर है। तो यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे ब्लॉक मेन, या फिर आप कह सकते हो ब्लैक ब्लॉक कंटेंट, जो भी है। तो ब्लॉक मेन, इसको हम एंड करेंगे, तो यहाँ पे एंड ब्लॉक, जो भी कंटेंट आएगा वो इसके अंदर आएगा। तो यहाँ पे नेव बार, ठीक है, इसको अब छोड़ देते हैं। नाउ चलते हैं मीटअप फॉर्म में। अब यहाँ पे मुझे वो base dot H T M L use करना जो कि हमारा लेआउट फाइल है। तो एक्सटेंड का यूज़ करेंगे, तो सेम यहाँ पे percentage percent sign and then open close curly bracket. Now हम यहाँ पे कहेंगे एक्सटेंड्स, और एक्सटेंड्स में आपके बाद देना है आपको फाइल का नाम, फाइल का पाथ। तो जो base dot H T M L वो लेआउट के अंदर रखा हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे लिखूंगा layout slash base, layout slash base. Okay, now वापस चलते हैं पेज में, मीटअप फॉर्म को रिलोड करेंगे। No such file in directory, okay, base dot H T M L होगा यहाँ पे, base dot H T M L. Now page को रिलोड किया, um, क्या प्रॉब्लम है, व्यूज़ के अंदर मीटअप के अंदर layout dot base dot H T M L नहीं मिला। ओके, क्योंकि मैं अभी कहाँ पे हूँ, मीटअप फॉर्म के अंदर हूँ और मैं डायरेक्टली लेआउट की बात कर रहा हूँ। तो मीटअप फॉर्म से मुझे एक फोल्डर अप जाना है, देन लेआउट। यहाँ पे मैं कहूँगा dot dot slash layout and then base dot H T M L. तो ये आ गया हेडर हमारा। ओके, मैं एक ट्राई और करना चाहता हूँ यहाँ पे, छोटा सा एक ट्राई। मैंने जस्ट यहाँ पे स्लैश लिखा अगर तो क्या होता है, तो यहाँ पे ये कहाँ पे सर्च कर रहा है, लेआउट के अंदर। ओके, तो यहाँ पे डॉट स्लैश लगाना ज़रूरी है, डॉट डॉट स्लैश मतलब कि एक फोल्डर अप एंड देन अगर मैं मीटअप के अंदर हूँ तो एक फोल्डर अप मतलब कि मैं आ गया व्यूज़ के अंदर, और फिर मैंने कहा व्यूज़ के अंदर है स्लैश लेआउट, तो layout and then base dot H T M L. तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे हमारा जो फाइल है वो सर्च होगा। यहाँ पे क्या मुझे मिला, हेडर।
क्या दिक्कत है, फाइल को मैंने सेव नहीं किया। नाउ ये आ गया यहाँ पे हेडर। नाउ इस हेडर में हमें मेन कंटेंट ऐड करना है जो कि है नेव। यहाँ पे आ, यहाँ पे आएगा मेन कंटेंट इस मेन डिव के अंदर। तो हम इस मीटअप फॉर्म को जो भी कंटेंट रखेंगे वो हम रखेंगे मेन कंटेंट के अंदर, ब्लॉक के अंदर। यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे ब्लॉक एंड देन उसका नाम है मेन, तो ब्लॉक मेन एंड देन इसको एंड करेंगे। सो यहाँ पे मैंने कहा एंड ब्लॉक, राइट। नाउ इसके अंदर हम यहाँ पे रखेंगे अपना कंटेंट इस तरह से ये, ठीक है। नाउ पेज को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे आया हेडर और यहाँ पे आया मीटअप फॉर्म। नाउ उस हेडर को थोड़ा डिज़ाइन कर लेते हैं, तो बूटस्ट्रैप यूज़ कर सकता हूँ मैं, लेकिन अभी हम उसको बहुत बेसिक बेसिक रखेंगे, तो ज़्यादा कुछ नहीं, मैं हेडर में डिज़ाइन कर लेता हूँ। मैंने एक नेव क्रिएट किया हुआ है, नेव के अंदर मैं एक यू एल क्रिएट कर लेता हूँ और इस यू एल के अंदर मैंने एक एल आई क्रिएट किया। इसके अंदर मैं लिंक ऐड कर देता हूँ एंकर टैग। आ, इसको मैं कर देता हूँ स्लैश, यहाँ पे जाएगा होम पहला लिंक, दूसरा लिंक आ जाएगा क्रिएट करने के लिए, सो मैं इसको कह देता हूँ क्रिएट, क्रिएट करने के लिए मीटअप एंड देन उसके बाद मैंने कहा लिस्ट, तो ये हो जाएगा लिस्ट करने के लिए मीटअप। यहाँ पे तीन लिंक क्रिएट हो गए। ना होम में रहेगा स्लैश, क्रिएट में रहेगा स्लैश मीटअप, मीटअप्स स्लैश क्रिएट, हमारा ये यूआरएल हो जाएगा, और लिस्ट के लिए हो जाएगा स्लैश मीटअप्स, सही है। नाउ पेज को रिलोड किया, होम पे आना है तो होम पे क्लिक किया, ये आ गया मीटअप लिस्ट। बैक गए, क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो क्रिएट फॉर्म एंड लिस्ट पे क्लिक किया तो ये आ गया ये पेज। परफेक्ट। लिस्ट को हम रख देते हैं इन लाइन, तो ये जो यू एल है नेव के अंदर, इसके लिए हमको सी एस एस ऐड कर लेते हैं। ओके, तो सी एस एस ऐड करना, हाँ ये हमने अभी नहीं सीखा कि कैसे हम पब्लिक फाइल्स को सर्व करते हैं। तो एक काम करते हैं कि हम यहाँ पे जो हमारा एस आर सी फोल्डर है, इस एस आर सी फोल्डर के अंदर आ, एक काम करते हैं, अभी मैं सी एस एस वगैरह ऐड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं डायरेक्टली नेव के अंदर यहीं पे स्टाइल ऐड कर देता हूँ। सो हम यहाँ पे लिख देते हैं स्टाइल एंड देन नेव के लिए मुझे स्टाइलिंग करनी है, तो मैंने लिखा नेव स्पेस, हमारे नेव के अंदर जो भी एल आई है, तो एक काम करते हैं नेव के अंदर जो जितने भी एल आई हैं या फिर जितने भी आ, हाँ यू एल, नेव के अंदर जो यू एल है उसके लिए मुझे यहाँ पे सी एस एस अप्लाई करना है। इसमें मैं चाहता हूँ कि जो डिस्प्ले है वो इन लाइन होना चाहिए। ओके, पेज को रिलोड किया तो ये कुछ इस तरह से, एक्चुअली मुझे यू एल में नहीं, मुझे एल आई में अप्लाई करना। तो नेव के अंदर एल आई, यू एल और यू एल के अंदर एल आई, और उस पर मैंने कहा इन लाइन, तो ये इन लाइन आ चुकी हैं, राइट। इसमें हम कुछ पैडिंग ऐड कर दें, तो यहाँ पे मैंने कहा padding right is equal to ten pixels का पैडिंग ऐड किया, तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे शो हो रहा है। ओके, यहाँ पे मैं जो डेकोरेशन है टेक्स्ट डेकोरेशन उसको नन कर दूंगा, तो text decoration is equal to none, ये आ गया। इसके बाद इसके इस पे जो text decoration is equal to none and then जो अंडरलाइन इसमें text decoration is equal to none, page को रिलोड करते हैं एक बारी, आ, इसको मैं कह देता हूँ एंकर, ये आ गया। तो एंकर में जब मैं टेक्स्ट डेकोरेशन रन करता हूँ तो वो जो लाइन है वो रिमूव हो जाता है, बट इसको मैं रखूँगा एल आई को रखूँगा मैं पैडिंग लेफ्ट, ये सब इनलाइन करने के लिए। और उसके बाद मुझे क्या करना है, जो हमारा एल आई है, एल आई के अंदर जो एंकर टैग है, है ना, उसके अंदर मुझे क्या करना है, टेक्स्ट डेकोरेशन नन करना है। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे मैंने क्रिएट कर लिया। फाइनली अब हम क्रिएट पे क्लिक कर रहे हैं तो ये आ गया, लिस्ट पे क्लिक कर रहे हैं तो ये आ गया, लेकिन नैव बार हट गया। तो इस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, जो हमारा हमने जैसे मीटअप फॉर्म में ये यूज़ किया हुआ है एक्सटेंड टैग, यही सेम हमको लिस्ट में भी अप्लाई करना है और डिटेल में भी। तो सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, ये आ गया। इसके बाद है मीटअप लिस्ट एंड सेम चीज़ मुझे करना है डिटेल पेज के अंदर, तो ये आ गया डिटेल पेज, यहाँ पे पेस्ट किया, यहाँ पे जाएगा मीटअप फॉर्म। तो हर एक पेज में मैंने लेआउट जो बेस डॉट एच उसको एक्सटेंड किया हुआ है, तो ये मुझे कुछ इस तरह से शो हो रहा है। नाउ पेज को रिलोड किया तो आ गया लिस्ट, क्रिएट पे क्लिक किया तो क्रिएट, लिस्ट पे क्लिक किया तो लिस्ट, होम पे क्लिक किया तो लिस्ट। तो इस तरह से मैंने जो नेविगेशन बार है उसको यहाँ पे रीयूज़ कर लिया। नाउ चलते हैं, काम करेंगे अब फॉर्म पे। तो चलते हैं मीटअप फॉर्म में, ये रहा हमारा मीटअप फॉर्म, यहाँ पे हमें फॉर्म क्रिएट करना है। ओके, तो चलते हैं, पहले तो पेज ओपन कर लेते हैं, देन यहाँ पे देखोगे कि ये आ गया क्रिएट, तो यहाँ पे आया मीटअप फॉर्म। यहाँ पे हमें फॉर्म क्रिएट करना, तो फॉर्म क्रिएट करना है, तो ये रहा हमारा एच वन, इसको रहने देते हैं, कट किया इसको, यहाँ पे मैं एक डिव ऐड कर लेता हूँ, ये हमने डिव ऐड किया, ये आ गया मीटअप फॉर्म। ओके, एक एच आर ऐड कर देता हूँ एक लाइनिंग के लिए, सिंपली पेज रिलोड किया तो ये कुछ इस तरह से हमें शो होने वाला है। ना एक फॉर्म क्रिएट करना है, तो फॉर्म क्रिएट करेंगे तो हमने यहाँ पे लिखा फॉर्म एंड जिसका मेथड रहेगा पोस्ट, मतलब कि हमें डेटा नहीं दिखाई देगा आपकी यूआरएल में यहाँ पे, तो वो हिडन रहेगा डेटा, राइट। तो ये आ गया हमारा पोस्ट। इसका एक्शन क्या रहेगा, तो जब मैं फॉर्म को सबमिट करूँ तो मुझे कौन से यूआरएल में विजिट करना है, मुझे सेम यूआरएल में विजिट करना है। तो अगर मुझे सेम यूआरएल पे ही विजिट करना होता है, सेम यूआरएल पे फॉर्म सबमिट करना होता है, तो मैं एक्शन कुछ नहीं दूंगा, तो उसका मतलब है कि आप सेम यूआरएल, अगर आप फिर से इसको सेम टू सेम कॉपी करके पेस्ट कर दोगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ओके, तो मैं एक्शन यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे सेम यूआरएल पे ही फॉर्म को सबमिट करना है, लेकिन जो फॉर्म का जो मेथड है वो पोस्ट, मतलब कि पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड होगा। जब इस यूआरएल पे पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड होगा तो उस केस में जो एक और जो हमने राउटर बनाया है यहाँ पे, जो पोस्ट राउटर, ये वाला क्रिएट, तो ये क्रिएट मेथड कॉल होगा उस टाइम पे। लेकिन अगर ये गेट रिक्वेस्ट है तो वहाँ पे मीटअप फॉर्म शो होने वाला है। ओके, तो ये किस तरह से ये काम करेगा। ना फॉर्म क्रिएट कर लेते हैं। तो फॉर्म के अंदर हमें कौन कौन से इनपुट रखने हैं, तो एक काम करते हैं, पहले तो एक डिव क्रिएट कर लेते हैं। इस डिव में आ, बस इसको ऐसे ही रहने देते हैं, एक लेबल क्रिएट कर लेते हैं। लेबल के बाद यहाँ पे एक इनपुट क्रिएट कर लेते हैं, ये आ गया इनपुट, परफेक्ट। तो सेव करते हैं, पेज को रिलोड किया तो इस तरह से ये क्रिएट हो जाएगा। ना उसमें नेम टाइटल रहेगा, तो पहला वाला लेबल है उसको हम कह देते हैं नेम, या फिर मैं इसको कह देता हूँ टाइटल। टाइटल के लिए ये वाला इनपुट टेक्स्ट आ गया। इसके बाद मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट पेस्ट, ओके, ये आ गया। तो यहाँ पे पहला टाइटल के लिए हो गया, दूसरा हम कर लेते हैं डिस्क्रिप्शन के लिए, डिस्क्रिप्शन, तीसरा हो जाएगा हमारा लोकेशन के लिए, और चौथा आप यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक और डेट के लिए। एंड then इसका जो टाइप रहेगा इनपुट टाइप वो रहेगा डेट टाइप का। एंड डिस्क्रिप्शन जो रहेगा उसको मैं सेलेक्ट टैग में क्रिएट करूँगा, तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ सेलेक्ट इस तरह से, राइट। तो ये आ गया फॉर्म हमारा, सॉरी सेलेक्ट नहीं, यहाँ पे आएगा टेक्स्ट एरिया, ये आ गया टेक्स्ट एरिया कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे मुझे नेम सेट करना होता है, जब भी हम फॉर्म सबमिट करते हैं तो ये जो नेम है इस नेम की हेल्प से हम अपने सर्वर में वैल्यूज़ को रीड करते हैं। ओके, तो जो पहला वाला जो टाइटल है इसका, इस इनपुट का मैं नेम देना चाहता हूँ, तो मैंने इसका इसका नेम रहेगा जो टाइटल, तो जो भी आपने स्कीमा बनाया है उसके हिसाब से मैं रख रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन का जो नेम रहेगा वो रहेगा अगेन डिस्क्रिप्शन। लोकेशन का जो नेम रहेगा वो अगेन रहेगा यहाँ पे लोकेशन, और डेट का जो नेम रहेगा वो रहेगा डेट। ओके, तो एक बारी हम यहाँ पे जो मॉडल है, मॉडल के अंदर जो मीटअप है उसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पे है लोकेशन, इमेज है, इमेज जो कि एक टेक्स्ट एक स्ट्रिंग फील्ड है, डिस्क्रिप्शन है, टाइटल है, डेट है। इमेज के लिए भी हमको एक फील्ड बनाना है जो कि अगेन रहेगा इनपुट फील्ड, जहाँ पे हम यूआरएल डालेंगे अपने इमेज का। ओके, इमेज अपलोडिंग में अभी यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ, वो एक सेपरेट चैप्टर हो सकता है। यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं एक इमेज, और इमेज का जो टाइप रहेगा वो रहेगा टेक्स्ट फील्ड, टेक्स्ट। अब वापस चलते हैं, पेज को रीलोड किया तो कुछ इस तरह से दिख रहा है। डिस्क्रिप्शन में जो कॉलम्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं एंड रोज़ बहुत ज़्यादा हैं, तो कॉलम को मैं कर देता हूँ थर्टी, ठीक है, लेकिन रोज़ को मैं कर देता हूँ फाइव। ये कुछ इस तरह से यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। कुछ यहाँ पे स्पेसिंग वगैरह नहीं है, तो एक काम कर लेते हैं, ये जो डिव हमने अप्लाई किया है इस डिव में आ, हम क्या कर लेते हैं, फॉर्म के अंदर जो डिव है इसके लिए सी एस एस लिख लेते हैं। सो, यहाँ पे सी एस एस ऐड कर लेते हैं। तो सी एस एस के लिए मैं डायरेक्टली यहीं पे सी एस एस ऐड कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। यहाँ पे हम स्टाइल ऐड करेंगे, देन ये जो फॉर्म है हमारे पास, ठीक है, तो मैं चाहता हूँ कि फॉर्म के अंदर जो डिव है, राइट, वो जो डिव है उसका जो हाइट, जो विड्थ है वो मैं सेट करना चाहता हूँ। सो बेसिकली इसका जो विड्थ है वो मैं आ, इसका कोई विड्थ सेट नहीं कर रहा हूँ बेसिकली। एक काम करते हैं, जो इनपुट फील्ड और लेबल है उसकी बात करते हैं डायरेक्टली। तो एक काम करते हैं, जो लेबल है हमारे पास, जो लेबल है, लेबल को मैं पहले तो डिस्प्ले इसका कर लेता हूँ ब्लॉक। ब्लॉक से क्या होगा, ये एक के बाजू में एक नहीं देखेंगे, एक ऊपर देखेगा वो इस तरह से। नाउ अब इस लेबल का जो हाइट एंड विड्थ इसकी सेट करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं डायरेक्टली बात करता हूँ इनपुट पे, जेन जो टेक्स्ट एरिया है उस पर, टेक्स्ट एरिया, राइट, इनके जो विड्थ है वो मैं सेट कर लेता हूँ। तो इसका जो विड्थ है वो मैं रख देता हूँ सिक्सटी परसेंटेज, या फिर मैं इसको कह देता हूँ हाँ सिक्सटी परसेंट इसकी हम यहाँ पे सेट कर देते हैं, लेकिन ये आ गया सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो हमारा डिव है उसका सिक्सटी परसेंट एरिया आ गया, तो इसको मैं कर देता हूँ सिक्सटी परसेंट, परफेक्ट है। एंड देन ये जो हमारा डिव है जिसके अंदर ये input field and text area है उसका मैं मार्जिन सेट करना चाहता हूँ। तो जो हमारे पास जो फॉर्म है इसके अंदर जो डिव है इसका जो मार्जिन टॉप है मार्जिन टॉप मैं इसको टेन पिक्सल्स कर देता हूँ। तो हमें एक मार्जिन यहाँ पे देखने मिलेगा टेन पिक्सल्स का। वैसे ही लेबल है, लेबल में भी मैं मार्जिन ऐड कर देता हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पे जो मार्जिन टॉप होगा, मार्जिन बॉटम की ज़रूरत है क्योंकि मार्जिन बॉटम में क्योंकि लेबल के नीचे इनपुट है, तो इसको मैं कर देता हूँ फाइव पिक्सल्स, कुछ इस तरह से। ये आ गया, राइट। ये क्रिएट हो गया हमारा फॉर्म। ज़्यादा कुछ डिज़ाइनिंग मैंने की नहीं हुई है इसमें, हम इसको बाद में देखेंगे, थोड़ा इसमें बूट स्ट्रैप ऐड करेंगे लास्ट में। ओके, तो ये कुछ इस तरह से शो हो रहा है। नाउ एक बटन क्रिएट करना है मुझे लास्ट में, जिसको मुझे सबमिट करना है। तो यहाँ पे जो बटन है वो ऐड करेंगे। तो अगेन एक और डिव मैं ऐड कर देता हूँ और इसके अंदर मैं ऐड कर देता हूँ बटन, और बटन में मैं जिसका टाइप है वो ऐड कर देता हूँ, ये हो जाएगा सबमिट टाइप का। एंड then यहाँ पे मैं कह देता हूँ क्रिएट मीटअप। तो ये हो गया बटन यहाँ पे क्रिएट, ये हो गया बटन में जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो फॉर्म सबमिट हो रहा है। तो बटन में सी एस एस ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ बटन, एंड इस बटन में सी एस एस ऐड करना है तो पहले हम इसका कलर ऐड कर देते हैं। So colour is equals to white कर देता हूँ मैं। इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मैं कर देता हूँ गोल्ड, ये आ गया। गोल्ड की जगह पे मैं इसको रखना चाहता हूँ डोजर ब्लू, ये आ गया बटन। ओके, नाउ बटन में कोई बॉर्डर अप्लाई करना है, border is equals to none, and then button का जो विड्थ है वो सेट कर देते हैं। सो बटन का विड्थ यहाँ पे हम कर देते हैं सिक्सटी पिक्सल्स, ज़्यादा छोटा हो जाएगा सिक्सटी पिक्सल्स, परफेक्ट। तो इसको मैं कर देता हूँ टू हंड्रेड पिक्सल्स का बटन, ये आ गया। बटन का कुछ विड्थ हाइट सेट कर देते हैं, तो इसको मैं कर देता हूँ height is equals to forty pixels, ये हो गया बटन, राइट। इसको कर देते हैं thirty pixels, and then border radius इसको अप्लाई कर देते हैं हम इसमें ट्वेंटी पिक्सल्स का, ट्वेंटी पिक्सल्स। तो ये आ गया। तो यहाँ पे बटन क्रिएट हो गया ना। बटन पे जब क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरह से काम करेगा। ओके, जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो माउस ओवर होना चाहिए इस पर जब मैं हॉवर करूँ तो। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ cursor is equals to pointer. तो जैसे ही मैं इस पर कर्सर लेके जाऊँगा तो यहाँ पे ये मुझे इस तरह से ये शो करेगा, राइट। बटन में थोड़ा सा सी एस एस और ऐड कर देते हैं, तो ये आ गया बटन। बटन पे जब मैं हॉवर करता हूँ, राइट, तो बटन में जैसे ही मैं माउस ओवर करूँगा तो ये सारी चीज़ें मुझे नहीं करनी है, बॉर्डर ये सब रिमूव करेंगे, ये सब कुछ रिमूव करेंगे। मुझे का सा बैकग्राउंड कलर है वो बस मुझे यहाँ पे चेंज करना है। तो जैसे ही मैं इस पर माउस ओवर करूँगा बैकग्राउंड कलर हल्का सा यहाँ पे डार्क करेंगे, जैसे मैं इस पर माउस लेके गया, ये बैकग्राउंड कलर इसका वाइट हो रहा है, हल्का सा डार्क हो रहा है। ओके, तो ये इस तरह से मेरा फॉर्म बन गया। नाउ चलते हैं कि फॉर्म को जब मैं सबमिट करता हूँ तो क्या होता है। तो अब यहाँ पे जैसे ही मैं मीटअप पे कुछ लिखता हूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा टाइटल एंड then यहाँ पे लिखा डिस्क्रिप्शन, लोकेशन में डाल देता हूँ मैं जबलपुर, डेट सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे कोई भी, ये मैंने डेट सेलेक्ट किया। इमेज में मैंने कोई भी इमेज डाल दिया, मैंने कहा इमेज डॉट आई यू एक यू आर एल, क्रिएट पे क्लिक कर रहे हैं तो ये फॉर्म सबमिट हो रहा है, बट हो क्या रहा है, एक पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड हो रहा है मीटअप स्लैश क्रिएट पे। राउटर है हमारे पास, राउटर में क्या हो रहा है, पोस्ट रिक्वेस्ट जा रहा है क्रिएट पे, तो क्या चलता है क्रिएट फंक्शन। चलते हैं क्रिएट फंक्शन, ये रहा। जैसे मैंने क्रिएट फंक्शन किया तो ये फंक्शन रन हुआ और इसने क्या किया, मीटअप स्लैश मीटअप फॉर्म फिर से हमको दे दिया। तो आ गया हमारे पास फॉर्म, और इसके पहले हमें रिक्वेस्ट से डेटा रीड करना है। तो यहाँ पे मैं क्या लेता हूँ, मैंने कहा const data is equals to, या फिर मैं इसको कहूँ meetup is equals to request dot body. तो इस बॉडी के अंदर मुझे मिलना चाहिए वो डेटा, तो मैं कह देता हूँ console dot log and then इस मीटअप को प्रिंट करके देखते हैं कि इसमें क्या है। ओके, तो कंसोल ओपन करेंगे, ये आ गया कंसोल, नोडमॉन स्टार्ट कर रहा है हमारे फाइल को एंड then सबमिट करते हैं। एक बार पेज को रिलोड किया, फॉर्म अगेन सबमिट होगा। तो यहाँ पे क्या आया, meetup is equal to undefined. तो जैसे हमने लास्ट टाइम जेसन बॉडी को रीड करने के लिए एक, एक मिडलवेयर का यूज़ किया था, वैसे ही यहाँ पे हमें इस फॉर्म इनकोडेड यूआरएल जो वैल्यूज़ हैं, इनकोडेड यूआरएल जो वैल्यूज़ हैं उसको रीड करने के लिए हमें एक और मिडलवेयर की ज़रूरत है। चलते हैं उस मिडलवेयर को यूज़ करेंगे। ये रहा हमारा ऐप। ऐप क्रिएट करने के बाद यहाँ पे मैं करूँगा app dot use and then express dot U R L encoded. इसका हमें यूज़ करना होता है फॉर्म की वैल्यूज़ को रीड करने के लिए। ओके, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस भी पास करने होते हैं। तो यहाँ पे हम कहेंगे extended is equals to true. Okay, ये क्या करता है डॉक्यूमेंटेशन में आप जाके एक बार रीड कर सकते हो। बाकी पेज को अगेन रीलोड करेंगे, देखेंगे तो अब मेरे पास यहाँ पे मीटअप का जो डेटा है वो मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मीटअप का एक ऑब्जेक्ट मिला जिसके अंदर मीटअप, और इस मीटअप में आप देखोगे title, description, Jabalpur, image dot I U and image आ गया। अगर मैं फॉर्म में कुछ भी नहीं लिखता हूँ, सबमिट करता हूँ, तो यहाँ पे क्या आया, title, description, location, date. Date में क्या आया, एम्प्टी स्ट्रिंग, मतलब कि डेट नहीं है। तो इसको हमें कंडीशनल यहाँ पे देखना पड़ेगा कि डेटा है कि नहीं, ये सारी चीज़ हम चेक करेंगे और फिर यहाँ पे एरर वगैरह शो करेंगे। ठीक है, तो फिलहाल मैं मान के चल रहा हूँ मेरे पास सारा डेटा आ चुका है, तो उस केस में हमें अब सेव करना है इसे। तो चलते हैं कंट्रोलर में। तो यहाँ पे मुझे पूरा मीटअप का डेटा मिल चुका है ना, उसको मैं डायरेक्टली सेव कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मेरे पास मीटअप मॉडल है, मेरे पास मीटअप मॉडल है, मीटअप, मीटअप मॉडल मुझे नहीं शो हो रहा है, तो मीटअप मॉडल को इंपोर्ट करेंगे पहले तो। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कॉन्स्ट, यहाँ पे मुझे मिलेगा कुछ कुछ जो भी है, पता नहीं क्या, बाद में देखेंगे। मैंने कहा require and then dot dot slash models slash meetup. इस मीटअप के अंदर से मुझे चाहिए मीटअप मॉडल, ये आ गया।
फॉर्म है हमारे पास यहाँ पे आ, ये रहा क्रिएट मीटअप, यहाँ पे मीटअप डॉट क्रिएट, क्रिएट को पास करेंगे मीटअप ऑब्जेक्ट, तो इसको हमने पास किया मीटअप ऑब्जेक्ट। जैसे ही मीटअप ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है देन मुझे मुझे मिलेगा वो मीटअप डेटा। तो अगर ये सक्सेसफुली सेव होता है तो ये फंक्शन रन होगा, और जैसे ही सक्सेसफुली ये सेव होता है तो मुझे रिस्पॉन्स में रेंडर करना है ये वाला पेज ये। ओके, अगर कोई एरर आती है तो उसको हम बाद में हैंडल करेंगे, फ़िलहाल इसको मैं यहीं पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे ही ये होता है मैं रिस्पॉन्स का जो रेंडर करके उसको रिटर्न कर दूंगा। परफेक्ट। ये मीटअप मैंने यूज़ नहीं किया क्या? ये तो मैंने यूज़ किया हुआ है, फिर भी अनयूज दिख रहा है मुझे। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, देखते हैं। ओके, तो इस तरह से जो मीटअप है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, और जैसे ही क्रिएट होता है मैं एक बार उसको प्रिंट भी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं करता हूँ रिस्पॉन्स डॉट रेंडर, और उसके पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं console dot log created and then comma meetup को प्रिंट कर लेते हैं। ओके, नाउ चलते हैं वापस फॉर्म को एक बार फिर से क्रिएट करते हैं, और पेज को मैंने जस्ट रीलोड किया तो यहाँ पे कोई एरर आया होगा। ये देखिए एरर, क्योंकि कोई वैल्यूज़ फॉर्म पे मैंने नहीं की हुई है रीड। ओके, तो एक बार हम पेज को रीलोड कर लेते हैं। ये आ गया हमारे पास फॉर्म, टाइटल सेट करेंगे। मैंने लिखा title, description, location, date and then image, image dot I O. Create पे क्लिक किया, फॉर्म सबमिट हुआ, कोई एरर नहीं है। और कंसोल पे देखते हैं क्या हुआ। सो कंसोल में हम्म, आम, कोई एरर कैच, ओके ये पुराना एरर है। एक काम करते हैं, क्रिएट कॉल हुआ, क्रिएट में आया देन, देन मीटअप कॉल हुआ, क्रिएटेड प्रिंट नहीं हुआ। तो एक बार कंट्रोल एन, एप्लीकेशन को टर्मिनेट किया एंड देन अगेन एक बार पेज को रिलोड करेंगे, कंटिन्यू। ओके, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हुआ, क्रिएटेड, मतलब कि जो डेटाबेस में हमारा जो डेटा है वो सेव हो चुका है ना। यहाँ पे मीटअप क्रिएट हो चुका है। ओके, तो जैसे ही मीटअप क्रिएट होता है तो हमें क्या करना है, एक मैसेज दिखाना है यूजर को कि मीटअप क्रिएटेड। ओके, तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, सिंपली जो मीटअप जैसे क्रिएट होता है तो रेंडर को हम यहाँ पे डेटा पास कर सकते हैं। इसके बाद कॉन्टेक्स्ट जिसको हम कहते हैं, तो एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट, एंड देन यहाँ पे मैं मैसेज दे देता हूँ। मैंने कहा message is equals to, message is equals to meetup, meetup created. ये मैंने एक मैसेज यहाँ पे क्रिएट कर लिया, मीटअप क्रिएटेड। अभी जो मीटअप क्रिएटेड मैसेज है ये मुझे कहाँ दिखाना है, मीटअप फॉर्म के अंदर। तो फॉर्म में जाएंगे और स्टार्टिंग में क्या होगा, जब आप फॉर्म सम, यहाँ पे मान लीजिए मैंने मीटअप फॉर्म की क्रिएट किया, मीटअप फॉर्म के अंदर मैं डायरेक्टली यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, मैसेज इज इक्वल्स टू, और जो मैसेज मैंने वहाँ से सेंड किया वो मैसेज मुझे चाहिए, तो ये आ गया मैसेज।
ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है। अगर मैंने पेज को रीलोड किया, डायरेक्टली मैंने पेज में गेट रिक्वेस्ट सेंड किया तो यहाँ मैसेज में कुछ नहीं है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कुछ क्रिएट करता हूँ, मैंने कहा डिस्क्रिप्शन लोकेशन मैंने क्रिएट किया तो यहाँ पे आया मीटअप क्रिएटेड। तो जब मैं फॉर्म पे गेट रिक्वेस्ट सेंड करता तो कोई मैसेज नहीं है, तो उसको मैं कंडीशनली शो कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस मैसेज पे हम कंडीशन लगाएंगे, क्या मैसेज में कंडीशन रहेगी, तो कंडीशन ये रहेगी कि इफ़ इफ़ मैसेज, अगर मैसेज है तो मुझे मैसेज शो करना है, तो यहाँ पे कहेंगे एंड इफ़, ओके. तो अगर मैसेज है तो ये ब्लॉक चलेगा और इस ब्लॉक के अंदर हमें दिखाना है एक मैसेज, इसको मैं क्रिएट कर रहा हूँ डिव में और इस डिव के अंदर मैं डायरेक्टली प्रिंट कर रहा हूँ मैसेज, मैसेज, ओके। तो एक काम करते हैं कि ये जो मैसेज है उसका वैल्यू मैं अभी आ, नहीं दे रहा हूँ कुछ, ठीक है। और इस डिव में मैं एक क्लास अप्लाई कर देता हूँ, इसका नाम है मैसेज, और इसके लिए हमको सी एस एस लिखना है। यहाँ पे हम इसके लिए एक सी एस एस लिख देते हैं। इस मैसेज का जो कलर है वो मैं सेट कर देता हूँ, मैंने कहा colour is equals to green, and then जो बैकग्राउंड कलर है वो भी मैं रखूँगा ग्रीन, लेकिन ये जो ग्रीन रहेगा वो थोड़ा सा लाइट रहेगा कुछ इस तरह से, ओके। एंड देन इस पे बॉर्डर रहेगा, border one pixels solid solid green, okay. Padding add कर देते हैं, padding is equals to ten pixels का पैडिंग रहेगा। परफेक्ट, इतना काफ़ी है। पेज को करते हैं रीलोड, ओके, फॉर्म आ गया। फिर से क्रिएट करते हैं title, description, location, date, month, Y, year, year and image dot I O कुछ भी। देन क्रिएट मीटअप, तो यहाँ पे क्या आया, मीटअप क्रिएटेड, परफेक्ट। लेकिन अगर मीटअप क्रिएट नहीं होता, कोई एरर आ जाती है, तो उस केस में मुझे क्या करना है, एरर पेज दिखाना है, सिंपली एरर मैसेज। तो एरर कब आएगी, कंट्रोलर में चलते हैं, ये रहा, हम कंट्रोलर में गए क्रिएट किया, देन कॉल हुआ मतलब कि सक्सेसफुल। लेकिन इसके बाद डॉट कैच, अगर कोई एरर आती है तो मैंने कहा डॉट कैच, तो कैच में आएगा एक एरर, और फिर हमें क्या करना है, इस बार भी हमें रिस्पॉन्स में क्या करना है, सेम पेज शो करना है। मैंने कहा response dot render meetup form, लेकिन इस बार मुझे अगर एरर आए हुए तो मैसेज में हमें एरर दिखाना है। इस बार मैं मैसेज नहीं, मैं इस बार यहाँ पे एरर दे देता हूँ, और एरर में क्या रहेगा, जो भी आपका मैसेज है, तो एरर जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कुछ मैसेज होगा, तो वो एरर मैसेज में शो करूँगा। तो इस बार मैं क्या करूँगा, मीटअप फॉर्म में कंडीशन चेक करूँगा कि इस बार मैसेज नहीं, इस बार मुझे एरर चेक करना। अगर कोई एरर है तो इस बार मुझे एरर ब्लॉक दिखाना है। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो इस बार मैं चेक करूँगा एरर, एरर ये थोड़ा सा जो फॉर्मेटर है वो प्रॉब्लम कर रहा है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे कमेंट ऐड कर देते हैं एरर मैसेज के लिए, तो फॉर्मेटर मेरा सही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं दे रहा। सक्सेस मैसेज ये हो गया। तो अगर कोई एरर है तो मुझे यहाँ पे कंडीशन में एक सी एस एस अलग से क्रिएट करेंगे और इस बार मुझे दिखाना है एरर में एरर। अगर एरर है तो इस बार मुझे एरर दिखानी है, तो जो भी एरर मैसेज वो मुझे दिखेगा। कंट्रोलर में जाएंगे, यहाँ पे जो एरर है वो आ गया, ठीक है, परफेक्ट। और इस एरर के लिए सी एस एस लिख लेते हैं तो सेम रहेगा, सी एस एस पूरा सेम रहेगा। यहाँ पे मैं कह देता हूँ एरर, एरर में हम सेट करेंगे red colour, red colour, border रहेगा इसका अगेन रेड कलर से, एंड जो बैकग्राउंड कलर रहेगा वो भी रेड रहेगा, लेकिन हल्का सा ये वाला, परफेक्ट। ना वापस चलते हैं, एक अभी मैंने कुछ भी क्रिएट नहीं किया, कुछ भी टाइप नहीं किया, क्रिएट मीटअप पे क्लिक किया तो क्या आया, मॉडल वैलिडेशन फेल्ड। ओके, थोड़ा सा कलर पे खेल लेते हैं, ये कुछ इस तरह से। अगेन पेज को रीलोड किया, ये आ गया। यहाँ पे आया मॉडल वैलिडेशन फेल हो गया, title is required, description is required, location is required, सारी एरर एक साथ मैंने यहाँ पे शो कर दी, राइट। ठीक है, अभी मैं यूआई पे ज़्यादा काम नहीं कर रहा हूँ। अब चलते हैं एक और क्रिएट कर लेते हैं प्रॉपर। मैंने कहा description and location, date and image, save किया, मीटअप क्रिएटेड, परफेक्ट। तो उस तरह से हमने यहाँ पे मीटअप क्रिएट किया। डिज़ाइन पे हम ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं। नाउ चलते हैं मीटअप को लिस्ट करेंगे। लिस्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे हमें मीटअप की लिस्ट दिखानी, जो भी मीटअप्स हमने क्रिएट किए हैं उसको हम टेबल के फॉर्म में शो करेंगे। सो मीटअप लिस्ट दिखाने के लिए सबसे पहले तो हमें डेटाबेस से सारे मीटअप्स लेके आने हैं। तो मीटअप फॉर्म को मैं कर रहा हूँ क्लोज अभी, एंड मीटअप लिस्ट पे चलते हैं। तो ये रहा मीटअप लिस्ट। यहाँ पे मुझे लिस्ट शो करनी है तो उससे पहले हमें डेटाबेस से मीटअप सारे फैच करने हैं। तो ये रहा हमारे पास वो फंक्शन ऑल मीटअप पेज वाला, जो पेज हमको सर्व करके दे रहा है। तो पेज सर्व करने से पहले हमें डेटाबेस से सारे मीटअप्स लेके आने हैं। तो क्या करेंगे, कॉन्स्ट हमने यहाँ पे लिखा मीटअप्स इज इक्वल्स टू, सारे मीटअप्स मुझे कैसे मिलेंगे, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा meetup dot meetup dot find, meetup dot find, okay. तो इससे मुझे सारे मीटअप्स मिल जाएंगे। या तो आप यहाँ पे डॉट then वाला यूज़ कर लो, या फिर आप असिंक, असिंक अवेट का भी यूज़ कर सकते हो। तो अभी तक हम अभी देन और कैच का यूज़ कर रहे हैं, तो एक बार चलते हैं असिंक अवेट का यूज़ करके देखते हैं। तो असिंक अवेट यूज़ करने के लिए मुझे इस फंक्शन को बनाना पड़ेगा असिंक, असिंक, और अब मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ अवेट। तो इससे क्या होगा, मीटअप डॉट फाइंड, सारे मीटअप मुझे मिलेंगे और वो आ जाएंगे मीटअप्स में। और अब मैं इस मीटअप्स का जो लिस्ट है वो इस रेंडर फंक्शन को पास कर सकता हूँ कॉन्टेक्स्ट में। तो एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया एंड then ये जो मीटअप्स की लिस्ट है मैंने उसको पेस्ट कर दिया। तो अब मैं ये जो मीटअप्स का लिस्ट है इस पेज में जाके देख सकता हूँ। तो चलते हैं अपने पेज में और यहाँ पे हम वो मीटअप का लिस्ट प्रिंट करते हैं, ठीक है।
आ, तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ एच आर, ये आ गया। यहाँ पे मुझे मीटअप का लिस्ट प्रिंट करना है, तो सिंपली मैं अभी क्या कर रहा हूँ, डबल, डबल करली ब्रैकेट, अपना जो लिस्ट है वो शो करना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मीटअप्स, तो जो भी मीटअप्स होंगे वो सारे यहाँ पे मुझे मिल जाएंगे। ये फॉर्मेशन में थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है मेरा प्रिटियर, तो एक काम करते हैं यहाँ पे कमेंट ऐड कर देते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ मेन ब्लॉक, ये आ गया। तो अब ये जो मेरा प्रिटियर है वो फॉर्मेट नहीं करता है इसको, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से सही है, ओके। तो यहाँ पे, हम्म, एक कमेंट यहाँ पे ऐड कर देता हूँ मैं, एंड ब्लॉक, ये कुछ इस तरह से परफेक्ट है। तो मीटअप का लिस्ट आया है, इसको मैं एक डिव में रैप कर देता हूँ, cut div and then paste, ये आ गया। तो मीटअप्स मैंने डायरेक्टली प्रिंट किए हुए हैं, डायरेक्टली पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे आ गए जितने भी मीटअप्स हमारे डेटाबेस में वो सारे आ गए यहाँ पे, ऑब्जेक्ट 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 ऑब्जेक्ट। Now इस पर हमें इटरेट करना है, तो एक एक पे इटरेट करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, फॉर लूप का। तो यूज़ करेंगे for curly bracket open close percent sign and then for, एक एक मीटअप मुझे मिलेगा इन मीटअप्स। तो मीटअप्स नाम का एक लिस्ट है, इस पर मैंने इटरेट किया। आगे कुछ भी लिखने से पहले एक बार हम फॉर को एंड कर देते हैं, बाद में हम आगे लिखेंगे क्या करना है, एंड फॉर। तो फॉर लूप जो है वो एंड हो जाएगा। एंड then now इसके अंदर हमें क्रिएट करना है टेबल। तो टेबल में जो टेबल टैग होता है वो एक बार क्रिएट होता है, राइट। तो उसको मैं रिमूव कर रहा हूँ, पहले मैं टेबल क्रिएट करूँगा and then T head create करेंगे। टी हेड के अंदर होगा टी आर और टी एच, राइट। जो टेबल बॉडी है उस पर हमें इटरेट करना है, तो टेबल बॉडी क्रिएट किया एंड then अब हम करेंगे फॉर लूप, और जितनी, जितने मीटअप होंगे उतने बार हम यहाँ पे टी आर क्रिएट करेंगे, मतलब table row and then table data. तो यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं आईडी। ओके, आईडी की ज़रूरत वैसे नहीं है पर ठीक है, आईडी दिखाएंगे, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं एक्शंस जिसमें हम डिलीट का बटन दिखाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे लोकेशन, और इमेज दिखानी है तो टाइटल के पहले मैं यहाँ पे एक इमेज भी ऐड कर देता हूँ, इमेज। ओके, नाउ हम मीटअप पे इटरेट कर रहे हैं कि मीटअप मिल गया मुझे। अब एक एक मीटअप का मुझे यहाँ पे क्या दिखाना, पहले तो आईडी, तो डबल करली bracket meetup dot ID underscore ID use करेंगे यहाँ पे, meetup underscore ID. Okay, one two three four five six, so one two three four five six. चलते हैं अभी मीटअप डॉट आई डी बस देख लेते क्या आता। तो ये आ गया मीटअप डॉट आई डी में एक object, meetup dot underscore I D में एक ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो उसको मैं मीटअप डॉट आई डी, तो ये आ गया मेरे पास आई डी मीटअप का, राइट, मीटअप का आईडी आ गया। एक्चुअली अंडरस्कोर आईडी में एक ऑब्जेक्ट आईडी मिलता है जो कि खुद एक ऑब्जेक्ट होता है, तो इसलिए ऑब्जेक्ट दिख रहा है, लेकिन अंडरस्कोर जस्ट आईडी लिखते हो तो आपको आईडी मिल जाता है। नाउ इमेज के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा double curly bracket open close meetup dot image, और वैसे ही कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। इमेज के बाद है टाइटल, description and then location and then जो एक्शंस हैं, एक्शंस मतलब कि वहाँ पे मैं बटन्स दिखाऊंगा, डिलीट बटन, तो एक बटन क्रिएट कर लेते हैं या फिर एक एंकर टैग क्रिएट कर लेते हैं। ये रहा एंकर, एंड एच रेफ में मैं अभी कुछ भी नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे लिखना है डिलीट, तो मैं इसको कह देता हूँ डिलीट, डिलीट। ओके, पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे ये आ गया हमारे पास टेबल। टेबल में लिखा हुआ है एक इमेज का यूआरएल है, यहाँ पे टाइटल, ये डिस्क्रिप्शन उसका, Delhi, and then delete button. तो डिलीट बटन जब हम क्लिक करेंगे तो हमें डिलीट करना है, बट कैसे डिलीट होगा वो हम देखेंगे आगे। तो ये आईडी की ज़रूरत वैसे नहीं है, आईडी की जगह हम सीक्वेंस नंबर दिखा सकते हैं। तो सीक्वेंस के लिए मैं कह देता हूँ सीरियल नंबर, एंड then वो सीरियल नंबर यहाँ पे कैसे आएगा, ठीक है, ये एक प्रॉब्लम है। तो इस लूप से हमें ये सीरियल नंबर कैसे मिलेगा, तो एक काम करते हैं, सीरियल नंबर की जगह पे मैं क्या लिखता हूँ, फॉर लूप। जस्ट मैंने लिखा फॉर लूप। हर एक लूप के अंदर एक वेरिएबल होता है फॉर लूप नाम का, तो इससे मुझे फॉर लूप की इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो यहाँ पे कुछ प्रिंट नहीं हुआ, आ, फॉर लूप नहीं है शायद, ये लूप है। लेट मी ट्राई, या फिर हम डॉक्यूमेंट, ये आ गया, सही है। तो लूप नाम का एक ऑब्जेक्ट है, इस लूप के अंदर से मुझे मिलेगी इन्फॉर्मेशन। तो लूप डॉट मैं इसको कहता हूँ इंडेक्स, देखते हैं क्या आता है। तो क्या आया, ज़ीरो वन टू थ्री आया, वन टू थ्री फोर आया। तो लूप डॉट इंडेक्स से मुझे मिल जाता है वन टू थ्री फोर। अगर मैं इंडेक्स ज़ीरो बोलता हूँ तो यहाँ पे मुझे जो इंडेक्स है वो ज़ीरो से स्टार्ट होते हुए मिलता है। ये मुझे कैसे पता? आप इस फॉर लूप का डॉक्यूमेंटेशन देखेंगे स्विग में जाके तो आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो मैंने लिखा इंडेक्स ज़ीरो तो इंडेक्स ज़ीरो से शुरू होगा, लेकिन जैसे सिर्फ लिखा इंडेक्स तो वन टू थ्री फोर नंबर मुझे मिलता है। इस तरह से मैंने सीरियल नंबर यहाँ पे क्रिएट कर लिया। ना इमेज की जगह पे मुझे प्रॉपर इमेज दिखानी है, यूआरएल नहीं दिखाना है। तो क्या कर सकते हैं, ये जो इमेज है ये हमारा एक यूआरएल है, तो इसकी जगह मैं एक इमेज टैग क्रिएट कर सकता हूँ। तो मैंने कहा आईएमजी, इस आईएमजी के अंदर जो एसआरसी होगा वो होगा हमारा यूआरएल जो कि हमने यहाँ पे दे दिया। तो S R C is equal to meetup dot image, जो भी यूआरएल होगा वो यूआरएल में जाएगा, वो इमेज हमें यहाँ पे शो होने लगेगी। यहाँ पे देखो कि एक इमेज शो हो रही है, बाकी की इमेजेस इनवैलिड यूआरएल हैं इसलिए यहाँ पे इमेज नहीं दिख रही। इसके लिए कुछ कुछ सीएसएस लिख लेते हैं। तो एक काम करते हैं, इस इमेज में एक मैं क्लास अप्लाई कर देता हूँ। क्लास को मैं कह देता हूँ meetup hyphen image, class name is equal to meetup image. चलते हैं सी एस एस ऐड कर लेते हैं यहीं पे। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ C S S style add कर लेते हैं। स्टाइल में मैंने क्लास क्रिएट किया है मीटअप इमेज, इसको मुझे डेकोरेट करना है। तो इसका मैं विड्थ सेट कर देता हूँ, विड्थ इज इक्वल्स टू, एक काम करते हैं, विड्थ नहीं, मैं इसका हाइट सेट कर देता हूँ, तो विड्थ ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। देन सिक्सटी पिक्सल्स, हाइट सिक्सटी पिक्सल्स, एक काम करते हैं विड्थ सेट करते हैं, width is equals to again sixty pixels, sixty percent कर दिया मैंने, सिक्सटी पिक्सल्स, क्या बात है, अप्लाई नहीं हो रहा। मीटअप इमेज मैं हाइट एंड विड्थ मैंने सेट की, एंड ये क्या है, ये रहा मीटअप इमेज नाम का एक क्लास, इसमें मैंने हाइट एंड विड्थ सेट की हुई है। ओके, मीटअप इमेज एक क्लास है, मैंने इसलिए डॉट का यूज़ किया है, हाइट एंड विड्थ यहाँ पे मैंने सेट की हुई है। ओके, इफेक्ट इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पे जो ब्लॉक मेन है इसके अंदर आप जो भी लिखते हो वो पेज में शो होता है। तो ये अगर मैं यहाँ पे व्यू सोर्स पेज करूँ तो आप देखो इस पेज में कहीं भी वो सी एस एस नहीं जो मैंने ऐड किया, तो इसलिए इफेक्ट नहीं शो हो रहा। तो जो भी कंटेंट आएगा वो ब्लॉक मेन के अंदर आएगा, ना कि बाहर आएगा। मैं इसको यहाँ से कट करूँगा और इसको इसके अंदर लिखूंगा, तो इससे क्या होगा, ये जो कंटेंट है वो आपके पेज में शो होगा। तो अभी ये काम करेगा, इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसको चेंज करके अगेन कर देता हूँ मीटअप हाइफन इमेज। ओके, तो ये जो भी कंटेंट है वो आपको ब्लॉग के अंदर लिखना है, या फिर कोई भी ब्लॉग आप क्रिएट करो, हो सकता है आप ब्लॉग स्टाइल क्रिएट कर सकते हो। तो ये इस तरह से काम करेगा। तो अभी यहाँ पे ये इमेज शो होने लगा, राइट। तो सिर्फ मैं हाइट सेट कर रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं, तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे रिसाइज हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब मैं यहाँ पे एक और बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ। तो मैंने इसको लिखा border radius is equals to forty percent. Okay, so ये हल्का सा यहाँ पे राउंड हो जाएगा कुछ इस तरह से, परफेक्ट। तो इसको मैं कर देता हूँ ट्वेंटी परसेंट एंड ये सही है। हाँ, बाकी की इमेजेस सही नहीं है यहाँ पे, तो इसलिए मुझे एरर शो हो रहा है, दैट इज़ फाइन. तो इस तरह से मैंने इमेज को शो कर दिया और ये डेटा मुझे शो हो रहा है। टेबल में कुछ कुछ अप्लाई कर देते हैं स्टाइलिंग। यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ टेबल। टेबल की जो विड्थ है वो मैं सेट कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट, तो टेबल हंड्रेड परसेंट रहेगा कुछ इस तरह से। एंड then जो टी आर है एंड जो कॉमा टी एच है, इन दोनों में मैं सेट करना चाहता हूँ border. So border is equals to one pixels, solid grey. Okay, तो यहाँ पे ये बॉर्डर दिख रही है। टी एच और टी आर नहीं, टी एच और टी डी करूँगा मैं यहाँ पे, और ये कुछ इस तरह से यहाँ पे बॉर्डर आई, लेकिन यहाँ पे दो दो बॉर्डर आ रही है ना, तो हम इसको इसका सिंगल कर सकते हैं। जैसे टेबल में अप्लाई करेंगे एक और आ, यहाँ पे प्रॉपर्टी बॉर्डर कोलैप्स, ये रहा border collapse is equals to collapse. तो इससे क्या होगा, जो बॉर्डर दो दो दिख रही है वो यहाँ पे सिंगल में शो होने लगेगी। ओके, कुछ इस तरह से काम करेगा। नाउ यहाँ पे हम एक पैडिंग अप्लाई कर देते हैं, तो padding is equals to five pixels का पैडिंग ऐड कर देता हूँ मैं, ये कुछ इस तरह से। ओके, इसको हम थोड़ा और लाइट कर देते हैं, इसको ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स पिक्सल्स कर देता हूँ कुछ इस तरह से। ओके, आई होप क्लियर हो गया होगा। ये हो गया हमारा सिंपली टेबल क्रिएट। नाउ यहाँ पे डिलीट बटन्स हैं, तो डिलीट बटन के लिए क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे। तो मैं इसको कह देता हूँ dot delete hyphen button.
डिलीट हाइफन बटन। तो जो क्लास है उसको अप्लाई करेंगे हम अपने डिलीट बटन में। और ये रहा एंकर टैग, यहाँ पे हम एक क्लास अप्लाई कर देते हैं जिसका नाम है डिलीट बटन। ना उस डिलीट बटन पे क्लास अप्लाई, मैंने कहा colour is equals to, colour is equals to हम इसको कह देते हैं रेड, एंड जो बैकग्राउंड कलर है इसका वो भी हम कर देते हैं रेड, लेकिन ये रहेगा थोड़ा सा लाइट कलर में, कुछ इस तरह से। ये हो गया। आ, ये एक एंकर है तो इसमें मैं text decoration is equals to none कर सकता हूँ। Text decoration is equals to none, तो यहाँ पे कोई डेकोरेशन नहीं है। एंड then इसमें एक पैडिंग अप्लाई करेंगे, padding is equals to five pixels, border radius is equals to ten pixels, ठीक है, इतना काफ़ी है। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे डिलीट बटन क्रिएट हो गया। नाउ जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये डिलीट होना चाहिए, राइट। तो इसको हम देखेंगे नेक्स्ट कि इसको कैसे डिलीट करना है। तो अभी हमने जो यूआरएल बनाया है डिलीट करने के लिए वो क्या है, तो अगर मैं राउटर में जाऊँ तो मैं जब डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत होगी फॉर्म के साथ कि हम जब फॉर्म क्रिएट करते हैं एचटीएमएल तो वहाँ कोई डिलीट रिक्वेस्ट नहीं होता, सिर्फ पुट गेट होता है या फिर पोस्ट होता है, राइट। गेट या फिर पोस्ट। डिलीट रिक्वेस्ट जब आप एपीआई के साथ काम करते हो, कोई JavaScript के हेल्प से अगर आप सेंड करते हो रिक्वेस्ट, तब डिलीट रिक्वेस्ट काम करता है। तो हम इसको क्योंकि काम कर रहे हैं अभी हम अपने फॉर्म के साथ, तो हम इसको पोस्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। एंड पोस्ट रिक्वेस्ट आप सेंड करोगे मीटअप्स पे, मीटअप्स स्लैश, तो इसका मैं यूआरएल कुछ इस तरह से क्रिएट कर रहा हूँ कि जब आप रिक्वेस्ट सेंड करोगे मीटअप्स स्लैश डिलीट स्लैश और इसके बाद आप सेंड करो आईडी, तो जिस आईडी पे आप सेंड करोगे पोस्ट रिक्वेस्ट डिलीट के साथ तो वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो उसको मैं कह देता हूँ पोस्ट रिक्वेस्ट, लेकिन यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ डिलीट एंड then slash. जब भी आप डिलीट लिख के डिलीट डिलीट स्लैश और आईडी, तो वो वाला जो भी मीटअप है वो डिलीट हो जाएगा। इस तरह से हमने यूआरएल को चेंज किया, ओके। तो अब मैं क्या करूँगा कि अगर मुझे इसको डिलीट करना है सिंपली, तो इस यूआरएल पे मुझे विजिट करना पड़ेगा, तो मीटअप स्लैश डिलीट पे। तो इसका मतलब ये है कि जब मैं इस डिलीट बटन पे क्लिक करूँगा, जब मैं इस डिलीट बटन पे क्लिक करूँ तो मुझे एक यूआरएल पे विजिट करना है डिलीट करने के लिए, जो कि है मीटअप्स स्लैश डिलीट, ओके। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं मीटअप्स, मीटअप्स स्लैश डिलीट, लेकिन कौन सा वाला मुझे डिलीट करना है उसकी आईडी भी मुझे यहाँ पे सेंड करनी है, राइट। तो स्लैश आईडी, तो वो आईडी मैं यहाँ पे कैसे सेंड करूँगा, जब मैं बटन में क्लिक करूँ तो मैं इस डिलीट के बाद यहाँ पे आईडी लिख सकता हूँ, तो वो आईडी मुझे कहाँ से मिलेगी, ये मीटअप से। तो मैंने कहा मीटअप डॉट आईडी, तो इस मीटअप की जो भी आईडी होगी वो यहाँ पे आ जाएगी, तो यहाँ पे एक ऑटोमेटिक यूआरएल क्रिएट हो जाएगा और जैसे हम उस यूआरएल पे विजिट करेंगे तो वो जो मीटअप है वो डिलीट हो जाएगा, राइट। तो अभी डिलीट नहीं होगा, बट अभी ये जो कंट्रोलर है वो हिट हो जाएगा। कौन सा कंट्रोलर, ये डिलीट वाला कंट्रोलर, ये रहा। यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट लगा देते हैं, मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग, Console dot log and then यहाँ पे लिख देते हैं डिलीट डिलीट मीटअप और इसका जो आईडी प्रिंट कर देते हैं कौन सा मीटअप, सो हमने कहा request dot params dot ID. Okay, now console को चेक करना है जब मैं बटन पे क्लिक करूँगा तब, और प्लस पेज भी देखना है आपको। पेज को रिलोड किया तो जब मैं इस पर माउस ओवर करूँगा तो यहाँ पे आपको देखना है ये यूआरएल, ये देखो डिलीट, ये अलग-अलग यहाँ पे चेंजेस हो रहे हैं। अगर मैं इस पर करता हूँ व्यू पेज सोर्स तो जो डिलीट बटन है वो आप देखो ये रहा डिलीट बटन। इस डिलीट बटन का यूआरएल क्या है, मीटअप स्लैश डिलीट। अगर मैं इस पर विजिट करता हूँ तो सिंपली ये डिलीट होगा। ओके, कैन नॉट गेट, क्योंकि ये गेट रिक्वेस्ट था। तो अगर पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करना तो मुझे तो फॉर्म क्रिएट करना पड़ेगा तभी पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड होगा, या तो डिलीट रिक्वेस्ट। तो यहाँ पे एक दिक्कत ये होने वाली है, जब मैं डिलीट पे क्लिक करूँगा तो ये नॉट फाउंड, क्योंकि ये गेट रिक्वेस्ट आप सेंड कर रहे हो। तो गेट रिक्वेस्ट को हमें पोस्ट में कन्वर्ट करना है, तो इसको हमें पोस्ट में अगर कन्वर्ट करना है तो हम इसको फॉर्म में रैप कर सकते हैं और फिर ये पोस्ट रिक्वेस्ट कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फिर हमें ये जो कंडीशन ये थोड़ा सा चेक, चेंज करनी पड़ेंगी, ऐसे हम नहीं कर सकते। तो हम काम करते हैं इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, हम इसे एक फॉर्म में रैप करेंगे जिसका जो आ, ये पोस्ट रिक्वेस्ट रहेगा और इसके अंदर होगी ये बटन एंकर टैग। लेकिन इस बार जो एंकर है डिलीट बटन, इसको हम बनाएंगे टाइप सबमिट। तो इसका जो टाइप रहेगा वो रहेगा सबमिट टाइप का, तो ये फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। बट फॉर्म को सबमिट कहाँ पे करना है, इस वाले यूआरएल पे। अब ये जो यूआरएल है मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ और इसको मैं रखूँगा एक्शन में, ये कुछ इस तरह से, राइट। ये फॉर्म मैंने क्यों बनाया, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए। अब यहाँ पे मुझे एच की ज़रूरत नहीं है, एंड then save करते हैं, वापस आते हैं पेज पे, मीटअप्स की जो लिस्ट है वो देखेंगे, ये आ गया। अब मैं इस पर माउस ओवर करूँगा तो ये कुछ काम नहीं कर रहा लिंक, क्योंकि एच रेफ मैंने रिमूव कर दिया है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे जो एच रेफ है इसको मैं कर देता हूँ हैश, या फिर मैं इसको डिसेबल रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे आ, एक काम करते हैं, एंकर है ये ना, तो इस एंकर को मैं बटन में कन्वर्ट कर देता हूँ, सिंपल रहेगा सबसे सही। और इसको मैंने कहा बटन, एच रेफ की ज़रूरत नहीं है अब यहाँ पे, ये आ गया। बटन का टाइप है सबमिट। पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे बटन क्रिएट हो गया, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है इसमें। बटन डिलीट बटन, ये कौन सा बटन है, डिलीट। ओके, यहाँ पे ये कुछ एक्स्ट्रा आ रहा है, ये क्या है? आ, बटन मैंने क्रिएट किया है जिसके अंदर मैंने लिखा है डिलीट और इसमें मैंने क्लास अप्लाई किया है और उसका टाइप है सबमिट। ये रहा बटन। एक्चुअली बटन क्रिएट, बटन को मैंने क्लोज नहीं किया, तो ये मैंने बटन इस तरह से क्लोज करना है यहाँ पे।
ये हो गया बटन, परफेक्ट। नाउ ये रहा। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करेगा। एक हॉवर क्रिएट कर लेते हैं डिलीट बटन पे। जब डिलीट बटन है तो इस पर मैं कह देता हूँ हॉवर करने पे, या फिर जो कर्सर है उसको मैं कहूँगा पॉइंटर, एंड डिलीट बटन पे जब मैं हॉवर करूँगा तो यहाँ पे मैंने कॉपी किया एंड यहाँ पे मैं लिखूँगा हॉवर, एंड जो कलर है वो कुछ नहीं चेंज करना मुझे, सिर्फ जो बैकग्राउंड कलर उसको हल्का सा डार्क करना है, कुछ इस तरह से। पेज रीलोड किया, माउस ओवर करेंगे तो ये ओके, क्या बात है, हाँ ये तो ये डिलीट हो रहा। अब ये फॉर्म मुझे कहाँ पे भेजेगा, पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करेगा। नाउ क्लिक करते हैं किसी पे, क्लिक किया तो ये देखो कहाँ पे गया, डिलीट स्लैश समथिंग पे। पर ये कौन सा रिक्वेस्ट है, ये पोस्ट रिक्वेस्ट है। तो अभी कुछ डिलीट वगैरह नहीं हुआ है, फंक्शनलिटी पूरी नहीं की अभी हमने। नाउ कंसोल चेक करते हैं तो यहाँ पे क्या आया, डिलीट मीटअप, और मीटअप का आईडी भी आया है, परफेक्ट। तो पोस्ट रिक्वेस्ट हमने सेंड कर लिया। अब इस पोस्ट रिक्वेस्ट जो हमने सेंड किया, इस डिलीट करना है इस वाले, इसको, आ, इस मीटअप को, वो हम देखेंगे बाद में। लेकिन अभी यहाँ पे देखो ये क्या आ रहा है, यहाँ पे यूआरएल आ रहा है। तो इस यूआरएल को हमें रिमूव करके वापस से लिस्ट वाले पेज में ही सेंड करना। तो हम रेंडर ना करके हम क्या करेंगे, यहाँ पे रीडायरेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कहा रिस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट, कहाँ पे रीडायरेक्ट करना है, स्लैश मीटअप स्लैश लिस्ट पे, या फिर सिंपली मीटअप्स पे। तो ये हमारा जो होम, जो वापस से लिस्ट वाला पेज है वो शो होने लगेगा। ट्राई करें इसको। तो मैं चलता हूँ लिस्ट में, क्या प्रॉब्लम है, ओके पेज रीलोड हो रहा है। तो ये आ गया हमारा लिस्ट पेज। लिस्ट पेज में आ गया, डिलीट बटन में क्लिक किया तो वापस से लिस्ट पेज आ गया, फिर क्लिक किया वापस से लिस्ट पेज आ गया। तो यहाँ पे लेकिन अभी डिलीट नहीं हुआ क्योंकि हमने डिलीट किया ही नहीं। तो हमने डेटाबेस में आईडी रीड कर लिया है कौन सा हमें डिलीट करना है। नाउ इस आईडी को हम स्टोर कर लेते हैं किसी वेरिएबल में, कॉपी किया, const ID is equal to, तो ये आ गया जिसको हमें डिलीट करना है। नाउ डिलीट करेंगे तो meetup dot delete, meetup dot delete one, किसको डिलीट करना है, आईडी को। तो हमने कहा underscore ID is equal to, ये गिवन आईडी है, और जैसे ये डिलीट हो जाए तो मैंने कहा डॉट देन, और जैसे ही ये डिलीट होगा तो हमें ये कॉल करना है। कट किया, पेस्ट कर दिया। अगर कोई एरर आती है तो आप उसको अपने एंड पे हैंडल कीजिए डॉट कैच का यूज़ करके। ओके, तो डिलीट किया, डिलीट करने के बाद हमने इसको रीडायरेक्ट कर दिया। जैसे मैं रीडायरेक्ट होऊंगा तो अब मेरे पास एक जो है ये रिमूव हो जाएगा। नाउ पेज को रिलोड करते हैं, डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सेवन वाला डिलीट हो गया, क्लिक किया सिक्स पे डिलीट हो गया, फाइव पे क्लिक किया डिलीट हो गया, फोर पे क्लिक किया डिलीट हो गया। नेक्स्ट टू पे डिलीट करते हैं, टू को डिलीट किया वो भी डिलीट हो गया, टाइटल एंड डिलीट, तो सारे के सारे डिलीट हो गए। नाउ लिस्ट पे एक भी नहीं है, तो एक काम करते हैं, जब लिस्ट में एक भी नहीं होगा तो उस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे दिखाएंगे नो मीटअप, ठीक है, कोई मीटअप नहीं है।
इसको कैसे करेंगे, तो सिंपली हम जाएंगे मीटअप पेज में, meetup list dot H T M L में, और ये जो टेबल है इस टेबल को हम कंडीशनली रेंडर करेंगे। तो टेबल मुझे कब दिखाना है, जब कोई मीटअप है तब। तो इसको कट कर लेते हैं, यहाँ पे एक फॉर ऐड कर लेते हैं, सॉरी if add कर लेते हैं। मैंने कहा if meetups dot length, meetup dot length, ठीक है, मतलब मीटअप का लेंथ अगर ज़ीरो से बड़ा है तो उस केस में मुझे ये टेबल दिखानी है। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ एंड if, ठीक है। तो ये कंडीशन क्या बोलती है, अगर मीटअप का लेंथ वन से बड़ा है, मीटअप डॉट लेंथ अगर वो वन से बड़ा है तो टेबल दिखेगी, अगर नहीं है तो उस केस में लास्ट में हमें दिखा देते हैं एल्स, एंड if है। यहाँ पे एंड करने से पहले एक और यहाँ पे एल्स ऐड कर देते हैं, तो एल्स, और यहाँ पे हम एक करेंगे डिव ऐड। तो इस डिव में मैं कह देता हूँ नो मीटअप्स। पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे क्या आया, no meetups. Okay, no meetups को दिखा देते हैं, एक क्लास अप्लाई कर देते हैं इस पर, class is equals to no meetup. No meetups को हम कॉपी करेंगे, इसके लिए सी एस एस ऐड करना है तो यहीं पे कर देते हैं। एक क्लास है, ये आ गया, इस पर बॉर्डर अप्लाई करेंगे one pixels solid green and then padding twenty pixels का पैडिंग ऐड करेंगे एंड ये आ गया। इसके बाद जो इसका टेक्स्ट अलाइनमेंट है आ, वो अप्लाई कर देते हैं। सो क्या प्रॉब्लम है यहाँ पे, पैडिंग को लेके क्या प्रॉब्लम है, ओके कॉमा नहीं आता यहाँ पे, ये आ गया पैडिंग। एंड then इसका जो टेक्स्ट अलाइनमेंट है उसको मैं सेंटर रखना चाहता हूँ, तो ये आ गया नो मीटअप। इसका फॉन्ट चेंज करेंगे, सो नो नो मीटर के अंदर जो कलर है उसको मैं कहूँगा ग्रीन कलर, ये आ गया ग्रीन कलर। एंड then जो साइज़ है वो ऐड कर देता हूँ मैं, size font size is equals to thirty pixels, कुछ इस तरह से forty pixels, no meetups, right, perfect. तो चलते हैं मीटअप क्रिएट कर लेते हैं। लिस्ट पे जाएंगे तो लिस्ट में कुछ नहीं है, क्रिएट पे चलते हैं और एक और ऐड करते हैं। तो मैंने कहा YouTube meetup description, feel free to code description, location क्या है इसका, तो मैंने इसको लिखा दिल्ली, एंड डेट डालना है मुझे, एक डेट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। एंड then एक इमेज ऐड करना है तो चलते हैं कि इमेज कॉपी कर लेते हैं। सो पिक्साबे से मैं एक इमेज उठाऊंगा, इसमें हम सर्च कर लेते हैं दिल्ली, ये आ गया इमेज दिल्ली का। इसमें से एक इमेज कॉपी कर लेते हैं, copy image address, perfect. Now उसको हम करेंगे यहाँ पे पेस्ट एंड देन सेंड किया तो क्रिएट हो गया मीटअप। नाउ चलते हैं लिस्ट चेक कर लेते हैं, लिस्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे एक भी मीटअप नहीं आया, लेकिन मैंने तो क्रिएट किया है, फिर क्यों नहीं आ रहा? ओके, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, क्रिएट नहीं हुआ क्या? ये क्रिएटेड तो लिखा हुआ पर ये क्रिएट क्यों नहीं हुआ? List create, list home, create हुआ, फिर क्रिएट क्यों नहीं हुआ? तो एक काम करते हैं, चेक करते हैं इसको। मीटअप कंट्रोलर में जाएंगे, मीटअप कंट्रोलर में जो लिस्ट है ये आया लिस्ट, इसमें हमने कहा मीटअप डॉट फाइंड, सारे मीटअप्स आएंगे, सारे मीटअप्स आ गए, हमने उसको लिस्ट में रेंडर किया। ओके, कहीं मैंने कंडीशन कंडीशन गलत लगाया हुआ है, तो चलते हैं यहाँ पे देख लेते हैं, नो मीटअप दिख रहा। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ये रहा मीटअप्स डॉट लेंथ को लेके कोई प्रॉब्लम है यहाँ पे। सो मीटअप्स की जो लेंथ है, जी जी एच टी नहीं आएगा यहाँ पे, L E N G T H आता है, लेंथ, लेंथ का जो स्पेलिंग है वो मिस्टेक था। तो यहाँ पे आ गया एक मीटअप, परफेक्ट है। तो यहाँ पे आ गया एक मीटअप, एक और मीटअप क्रिएट करते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा मीटअप टू, डिस्क्रिप्शन ऐड कर देते हैं, लोकेशन ऐड कर देते हैं इसका हम भोपाल, एंड देन एक डेट डाल देते हैं। इमेज ऐड करना है तो एक मैं इमेज उठा लेता हूँ भोपाल का, यहाँ से कोई भी एक इमेज कॉपी किया, पेस्ट किया, सेंड किया, क्रिएट हो गया। नाउ लिस्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे दो मीटअप यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं। यहाँ पे डिलीट बटन है, डिलीट बटन पे आप क्लिक करके डिलीट कर सकते हो, जैसे कि हमने पहले भी चेक किया हुआ है। नाउ क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म आ गया, लिस्ट पे क्लिक किया तो ये आ गया। नाउ इसके पूरी डिटेल देखनी है तो डिटेल पेज भी क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए मैं अभी यहाँ पे क्या करता हूँ, इस पर जब मैं क्लिक कर रहा हूँ कहीं तो मुझे कोई डिटेल पेज नहीं आ रहा। तो डिटेल पेज खोलने के लिए मैं यहाँ पे एक और बटन क्रिएट कर लेता हूँ एक्शंस के बगल में। तो ये रहा एक बटन, यहाँ पे एक और बटन मैं ऐड करूँगा। सिर्फ मैं बटन कॉपी कर रहा हूँ क्योंकि इस बार मुझे पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड नहीं करनी, मुझे इस बार गेट रिक्वेस्ट सेंड करनी। तो एक बटन क्रिएट किया, इसको मैं कह देता हूँ डिलीट बटन की जगह पे मैं कह देता हूँ शो, मैं इसको कह देता हूँ डिटेल बटन, ये आ गया डिटेल बटन, एंड देन इसको मैं कह देता हूँ शो मोर। ओके, सबमिट को रिमूव करेंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो बटन की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं एंकर टैग में कन्वर्ट करूँगा क्योंकि मुझे एक लिंक में विजिट करना है इस बार। तो यहाँ पे एच रेफ क्या हो जाएगा, एच रेफ क्या हो जाएगा, एच रेफ हो जाएगा आपका राउटर में चलेंगे गेट, तो आपको गेट रिक्वेस्ट सेंड करनी है इस यूआरएल में, मतलब मीटअप्स स्लैश आई डी पे। तो यहाँ पे एच रेफ क्या हो जाएगा, slash meetups slash I D. I D कहाँ से मिलेगा, मीटअप से। So meetup dot I D. Okay, ना वापस चलते हैं, पेज को रीलोड किया, यहाँ पे शो मोर, इस पर जब मैं माउस ओवर कर रहा हूँ, मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या आ रहा है, मीटअप फॉर्म आ रहा है। यहाँ पे मुझे मीटअप फॉर्म नहीं दिखाना है, आ, ये मैंने टेक्स्ट एक्चुअली चेंज नहीं किया, पर ये डिटेल पेज है, यहाँ पे देख सकते हो यूआरएल। तो मीटअप डिटेल पेज में चलते हैं, ये रहा मीटअप डिटेल पेज, ये आ गया। लिस्ट पे गए, शो मोर पे क्लिक किया तो ये आ गया डिटेल पेज। नाउ यहाँ पे मुझे डिटेल शो करनी है, पहले तो बटन को क्रिएट कर लेते हैं सही से। तो चलते हैं इस बटन के लिए कुछ सी एस एस अप्लाई कर लेते हैं। डिलीट बटन है यहाँ पे, ये रहा, इसको मैं कह देता हूँ detail button, and then detail button को मैं कह देता हूँ ग्रीन कलर, उसका ग्रीन है, बैकग्राउंड कलर इसका रहेगा कुछ इस तरह से, ये आ गया। ओके, बटन भी क्रिएट हो गया, कुछ सही नहीं है ये, पैडिंग फाइव पिक्सल्स है, मार्जिन ऐड कर सकते हैं इसमें, margin is equal to ten pixels. Button को इनलाइन कर दें तो जो बटन्स हैं इसको मैं कह देता हूँ डिस्प्ले इनलाइन, एंड जो दूसरा बटन है इसका जो डिस्प्ले इनलाइन। क्या बात है, जस्ट अ मिनट, ये एक एंकर टैग है, एंकर टैग में क्लास अप्लाई किया हुआ है, इसका नाम है डिटेल बटन, एंड ये रहा इसमें ये टीडी है, आम, ये रहा बटन, बटन का colour, text decoration, margin and padding, border radius, ये रहा डिलीट बटन, और ये हमारा जो टीडी है वो एक एक्शन है। तो डिलीट बटन, बटन के एक्चुअली में यहाँ पे एक फॉर्म भी है, तो इस डिलीट बटन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और ये जो क्लास है मैं इस फॉर्म में अप्लाई करूँगा, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। ये आ गया, तो अभी ये कुछ इस तरह से शो हो रहा है, परफेक्ट है। आ, लेकिन यहाँ पे जो फॉर्म है, ये जो बटन है, ये बटन में डिलीट शो हो रहा है, तो बटन में तो बटन दिख ही रहा है मुझे। तो एक काम करते हैं कि डिलीट बटन को मैं इसको अंडू कर देता हूँ, डिलीट बटन को डिलीट बटन रहने देते हैं, बट ये जो फॉर्म है इसमें भी एक क्लास अप्लाई कर लेते हैं जिसको मैं कह देता हूँ delete form, delete form, and then इस डिलीट फॉर्म को हम करेंगे इनलाइन। तो यहाँ पे जो डिलीट फॉर्म है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे हम रखेंगे delete form, delete form, and इसको मैं रखूँगा display is equals to inline. Perfect, तो ये कुछ इस तरह से शो हो रहा है। डिलीट पे क्लिक करने में डिलीट हो जाएगा, मतलब डिलीट नहीं करना है। शो मोर पे क्लिक किया तो डिटेल पेज। अब देखते हैं क्या करना है। शो मोर पे मैंने एक आईडी सेंड किया है, तो इस आईडी वाला जो मीटअप था उसकी इन्फॉर्मेशन पूरी मुझे निकालनी है और उसको मुझे डिटेल पेज में दिखाना है। नाउ काम करेंगे डिटेल पेज पे, तो मीटअप स्लैश आईडी, तो ये जो आईडी है उसको मैं रीड कर सकता हूँ अपने फंक्शन के अंदर। तो मीटअप कंट्रोलर में आएंगे, ये ऑल मीटअप के लिए है, ये रहा meetup detail page. Okay, meetup form में सिर्फ हमने फॉर्म सबमिट किया था, क्रिएट में क्रिएट किया एंड then delete में डिलीट किया, परफेक्ट। तो अब चलते हैं मीटअप को डिटेल पेज में। ये रहा, इस रिक्वेस्ट की हेल्प से मुझे वो आईडी मिल जाएगी। तो मैंने कहा const ID is equals to request dot Request dot params dot I D, तो वो आईडी मिल गया ना। इस आईडी से मुझे उसे सर्च करना है, तो मैं कहूँगा इफ़, सॉरी इफ़ नहीं, मैंने कहा meetup dot meetup dot meetup dot find by ID कर सकते हैं एंड then ID पास करेंगे इसको, तो मुझे मीटअप मिलेगा। असिंक अवेट का यूज़ कर लेते हैं या फिर देन और कैच का भी यूज़ कर सकते हो आप। तो यहाँ पे मैं असिंक अवेट यूज़ कर लेता हूँ ताकि दोनों चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। Async Y N C async, and यहाँ पे मुझे मिलेगा मीटअप, तो मैंने कहा const meetup is equals to, मैंने यहाँ पे लिखा अवेट, यहाँ पे मुझे मिल जाएगा वो मीटअप एंड देन ये जो भी मीटअप मुझे मिला हुआ है इसको मैं पे, इस डिटेल पेज को सेंड कर दूंगा। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट सेंड करेंगे, यहाँ पे लिखा मीटअप, तो यहाँ पे जो भी मीटअप है वो मुझे मिल गया। ये मीटअप मैं मीटअप डिटेल पेज में देख सकता हूँ। चलते हैं अब मीटअप डिटेल पेज के पास। ये रहा डिटेल पेज। आ, यहाँ पे हम एक कमेंट ऐड कर देते हैं कि स्टार्ट मेन एंड देन यहाँ पे एंड मेन। ओके, नाउ यहाँ पे एक डिव ऐड कर लेते हैं। इस डिव के अंदर हम लिखेंगे ये मीटअप डिटेल पेज। सो इस मीटअप डिटेल पेज में जो एच वन है, जो हेडिंग है, उसमें मैं मीटअप का टाइटल दिखा देता हूँ। जो भी मीटअप हमको मिला है उसमें मैं कहूँगा मीटअप डॉट टाइटल। इसके अंदर एक पैराग्राफ ऐड कर देते हैं जहाँ पे मीटअप का description, so meetup dot description, meetup का लोकेशन दिखा देते हैं। तो इसके बाद मैं यहीं पे एच टू या फिर एच थ्री ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ लोकेशन, और यहाँ पे हमने लिखा meetup dot location and then एक और पैराग्राफ ऐड कर देते हैं जहाँ पे हम कह देते हैं मीटअप डॉट डेट, राइट। तो जो भी डेट है वो आ जाएगी यहाँ पे। और एक डेट नाम का एक पाइप भी होता है, तो मैं डेट पाइप यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। जो भी मीटअप का डेट है वो डेट के फॉर्म में कन्वर्ट होकर हमको शो होगा। आ, देखते हैं क्या होता है। वापस चलते हैं पेज में, रीलोड करते हैं। तो लेंथ को लेके एक प्रॉब्लम आया हुआ है। सो लेंथ को प्रॉब्लम यहाँ पे क्यों आ रहा है, इसको रिमूव करते हैं डेट को। ये आ गया, ठीक है। ये सही काम कर रहा है। यहाँ पे डेट को लेके दिक्कत है क्योंकि वो एक वो एक डिफरेंट डेट है, तो ये पाइप यहाँ पे प्रॉब्लम करेगा। सो यहाँ पे मैं कह देता हूँ डेट एंड अब देखते हैं क्या होता है। तो एक प्रॉपर डेट दिखेगा, एक ऑब्जेक्ट है जो कि अगेन, ठीक है। तो ये जो डेट ऑब्जेक्ट है इसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मैं इसको कहता हूँ date dot to to locale date string. देखते हैं क्या होता है। रिलोड किया तो यहाँ पे ये कुछ इस तरह से स्ट्रिंग शो होने लगा, ठीक है। तो मैं इसको कह देता हूँ टू लोकल डेट स्ट्रिंग। तो आई थिंक अभी भी मैंने यही किया हुआ था।
ये आ गया। यहाँ पे हम कुछ पैरामीटर्स पास कर सकते हैं। एक बार मैं यहाँ पे ई एन पास करके देखता हूँ क्या होता है। आ, एक मिनट, मैं JavaScript का एक कंसोल यूज़ करके देख सकता हूँ कि JavaScript डेट में कौन-कौन सी मेथड होती हैं। न्यू डेट तो dot to dot to date string, date string में क्या होता है, सो टू डेट स्ट्रिंग में कुछ इस तरह से दिखता है मुझे, तो मैं टू डेट स्ट्रिंग का ही यूज़ कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा टू डेट स्ट्रिंग, ये आ गया। नाउ पेज को करेंगे रीलोड, तो यहाँ पे आ गया ये डेट स्ट्रिंग, परफेक्ट है। तो यहाँ पे सिंपली मैंने एक डिटेल दिखाई हुई है सिंपली पेज की कि कौन कौन सा मीटअप, मीटअप की सारी इन्फॉर्मेशन। ओके, तो यहाँ पे लोकेशन एंड then यहाँ पे डेट है, तो उसको मैं कन्वर्ट कर देता हूँ डेट में कुछ इस तरह से, राइट, परफेक्ट है। तो इस तरह से हमारा जो मीटअप एप्लीकेशन वो बन गया। क्रिएट पे गए तो ये आ गया, लिस्ट पे गए तो ये आ गया, एंड किसी एक पे क्लिक किया शो मोर पे तो ये इसकी इन्फॉर्मेशन आ गई। ओके, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा हम डिटेल इसकी जो डिज़ाइनिंग है उस पर काम कर लेते हैं। तो डिज़ाइन के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ बूट स्ट्रैप का। तो आइए देखते हैं बूट स्ट्रैप यूज़ करके हम कैसे पेज को काफ़ी अच्छा यहाँ पे अट्रैक्टिव बना सकते हैं बहुत कम समय में। सो बूट स्ट्रैप ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि हम पब्लिक फाइल्स कैसे यहाँ पे सर्व करते हैं। तो मान लीजिए मेरे पास एक फ़ाइल है जिस जो कि है हमारे पेज में, यहाँ पे हमारे एप्लीकेशन में एक फ़ाइल है जिसका नाम कोई सी एस एस फाइल है। मान लीजिए मैंने कहा index dot C S S एक फ़ाइल है, तो ये सी एस एस फाइल को हम कहाँ रखेंगे, JavaScript फाइल कहाँ रख सकते हैं, इमेजेस कहाँ रख सकते हैं। तो ये पब्लिक फाइल्स होती हैं जिसको हम अपने आ, किसी फोल्डर में रखेंगे, उसको डायरेक्टली सर्व करना है। तो ये कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो हमारा जो एस आर सी फोल्डर है यहाँ पे डायरेक्टली मैं एस एस आर सी के अंदर ही आ, या फिर एस आर सी के अंदर नहीं, मैं अपने फोल्डर के अंदर रखूँगा। तो यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं कह देता हूँ पब्लिक, ठीक है, पब्लिक फोल्डर है ये। इस पब्लिक के अंदर मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ सी एस एस, और इस पब्लिक फोल्डर के अंदर ही मैं क्रिएट कर लेता हूँ JavaScript के लिए, तो JavaScript फोल्डर, और इस पब्लिक फोल्डर के अंदर मैं रख लेता हूँ इमेजेस नाम का फोल्डर, जहाँ पे हम इमेजेस रखेंगे। तो अभी मेरे पेज, मेरे एप्लीकेशन में कुछ ऐसा नहीं है, बट हाँ मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे किया जाता है। नाउ इस सी एस एस फोल्डर के अंदर मान लीजिए मैं एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं कह देता हूँ इंडेक्स डॉट, या मैं इसको कह देता हूँ कॉमन डॉट सी एस एस, ठीक है। इस कॉमन डॉट सी एस एस पे हम कुछ कुछ सी एस एस लिख देते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया एक एच वन और इसके अंदर मैं लिख दिया colour is equals to red. तो एक मैंने कुछ सी एस एस अप्लाई किया है। ये common dot C S S मुझे चाहिए है इस पेज में, तो मैंने यहाँ पे लिखा common dot C S S, but ये नॉट फाउंड है। तो ये मुझे कैसे मिलेगा, तो हम यहाँ बता सकते हैं कि जो हमारी पब्लिक फाइल्स हैं वो कहाँ पे रखी हुई हैं। अपने एप्लीकेशन को बताएंगे। सो हम एस आर सी में जाएंगे, इंडेक्स डॉट जे एस, यहाँ पे हमारे पास एक मिडलवेयर होता है उसका हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं बताऊँगा, मैंने कहा ऐप डॉट ऐप डॉट और यहाँ पे मैं कहूँगा public app dot app dot use, app dot use का यूज़ करेंगे एंड then यहाँ पे हम कहेंगे express डॉट पब्लिक।
Express dot static, not public, express dot static, and then इस स्टैटिक को बताएंगे कि हमारी जो सारी फाइल्स हैं वो कौन से फोल्डर में रखी हुई हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, मैंने कहा पब्लिक। ओके, अब वापस चलते हैं, पेज को रीलोड करेंगे। express डॉट स्टैटिक बताएंगे अपने फोल्डर का नाम, तो हमारे फोल्डर का नाम है पब्लिक, जिसके अंदर सारी फाइल्स रखी हैं। ओके, अब वापस चलते हैं, पेज को रीलोड किया। ओके, यहाँ पे पब्लिक के अंदर देखेंगे, पब्लिक के अंदर क्या है, सी एस एस फोल्डर, उसके अंदर है कॉमन डॉट सी एस एस। तो हम इसको एक्सेस करेंगे तो हम लिखेंगे public sorry C S S slash C S S slash common dot C S S. तो ये आ गया हमारा सी एस एस फाइल। तो ये मैंने आपको क्यों बताया, अब देखते हैं। तो अभी मैंने जो सारी फाइल्स हैं उसके अंदर ही सी एस एस लिखा हुआ है, तो हम इसको अलग-अलग फाइल में रख लेते हैं और देखेंगे फिर इसको कैसे यूज़ करना। तो सी एस एस के अंदर मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ मीटअप के लिए, तो इसके अंदर मीटअप रिलेटेड सी एस एस में रखने वाला हूँ। इसके अंदर हम एक और फाइल क्रिएट कर लेते हैं हमारा जो मीटअप लिस्ट पेज है उसके लिए। तो मैं इसको देता हूँ list dot C S S list के लिए। इसके अंदर एक और फाइल क्रिएट कर लेते हैं डिटेल पेज के लिए, अगर रखना है तो डिटेल पेज के लिए। तो यहाँ पे हमने कहा detail dot C S S जो कि डिटेल पेज के लिए है। देन एक और रख लेते हैं हमारे मीटअप फॉर्म के लिए, तो हम लिख देते हैं फॉर्म डॉट सी एस एस। तो ये फॉर्म वाले पेज के लिए जो भी सी एस एस है वो हमने इस तरह से अलग अलग फाइल में रख ली। ओके, अब चलते हैं फॉर्म के अंदर। तो अगर मैं जाता हूँ मीटअप फॉर्म के अंदर, मीटअप फॉर्म के अंदर जो भी सी एस एस है उसको मैं यहाँ से कट करूँगा, तो ये आ गया। इस सी एस एस को मैं यहाँ पे नहीं रखना चाहता, मैंने इसको कट किया एंड सेव किया। और ये जो कौन सा फॉर्म है, मीटअप फॉर्म, तो मीटअप फॉर्म के अंदर सारी सी एस एस ऐड कर देंगे और इसके अंदर से स्टाइल रिमूव करेंगे, ये आ गया। तो मैंने सारी सी एस एस अपने फॉर्म की इस सी एस एस फाइल में रख दी, ठीक है। तो अब जो मीटअप फॉर्म है उसके अंदर कोई भी सी एस एस अप्लाई नहीं है। तो अगर अभी मैं अपने फॉर्म को विजिट करता हूँ तो आप देखोगे कि ये फॉर्म कुछ इस तरह से शो हो रहा। तो अब मुझे यहाँ पे वो ऐड करना है, तो सिंपली मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं इनके अंदर यहाँ पे स्टाइल ऐड कर सकता हूँ, ये आ गया स्टाइल, और स्टाइल में मुझ मैंने सॉरी लिंक करना है, तो लिंक करेंगे स्टाइल सीट। ओके, सो यहाँ पे मैंने कहा link style sheet H ref, U R L क्या है, तो मैंने कहा slash C S S folder के अंदर है एक और मीटअप फोल्डर, मीटअप फोल्डर, और उस मीटअप फोल्डर के अंदर क्या है, form dot C S S. Okay, now page को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे वापस से हमारा जो सी एस एस वो अप्लाई हो गया। मैं व्यू पेज सोर्स करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे ये यहाँ पे आके ऐड हो गया है। अगर इसमें क्लिक करता हूँ तो ये आ गया मेरा सी एस एस। ओके, तो यहाँ पे लेकिन थोड़ा सा आप देख रहे होंगे कि जो लिंक है ये कहाँ ऐड हुआ, मेन के अंदर, मेन डिव के अंदर। तो जो सी एस एस है जनरली वो कहाँ पे होती है, इस हेड टैग के अंदर। तो इस हेड के अंदर अगर मुझे सी एस एस ऐड करनी है तो इसके लिए मुझे अगेन ब्लॉक क्रिएट करना पड़ेगा। तो उससे क्या होगा, मैं सी एस एस तो यहाँ पे ऐड करूँगा, लेकिन जब स्विग उसको रेंडर करेगा तो उसको कहाँ पे रेंडर करेगा, base dot H T M L के अंदर।
इस हेड के अंदर। ओके, तो ये मेन के अंदर नहीं आएगा, ये आएगा हेड के अंदर। वो कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे यहाँ पे एक हम टाइटल, एक ब्लॉक क्रिएट कर सकते हैं। ब्लॉक का नाम मैं रखूँगा स्टाइल ब्लॉक, ठीक है। तो मैंने लिखा ब्लॉक, इसका नाम मैं रख देता हूँ स्टाइल और इसको एंड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा एंड, एंड ब्लॉक। तो जो भी स्टाइल आप ऐड करोगे वो टाइटल के बाद यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। पर इसको यूज़ कैसे करेंगे, तो उसको कॉपी किया, यहाँ पे एक ब्लॉक है हमारा मेन ब्लॉक, तो उसको मैं कह देता हूँ मेन ब्लॉक स्टार्टेड। इसके बाद यहाँ पे हमारा स्टाइल ब्लॉक रहेगा, तो जो भी स्टाइल आप ऐड करोगे वो हेड टैग के अंदर चली जाएगी। सो यहाँ पे मैं कर देता हूँ style block, style block. Now style block create करेंगे। So block style and block, इसके बीच में आएंगी सारी स्टाइल शीट जो भी आप ऐड करना चाहते हो। कट किया इसको एंड पेस्ट किया। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो आपने ब्लॉक क्रिएट किया तो जो भी आप इस स्टाइल ब्लॉक के अंदर लिखोगे वो आपके base dot H T M L में इस टाइटल के बाद जाएगा। तो अभी आप देखो पेज में ये कहाँ पे है, यहाँ पे मेन के अंदर, लेकिन मैं सी एस एस को डिव इसके अंदर यहाँ पे हेड टैग के अंदर रखना चाहता हूँ। तो अब मैं अगर पेज रिलोड करूँगा तो आप देखोगे टाइटल के बाद यहाँ पे आ गया वो। परफेक्ट है, तो यही हमको चाहिए था। Now same चीज़ लिस्ट के लिए करते हैं। तो लिस्ट में अभी स्टाइल अप्लाई है, तो लिस्ट पेज को ओपन करेंगे। मैंने कहा list page, meetup list page, ये रही सारी स्टाइल शीट्स। ये मैंने पूरा कॉपी किया, आ, कट किया यहाँ से, स्टाइल को मैं रिमूव करूँगा यहाँ से, ये आ गया। नाउ इसको हम अपने list dot C S S में पेस्ट करेंगे। So list dot C S S, ये सारी स्टाइल्स यहाँ पे पेस्ट कर दी। Now page से सारी स्टाइल रिमूव हो गई हैं, तो ये पेज कुछ ऐसा दिखने लगा। नाउ चलते हैं वापस से लिस्ट एच टी एम एल के अंदर और यहाँ पे ऐड करेंगे स्टाइल ब्लॉक। तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ स्टाइल ब्लॉक, क्रिएट करेंगे स्टाइल ब्लॉक। सो यहाँ पे मैंने कहा ब्लॉक स्टाइल, एंड करेंगे इसको, एंड ब्लॉक, एंड then इसके अंदर हम क्रिएट करेंगे लिंक। यहाँ पे हमने कहा लिंक करना है मुझे एक सी एस एस फाइल, इसका यू आर एल है सी एस एस के अंदर मीटअप नाम का फोल्डर है, उसके अंदर list dot C S S, कुछ इस तरह से। ओके, नाउ पेज को रिलोड किया तो वापस से मुझे ये इफेक्ट आ गया। क्रिएट में गए तो क्रिएट, लिस्ट में गए तो लिस्ट, और डिटेल पेज का जो कोई सी एस एस है नहीं तो उसके लिए मैंने कुछ भी यहाँ पे नहीं किया। परफेक्ट। तो इस तरह से ये जो ब्लॉक्स हैं वो काम करते हैं। Now same चीज़ टाइटल के लिए आप कर सकते हो। यहाँ पे कोई टाइटल शो नहीं हो रहा। ओके, क्रिएट में गए तो कोई टाइटल शो नहीं हो रहा, लिस्ट में गए तो कोई टाइटल शो नहीं हो रहा। तो चलते हैं base dot H T M L के अंदर, इस टाइटल के लिए भी एक ब्लॉक क्रिएट कर लेते हैं। तो जैसे हमने ये क्रिएट किया है वैसे हम इस ब्लॉक के लिए करेंगे टाइटल। तो ये आ गया टाइटल। टाइटल का नाम मैं रख देता हूँ ब्लॉक टाइटल। तो अब हम एक टाइटल यहाँ पे सेट कर सकते हैं किसी भी पेज से। तो फॉर्म में चलते हैं, यहाँ से एक टाइटल क्रिएट कर लेते हैं। इसको मैं कमेंट ऐड करके लिख देता हूँ टाइटल ब्लॉक।
टाइटल एंड then क्या टाइटल सेट करना है मुझे इस पेज का, तो न्यू मीटअप, ये मेरा टाइटल रहेगा। क्रिएट में जाएंगे तो हमारा जो टाइटल है वो हो गया न्यू मीटअप। सेम चीज़ मुझे करना है लिस्ट पेज के लिए, so list dot H T M L ये आ गया। यहाँ पे ऐड करेंगे ऑल मीटअप्स। सेम चीज़ मुझे डिटेल पेज के लिए करना है, detail dot H T M L. यहाँ पे टाइटल ब्लॉक क्रिएट किया। तो जो हमारा डिटेल पेज रहेगा उसके लिए क्या ऐड करना है मुझे, तो लिस्ट में चलते हैं, शो मोर। तो जो भी मेरा टाइटल रहेगा मीटअप का वही मैं इस डॉक्यूमेंट का टाइटल भी क्रिएट करना चाहता हूँ। तो ये वैल्यू कहाँ से मिलेगी, डायनेमिक वैल्यू। तो double curly bracket meetup dot title, तो जो भी मीटअप का टाइटल होगा वो डॉक्यूमेंट का टाइटल होगा। तो यहाँ पे आया यूट्यूब मीटअप, परफेक्ट। लिस्ट पे गए, मीटअप टू पे क्लिक किया, मीटअप टू इसका टाइटल है तो डॉक्यूमेंट का टाइटल भी मीटअप टू है। तो ये रहा एक बेनिफिट आपके ब्लॉक्स को यहाँ पे यूज़ करने का, राइट। नाउ देखते हैं कि सारी सी एस एस फाइल को रिमूव नहीं करेंगे हम, इस पेज से बस यहाँ पे इन सब ये रिमूव कर देंगे, ज़रूरत नहीं क्योंकि हमें उसकी, और फिर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे बूटस्ट्रैप। नाउ ऐड करेंगे बूटस्ट्रैप। तो बूटस्ट्रैप क्या है, एक लाइब्रेरी है सी एस एस की, जहाँ पे बहुत सारी क्लासेस हैं जिसका हम यूज़ करके डायरेक्टली इफेक्ट दे सकते हैं अपने एलिमेंट्स को। तो लिखेंगे यहाँ पे बूटस्ट्रैप फाइव। सो फर्स्ट ही लिंक मिलेगा बूटस्ट्रैप का, इस पर आपको विजिट करना है। अब इसको ऐड कैसे करना है अपने पेज में, सी एस एस का लिंक दिया गया है, सी एस एस को कॉपी करेंगे और अप्लाई करेंगे अपने किसी पेज में जहाँ पे हमें हमारा जो हेड टैग है, तो हमारा हेड टैग पूरे एप्लीकेशन का एक ही है जो कि हमारा base dot H T M L में। तो चलते हैं base dot H T M L में और यहाँ पे जो हमारा हेड है यहीं पे जो स्टाइलिंग ऐड की हुई है इसकी ज़रूरत वैसे मुझे अब नहीं है, तो आ, इसको भी रहने देते हैं फ़िलहाल। एंड then यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगा अपना ये लिंक, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो बूटस्ट्रैप का जो लिंक है मैंने ऐड किया स्टाइल शीट का, जैसे हम यहाँ पे क्लासेस सी एस एस लिख रहे हैं वैसा बहुत सारा सी एस एस इस मिन डॉट सी एस एस के अंदर लिखा हुआ है। तो बस हमें इस क्लासेस को यूज़ करना है इसकी अपने एलिमेंट्स में, और सिंपली जो इफेक्ट है वो हमको देखने मिलेगा। लेकिन ये जो स्टाइल है ये ओवरराइड कर देगा हमारी बूटस्ट्रैप की इफेक्ट को, तो मैं इसको रिमूव करके यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, अलग अलग डाल देता हूँ इसको कहीं पे सी एस एस फोल्डर के अंदर, ठीक है, जो कि हमारा index dot C S S के लिए है। तो पब्लिक फोल्डर हमारा ये रहा पब्लिक, इसके अंदर meetup C S S, C S S के अंदर ही मैं एक बना देता हूँ इंडेक्स डॉट या फिर base dot C S S, जिसके अंदर मैं इसको लिख देता हूँ। मैं डिलीट नहीं करना चाहता कुछ भी, ताकि आपको बाद में ये चीज़ें रिमाइंड करने के लिए काम आएंगी, ठीक है। यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ ये C S S, okay, and ये जो base dot C S S है मैं इसको यहाँ पे लिंक करूँगा। तो यहाँ पे मैंने कहा link and then slash C S S slash base dot C S S, ओके, तो ये इफेक्ट मुझे मिलेगा, देख लेते हैं। होम पे गए तो ये आपको दिख रहा होगा नेव बार में अभी भी ये इनलाइन है। ओके, लेकिन अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, base dot C S S इनकी ज़रूरत मुझे नहीं है, तो मैं इसको अभी कमेंट कर दूंगा। तो अब इसका जो इफेक्ट है वो देखने नहीं मिलेगा मुझे, ये चला गया इफेक्ट उसका, क्योंकि मैंने बूटस्ट्रैप ऐड किया इसलिए मीटअप का जो फॉन्ट है वो सब चेंज हो गया है। नाउ ये बूटस्ट्रैप का इफेक्ट मुझे हर पेज में देखने मिलेगा क्योंकि base dot H T M L हर पेज के साथ अभी लिंक्ड है, राइट। नाउ अब क्या करेंगे, हर एक पेज में चलते हैं। अब मीटअप पेज में जो मीटअप हमारा लिस्ट पेज है, so list dot H T M L में चलते हैं। यहाँ पे जो हमने सी एस एस अप्लाई किया हुआ है, ये रहा वो सी एस एस, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम बूटस्ट्रैप यूज़ कर रहे हैं। कॉपी इसको मैंने कमेंट कर दिया। पेज पे जाएंगे वापस से, क्रिएट पेज, लिस्ट पेज में चलते हैं। तो ये कौन सा पेज था, लिस्ट पेज। लिस्ट पेज की जो सी एस एस है वो मैंने रिमूव कर दी। ओके, तो यहाँ पे एक बार व्यू सोर्स पेज करते हैं, देखते हैं सी एस एस हमारा लिस्ट है कि नहीं। तो हमारा सी एस एस यहाँ पे शो हो रहा है, राइट। सी एस एस शो हो रहा है क्योंकि मैंने जो कमेंट ऐड किया ये H T M L comment है और ये यहाँ पे काम नहीं करेगा। तो जो ये H T M L comment है तो हमें यहाँ पे कौन सा कमेंट ऐड करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा स्विग का कमेंट। तो आप देखिए स्विग में कैसे कमेंट ऐड करते हैं। तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि इसको अनकमेंट करें, सिर्फ इस लिंक को कमेंट कर दें। देखते हैं इससे क्या होता है। कॉपी किया, रीलोड किया, तो ये चला गया इफेक्ट, ठीक है। क्योंकि अगर इस ब्लॉक को आपको कमेंट करना है तो हमें स्विग का जो कमेंट करने का तरीका है वो यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। वो आप सर्च कीजिए कैसे करना है डॉक्यूमेंटेशन से। तो मैं इसको अगर कमेंट करता हूँ तो ये रिमूव हो जाएगा पेज से, ये रिमूव हो गया। नाउ सेम चीज़ हम चलते हैं, कर लेते हैं इसको क्रिएट पहले पेज में। सो फॉर्म पेज जो हमारा है मीटअप फॉर्म, यहाँ पे भी सी एस एस था, इसको मैंने कमेंट किया और चलते हैं क्रिएट, तो यहाँ पे भी कोई सी एस एस नहीं है। अब हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे बूटस्ट्रैप। तो बूटस्ट्रैप में अगर आप कोई फॉर्म क्रिएट करते हो उसका डिव है, तो हर एक डिव में आप एक क्लास अप्लाई करोगे फॉर्म, फॉर्म ग्रुप, ठीक है, तो उससे आपको इफेक्ट देखने मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पे मल्टीपल एक साथ करना चाहता हूँ तो मल्टीपल कर्सर्स यूज़ कर सकता हूँ ऑल्ट की प्रेस करके। तो इन सब पे मैं क्लिक करूँगा, ये कुछ इस तरह से, ये एंड ये। तो मैं एक साथ यहाँ पे क्लास अप्लाई करना चाहता हूँ, class is equals to form form group. Form group से क्या होता है, एक डिव आपने क्रिएट किया है सिंपली, उससे ज़्यादा कुछ इफेक्ट अभी देखने नहीं मिलेगा। नाउ ये जो लेबल है इस पर मैं क्लास अप्लाई करूँगा, तो मैं कंट्रोल डी प्रेस करके हम्म, इस लेबल को सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो सारे एक लेबल यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। हर एक लेबल में एक साथ यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लास अप्लाई करूँगा फॉर्म लेबल नाम का एक क्लास होता है, वो मैंने अप्लाई किया तो यहाँ पे कुछ इफेक्ट देखने मिला। सेम चीज़ आप बूट स्टेप से जाके देख सकते हो, यहाँ पे आप सर्च करोगे फॉर्म, यहाँ पे देखोगे फॉर्म कंट्रोल, ये रहा फॉर्म कंट्रोल। तो इसमें आप देख सकते हो लेबल में क्या फॉर्म लेबल अप्लाई किया, इसमें form M B three apply किया हुआ है, ठीक है। इनपुट में हमें एक क्लास अप्लाई करना फॉर्म कंट्रोल, तो आपका जो इनपुट फील्ड है वो काफ़ी अच्छा दिखेगा। तो इनपुट में अप्लाई करने के लिए मैं इस इनपुट को सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो सारे इनपुट एक साथ सेलेक्ट हो गए। नाउ यहाँ पे एक साथ टाइप करने के लिए मैं देखूँगा class is equal to form control, paste किया तो ये आ गया, फॉर्म क्रिएट हो गए, परफेक्ट। नाउ ये जो टेक्स्ट एरिया है उसमें कुछ क्लास अप्लाई नहीं किया तो टेक्स्ट एरिया को सर्च करेंगे, ये रहा टेक्स्ट एरिया, यहाँ पे भी क्लास अप्लाई करेंगे फॉर्म कंट्रोल, तो ये आ गया। कोई हाई इसमें कुछ भी मार्जिन वगैरह नहीं है। तो जो हमारा मेन डिव होगा हमारे base dot H T M L में, base dot H T M L में जो हमारा मेन डिव है इसमें हम मार्जिन पैडिंग ऐड कर देते हैं। तो ये रहा हमारा मेन डिव, इसमें मैं क्लास मेन ना अप्लाई करके मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगा मेन कंटेनर। कंटेनर क्या करता है, बूट स्ट्रैप का जो कंटेनर क्लास है वो मार्जिन ऐड कर देता है कुछ इस तरह से। ओके, तो ये आ गया मीटअप फॉर्म। जूम आउट कर लेता हूँ मैं कुछ इस तरह से। अब मीटअप फॉर्म है लेकिन फॉर्म का जो विड्थ है वो थोड़ा कम कर लेते हैं, तो form dot H T M L में जाएंगे एंड ये रहा हमारे पास फॉर्म। इस फॉर्म में जो हमारा मेन ये रहा डिव, तो ये रहा मीटअप फॉर्म, यहाँ पे मैंने एक एच आर ऐड किया है और उसके बाद है मैसेजेस। तो यहाँ से पूरा मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ फॉर्म तक का ये आ, ये फॉर्म इतना, ठीक है। और उसको मैं कट करके एक डिव में रैप करूँगा कुछ इस तरह से, एंड then इस डिव में कुछ क्लासेस अप्लाई करेंगे। क्लास is equal to पहला तो एम एम नहीं, पहला यहाँ पे हम column L G six apply करेंगे, तो जो इसका साइज़ है वो मैंने चेंज कर दिया, राइट। इसको मैं सेंटर में रखने के लिए एम एक्स ऑटो का यूज़ करूँगा, मार्जिन ऑटो हो गया ये। नाउ इसमें मैं एक शैडो अप्लाई करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा शैडो, तो आपको शैडो देखने मिल रहा है। नाउ पी फोर अप्लाई करने से इसमें पैडिंग ऐड हो जाएगा, तो ये आ गया पैडिंग। इसमें मैं राउंडेड अप्लाई करूँगा तो जो कॉर्नर है वो राउंडेड हो जाएंगे कुछ इस तरह से। नाउ बटन के लिए कुछ सी एस एस अप्लाई करें, तो चलते हैं हम बटन में, देखते हैं क्या करना है। तो ये रहा बटन, इस बटन में फॉर्म ग्रुप अप्लाई किया है मैंने। इसमें मैं पहले एक एम टी फोर अप्लाई कर देता हूँ, तो टॉप से मार्जिन ऐड हो जाएगा, किसी में भी मार्जिन नहीं है एक्चुअली, तो फॉर्म ग्रुप की ज़रूरत नहीं है। मैं फॉर्म ग्रुप को सेलेक्ट करके रिमूव करके एम टी थ्री अप्लाई कर देता हूँ, तो मार्जिन टॉप थ्री, तो यहाँ पे मार्जिन अप्लाई हो जाएगा कुछ इस तरह से। बटन में अप्लाई करते हैं तो बटन टाइप सबमिट है, इसमें क्लास अप्लाई करेंगे B T N, B T N Success for the green button, तो यहाँ पे आ गया ग्रीन बटन, ये क्रिएट हो गया ग्रीन बटन। ओके, मुझे डार्क बटन पसंद है तो मैं कर देता हूँ बटन डार्क, तो ये आ गया डार्क बटन, राइट। नीचे कुछ भी पैडिंग मार्जिन नहीं है, तो एक काम करते हैं, अपना जो फूटर मैंने क्रिएट किया हुआ था base dot H T M L में, चलते हैं base dot H T M L. ये हमारा मेन डिव है कंटेनर, यहाँ पे हमारा फूटर ऐड करना था तो मैं एक डिव ऐड कर देता हूँ, कोई भी फूटर नहीं है, बस इसमें एक क्लास अप्लाई कर देते हैं एम टी फोर, तो सिंपली मार्जिन ऐड हो जाएगा। नीचे देखोगे आप थोड़ा सा मार्जिन शो हो रहा होगा, राइट। तो ये आ गया meetup form, perfect. Meetup form पे चलते हैं और इस मीटअप फॉर्म में जो ये हेडिंग है इसको भी हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। कट किया एंड पेस्ट करेंगे यहाँ पे, पेस्ट किया तो ये मीटअप फॉर्म इसके अंदर आ गया, राइट, सही है। नाउ हमारा नेव बार कुछ सही नहीं लग रहा, उसको देखते हैं बाद में, पर लिस्ट में चलते हैं तो ये हमें लिस्ट शो करनी है, ये रहा लिस्ट। ओके, तो इसको कैसे कर सकते हैं, बहुत सिंपल है। नाउ मीटअप लिस्ट के अंदर जाएंगे एंड then इस मीटअप लिस्ट में हमें सिंपली यहाँ पे ऑल मीटअप, ये तो टाइटल है, ये स्टाइल के लिए है। ओके, मीटअप लिस्ट है, ये जो टेबल है इसमें क्लास अप्लाई करेंगे, टेबल क्लास, तो ये मैंने अप्लाई किया टेबल क्लास, तो ये टेबल अप्लाई हो गया। लेकिन इमेज के लिए हमें अलग से सी एस एस लिखना पड़ेगा, तो इमेज के लिए अलग से सी एस एस लिखने के लिए क्या करेंगे, तो एक काम कर लेते हैं कि common dot C S S एक लिख लेते हैं, कॉमन डॉट सी एस एस, जिसमें हम कॉमन सी एस एस लिखेंगे सारे एप्लीकेशन का। तो यहाँ पे मेरे पास JavaScript है, सी एस एस है, ये रहा। इस सी एस एस के अंदर एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ मैं, कॉमन डॉट सी एस एस। इस कॉमन डॉट सी एस एस में लिखेंगे हम file a folder content existing, already exist, ये रहा common dot C S S, पहले से मैंने क्रिएट किया हुआ है। तो रिमूव कर लेते हैं, यहाँ पे सी एस एस लिखेंगे इमेज के लिए। ओके, बट उससे पहले आ, लिस्ट में चलते हैं और कॉमन डॉट सी एस एस को यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो एक और लिंक ऐड करेंगे, इसका पाथ होगा slash C S S slash common dot C S S. इस कॉमन डॉट सी एस एस में इमेज के लिए मीटअप इमेज है ये, इस मीटअप इमेज को हमने कॉपी किया, meetup common dot C S S में जाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे उसके लिए स्टाइल। तो हाइट ऐड कर देते हैं, हाइट इज इक्वल टू हम इसको कर देते हैं हंड्रेड पिक्सल्स। बॉर्डर का जो रेडियस है वो कर लेते हैं यहाँ पे टेन पिक्सल्स, काफ़ी है इतना। तो ये आ गया है इमेज, परफेक्ट है। नाउ अब क्या करें, टेबल थोड़ा सा सही नहीं है तो टेबल के लिए और क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा टेबल है चलते हैं list dot H T M L में, ये रहा टेबल टी बॉडी, ये रहा टेबल। टेबल में एक और क्लास अप्लाई करेंगे, table is equal table hover. तो इससे क्या होगा, टेबल हॉवर से जब मैं इसमें माउस ओवर करूँगा, हॉवर्ड होता है, हॉवर्ड, तो पेज को रिलोड किया, सॉरी टेबल हॉवर होगा, पेज को रिलोड करना भूल गया था मैं, ये आ गया। तो इस तरह से टेबल हॉवर हो रहा है। टेबल में बॉर्डर ऐड करेंगे, सो टेबल बॉर्डर्ड टेबल बॉर्डर, तो बॉर्डर आ जाएगा टेबल में। हम्म, क्या बात है, टेबल बॉर्डर्ड, ये आ गया, टेबल में बॉर्डर आ गया, परफेक्ट। नाउ यहाँ पे बटन्स को थोड़ा एक्शन ऐड कर लेते हैं। तो ये रहे बटन्स हमारे पास। इस बटन में क्लास अप्लाई किया डिलीट बटन, जिसका सी एस एस मैंने डिसेबल किया तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे बटन क्लास, ये बटन में कन्वर्ट हो गया। सेकेंड वाला जो क्लास है डिटेल बटन, यहाँ पे भी बटन ऐड करेंगे तो आ गया बटन, सॉरी बटन नहीं बी टी एन, तो ये आ गया बी टी एन, तो दोनों बटन बन गए। डिलीट बटन में मैं रेड दिखाना चाहता हूँ तो मैं लिखूंगा B T N danger, and button को मैं स्मॉल रखना चाहता हूँ तो बी टी एन स्मॉल, तो एस एम। पर शो मोर बटन के लिए B T N primary, primary मतलब ब्लू बटन दिखता है, एंड then ये भी स्मॉल रहेगा तो बी टी एन एस एम, तो यहाँ पे आ गया B T N S M, right. इसको मैं साइड बाय साइड अगर दिखाना चाहता हूँ तो सिंपली हमें यहाँ पे कुछ कुछ और अप्लाई करना पड़ेगा, बट उससे पहले मैं क्या कर लेता हूँ, जो फॉर्म है और ये जो एंकर है, एक काम करते हैं, आ, इन दोनों को हम यहाँ से कट करके एक डिव में रैप कर लेते हैं इस तरह से। एंड इस बाहर वाले डिव में क्लास अप्लाई करूँगा मैं, मैं इसको कह देता हूँ फ्लैक्स। ओके, फ्लैक्स कैसे काम करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। हम जाएंगे डॉक्यूमेंटेशन में, यहाँ पे हम लिखेंगे फ्लैक्स, तो ये आ गया फ्लैक्स। सो मुझे चाहिए कुछ इस तरह से साइड बाय साइड, तो यहाँ पे डी फ्लैक्स का यूज़ करेंगे, डी फ्लैक्स फ्लैक्स रो। ओके, तो यहाँ पे जस्ट मैं अभी अप्लाई करता हूँ डी फ्लैक्स। सो मैंने इसको कहा डिस्प्ले फ्लैक्स, रिलोड किया तो ये देखोगे आजू बाजू दिखने लगे। ओके, नाउ यहाँ पे कुछ मार्जिन एंड पैडिंग यूज़ करना है मुझे, तो सिंपली मैं ये जो फॉर्म है इस पर क्लास अप्लाई कर सकता हूँ यहाँ पे, एंड then ये जो एंकर है इस पर भी एक क्लास अप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो उसको मैं कह देता हूँ M T, M, M two कर देता हूँ मैं यहाँ एम टू, तो इससे मार्जिन ऐड हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से मार्जिन ऐड हो गया। तो डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे डिलीट हो जाएगा। ओके, शो मोर पे क्लिक करेंगे तो ये शो हो जाएगा, परफेक्ट। नाउ शो मोर पे चलते हैं और उसको थोड़ा डिज़ाइन कर लेते हैं डिटेल पेज। तो चलते हैं अब डिटेल पेज की तरफ। तो ये आ गया मीटअप डिटेल पेज। यहाँ पे हमें इस डिव में अप्लाई करना है, तो डिव में क्लास अप्लाई कर देते हैं, एक जुम्बोट्रॉन करके कुछ है हमारे पास। ओके, जुम्बोट्रॉन आई थिंक ये नहीं है बूटस्ट्रैप 5 में, देख लेते हैं। ये रहा डॉक्यूमेंटेशन कस्टम कंपोनेंट।
आई थिंक ये नहीं है क्या इसमें, ये रहा कस्टम एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स में जाएंगे, डॉक्यूमेंटेशन में जाएंगे, यहाँ पे कंटेंट कंपोनेंट्स में जाएंगे और यहाँ पे कोलैप्स, नेव बार, पॉप ओवर, शायद ये नहीं है। ऑफ कैनवास क्या है ये, this is different. Okay, तो कोई दिक्कत नहीं, हम अपना यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे हमें। एक काम करते हैं, यहाँ पे हम क्रिएट कर लेते हैं एक शेडो। सबसे पहला काम S H A D O W shadow create करेंगे, शेडो आ गया। एक पैडिंग ऐड कर लेते हैं, पी फोर ऐड करके पैडिंग आ गया, परफेक्ट। नाउ जो टाइटल है इसके बाद मैं एक एच आर ऐड कर देता हूँ, एक लाइन ब्रेक, एक एच आर आ गया। यहाँ पे लोकेशन है तो दिल्ली की जगह पे लोकेशन की जगह पे मैं एक, एक लोकेशन बार दिखा देता हूँ, तो इमोजी होते हैं उसको हम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो एक सर्च करेंगे हम कॉपी पेस्ट इमोजी, है ना, ये आ गया। आप आइकन्स का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आ गया कॉपी पेस्ट इमोजी, हम यहाँ पे सर्च करेंगे वो इमोजी मुझे चाहिए लोकेशन के लिए, तो सिंपली मैं यहाँ पे सर्च करूँगा लोकेशन एंड then ये रहा पिन पॉइंट, तो इसका यूज़ कर सकते हैं लोकेशन के लिए, या फिर आप मैप का यूज़ कर सकते हो, बट ओके राउंड इसका यूज़ करेंगे, ये सही है। कॉपी किया, कॉपी करने के लिए इस कॉपी बटन पर क्लिक करेंगे, वापस आएंगे एंड then इस लोकेशन को रिमूव करके पेस्ट करेंगे इसको यहाँ पे, ये आ गया। डेट के लिए मैं यूज़ करूँगा कैलेंडर का, तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा कैलेंडर, ये आ गया कैलेंडर। कॉपी करेंगे कैलेंडर को, डेट की जगह पे कैलेंडर को पेस्ट करेंगे, ये आ गया। नाउ डिस्क्रिप्शन के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। पेज को रिलोड किया तो यहाँ पे आया ये आइकन, तो इससे पता चल रहा है लोकेशन है ये, और ये क्या है, तो यहाँ पे आया ये कैलेंडर मतलब डेट है। परफेक्ट। नाउ ये जो है डिस्क्रिप्शन, तो इसको भी एक लाइन ब्रेक ऐड करके आगे कर देते हैं। सो इसको मैंने कहा एच आर एंड परफेक्ट, तो ये आ गया डिस्क्रिप्शन। ओके, यहाँ पे जो डिव है इसको मैं अगेन एक और डिव में रैप कर देता हूँ, कट डिव पेस्ट किया, इसमें एक क्लास अप्लाई कर देते हैं एम टी फोर, तो मार्जिन ऐड हो जाएगा टॉप से कुछ इस तरह से। नाउ अब नेव बार और बचा है, क्रिएट पे गए तो फॉर्म आ गया, लिस्ट पे गए तो लिस्ट आ गया, होम पे गए तो होम आ गया, डिटेल पे गए तो शो मोर आ गया। नाउ नेव बार डिज़ाइन करना है, तो नेव बार बहुत सिंपल है। यहाँ पे हम सर्च करेंगे नेव बार, बूटस्ट्रैप में बहुत प्यारे प्यारे से नेव बार दिख जाते हैं आपको। यहाँ पे एक बहुत बेसिक सा नेव बार उठा लेते हैं, ये वाले, इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं। वापस चलते हैं और चलते हैं base dot H T M L के अंदर, जहाँ पे हमारा नेव बार है। ये रहा base dot H T M L. यहाँ पे मुझे क्रिएट करना है नेव, तो इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, पेस्ट करेंगे, ये आ गया। तो इसमें से जो कुछ मेन मेन चीज़ें हैं वो बस उठा लेते हैं, बाकी सबको रिमूव कर लेते हैं। बटन अलग कर देता हूँ मैं, ये लिस्ट को अलग कर देता हूँ। यहाँ पे यू एल है, ये मुझे चाहिए, तो ये आ गया हमारा नेव बार। क्या करें, नेव का कलर मुझे चेंज करना है। नेव बार लाइट को मैं कर देता हूँ डार्क, बीजी लाइट को करेंगे बीजी डार्क। तो कुछ इस तरह से मेरा नेव बार आ गया, परफेक्ट। नाउ यहाँ पे बटन्स के नाम मुझे चेंज करने हैं, तो ये होम है जिसमें मैं सिंपली होम को होम रहने देता हूँ। एरिया लेबल इस सब की अभी ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है, तो रिमूव करते हैं इसको, इसको कर देते हैं स्लैश। ओके, देन यहाँ पे मुझे फीचर्स नाम का कुछ नहीं रखना है, डिसेबल बटन रिमूव करेंगे। नाउ यहाँ पे मुझे करना है क्रिएट, यहाँ पे मुझे करना है लिस्ट। क्रिएट का जो यूआरएल रहेगा वो रहेगा मीटअप्स स्लैश क्रिएट क्रिएट, और लिस्ट के लिए जो यूआरएल रहेगा वो रहेगा स्लैश मीटअप्स। रिलोड किया तो आ गए दो बटन्स, क्रिएट पे क्लिक किया तो फॉर्म आ गया, लिस्ट पे क्लिक किया तो मीटअप लिस्ट आ गया। यहाँ पे थोड़ा मार्जिन वगैरह ऐड होनी चाहिए, तो एक काम करेंगे, जो हमारा मेन है ये कंटेनर, इसमें हम मार्जिन ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ एम टी फोर, तो हर एक पेज में एक मार्जिन आपको देखने मिलेगा इस तरह से। लिस्ट पे गए तो लिस्ट, क्रिएट पे गए तो यहाँ पे भी मार्जिन है। अगेन चलते हैं लिस्ट पे, शो मोर पे क्लिक किया तो ये आ गया। क्रिएट पे गए, लिस्ट पे चलते हैं, डिलीट करते हैं किसी एक को, डिलीट पे क्लिक किया तो वो डिलीट हो गया, एक बचा। डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट, तो यहाँ पे आया नो मीटअप। इस नो मीटअप को हम चेंज कर सकते हैं, सिंपल है। तो सिंपली मैं जाऊँगा अपने डिटेल पेज में, सॉरी लिस्ट पेज में, एंड देन इस list dot H T M L ये रहा। नाउ इस लिस्ट में ये जो मैं दिखा रहा हूँ no no meetup list H T M L कहाँ गया, लेंथ ये रहा, एल्स, इसके बाद ये रहा डिव। इस डिव में क्लास अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पे मैं कह देता हूँ alert and then alert info कर देते हैं, तो यहाँ पे आएगा नो मीटअप कुछ इस तरह से। इस नो मीटअप को हम थोड़ा सा बड़े में दिखाना चाहते हैं तो एक एच वन या फिर एक पैराग्राफ ऐड करेंगे और इसके अंदर मैंने लिखा नो मीटअप, इस पैराग्राफ में क्लास अप्लाई कर लेते हैं, डिस्प्ले फोर, डिस्प्ले थ्री कर देते हैं, तो नो मीटअप थोड़ा सा कैपिटल में दिखेगा इस तरह से, नो मीटअप्स। ओके, एंड देन यहाँ पे हम एक और बटन ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक एंकर टैग ऐड कर देता हूँ, click to create meetups, click to create meetups and then यहाँ पे एक लिंक ऐड कर देते हैं meetups slash create. Page reload किया, यहाँ पे आया ये। आ, इस एंकर को मैं चेंज कर सकता हूँ बटन में, तो सिंपली मैं यहाँ पे क्लास अप्लाई कर सकता हूँ, या फिर हम इसमें एक स्टाइल अप्लाई कर देते हैं। Style is equals to inline styling कर रहा हूँ मैं, style is equals to text decoration is equals to none add करेंगे। नाउ पेज रीलोड किया तो ये आ गया क्रिएट, क्लिक करेंगे तो ये आ गया मीटअप फॉर्म, लिस्ट पे क्लिक किया तो ये आ गया लिस्ट। इसको थोड़ा सा कलर वगैरह मुझे सही नहीं लग रहा तो कलर मैं चेंज करूँगा इसका। तो सिंपली मैं एक क्लास अप्लाई करूँगा यहाँ पे, सिंपली यहाँ पे काम करें, कलर इज इक्वल्स टू कर देते हैं इनहेरिट, इनहेरिट ये आ गया। इनहेरिट मतलब जो उसका पेरेंट का जो कलर है वही कलर इसमें भी शो हो रहा है, उसको मैं कहता हूँ इनहेरिट। ओके, और इस डिव, इसको मैं एंकर टैग को कट करके एक डिव में रैप करूँगा, पेस्ट किया, क्योंकि मैं इस डिव में एक क्लास अप्लाई करना चाहता हूँ जिसको मैं कहूँगा एम फोर। एम फोर से मार्जिन ऐड हो जाएगा सिंपली। तो कुछ इस तरह से क्रिएट पे क्लिक किया तो ये आ गया meetup form. So I hope आपने इस क्रैश कोर्स में बहुत कुछ सीखा होगा। तो अगर आप और भी प्रोजेक्ट लेवल पे काम करना चाहते हैं, प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, एक ए पी आई प्रोजेक्ट या फिर फुल स्टैक प्रोजेक्ट, आप विजिट कर सकते हैं feel free To Code dot com, जहाँ पे आपको आप कुछ ऐसे कोर्सेज मिलेंगे जहाँ पे मैं सिर्फ फोकस करता हूँ प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशंस पे। अगर आप जेंगो सीखना चाहते हैं, पाइथन के साथ फुल स्टैक एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत सारे कोर्सेज हैं हमारे वेबसाइट में। ए पी आई रिलेटेड कुछ कोर्सेज हैं, express js से रिलेटेड कुछ कोर्सेज हैं और front end and full stack development से। तो आप एक बार ज़रूर से चेकआउट करें feel free To Code dot com for more courses. I hope आपने बहुत कुछ चीज़ें चीज़ें यहाँ पे सीखी होंगी। अगर आपको कुछ लगा, आपने कुछ नया सीखा, तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करें इस चैनल को, ताकि मैं फ्यूचर में भी ऐसे कंटेंट लेके आऊँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thanks for watching.